हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 8 science का sixth chapter and that is combustion and flame. Basically आज के वीडियो में, आज के सेशन में हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि इस चैप्टर के अंडर हमें कवर करना है। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 8 science का चैप्टर combustion and flame. तो इस चैप्टर में सबसे पहला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे, जो हम समझने की कोशिश करेंगे, जो हम डिस्कस करेंगे, वो होगा कंबशन। भाई चैप्टर का नाम ही है combustion and flame, तो सबसे पहले तो हम कंबशन को समझने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली कंबशन क्या है। तो डिटेल हम पढ़ेंगे अपने अपकमिंग सेशंस में, लेकिन हाँ इस सेशन में एक मैं आपको जनरल आइडिया दे देती हूँ कंबशन के बारे में कि एग्जैक्टली कंबशन की प्रोसेस क्या है। तो कंबशन की प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे हम एक सब्सटेंस को बर्न करते हैं एयर में। अब हम सबको पता है कि air is a mixture of gases. Air में बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है। लेकिन जब हम बात करते हैं कंबशन की प्रोसेस की, तो हमें मतलब होता है एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से, बाकी हमें दूसरी गैसेस से कोई लेना देना नहीं है। हमें अभी फोकस करना है एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस से। तो मैंने आपको क्या समझाया कि कंबशन की प्रोसेस में हमारे पास एक सब्सटेंस होता है जिसको हम एयर में बर्न करते हैं। तो एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन गैस है वो जाकर के उस सब्सटेंस के साथ रिएक्ट कर जाती है। तो जब रिएक्शन होता है सब्सटेंस और ऑक्सीजन के बीच में, तो एनर्जी इवॉल्व होती है। बेसिकली कंबशन की प्रोसेस में यही होता है कि आपके पास सब्सटेंस है, वो जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो एनर्जी इवॉल्व होती है। एनर्जी कैसे? तो हीट के फॉर्म में या लाइट के फॉर्म में। भाई हीट और लाइट दोनों ही क्या है? एनर्जी के ही फॉर्म्स हैं। तो एनर्जी रिलीज होती है, इवॉल्व होती है in the form of heat and light. अब डिटेल में हम पढ़ेंगे अपने अपकमिंग सेशन में, लेकिन अभी के लिए एक जनरल आइडिया मैंने आपको दे, दे दिया कि कंबशन में एग्जैक्टली होता क्या है। चलो अब इसी टॉपिक के अंडर हम पढ़ेंगे combustible and non combustible substances. इसका मतलब क्या है, एग्जाम्पल से समझते हैं। मेरे हाथ में है एक तरफ एक स्टोन और दूसरी तरफ मेरे पास है एक पेपर, एक नॉर्मल पेपर, ठीक है। अब मैं स्टोन और पेपर दोनों को जलाने की कोशिश कर रही हूँ, तो आपको क्या लगता है स्टोन जलेगा या पेपर जलेगा? मेरे हिसाब से तो जो पेपर है वो जलेगा, स्टोन नहीं जलेगा। भाई देखा जाए तो हम अपनी लाइफ में डेली बेसिस पे कई तरह की चीज़ें यूज़ करते हैं, कई तरह के मटेरियल्स, आइटम्स, आर्टिकल्स वगैरह यूज़ करते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि जितने भी आर्टिकल्स हम यूज़ कर रहे हैं सभी के सभी आग पकड़ें। जैसे कि अभी अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया स्टोन का, क्या स्टोन इतने आसानी से आग पकड़ सकता है? मैंने उसको जब पेपर से कंपेयर करने की कोशिश करी तो पेपर तो यूं आग पकड़ गया, लेकिन स्टोन है कि आग पकड़ने का नाम ही नहीं ले रहा।
इसका मतलब क्या कि वो हो गया एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस, यानी कि उसका कंबशन जो है पॉसिबल नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा, एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस। भाई जिसका कंबशन हो रहा है वो क्या है, कंबस्टेबल सब्सटेंस है। जिसका नहीं हो पा रहा कंबशन वो एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस है। जो पेपर है उसका कंबशन हो रहा है, पेपर जल रहा है हवा में, इसका मतलब क्या कि वो है एक कंबस्टेबल सब्सटेंस। डिटेल में हम समझेंगे अपने अपकमिंग सेशंस में। फिर इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक जो कि हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है वो होगा कंडीशंस नेसेसरी फॉर कंबशन। अब हम उन कंडीशंस के ऊपर बात करेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक में जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती है कंबशन के लिए, यानी कि अगर वो कंडीशंस नहीं तो शायद कंबशन नहीं। सबसे पहली कंडीशन, अच्छा मैंने आपको कंबशन की डेफिनेशन में क्या समझाया था अभी अभी कि हम किसी भी सब्सटेंस को एयर में बर्न करते हैं, एयर में भी किससे मतलब है हमें, ऑक्सीजन से। तो क्या हम ऑक्सीजन को एक असेंशियल कंडीशन कंसिडर कर सकते हैं for the process of combustion? यानी कि अगर ऑक्सीजन नहीं है तो क्या कंबशन नहीं होगा? इस बात को हम समझेंगे एक एक्टिविटी से। यूजुअली क्या होता है, एक्टिविटी हमको हमारी एनसीईआरटी बुक्स में दी रहती हैं और उस उस एक्टिविटी की हमको इमेज दिखाई जाती है, उस एक्टिविटी के हमको कुछ वीडियोस दिखाए जाते हैं, मैं आपको सिमुलेशंस वगैरह दिखाती हूँ। लेकिन इस बात की तह तक जाने के लिए कि क्या सच में ऑक्सीजन कंबशन के लिए असेंशियली रिक्वायर्ड है, इस बात को समझने के लिए मैं खुद आपको सेशन में एक एक्टिविटी परफॉर्म करके दिखाऊंगी। ठीक है, तो जैसे कि हमारा ये जो सेशन है ये हमारे चैप्टर का फर्स्ट सेशन हुआ, इस वाले चैप्टर का, तो मोस्ट प्रोबेबली थर्ड सेशन में, इस चैप्टर के थर्ड सेशन में मैं आपको वो एक्टिविटी परफॉर्म करके बताऊंगी ताकि आपको समझ में आए कि भाई ऑक्सीजन का क्या सिग्निफिकेंस है कंबशन में। तो पहली कंडीशन हम मान लेते हैं ऑक्सीजन। फिर इसके बाद में दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, दूसरी कंडीशन होनी चाहिए सब्सटेंस की। जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बताया कि जिनका कंबशन पॉसिबल है सब्सटेंसेस का, those are combustible substances, जिनका पॉसिबल नहीं है वो होंगे नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस। तो अगर आपको कंबशन की प्रोसेस करानी है तो आपको एक ऐसा सब्सटेंस देना पड़ेगा ना जो कि कंबस्टेबल सब्सटेंस की कैटेगरी में आए। अगर उसका अगर किसी सब्सटेंस का कंबशन ही पॉसिबल नहीं है तो फिर आप चाहे जितनी भी असेंशियल कंडीशंस को जोड़ करके इकट्ठा करके रख लोगे, लेकिन अगर सब्सटेंस ही जलने के काबिल नहीं होगा, उसका कंबशन ही पॉसिबल नहीं होगा, तो कंबशन की प्रोसेस होगी कैसे? तो पहली कंडीशन हमने बात करी ऑक्सीजन की, दूसरी कंडीशन क्या हुई कि भाई कंबस्टेबल सब्सटेंस होना चाहिए कंबशन के लिए, तभी कंबशन पॉसिबल है, otherwise it is not possible. फिर इसके बाद में थर्ड कंडीशन क्या होगी, सपोज uh, हमारे पास एक पेपर है, है ना, वो पेपर कंबस्टेबल है, हम सबको पता है कि पेपर का कंबशन पॉसिबल है, पेपर जल सकता है।
और हमने ये भी समझ लिया अपने एक्सपीरियंस से, अपनी एक्टिविटी से कि oxygen is required for the combustion. हालांकि हम समझेंगे आगे, लेकिन अभी एग्जाम्पल के लिए मान के चलो कि हाँ कंबशन के लिए ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है। तो आपके पास पेपर है जो कि एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, आपके पास ऑक्सीजन है, उस पेपर को आपने रखा कहाँ है? ऐसी खुले हवा में रखा है। इस हवा में क्या है? ऑक्सीजन है। तो आपके पास एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, कंबशन के लिए रिक्वायर्ड एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन है वो है। तो क्या पेपर रखे रखे ही जल जाता है? कि मतलब आपने जो है ना अपनी नोटबुक खोल के रखी हवा में और धड़ाधड़ उसके पेपर जो है ना अचानक से जलने लगे, क्या ये होता है? नहीं होता। क्यों नहीं होता? हमारे पास कंबस्टेबल सब्सटेंस है, ऑक्सीजन भी है, लेकिन फिर भी वो सब्सटेंस का कंबशन क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि एक और कंडीशन चाहिए होती है कंबशन की, जिसको हम कहते हैं एक स्पेसिफिक टेम्परेचर। कि कोई भी सब्सटेंस जिसका कंबशन पॉसिबल है वो उसका कंबशन तभी स्टार्ट होगा जब वो अपने एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पे पहुंचेगा। बिना उसके उस टेम्परेचर पे पहुंचे कंबशन पॉसिबल नहीं है। जब तक आप पेपर को हीट नहीं दोगे, एक टेम्परेचर लेकर के नहीं आ जाओगे उसका, तब तक वो जलेगा नहीं। और जैसे ही आपने उसको हीट दी वैसे ही वो वहां पे जलने लगेगा। अब इस स्पेसिफिक टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं ये हम समझेंगे अपने अपकमिंग सेशंस में। भाई अभी तो इंट्रोडक्शन है ना, अभी तो मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो कि इस चैप्टर के अंडर हमें कवर करने हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। तो कंडीशंस हम पढ़ लेंगे, तीन कंडीशंस के बारे में हमें चर्चा करनी है, हम कर लेंगे। फिर इसके बाद में अब how do we control fire. देखो बेसिकली ये ना एक ऐसा चैप्टर है कि जिसको अगर आपने अच्छी तरीके से समझ लिया, अपने दिमाग में बिठा लिया, तो इस चैप्टर का जो यूज़ है वो आप अपनी डेली लाइफ में भी कर सकते हो। भाई ये एक जनरल अवेयरनेस का चैप्टर है। देखो ना टॉपिक देखो, how do we control fire. अब हम कहीं आग वगैरह लगी है, अब अगर तो हमें वो चीज़ पता है कि आग को कैसे बुझाना है, तो इससे पहले कि जो है ना फायर फाइटर्स हमारे आए और वो अपने लेवल पर जो है ना आग बुझाने की कोशिश करें, एटलीस्ट आप अपने लेवल पे क्या कर सकते हो, लोगों को अवेयर करा सकते हो कि इस आग को हम फैलने से कैसे रोकें, है ना। शायद बुझाना हमारे कंट्रोल में ना हो, लेकिन हाँ फैलने से इसको बचाया जा सकता है। कैसे? तो अगर आपको इन कुछ टॉपिक्स की नॉलेज है तो, तो इसलिए मैंने बोला कि जनरल अवेयरनेस का चैप्टर है ये। एक बार इस चैप्टर को अगर आपने अच्छी तरह से समझ लिया है, दिमाग में बिठा लिया है, तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। तो सवाल यही है कि हम आग को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो रिमूवल ऑफ फ्यूल, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंबशन उसी का पॉसिबल है, उस सब्सटेंस का जो कि कंबस्टेबल हो। अब अगर सपोज किसी बिल्डिंग में आग लगी है और उस बिल्डिंग में आपके पास you know gas के सिलेंडर हैं और पेट्रोल है, डीजल है, केरोसिन है, तो आप क्या करोगे? सबसे पहले तो जाकर के इन सारी चीज़ों को हटाओगे, क्योंकि सबको पता है कि जो गैस सिलेंडर है उसमें गैस भरी हुई है, वो कंबस्टेबल है, आग पकड़ लेती है।
पेट्रोल, डीजल, केरोसिन ये भी आग पकड़ लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, जाकर के कंबस्टेबल सब्सटेंसेस को हटाएंगे ताकि आग लग तो चुकी है लेकिन एटलीस्ट वो और ना फैले, उसका एक you know severe form हमको ना देखने को मिले। इसीलिए मैंने बोला कि जनरल अवेयरनेस का चैप्टर है कि इससे पहले कि you know fire fighters आएँ और आग बुझाएं, आप अपने लेवल पे क्या कर सकते हो एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन। तो ये आपको पता होना चाहिए कि भाई अगर आपको कंट्रोल करना है किसी तरह से अपने लेवल पे तो सबसे पहले जो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस हैं उनको हटाओ वहाँ से, वरना और तेज़ी से जो है ना आग लगने के चांसेस हैं। फिर इसके बाद में हीट को रिमूव करो। आपने देखा होगा कि जब भी आग लगती है तो लोग जो है पानी डालते हैं। पानी क्यों डालते हैं? जो आग है बेसिकली, आग मतलब क्या कि वहाँ पे कंबशन हुआ है। मैंने आपको अभी भी समझाया कि कंबशन में हम बोलते हैं कि एनर्जी रिलीज होती है in the form of heat and light. तो जो हीट रिलीज हो रही है उसको जो है शांत किया जाता है, कैसे? पानी वगैरह डाल के। फिर इसके बाद में cut off the air supply. हम अभी हमने मान के चला है, हम इस सेशन में मान के चल रहे हैं कि हाँ ऑक्सीजन जो है ना कंबशन के लिए रिक्वायर्ड होती है, यानी कि जो एयर है उसके बिना शायद कंबशन पॉसिबल नहीं है। तो अगर कहीं आग लग गई है तो क्या किया जाता है, एयर की सप्लाई को काटा जाता है। आपने देखा हो कि जो लोग भी you know जल वगैरह जाते हैं उनको उन बॉडी में आग पकड़ लेती है या कपड़ों में आग पकड़ लेती है तो उनके ऊपर जल्दी से एक ब्लैंकेट जो है ना रैप किया जाता है। क्यों रैप किया जाता है? क्योंकि ऑलरेडी उनकी बॉडी में कपड़ों में आग लग चुकी है। तो अब इस आग को कंट्रोल करने के लिए, आग पर कंट्रोल पाने के लिए जो एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन है उसको, उसका कांटेक्ट ख़त्म करना पड़ता है। तो इसीलिए जल्दी से एक ब्लैंकेट जो है ना रैप कर दिया जाता है, जिसके कारण जो आग लगी है बॉडी पे या कपड़ों पे वो ऑक्सीजन से जो है ना दूर हो जाए, टूट जाए उनका आपस में कांटेक्ट, तो अपने आप जो आग है वो बुझ जाएगी। ठीक है, कई बार आपने देखा होगा कि आसपास पानी नहीं है आग बुझाने के लिए, तो लोग मिट्टी या रेत फेंकना शुरू कर देते हैं। क्या वो चीज़ सही है? मेरे हिसाब से तो सही है। क्यों? क्योंकि हमें किसी भी तरह से जो आग लगी है, है ना, जो आपको हीट और जो लाइट आपको दिखाई दे रही है उसका कांटेक्ट एयर से तोड़ना है। तो उसके लिए अगर पानी नहीं मिल रहा है तो फिर आप क्या करो, सैंड डालने की कोशिश करो, मिट्टी डालने की कोशिश करो, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे डिटेल में अपने अपकमिंग सेशंस में। चलो फिर इसके बाद में नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ कंबशन, कि हम तीन टाइप के कंबशंस के ऊपर चर्चा करेंगे। एक होगा रैपिड, एक होगा स्पॉन्टेनियस और एक होगा एक्सप्लोजिव। एक्सप्लोजिव कंबशन तो जो आपके फटाके वगैरह जो होते हैं, है ना, जैसे फटाकों को ज़रा सी आप आग उनको दिखाओ तो तुरंत जो है ना वो ब्रिलियंट लाइट में और साउंड में और पॉल्यूशन से जो है जलने लगते हैं। ठीक है, तो एक्सप्लोजिव टाइप का जो कंबशन है वो आपको फायर क्रैकर्स वगैरह में देखने को मिलता है। रैपिड में हम बोलते हैं कि रैपिड कंबशन में जो भी कंबस्टेबल सब्सटेंस होता है वो बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है और प्लस काफ़ी ज़्यादा हीट एनर्जी और लाइट एनर्जी जो है रिलीज़ होती है। फिर इसकी जैसे कि हमारे जो पेट्रोलियम और केरोसिन वगैरह जो है वो बहुत जल्दी से आग पकड़ लेते हैं। आपने देखा होगा कि मूवीज़ में जो विलन होता है वो हीरो हीरोइन को एक चेयर से बांध देता है और इसके बाद में पूरे में पेट्रोल फैला देता है और एक एंड पे जाकर के जहाँ से वो you know भाग सकता हो, जहाँ से एग्जिट होती है, वहाँ पे जाकर के जो है ना एक माचिस की तिली बस फेंक देता है। उस एक माचिस की तिली से धीरे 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 जो भी पेट्रोल पड़ा होता है फर्श पे वो पूरा जलने लगता है। वो क्या है, एक रैपिड कंबशन है, ठीक है। चलो फिर इसके बाद में स्पॉन्टेनियस मतलब क्या, अभी अभी मैंने आपको क्या समझाया था कि पेपर पड़ा हुआ है हवा में, पेपर जल सकता है, कंबस्टेबल सब्सटेंस है, एयर में ऑक्सीजन भी है, तो क्या पेपर रखे रखे अपने आप जल जाता है? पेपर नहीं जलता, but there are certain substances जो कि रूम टेम्परेचर पर ही जलने लगते हैं। पेपर को जलाने के लिए आपको एक उसका स्पेसिफिक टेम्परेचर पे आपको उसको लेके आना पड़ेगा, आपको उसको हीट देनी पड़ेगी, but there are certain substances जो कि रूम टेम्परेचर पे ही रह करके बिना हीट के सप्लाई के जलने लगते हैं, ठीक है, जैसे कि वाइट फॉस्फोरस। तो एक ऐसा कंबशन जो कि रूम टेम्परेचर पे ही हो जाता है बिना हीट की सप्लाई करे, उसको हम कहते हैं स्पॉन्टेनियस, कि अपने आप ही हो गया। बोलते हैं ना कि कुछ कुछ प्रोसेसेस कैसी होती हैं, काफ़ी स्पॉन्टेनियस होती है कि अपने आप हो जाती हैं, हमें नहीं पता चलता कि कब हो रही हैं, बस हो जाती हैं। जैसे कि जो हमारी डाइजेशन की प्रोसेस है वो भी काफ़ी स्पॉन्टेनियस होती है। हाँ, अभी हमने अगर पिज़्ज़ा खाया है तो आपको समझ में आएगा कि अब हमारा जो स्टमक है वो कर रहा है उसका डाइजेशन, या खाना जो है ना और नीचे गया तो अब हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन कर रही है डाइजेशन, नहीं ना। तो there are certain substances जो कि रूम टेम्परेचर पे रखे रखे जो है ना आग पकड़ लेते हैं, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं स्पॉन्टेनियस कंबशन। इतना बढ़ने के बाद हम आएंगे फ्यूल्स के ऊपर। प्रीवियस चैप्टर में हमने अपने फॉसिल फ्यूल्स के बारे में पढ़ा है। इस सेशन में, इस चैप्टर में बेसिकली हम फ्यूल्स के बारे में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो है ना डिस्कस करेंगे कि एक आइडियल फ्यूल क्या होता है, ठीक है, फ्यूल्स की जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो क्या होती है। फिर इसके बाद में फ्लेम, फ्लेम जब कैंडल वगैरह जलती है, ठीक है, तो ये जो आपको एक फ्लेम जलती हुई दिखाई देती है ये, तो इस फ्लेम के स्ट्रक्चर को हम स्टडी करेंगे। तीन जोन होते हैं बेसिकली फ्लेम में, आउटर वाला, मिडल वाला और इनर वाला। अब इन तीनों जोन में क्या होता है, क्या इन तीनों जोन का कलर अलग अलग होता है, ये सारी बातें हम करेंगे अपने इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। फिर इसके बाद में लास्ट टॉपिक होगा इस चैप्टर का, burning of fuels lead to leads to harmful products. हम सबको पता है कि जो फ्यूल्स हैं जब उनका कंबशन होता है तो पोल्यूशन होता है। पोल्यूशन क्यों होता है? क्योंकि अनवांटेड और हार्मफुल प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें हम करेंगे अपने अपने लास्ट टॉपिक में इस पर्टिकुलर चैप्टर। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम अपने चैप्टर combustion and flame का फर्स्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं एंड दैट इज़ कंबशन। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे अपने इस चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक के ऊपर, कंबशन के ऊपर। बेसिकली प्रीवियस सेशन में आ, हमने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखा था, देखा था कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि इस चैप्टर के अंडर हमें कवर करने हैं। तो फर्स्ट टॉपिक जो कि इस चैप्टर का हमें पढ़ना है, समझना है, वो होगा कंबशन। तो प्रीवियस सेशन में मैंने आपको एक जनरल आइडिया दे दिया था कि कंबशन क्या होता है। अब इस प्रोसेस को हम थोड़ा सा यू नो डेप्थ में समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास एक सब्सटेंस है और उस सब्सटेंस को हम एयर में बर्न कर रहे हैं, एयर में जला रहे हैं। Air is a mixture of gases, लेकिन जब हम बात करते हैं कंबशन की तो हमें मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन से, जो कि एटमॉस्फेरिक एयर में प्रेजेंट होती है। तो जब हम किसी सब्सटेंस को एयर में बर्न करते हैं तो एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन जाकर के उस सब्सटेंस के साथ रिएक्ट कर जाती है, ठीक है। और इस रिएक्शन के कारण इवॉल्व होती है एनर्जी। एनर्जी कैसे? So in the form of heat या in the form of light, ठीक है। और इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं कंबशन। एग्जाम में आता है कि व्हाट इज अ कंबशन, तो आप उसकी एक प्रॉपर बेसिक डेफिनेशन क्या लिख सकते हो? The burning of a substance in the presence of atmospheric oxygen to give off energy in the form of heat and light is called combustion. जब हम एक सब्सटेंस को जलाते हैं एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के प्रोसेस में, क्या करने के लिए? एनर्जी देने के लिए in the form of heat and light, और उसी को हम बोल देते हैं क्या? कंबशन। अब जैसा कि मैंने आपको अभी अभी समझाया कि एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन उस सब्सटेंस के साथ जाकर के रिएक्ट करती है, और जहां पे रिएक्शन हो रहा है मतलब वहां क्या होगा, एक केमिकल प्रोसेस होगी। इसीलिए हम कंबशन को क्या बोलते हैं, एक केमिकल प्रोसेस बोलते हैं। इतना क्लियर हुआ? चलो, the light which is given off during combustion can be in the form of a flame और एज अ ग्लो। अच्छा, इस स्टेटमेंट को समझने के पहले जैसे कि मैंने आप पे आपको कंबशन के लिए बताया कि हाँ, किसी भी सब्सटेंस को हम जब बर्न करते हैं एयर में तो एनर्जी रिलीज होती है हीट के फॉर्म में या फिर लाइट के फॉर्म में। अब कितनी हीट रिलीज हो रही है ये डिपेंड करेगी substance to substance. For example, बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है और जो है ना हमें इस ठंड से बचना है, हमें जो है ना अपने हाथों वगैरह को गर्म करना है, बॉडी को गर्म करना है। तो इसके लिए हम हमने क्या किया, हमारे पास तीन ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है हमारे पास एक कैंडल, दूसरा ऑप्शन है हमारे पास तीन न्यूज़पेपर, बड़े फुल साइज न्यूज़पेपर, और थर्ड ऑप्शन है आपके पास लकड़ी। तो अगर आपको ठंड के मौसम में ठंड से बचना है तो आप किसको जलाना प्रेफर करोगे, एक मोमबत्ती को या तीन फुल साइज न्यूज़पेपर को या लकड़ी को?
मेरे हिसाब से तो हम सब क्या करेंगे, लकड़ी को जलाएंगे और लकड़ी को जलाने से जो हीट निकलेगी, भाई लकड़ी को जलाना मतलब क्या, एयर की प्रेजेंस में उसका कंबशन करना, और कंबशन होगा इसका मतलब क्या कि वहां पे रिलीज होगी एनर्जी, किसके फॉर्म में, हीट के फॉर्म में। तो लकड़ी को जलाने से जो हीट निकलेगी उस हीट से हम अपने आप को गर्म करेंगे, अपनी बॉडी को गर्म करेंगे और ठंड से बच जाएंगे। हमने लकड़ी को ही क्यों प्रेफर किया, क्योंकि हमें पता है कि जब हम कैंडल को जलाएंगे तो उसका भी कंबशन होगा, ऐसा नहीं कि कैंडल जलेगी नहीं, होगा उसका भी कंबशन, लेकिन उस कंबशन से जो है उतनी हीट एनर्जी नहीं निकलेगी कि जितने में जो है ना हम अपने आप को ठंड से बचा लें। तीन फुल साइज पेपर को जलाने पर भी ऐसा नहीं कि वो जलेंगे नहीं, जलेंगे, उनका भी कंबशन होगा, लेकिन उस कंबशन से इतनी सफिशिएंट हीट एनर्जी नहीं मिलेगी कि उससे हम अपने आप को ठंड से बचा लें। तो इसीलिए मैंने बोला कि किसी भी कंबशन की प्रोसेस में कितनी हीट एनर्जी रिलीज हो रही है, इवॉल्व हो रही है, वो डिपेंड कर, करता है सब्सटेंस टू सब्सटेंस कि कौन सा सब्सटेंस आप जला रहे हो। पेपर जलाओगे तो कम निकलेगी, कैंडल जलाओगे तो और कम हीट एनर्जी निकलेगी। अगर आप लकड़ी जलाओगे, वैसे तो जलानी नहीं चाहिए है क्योंकि पॉल्यूशन होता है, लेकिन आज भी कुछ जगहों पर लकड़ी वगैरह जो है ना रात में जब विंटर सीज़न होता है तो रात में you know सब लोग जो है ना एक ग्रुप बना करके बैठ जाएंगे गोले में इकट्ठा होकर के और लकड़ी को जला करके अपने हाथ वगैरह तापते हैं, ठीक है। तो लकड़ी को जलाने पर जो है ज़्यादा हीट एनर्जी रिलीज होगी। इतना समझ में आया? तो हीट एनर्जी का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। अब हम आ जाते हैं दोबारा से इस स्टेटमेंट के ऊपर। इस स्टेटमेंट में हमसे क्या बोला जा रहा है, the light which is given off during combustion can be in the form of a flame और एज अ ग्लो। यानी कि कंबशन की प्रोसेस के दौरान जो लाइट निकलती है, हीट के ऊपर तो हम बात कर चुके हैं अभी अभी कि वो डिपेंड करता है कि कौन सा सब्सटेंस जलाया है उसके हिसाब से कितनी हीट निकलेगी। लाइट के ऊपर अब हम बात कर रहे हैं कि जब लाइट रिलीज होती है कंबशन के दौरान तो वो लाइट हम बोलते हैं कि फ्लेम के फॉर्म में भी हो सकती है या ग्लो के फॉर्म में भी हो सकती है। कैसे, इसे हम समझते हैं एक एग्जाम्पल से। देखो यहाँ पे आपके पास यहाँ पे चारकोल जल रहा है एक तरफ और यहाँ पे आपके पास दूसरी तरफ लकड़ी जल रही है, ठीक है। कंबशन लकड़ी का भी हो रहा है और कंबशन चारकोल का भी हो रहा है, लेकिन दोनों के कंबशन में डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है? हीट तो निकलेगी भाई, कंबशन हो रहा है दोनों जगह, चारकोल में भी और लकड़ी का भी, तो हीट एनर्जी तो निकलेगी ही निकलेगी, है ना। लेकिन यहाँ डिफरेंस हो रहा है किसमें, लाइट में। कैसे? जब लकड़ी जल रही है तो लकड़ी की जो लाइट निकल रही है वो किसके फॉर्म में निकल रही है, फ्लेम के फॉर्म में। आपको आग की लपटें दिखाई दे रही हैं। लेकिन अगर आप बात करोगे चारकोल की, तो चारकोल में एज सच आपको कोई फ्लेम दिखाई नहीं देगी, आपको कोई लपटें ऊपर उठती हुई दिखाई नहीं देंगी, आपको यहाँ पे सिर्फ एक ग्लो दिखाई दे रहा होगा। जैसे कि कोयला जलता है, चारकोल मतलब क्या, कार्बन का ही एक फॉर्म है ना, तो चारकोल मतलब ही क्या, कोल का ही आप फॉर्म समझ सकते हो, कार्बन का ही फॉर्म समझ सकते हो। तो जैसे कोल जल रहा है, जैसे चारकोल जलता है, तो जब वो जलेगा ना तो आपको उसका एक ग्लो दिखाई देता है, ठीक है, आपको वो चमकता हुआ दिखाई देता है, ऐसी आपको आग की लपटे लपटे उठती हुई दिखाई नहीं देती हैं। इसीलिए इस स्टेटमेंट में लिखा गया कि कंबशन की प्रोसेस के दौरान जो लाइट दी जाती है, है ना, वो फ्लेम के फॉर्म में भी हो सकती है और ग्लो के फॉर्म में भी हो सकती है। तो ज़रूरी नहीं कि जब लपटे उठे तभी समझ लो वहाँ पे कंबशन हो रहा है। भाई कोयला भी तो जल रहा है, चारकोल भी तो जल रहा है, उसका भी कंबशन हो रहा है, तो क्या हुआ अगर हमें फ्लेम दिखाई नहीं दे रही, लेकिन ग्लो तो आपको इस तरह का दिखाई दे रहा होगा कि नहीं दे रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में बेसिकली यही समझाने की कोशिश कर रही है, कराया जा रहा है आपको कि जो लाइट एनर्जी है वो फ्लेम के फॉर्म में भी रिलीज हो सकती है और ग्लो के फॉर्म में भी दिख सकती है। सॉर्टेड? चलो, for example wood burns by producing a flame but charcoal burns by producing light in the form of a glow. लकड़ी जो है फ्लेम के फॉर्म में जलती है और चारकोल ग्लो के फॉर्म में उसका कंबशन होता है। जो लाइट निकलती है वो ग्लो के फॉर्म में आपको दिखाई देती है। इतना क्लियर है? चलो अब हम बात करते हैं आगे की। अब हमारे पास क्या है, take a piece of paper, एक पेपर का पीस ले लिया हमने, apply a lighted matchstick to this piece of paper. तो बेसिकली हमने एक माचिस जला करके पेपर पे रख दिया। We will find that the piece of paper starts burning, और जैसे ही हमने माचिस जला करके रखी पेपर के सामने, वो जलने लगा। We say that the piece of paper burns और the piece of paper undergoes combustion. तो हमने इस एक्टिविटी से क्या समझा कि भाई जो पेपर का पीस था uh, उसका कंबशन हुआ है ना, वो जलने लगा। We now take a piece of stone and apply a lighted matchstick on it. अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे एक पत्थर और उस पत्थर के ऊपर एक माचिस को जला करके रख देंगे। We will find that the piece of stone does not burn. लेकिन जिस तरीके से पेपर का पीस चला था वैसे जो स्टोन है वो नहीं जला। We say that the piece of stone, या स्टोन बोलो, पीस ऑफ स्टोन क्या, डज not undergo combustion. इससे हमें क्या समझ में आया कि स्टोन जल नहीं रहा, इसका मतलब उसका कंबशन नहीं हुआ। तो जैसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी एग्जाम्पल दिया था कि मेरे पास एक पत्थर है, मेरे पास एक स्टोन है, है ना, पत्थर आ, मेरे पास एक पेपर है, मेरे पास एक स्टोन है। पेपर के ऊपर मैंने एक जलती हुई माचिस लगा करके रख दी तो पेपर तुरंत से जो है जलने लगा कुछ इस तरीके से। लेकिन स्टोन के ऊपर मैंने इस बार क्या किया है, आ, जलती हुई माचिस ले जा करके छोड़ दी है तो उस पर कुछ नहीं हुआ। इससे हमें क्या समझ में आया, We say that the piece of stone does not undergo combustion. This means that all the substances around us do not burn or do not undergo combustion. यानी कि जितनी चीज़ें आपको अपने अराउंड दिखती हैं, जो आप यूज़ करते हो या कुछ को नहीं भी करते हो, तो ज़रूरी नहीं है कि वो सभी के सभी कंबशन के अंडर जाएं या उनका उनके अंदर बर्निंग की प्रोसेस हो।
So there are two types of substances around us. तो अब हम क्या करते हैं, सब्सटेंसेस को ब्रॉडली दो कैटेगरीज में, सभी सब्सटेंसेस को हम ब्रॉडली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज करते हैं। एक होते हैं कंबस्टिबल सब्सटेंसेस और दूसरे होते हैं non combustible substances. Those substances which can burn are called combustible substances, जो कि जल सकते हैं वो हो गए combustible substances. In other words, those substances which can undergo combustion are called combustible substances. तो नॉन कंबस्टिबल सब्सटेंसेस की डेफिनेशन क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, है ना, कि दो substances which can not burn या which do not undergo combustion are called non combustible substances. अब इस चीज को समझने के लिए हम जल्दी से एक छोटा सा सिमुलेशन देख लेते हैं, ठीक है, तो और आपको यहाँ पे चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी। तो देखो हमारे पास है कि यहाँ पे एक छोटा सा सिमुलेशन। हम इस सिमुलेशन में कौन कौन सी चीजें यूज कर रहे हैं, अपैरेटस एक बार हम देख लेते हैं अपने एक्सपेरिमेंट का, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले है हमारे पास एक बर्नर, इसके अलावा हमारे पास है एक मैचस्टिक और हमारे पास है क्या, एक टोंग। टोंग मतलब क्या कि जो भी चीज़ें यहाँ पे अभी हम यूज़ करेंगे उन सभी चीज़ों को इस टोंग से हम पकड़ेंगे, ठीक है, और आ, ये जो बर्नर है इससे फ्लेम निकलेगी, उस फ्लेम के ऊपर हम चीज़ों को रखेंगे। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हम अलग अलग चीज़ें ले रहे हैं और उन अलग अलग चीज़ों का यहाँ पे हम कंबशन देखने की कोशिश करेंगे। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम मैचस्टिक को ही जला करके देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने अपनी मैचस्टिक को लिया और बर्नर के ऊपर रखा, तो देखो हमारी जो मैचस्टिक है वो जलने लगी। तो डेफिनेटली क्योंकि हम बोल रहे हैं कि मैचस्टिक का कंबशन हुआ है, फिर से एक बार देख लो, यहाँ पे फिर से एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैचस्टिक देखो यहाँ पे अभी जलेगी, जो जल रही है डेफिनेटली उसका कंबशन हो रहा है। इसका मतलब क्या कि वो एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है। देखो मैचस्टिक जली कि नहीं जली, यानी कि इसका कंबशन हुआ। कंबशन हुआ मतलब क्या कि ये हो गई एक कंबस्टिबल सब्सटेंस। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट किसकी, कोल की। अब हम कोल को इस टोंग से पकड़ेंगे और इसको जलाने की कोशिश करेंगे। तो देखो ये कोल भी जलने लगा है ना। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आ, कोल जब जलता है तो जो लाइट निकलती है वो एक ग्लो के फॉर्म में निकलती है ना। कोयला जब जल रहा है तो देखो आपको एक ग्लो दिखाई दे रहा है, आपको आग की लपटें उठती हुई दिखाई नहीं दे रही होंगी, ठीक है। वहीं अगर इसकी जगह पे लकड़ी होती तो हाँ लकड़ी की आपको लपटें दिखाई देती, आपको लकड़ी की फ्लेम्स दिखाई देती, लेकिन ये सिंपल एक ग्लो के साथ जल रहा है, ठीक है। ये जल रहा है यानी कि इसका कंबशन हो रहा है, इसका मतलब कि ये एक कंबस्टिबल सब्सटेंस। चलो अब हम बात करते हैं अपने थर्ड सब्सटेंस की, थर्ड बेसिकली प्रोडक्ट की, जो कि क्या है, एक स्ट्रॉ है, ठीक है। अब इस स्ट्रॉ को जो है हम जलाने की कोशिश करते हैं। टोंग से पकड़ा और इसको बर्नर के ऊपर डाला। जो स्ट्रॉ है वो जलते जलते देखो मेल्ट हो रहा है, तो ये जल रहा है, इसका मतलब इसका कंबशन हो रहा है, और अगर इसका कंबशन हो रहा है तो डेफिनेटली ये क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है। अब इसके बाद में हम एग्जाम्पल लेते हैं किसका, केरोसिन का। तो अब हमने एक छोटी सी डिश में केरोसिन लिया है और इसको हम अब जलाने की कोशिश करेंगे। स्पून में हमने केरोसिन को लिया, फ्लेम के ऊपर लेकर के गए हैं, तो देखो यहाँ पे बाकायदा आपको केरोसिन की आ, आ, किस तरीके से वो जल रहा है उसकी आपको फ्लेम दिखाई दे रही होगी। तो क्योंकि केरोसिन जल रहा है इसका मतलब क्या कि ये है क्या, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस। तो मैचस्टिक, कोल, स्ट्रॉ, केरोसिन ये सब के सब जल रहे हैं, इसका मतलब ये चारों के चारों कैसे हैं, कंबस्टेबल सब्सटेंसेस हैं। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट उसमें। अब हमारे पास क्या है, आयरन नेल है, लोहे की एक कील है। इसको अब हम फ्लेम के ऊपर रख के देखते हैं टोंग से पकड़ के कि क्या लोहे की कील जलती है। लोहे की कील तो जलने का नाम ही नहीं ले रही है। इनफैक्ट लोहे की जो कील है वो एकदम रेड हॉट हो गई है जलते जलते, यानी कि जलते जलते नहीं, हीट करते करते। जैसे जैसे हम लोहे की कील को हीट करते जाएंगे वैसे वैसे जो लोहे की कील है वो रेड हॉट होती जाएगी उस हीट के कारण, लेकिन लोहे की कील जलना शुरू नहीं करेगी। चलो अब इसके बाद में स्टोन ले लेते हैं अब हम, है ना। स्टोन को अब हम टोंग से पकड़ के बर्नर के ऊपर रखेंगे, फ्लेम के ऊपर, देखते हैं स्टोन जलता कि नहीं जलता। लो, स्टोन भी नहीं जल रहा। इसका मतलब क्या कि स्टोन का कंबशन नहीं हो रहा है। इसका मतलब स्टोन क्या है, एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है हमारे पास, और ये चलाए जा रहे हैं, स्टोन का कंबशन करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, लेकिन जो स्टोन है वो कितनी भी आप उसको दे दो, देखो हीट, लेकिन वो जलने का नाम नहीं ले रहा है। तो इतनी, इतनी हीट देने के बाद भी अगर स्टोन नहीं जल रहा है, इसका मतलब कि ये एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस है। अब हम बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट ग्लास रॉड की, यानी कि ग्लास से बनी हुई, कांच से बनी हुई एक रॉड। जब हम इसको जलाना शुरू करेंगे तो क्या ये जलेगी? नहीं, हमारी जो ग्लास रॉड है ये भी नहीं जल रही है, इसका भी कंबशन नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये भी एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस है। तो आयरन नेल यानी कि लोहे की एक कील, स्टोन और ग्लास रॉड, ये तीनों के तीनों क्या है, नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस हैं, यानी कि इनका कंबशन नहीं हो रहा है, और जिनका नहीं होता वो कहलाते हैं नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस। ईजी है, है ना। तो इसीलिए एक सिमुलेशन से और मैंने आपको समझाने की कोशिश कर दी कि हाँ भाई कंबस्टेबल और नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस क्या होते हैं, क्योंकि कई बार ना हमारे दिमाग में ये जो एनिमेशंस होते हैं, जो सिमुलेशंस होते हैं ना, ये दिमाग में बैठ जाते हैं, तो हमेशा के लिए हमें चीज़ें याद रह जाती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस सेशन में भी प्रॉमिस किया था कि हाँ डेफिनेटली हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे और मैं खुद आपको वो एक्टिविटी परफॉर्म करके दिखाऊंगी कि कौन-कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जो कि कंबशन के लिए एब्सोल्युटली नेसेसरी होती हैं। तो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस की डेफिनेशन हमने देख ली थी और डेफिनेशन क्या, हमने तो खुद उसके एग्जाम्पल्स को भी देख लिया सिमुलेशंस में। तो पेपर, क्लॉथ यानी कि fabric, straw, cooking gas, LPG, CNG, kerosene oil, लकड़ी, चारकोल, कोल, काउडंग केक्स यानी कि वो uh, कंडे, उपले वगैरह जिसको हम कहते हैं, petrol, diesel, alcohol, matchstick, magnesium ribbon, ये सब क्या हैं, these are combustible substances. ठीक है, अब a combustible substance is also called a fuel. हम फ्यूल को भी क्या बोलते हैं या कंबस्टेबल सब्सटेंस को हम फ्यूल भी कहते हैं। क्यों? याद करो प्रीवियस चैप्टर में जब हमने फॉसिल फ्यूल्स के बारे में पढ़ा था तो मैंने वहाँ पे आपको फ्यूल्स के बारे में बताया था कि फ्यूल्स क्या होते हैं। सो these are those substances जिससे कि हम एनर्जी जो है डिराइव कर सकते हैं। एनर्जी कैसे डिराइव कर सकते हैं? नेचुरल सी बात है, उनको जला करके। तो हमारे ये जो भी पेट्रोल हैं, ये जो डीजल हैं, ये हमारी जो गाड़ियाँ होती हैं, जो हमारे ऑटोमोबाइल्स होते हैं, जो हमारे व्हीकल्स होते हैं, उनमें एज अ फ्यूल इनको हम डालते हैं, एज अ फ्यूल इनको हम यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि जब ये पेट्रोल और डीजल गाड़ी के अंदर जाता है, इनका होता है कंबशन। ठीक है, पेट्रोल और डीजल को जलाया जाता है, जलाने के कारण जो हीट निकलती है, जो एनर्जी निकलती है, उसी एनर्जी को यूटिलाइज किया जाता है और उसी एनर्जी के साथ जो गाड़ियां हैं, जो व्हीकल्स हैं, वो चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कि कंबस्टेबल सब्सटेंस को हम फ्यूल भी बोल सकते हैं। अ, अगर मैं आपसे बोलूं कि बिना पेट्रोल के गाड़ी जो है ना आप चलाओ, तो आप बोलोगे कि मैम how is it possible, बिना हमारे you know fuel के, बिना पेट्रोल के, बिना डीजल के गाड़ी चल ही नहीं सकती है। और अगर मैं बात करूं अपनी यानी कि ह्यूमन बींग्स की, कि क्या हम या हमारी लाइफ की गाड़ी बिना फ्यूल के चल सकती है? अब बोलोगे कि मैम हमें फ्यूल की क्या ज़रूरत है, हम मशीन्स थोड़ी हैं, हम कोई गाड़ी थोड़ी है कि हमको जो है ना किसी फ्यूल की ज़रूरत होती है। अच्छा, तो एक काम करो, एक दिन के लिए जो है ना फास्ट रख लो, फास्टिंग करो एक दिन की, और कुछ भी मत खाओ, ना पानी पियो। एक घंटा भी आप बिना पानी पिए या बिना कुछ खाए रह नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि हम सबको पता है कि जो भी हम खाना खाते हैं, जो भी हम पानी वगैरह, जो भी जूस वगैरह हम पीते हैं, वो हमारी बॉडी के लिए क्या होता है, एक फ्यूल होता है। जैसे बिना पेट्रोल और बिना डीजल के गाड़ी नहीं चल सकती, वैसे ही बिना खाए पिए हमारे जीवन की गाड़ी नहीं चल सकती, हमारी बॉडी नहीं चल सकती। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी तो खुद एक मशीन होती है। तो जितना अच्छा हम खाएंगे उतना अच्छा फ्यूल हमारी बॉडी को मिलेगा। वो होता है ना जैसे कि प्रीमियम पेट्रोल वगैरह की इसमें पानी की मिलावट बहुत कम है, तो उसके दाम भी जो है ना ज़्यादा होते हैं। तो वैसे ही जितना अच्छा आप खाओगे, जितनी बैलेंस डाइट आप लोगे, उतना अच्छा फ्यूल गाड़ी को मिलेगा, आपकी बॉडी को मिलेगा और आपकी बॉडी जो है उसके अकॉर्डिंगली वर्क करेगी। जंक फूड खाओगे तो बॉडी भी जंक फूड के हिसाब से जो है ना काम करेगी, और अगर बैलेंस डाइट लोगे तो बैलेंस डाइट के हिसाब से गाड़ी जो है या जो आपकी बॉडी की मशीन है वो काम करेगी। ठीक है, तो बेसिकली होता क्या है, आप लोगों ने कभी ऑब्जर्व किया होगा कि खाना खाने के बाद जो है ना अचानक से गर्मी लगने लगती है। ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि कंबस्टेबल सब्सटेंस को हम क्या कहते हैं, फ्यूल कहते हैं, है ना। तो जब भी हम फ्यूल को जलाते हैं, उसका कंबशन करते हैं, तो डेफिनेटली एनर्जी रिलीज होगी। किसके फॉर्म में? हीट के फॉर्म में या लाइट के फॉर्म में। अब मैंने आपको बोला कि जो भी फूड वगैरह हम खाते हैं वो हमारी बॉडी के लिए क्या होता है, एक फ्यूल होता है। इसका मतलब क्या कि जब ये जो हम खाना खाते हैं इसमें न्यूट्रिएंट्स तो प्रेजेंट होते हैं लेकिन अपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं। तो जब हमने खाने को खाया उसका होता है डाइजेशन। डाइजेशन की प्रोसेस में जो कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट्स होते हैं इस इन फूड आइटम्स में, इन कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट्स को तोड़ा जाता है किसमें, सिंपलर वंस में। ठीक है, और सिंपलर वंस में तोड़ने के बाद इनको ब्लड में अब्जॉर्ब कर लिया जाता है। फिर इसके बाद में इनको पहुंचाया जाता है सेल्स के लेवल तक। सेल में क्या प्रेजेंट होती है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, और ये ऑक्सीजन जाके क्या करती है, इन सिंपल न्यूट्रिएंट्स के साथ रिएक्शन करती है। यानी कि जो खाना आपने खाया था वो एज अ फ्यूल आपने अपनी बॉडी को दिया, बॉडी ने सबसे पहले इस फ्यूल को जो कि अपने कॉम्प्लेक्स फॉर्म में था, इस सबसे पहले कॉम्प्लेक्स फॉर्म को कन्वर्ट किया उसने सिंपलर सब्सटेंस में। इन सिंपलर सब्सटेंसेस को ब्लड में अब्जॉर्ब किया गया, ब्लड से फिर हर एक बॉडी सेल तक पहुंचाया गया। बॉडी की सेल में प्रेजेंट होती है ऑक्सीजन, और जैसे ही ये फ्यूल अपने सिंपलर फॉर्म्स में सेल्स के लेवल तक गया, इस फ्यूल के साथ ऑक्सीजन ने करा क्या, रिएक्शन, और रिएक्शन के बाद क्या निकाली, एनर्जी। और इसी एनर्जी को हम यूटिलाइज करते हैं और डेली बेसिस के इतने सारे काम जो होते हैं ना कि हमें पढ़ना भी होता है, हमको खेलना भी होता है, हमको अपने you know घर में कुछ काम भी करने होते हैं, मम्मी का हाथ बढ़ाना होता है कुछ कुछ काम में, डिफरेंट एक्टिविटीज़ हमें परफॉर्म करनी होती है। तो इतने सारे काम करने के लिए जो हमें एनर्जी चाहिए होती है वो एनर्जी कहाँ से मिलती है? ये जो ऑक्सीजन की रिएक्शन हुई है ना आपके फ्यूल के साथ, उसी के साथ जो, उसी के कारण जो एनर्जी रिलीज होती है, इसी एनर्जी को यूटिलाइज करके हम डेली बेसिस के अपने ढेर सारे काम करते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि एनर्जी रिलीज होती है हीट के फॉर्म में, तो खाना खाने के बाद जो अचानक से गर्मी लगने लगती है ना, उसका मेन रीज़न यही है, क्योंकि खाना हमने खाया, उसका क्या होने लगा, डाइजेशन होने लगा, बॉडी अब्जॉर्प्शन करने लगी, है ना, और ऑक्सीजन जाकर के क्या करेगी, उसके ऊपर काम करेगी, उसका कंबशन होगा, कंबशन के कारण एनर्जी वगैरह निकलेगी, हीट निकलेगी, और हीट के कारण हमें और गर्मी लगने लगती है। I hope इतना सभी को क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो जैसे कि आ, गाड़ियों के लिए फ्यूल ज़रूरी है, डीजल पेट्रोल, वैसे ही हमारी बॉडी के लिए एक बैलेंस डाइट ज़रूरी है। अब इसके बाद में food is a fuel for our body. During respiration the digested food like glucose is broken down by reaction with oxygen in the body cells to produce carbon dioxide, water and heat energy. ठीक है, जब हम खाना खाते हैं तो बेसिकली हमारे, जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि उसका डाइजेशन होता है, डाइजेशन के बाद में अब्जॉर्प्शन होगा, वो सिंपल न्यूट्रिएंट्स जो है ब्लड में जाएंगे, ब्लड में जाने के बाद बॉडी सेल्स में जाएंगे। तो आप समझ सकते हो कि बॉडी सेल्स में क्या आ गए हैं, ग्लूकोज आ गए हैं। और जब रेस्पिरेशन की हमने प्रोसेस करी तो ऑक्सीजन कहाँ आ गई है, हमारे बॉडी सेल्स तक आ गई है। तो डाइजेशन अब्जॉर्प्शन से ग्लूकोज आ गया है सेल तक और रेस्पिरेशन से ऑक्सीजन भी आ गई है सेल्स के लेवल तक। तो ग्लूकोज या food is broken down by the reaction of oxygen in the body cells to produce carbon dioxide, पानी और heat energy. This heat energy is utilized by our body. Thus, respiration is a kind of, uh, slow combustion of, uh, uh, food which takes place in the body to produce heat energy. Sorted? चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, डिफरेंट फ्यूल्स हैं हमारे पास, uh, जैसे कि हम कुछ सॉलिड फ्यूल यूज़ करते हैं, कोल हो गया है ना, वो कंडे वगैरह हो गए, उपले वगैरह, लकड़ी। लिक्विड फ्यूल्स हम कौन-कौन से यूज़ कर सकते हैं, पेट्रोल, डीजल और केरोसिन। गैशियस फ्यूल जो हम यूज़ करते हैं वो है नेचुरल गैस, हाइड्रोजन और बायोगैस। और हाँ, अपनी बॉडी को चलाने के लिए हम यूज़ करते हैं अपना खाना एज अ फ्यूल। चलो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट कंसेप्ट पर। आ, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस की डेफिनेशन है उसी को उल्टा कर दो तो वो बन जाएगी नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस की definition. Those substances which do not burn are called non combustible substances. In other words, those substances which do not undergo combustion are called non combustible substances. Some of the non combustible substances are stone, glass, cement, bricks, soil, sand, water, iron nails, copper objects and asbestos etcetera. ये सब क्या है, नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंसेस के एग्जाम्पल हैं। अब देखो यहाँ पे केमिकली कंबशन को समझाने की कोशिश करी जा रही है। Combustion of magnesium, if magnesium ribbon is heated it starts burning और अंडरगोज कंबशन। मैंने आपको कंबशन, अ, जो होता है मैग्नीशियम का वो पहले भी आपको समझाया है कुछ इस तरीके का कि मैग्नीशियम जो होता है वो एक डेजलिंग वाइट लाइट के साथ बर्न करता है और हीट तो जो है वो रिलीज होगी ही होगी, है ना। तो आपको इस जीआईएफ में भी दिख रहा है, देखो ब्रिलियंट वाइट लाइट के साथ जो है ये बर्न कर रहा है और इस पिक्चर में भी आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये जो है फ्लेम है और देखो ये, ये मैग्नीशियम रिबन आपको दिखाई दे रहा है ब्रिलियंट डेजलिंग वाइट लाइट के साथ जलता हुआ। चलो अब बोला क्या जा रहा है कि when a magnesium ribbon burns it combines with oxygen of air to form magnesium oxide. भाई मैग्नीशियम क्या है, एक मेटल है ना।
और हमारे मेटल्स जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या बनाते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड। तो मैग्नीशियम जब जलाया जाएगा एटमॉस्फेरिक एयर में तो उसकी ऑक्सीजन जाकर के रिएक्ट करेगी मैग्नीशियम के साथ और बना लेगी magnesium oxide, which is a basic oxide and liberates heat and light. Heat भी निकलेगी, लाइट भी निकलेगी। The combustion of magnesium can be written as follows, magnesium plus oxygen, combustion हुई, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया, हीट और लाइट निकली। तो बेसिकली जब मैग्नीशियम जलता है ना तो जलने के बाद में पीछे कुछ राख छूट जाती है, कुछ रेसिड्यू रह जाता है। वो रेसिड्यू किसका होता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड का ही होता है। Thus the burning of magnesium in air, uh, to produce heat and light is a combustion process. In this reaction magnesium is the combustible substance. और इस रिएक्शन में, इस प्रोसेस में मैग्नीशियम क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है। Is that clear? चलो फिर इसके बाद में नेक्स्ट हमारे पास एग्जाम्पल किसका है, कंबशन ऑफ चारकोल। उसकी इमेज मैंने आपको दिखाई दी थी। Charcoal is mainly carbon. If we hold a piece of charcoal with a pair of tongs, जैसे कि हमने सिमुलेशन में देखा था, and heat it on the flame of a burner, it starts burning और undergo combustion. When charcoal burns, then the carbon of charcoal combines with the oxygen of air to form carbon dioxide. अब हम सबको पता है कि चारकोल में क्या होता है, कार्बन, और कार्बन जब ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करेगा तो ये क्या है, ये एक नॉन मेटल है। जैसे कि मैग्नीशियम एक मेटल ने ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर के मेटेलिक ऑक्साइड बनाया था, सिमिलरली कार्बन जो कि एक नॉन मेटल है, ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर क्या बना लेगा, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। फिर इसके बाद में क्या बोला गया, a lot of heat is produced in this combustion reaction but only a little light is produced which makes the charcoal glow. तो हीट तो काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होगी इस प्रोसेस में, लेकिन हाँ लाइट जो है वो थोड़ी सी कम निकलेगी, वो भी कैसे, ग्लो के फॉर्म में। तो चारकोल आपको ग्लो करता हुआ दिखाई देगा, जैसे जलते हुए अंगारे होते हैं ना वैसे। Carbon plus oxygen which gives combustion, sorry which, uh, undergo combustion and gives carbon dioxide plus heat plus light. चलो फिर इसके बाद में coal also contains a lot of carbon, so coal also burns in air producing carbon dioxide, heat and light. Thus, uh, charcoal and coal are combustible substances. तो कोल भी हम बोलते हैं कि कार्बन ही होता है उसमें, उसको भी जब हम जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, हीट बनेगी, लाइट बनेगी। तो कोल और चारकोल दोनों क्या हो गए, कंबस्टेबल सब्सटेंसेस हो गए। In both the examples of combustion given above we find that oxygen is necessary for combustion और बर्निंग टू टेक्स प्लेस। आप खुद ही सोचो, जितने भी हमने अभी तक एग्जाम्पल लिए हैं, है ना, जो भी हमने प्रोडक्ट्स देखे हैं कि मेटेलिक ऑक्साइड बन रहा है या कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, जो भी बन रहा है वो क्यों बन पा रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन के बिना क्या ये ऑक्साइड्स बन पाएंगे?
Actually oxygen is a supporter of combustion. हमारी जो ऑक्सीजन है वो कंबशन को क्या करती है, सपोर्ट करती है। कहते हैं ना आग लगाने वाला काम, तो आग लगाने वाला काम किसका होता है कंबशन में? ऑक्सीजन का होता है। क्यों? क्योंकि ये सपोर्टर है कंबशन की। In most of the cases of combustion oxygen is provided by the air around us. और अधिकतर जो केसेस होते हैं कंबशन के, उसमें से ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? तो एटमॉस्फेरिक एयर से ही सप्लाई हो जाती है। So in a way air is also a supporter of combustion. तो आप ये भी बोल सकते हो कि हवा भी क्या है, कंबशन की सपोर्टर है। क्यों? क्योंकि एयर में ऑक्सीजन है ना, और ऑक्सीजन क्या करती है, आग लगाने का काम करती है, कंबशन को सपोर्ट करती है। तो हम घूम के बोल सकते हैं, ऐसे बोलो या ऐसे बोलो कि एयर भी क्या है, it is a supporter of combustion, क्योंकि एयर में ऑक्सीजन होती है। This is because air contains oxygen. So whether we write oxygen as supporter of combustion or air as uh, supporter of combustion, combustion, it will mean the same thing. तो या तो आप ऑक्सीजन uh, को बोल दो कंबशन का सपोर्टर, या एयर को बोल दो, एक ही बात है। We have all seen the brown rust present on iron nails and other iron objects. हम सबको पता है कि लोहे की चीजों के ऊपर जंग लग जाती है, एक रेडिश ब्राउन कलर का पाउडर आ जाता है। The rust is formed when the iron slowly combines with the oxygen present in the air. ये रस्ट कब बनती है भाई? ये रस्ट तब बनती है जब लोहा एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन है उसके साथ में कंबाइन हो जाता है in the presence of moisture, moisture की प्रेजेंस में, to form iron oxide. The process of rusting of iron is an example of slow combustion. ठीक है, तो ये जो रस्टिंग की प्रोसेस होती है ना लोहे के ऊपर, ये भी क्या है, एक स्लो कंबशन की ही प्रोसेस है, उसका ही एक एग्जाम्पल है। ऑल्दो कोई लाइट प्रोड्यूस नहीं हो रही है उसमें। क्या आप सोचोगे कि जब भी जंग लगती है तो लाइट जलती है, जैसे कि लकड़ी जलती है तो उस समय फ्लेम उठती है, या जब चारकोल जलता है तो चारकोल ग्लो करता आपको दिखाई देगा, वैसे ही जब रस्टिंग की प्रोसेस होती है तो लोहा भी आपको ग्लो करता हुआ दिखाई देगा। ऐसा नहीं होता। Although it is a combustion process, लेकिन काफ़ी स्लो होती है, बहुत ही धीमे पेस पे होती है और कोई लाइट वगैरह प्रोड्यूस नहीं होती है, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत हीट तो निकलेगी ही। The rusting liberates very little heat but no light, कोई लाइट नहीं, सिर्फ थोड़ी सी हीट ही रिलीज होती है। तो ये आप रिएक्शन देख लो, ये लोहे की कील है, इस पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि कैसे रेडिश ब्राउन कलर की जंग लग चुकी है, रस्ट लग चुकी है। आयरन है, ऑक्सीजन है, प्लस मॉइस्चर है यानी कि पानी है, तो हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड जिसको हम बोलते हैं क्या, रस्ट। तो लाइट नहीं निकलेगी, थोड़ी बहुत हीट जरूर निकलेगी। फिर इसके बाद में क्या है, the sun produce heat and light. जो हमारा सन है, हम सबको पता है, प्रीवियस चैप्टर में हम पढ़ के आए हैं पेट्रोलियम वाले चैप्टर में, कि जितना हो सके जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, है ना, जो नॉन एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज हैं, उनको जो है ना यूज़ करना हमें शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज तो हमारे नेचर में लिमिटेड क्वांटिटी में हैं। तो अगर हमने जिस स्पेस से अभी हम आज की डेट में उन्हें हम यूज़ कर रहे हैं, उस स्पेस को अगर हमने कंट्रोल नहीं किया या उसको कम नहीं किया तो आगे आने वाले सालों में वो एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज जो हैं वो बचेंगे ही नहीं, सब के सब एग्जॉस्ट हो जाएंगे। तो बोला जाता है ना सोलर एनर्जी को यूज़ करो। आजकल के, आजकल तो हम बोलते हैं कि जो स्ट्रीट लाइट्स वगैरह जो होती हैं या जो ट्रैफिक सिग्नल्स जो होते हैं वो भी सोलार एनर्जी से ही चलते हैं। सोलर एनर्जी ही क्या बनाती है, बिजली बनाती है और उसी बिजली से ट्रैफिक सिग्नल्स और जो स्ट्रीट लाइट्स वगैरह जो हैं वो जलते हैं। इनफैक्ट बड़े बड़े जो होटल्स वगैरह जो होते हैं, जो रेस्टोरेंट्स होते हैं, आजकल तो लोग अपने घरों की छत पर सोलर पैनल लगवाते हैं और जिसके कारण जो है ना घर का जो पानी है वो गर्म करते हैं उससे। अदरवाइज़ क्या होता है, या तो गीज़र लगाओ या वो जो हीटिंग वाली जो रॉड होती है उससे पानी को गर्म करो, तो इन सब में क्या हो रहा है, इन सब में बिजली बर्बाद हो रही है ना। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सोलर पैनल लगा देते हैं और उससे पानी, सोलर पैनल करता क्या है कि सन की जो सोलर एनर्जी है उसको ट्रैप कर लेता है और ट्रैप करके जो है ना जो भी पानी वगैरह है उसको गर्म कर देता है, कुछ इस तरीके से, है ना। तो जितना हो सके सोलर एनर्जी का जो यूज़ है उसको हमें बढ़ाना चाहिए। अब सवाल ये है कि जो सोलर एनर्जी है, ये जो सनलाइट है, जो रोशनी है, ये जो हीट है, ये आ कहाँ से रही है? तो the sun produce heat and light, the heat and light in the sun are not due to ordinary combustion. अब आप सोच रहे हो कि अगर सन से निकलने वाली जो लाइट है, जो एनर्जी है, जो हीट है, वो भी एक कंबशन का रिजल्ट है, तो हाँ है तो, लेकिन वो कोई ऑर्डिनरी कंबशन नहीं है। क्यों? Which takes place in the presence of oxygen of air. In the sun, heat and light are produced due to nuclear reactions in which hydrogen is converted into helium with the release of heat and light. तो बेसिकली जो हमारा सन है उसके ऊपर हम बोलते हैं कि बहुत सारी न्यूक्लियर रिएक्शंस होती हैं, फिजन होता है, फ्यूजन वगैरह होता है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा लाइट और हीट एनर्जी निकलती है। और ये जो रिएक्शंस है ना वो कंटिन्यूसली चलती जाती हैं, चलती जाती हैं, चलती जाती हैं। हाइड्रोजन जो है वो हीलियम में कन्वर्ट होता है और चलती जा रही हैं, इसीलिए हमको इतने सालों से, इतने सालों से हमें सनलाइट मिल रही है, हीट मिल रही है, सन की सोलर एनर्जी मिल रही है, और ये प्रोसेसेस आगे भी चलती रहेंगी और कई सालों तक, है ना, मिलियंस ऑफ ईयर्स तक, बिलियंस ऑफ ईयर्स तक हमें सन की सनलाइट और हीट मिलती ही रहेगी, फॉर्चुनेटली, थैंकफुली। ठीक है, तो यहाँ पे इसीलिए मैंने आपको बोला था, पहले भी बोला था, अभी भी बोल देती हूँ कि जनरल अवेयरनेस का चैप्टर है। जितने अच्छे से आप कंसेप्ट्स को समझोगे, टॉपिक्स को समझोगे, इनके जो एप्लीकेशंस हैं वो आप अपनी रियल लाइफ में देख सकते हो। अब देखो, रस्टिंग की प्रोसेस हमने पहले भी पढ़ी थी, लेकिन क्या कभी हम रिलेट कर सकते थे कि जो रस्टिंग की प्रोसेस है वो भी क्या है, एक स्लो कंबशन है। सन से निकलने वाली जो लाइट है, जो हीट है, वो भी क्या है, वो भी हम बोलते हैं कि कंबशन है, लेकिन कोई वो ऑर्डिनरी कंबशन नहीं है। तो कुल मिलाकर के हमारे आसपास कई ऐसी सारी चीज़ें होती हैं जिनको हम केमिस्ट्री के साथ रिलेट कर सकते हैं अगर हमें उनका कंसेप्ट पता हो तो। तो आज के सेशन में हमने दो चीज़ें पढ़ी हैं, एक तो कंबशन की प्रोसेस हमने पढ़ी, एग्जाम्पल देखा मैग्नीशियम का, कोल का, चारकोल का। फिर इसके बाद में हमने बात करी किसकी, combustible and non combustible substances की। ठीक है, तो आज के हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर combustion and flame का एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे, and that is conditions necessary for combustion.
प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी कंबशन के ऊपर। हमने देखा था कि एग्जैक्टली कंबशन की प्रोसेस क्या होती है। इसके साथ ही साथ हमने दो टाइप के सब्सटेंसेस देखे थे, कंबस्टिबल एंड नॉन कंबस्टिबल। ये पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के सेशन में हम चर्चा करने वाले हैं उन कंडीशंस के ऊपर जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं for the process of combustion. यानी कि अगर वो कंडीशंस नहीं होंगी तो शायद कंबशन की प्रोसेस भी ना हो। तो चलो जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम चर्चा करने वाले हैं उन कंडीशंस के ऊपर जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं for the process of combustion. अब इससे पहले कि हम कंडीशंस के ऊपर डिस्कशन करें, सबसे पहले तो प्रीवियस सेशन में जो हमने कंबशन की प्रोसेस पढ़ी है उसका हम एक क्विक रिकैप कर लेते हैं, ताकि आज के सेशन में आप जो भी चीज़ें पढ़ो उसको आप रिलेट कर पाओ कंबशन की प्रोसेस के साथ। तो हमने क्या पढ़ा था, कंबशन की प्रोसेस क्या होती है? एक ऐसी प्रोसेस जहाँ पे हम किसी भी सब्सटेंस को एयर में बर्न करते हैं। अब air is a mixture of gases, air में बहुत सारी गैसेस होती हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं कंबशन की, हमें मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन गैस से। तो जब हम किसी भी सब्सटेंस को एयर में बर्न करते हैं, एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन गैस है वो उस सब्सटेंस के साथ जाकर के रिएक्ट कर जाती है और इनके रिएक्शन से एनर्जी इवॉल्व होती है। कैसे इवॉल्व होती है? तो in the form of heat energy या लाइट एनर्जी। तो इस पूरी प्रोसेस को हम नाम दे देते हैं किसका, कंबशन का। तो ये एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे सब्सटेंस रिएक्ट करता है या सब्सटेंस को जब एयर में बर्न करा जाता है तो ऑक्सीजन गैस आकर के उसके साथ रिएक्शन करेगी, एनर्जी इवॉल्व होगी, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी इवॉल्व होगी in the form of heat energy या लाइट एनर्जी। केमिस्ट्री की भाषा में कंबशन की प्रोसेस को हम एक केमिकल प्रोसेस बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अभी अभी मैंने आपको बताया ना कि सब्सटेंस और ऑक्सीजन गैस के बीच में क्या होती है, एक रिएक्शन होती है, और इन्हीं के रिएक्शन के कारण हम बोलते हैं कि एनर्जी इवॉल्व होती है। तो केमिस्ट्री की भाषा में कंबशन क्या है, एक केमिकल प्रोसेस है। ठीक है, अब जब हमने कंबशन की प्रोसेस पढ़ ली है, रिकैप उसका हमने कर लिया है, रिवीजन हमने उसका कर लिया है, तो अब हम बात करते हैं उन कंडीशंस की जो कि रिक्वायर्ड होती हैं for the process of combustion. So there are some conditions which are necessary for the combustion to takes place. सबसे पहली कंडीशन क्या है? Presence of a combustible substance. Combustible substance क्या होता है? पिछला वाला सेशन देखा होगा तो ये वाला सेशन समझना आसान होगा। बता देती हूँ, कंबस्टिबल सब्सटेंसेस are those, आसान है, जिनका कंबशन पॉसिबल हो, यानी कि वो वाले सब्सटेंसेस जो कि आग पकड़ सकते हो, जिनको जलाया जा सकता हो, जिनकी कंबशन की प्रोसेस हो सकती हो, उन्हें हम कहते हैं कंबस्टिबल सब्सटेंसेस। तो अगर आपको कंबशन की प्रोसेस करवानी है तो सबसे पहले तो आपके पास होना चाहिए क्या, एक कंबस्टिबल सब्सटेंस, एक ऐसा सब्सटेंस जिसका कंबशन पॉसिबल हो।
अब अगर आपके पास एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि आग पकड़ने का नाम ही नहीं लेता, जिसका कंबशन पॉसिबल ही नहीं है, तो फर्दर आपकी कंबशन की प्रोसेस स्टार्ट ही कैसे होगी? कंटिन्यू होना तो बहुत दूर की बात है, आपकी कंबशन की प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं हो पाएगी। तो अगर कंबशन की प्रोसेस को शुरू करना है ना, तो सबसे पहले आपको चाहिए है एक ऐसा सब्सटेंस जो कि आग पकड़ सकता हो, जिसकी बर्निंग पॉसिबल हो, जिसका कंबशन पॉसिबल हो, यानी कि आपको चाहिए एक कंबस्टेबल सब्सटेंस। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक रूम है, है ना, और उस रूम में कुछ रखे हुए हैं पत्थर, स्टोन्स वगैरह, रॉक्स वगैरह, और दूसरी तरफ उसी रूम में रखा हुआ है एक कैन जिसके अंदर भरा है पेट्रोल। अब आपको किसी ने बोला कि इस रूम में आग लगने वाली है या कुछ एक पोर्शन में रूम के आग ऑलरेडी लग चुकी है, तो उस रूम में जाकर के आप सबसे पहले क्या हटाओगे, पड़े हुए पत्थर या पेट्रोल का कैन? तो ऑब्वियस सी बात है, आप सबसे पहले तो उस रूम में जाकर के क्या करोगे, पेट्रोल का कैन बाहर निकाल करके फेंक दोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि पेट्रोल क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, पेट्रोल आग पकड़ लेता है, पेट्रोल का कंबशन पॉसिबल है। वैसे ही रूम में आग लगी हुई है और उस जलते हुए रूम में अगर आग को क्या मिल गया, पेट्रोल मिल गया, या आप ये भी बोल सकते हो कि पेट्रोल को अगर आग मिल गई तो पेट्रोल जो है आग पकड़ लेगा और पूरा का पूरा कमरा जो है जल जाएगा। तो आपके पास दो ऑप्शंस थे उस रूम में, एक आपके पास था कंबस्टेबल सब्सटेंस और दूसरा था आपके पास नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस। जो पत्थर हैं, जो स्टोन है, उनमें आग नहीं पकड़ती है। तो इसलिए जब रूम में आग लगी एक पोर्शन में, रूम के एक पोर्शन में, आपने जाकर के एक कंबस्टेबल सब्सटेंस को वहां से हटाया। क्यों हटाया? क्योंकि आपको पता था कि इस सब्सटेंस में आग लग सकती है और अगर इसको हमने नहीं हटाया, पेट्रोल को नहीं हटाया, तो और ज़्यादा आग बढ़ जाएगी, पेट्रोल का कंबशन हो जाएगा। रॉक्स को अगर आप नहीं भी हटाओगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन पेट्रोल को हटाना ज़रूरी है। तो अगर कंबशन की प्रोसेस करवानी है तो सबसे पहले तो आपके पास होना चाहिए एक combustible substance. It's that clear? चलो फिर इसके बाद में चलो इसी के ऊपर थोड़ी सी और चर्चा हम कर लेते हैं। कंबस्टेबल सब्सटेंस के लिए हम बोल रहे हैं the presence of a combustible substance is necessary for the combustion to take place. So when fire starts in a room, we remove all the combustible substances. अगर एक घर में आग लग जाती है, अनफॉर्चुनेटली कोई फायर एक्सीडेंट होता है, तो सबसे पहले उस रूम में से हम जितने भी आग पकड़ने वाली जो चीज़ें हैं, जो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस हैं, उनको हम हटाते हैं, जैसे कि लकड़ी का फर्नीचर, कपड़े, किताबें, paper etcetera. Click quickly from the room so that the fire may not spread due to the presence of a large number of combustible substances. हमारे घरों में तो एलपीजी का सिलेंडर वगैरह भी होता है, तो उन सबको भी कमरों से या किचन से जो है घर से हटाया जाता है, क्योंकि ऑलरेडी घर में आग लग चुकी है, है ना, फायर एक्सीडेंट हो चुका है। कम से कम एटलीस्ट हम क्या कर सकते हैं कि ये आग बढ़े ना, इस आग को हम बढ़ने से रोक सकते हैं, ठीक है। So a combustible substance is actually the food for fire. इस सेंटेंस में बहुत जान है, इस सेंटेंस को जो है आप हाईलाइट कर सकते हो, स्टार मार्क कर सकते हो कि फायर के लिए फूड क्या होता है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है। अगर आपको फूड नहीं मिलेगा, खाना नहीं मिलेगा, तो क्या आप काम कर पाओगे? सिमिलरली अगर आग को कंबस्टेबल सब्सटेंस नहीं मिलेगा तो कंबशन की प्रोसेस कैसे होगी, ठीक है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, तो ये हो गया हमारा, हम ये पहली कंडीशन हो गई कि कंबशन को करवाने के लिए जो असेंशियल कंडीशंस की हम बात कर रहे हैं, तो उसमें फर्स्ट असेंशियल कंडीशन क्या हो गई, presence of a combustible substance. इतना मुझे आपको समझाना था। अब आ जाओ किसके ऊपर, सेकेंड कंडीशन के ऊपर, जो कि क्या है, presence of a supporter of combustion. जैसे कि हमको कोई you know हम कोई बहुत ही you know जानदार काम करने जा रहे हो, काफ़ी डिफिकल्ट काम करने जा रहे हो, तो हमको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है कि नहीं होती है? भले ही you know जैसे कि हम एग्जाम देने जा रहे हैं, सपोज हमारे फाइनल एग्जाम्स चल रहे हैं, ठीक है, और हम बहुत नर्वस हैं, तो एक हमको सपोर्ट चाहिए होता है। हमको हमारे पेरेंट्स बोलते हैं कि अरे क्यों इतना नर्वस हो रहे हो, आपने इतनी प्रिपरेशन करी तो है, दिन रात आपने मन लगा करके मेहनत से पढ़ाई करी है, तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम्स में अच्छा ही करोगे, तो नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे आपके पेरेंट्स ने क्या किया, आपको सपोर्ट किया, आपको एनकरेज किया। वैसे ही अब हम एक ऐसी कंडीशन की बात कर रहे हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, कंबशन का सपोर्टर। यानी कि एक बार आपके पास कंबस्टेबल सब्सटेंस आ गया जो कि आग पकड़ सकते हैं, जिसका कंबशन पॉसिबल है। अब दूसरी कंडीशन क्या आएगी कंबशन के लिए कि कंबशन का सपोर्टर होना चाहिए, क्योंकि कंबशन कोई ऐसी वैसी प्रोसेस तो होती नहीं है, कंबशन को हम हल्के में नहीं ले सकते हैं। तो कंबशन एक ऐसी केमिकल प्रोसेस है जिसमें कि उसको एक सपोर्टर की रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले तो आपके पास कंबस्टेबल सब्सटेंस आ गया, इसके बाद में कंबशन की प्रोसेस का क्या होना चाहिए, एक सपोर्टर होना चाहिए, presence of a supporter of combustion. और ये सपोर्टर कौन है, ये सपोर्टर है हमारी एयर या फिर हमारी ऑक्सीजन। याद करो प्रीवियस सेशन में कंबशन की प्रोसेस के बारे में हमने क्या देखा था कि कंबशन की प्रोसेस में सब्सटेंस के साथ ऑक्सीजन गैस जो है आकर के रिएक्ट करती है, इसीलिए एनर्जी इवॉल्व होती है in the form of heat energy और लाइट एनर्जी। अभी अभी इस सेशन में भी हमने ये चीज़ रिवाइज करी है, है ना। फिर प्रीवियस सेशन में हमने ये भी पढ़ा था कि अधिकतर जो कंबशन की प्रोसेसेस होती हैं उनमें जो ऑक्सीजन की सप्लाई जो होती है वो कहाँ से होती है, एटमॉस्फेरिक एयर से ही होती है। यानी कि अधिकतर जो कंबशन की प्रोसेस होंगी उनमें ऑक्सीजन कहाँ से आएगा, एटमॉस्फेयर से ही आएगा। तो इसलिए आप ये भी बोल सकते हो कि अगर कंबशन की प्रोसेस हो रही है तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, उसके लिए ज़रूरी है एयर।
ऑक्सीजन तो आप बोल ही रहे हो क्योंकि ये ऑक्सीजन कहाँ प्रेजेंट होती है, एयर में प्रेजेंट होती है, इसीलिए आप एयर का भी नाम लगा सकते हो। तो कौन है कंबशन की सपोर्टर? ये ऑक्सीजन और एयर। एयर बोलो, ऑक्सीजन बोलो, एक ही बात है। तो इसका मतलब ये है कि क्या अगर कंबशन को सपोर्ट करने वाली एयर या ऑक्सीजन नहीं होगी तो क्या कंबशन की प्रोसेस नहीं होगी? चलिए काम करते हैं, इसको हम एक एक्टिविटी परफॉर्म करके देख ही लेते हैं। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन सेशन में भी मैंने आपको बताया था कि यूजुअली जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनके बारे में आपकी बुक्स में लिखा रहता है, उनकी पिक्चर्स, उनका जो वीडियो है वो आप देखते हो। लेकिन आज के इस सेशन में मैं आपको एक खुद एक्टिविटी परफॉर्म करके बताऊंगी और उससे आपको पता चलेगा कि इस वाले, इस वाली कंडीशन में कितना दम है कि अगर ऑक्सीजन नहीं होगी, अगर एयर नहीं होगी तो क्या कंबशन की प्रोसेस भी नहीं होगी। चलो इसको हम करते हैं, इसको हम समझते हैं एक बेसिक एक्टिविटी से। एक्टिविटी में आपको करना क्या है, आपको एक, या आप अपने घर पे भी करके देख सकते हो, मैं तो बता ही रही हूँ, या आप अपने घर पे भी कर सकते हो, ठीक है। आपको बेसिकली एक ऐसा हार्ड सरफेस लेना है जिसके ऊपर आप एक छोटी सी कैंडल जो है ना रख सको, ठीक है। उस कैंडल को बेसिकली आपको फिक्स कर देना है ताकि वो कैंडल गिरे ना, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इस कैंडल को आप इसमें आप अपने पेरेंट्स की भी हेल्प ले सकते हो, ठीक है। आप इसको मैचस्टिक से जलाओगे कैंडल को, तो हम इसको मैचस्टिक से जला देते हैं, ठीक है। ओके, तो अब हमारे पास एक कैंडल आ गई है, ठीक है। आपको इसकी फ्लेम बाकायदा दिख रही होगी जलती हुई, है ना। चलो अभी के लिए तो हमारी जो कैंडल है वो जल रही है, यानी कि डेफिनेटली कंबस्टेबल सब्सटेंस है। और जैसे ही मैंने इसको माचिस से आग लगाई ये जलने लगी, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका कंबशन हो रहा है। इतना क्लियर है। अब हमें क्या समझना है, हमें ये समझना है कि कंबशन के प्रोसेस में ऑक्सीजन और एयर का क्या सिग्निफिकेंस होता है। तो अभी तो क्योंकि ये जो कैंडल जब जल रही है तो इसको बाकायदा मेरे आसपास जो एयर है, इस कैंडल के आसपास जो एयर है, उस एयर की ऑक्सीजन सप्लाई इस कैंडल तक आ रही है। तो क्योंकि यहाँ पे जो कंबशन की प्रोसेस हो रही है, इस कंबशन की प्रोसेस में, में हम आराम से बोल सकते हैं कि ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो बनी हुई है। एक काम करते हैं, इस ऑक्सीजन या एयर की जो सप्लाई है उसको हम रोक देते हैं। तो कैसे रोकेंगे, इस जलती हुई कैंडल के ऊपर हम रख देंगे क्या, ये एक ग्लास, ठीक है। इस जलती हुई कैंडल के ऊपर हम रख देंगे क्या, ये ग्लास उल्टा करके, ताकि ये जो एयर और ऑक्सीजन की सप्लाई है ना इस कैंडल से, ये क्या हो जाए, बंद हो जाए। तो ग्लास से हमने कवर कर दिया है। अब आपको दिखाई देगा कि धीरे धीरे ये जो फ्लेम है वो कम होती जा रही है और सडनली देखो ये कैंडल अपने आप बुझ गई। ये कैंडल अपने आप बुझी क्यों? भाई जल रही थी अच्छी खासी, बुझ क्यों गई? क्योंकि ये जो कांच का जो बर्तन हमने रखा ना इस कैंडल के ऊपर, इस कांच के बर्तन के रखने के कारण इस जलती हुई कैंडल तक जो भी ऑक्सीजन या एयर की सप्लाई जा रही थी वो सप्लाई कट ऑफ हो गई, वो सप्लाई टूट गई। तो बिना एयर या ऑक्सीजन के जो कैंडल है वो जल ही नहीं पाई। जल तो रही थी अच्छी खासी, लेकिन जलते जलते बुझ गई, कंबशन रुक गया। क्यों रुक गया? क्योंकि आपने ऑक्सीजन या एयर की सप्लाई को बीच में रोक दिया। सप्लाई टूटी तो कंबशन भी छूट गया कहीं पीछे, और कंबशन की प्रोसेस हम बोलते हैं कि आगे कंटिन्यू नहीं हो पाई। तो कंबशन की प्रोसेस को शुरू करने के लिए आपको एक कंबस्टेबल सब्सटेंस चाहिए है, और कंबशन की प्रोसेस को आगे और कंटिन्यू करने के लिए आपको लगातार ऑक्सीजन या एयर चाहिए है एज अ कंबशन का सपोर्टर। अगर कंबशन का सपोर्टर नहीं होगा उसको चेयर अप करने के लिए, तो फिर ऑक्सीजन आप बोल सकते हो कि कंबशन की प्रोसेस नहीं हो पाएगी। इस एक्टिविटी से हमको ये बात समझ में आ गई है, आ गई है कि नहीं? चलो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉप पॉइंट के ऊपर, यही वाला point, supporter of combustion. Most common supporter of combustion we have around us is air. जो मोस्ट कॉमनली, ऐसा नहीं है कि कंबशन को सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन ही सपोर्ट करता है, बाकी और भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, कुछ ऐसी गैसेस होती हैं जो कि कंबशन को सपोर्ट करती हैं, लेकिन जो अधिकतर कंबशन में ऑक्सीजन का सपोर्टर, you know combustion में जो सपोर्टर का काम करती हैं अधिकतर कंबशन की प्रोसेस में, वो है कौन? हमारी सराउंडिंग एयर, एयर में present oxygen. So we can say that air is necessary for combustion. और ये वही वाली एक्टिविटी करके बताई जा रही है जो कि हमने अभी अभी परफॉर्म करी है। एक जलती हुई कैंडल ली, ठीक है, उसके ऊपर हमने क्या करा, ये एक कार्डबोर्ड जो है ना हमने रख दिया। तो इससे हमको पता चला कि जैसे ही कार्डबोर्ड हमने रखा तो जो सप्लाई थी ऑक्सीजन की वो बंद हो गई और कैंडल जलते जलते बुझ गई। If burning charcoal is covered with a vessel, अब अभी तो हमने कैंडल लिया था, अब यहाँ पे चारकोल की बात हो रही है कि अगर जलता हुआ चारकोल को अगर हमने एक वेसल से कवर कर दिया तो it stops burning after some time, वो कुछ टाइम बाद जलना बंद हो जाएगा। That is the charcoal fire gets extinguished after some time, यानी कि अपने आप आग बुझ जाएगी। Actually, when we cover the burning charcoal with a vessel, the supply of supporter of combustion या air to the burning charcoal is cut off and hence the charcoal fire stops. ऐसा क्यों हुआ? क्यों बुझ गई चारकोल की फायर? क्योंकि वेसल को कवर करने, वेसल से जब हमने चारकोल को कवर किया उससे हुआ क्या, कंबशन का जो सपोर्टर है एयर, उसकी सप्लाई रुक गई, जिसके कारण जो बर्निंग है चारकोल की वो बीच में ही टूट गई और जो चारकोल की जो बर्निंग है वो बंद हो गई। When the clothes, अच्छा अब इसके कुछ अच्छे एप्लीकेशंस भी हो सकते हैं। हमने क्या अभी चीज़ पढ़ी कि अगर एयर नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, तो शायद कंबशन की प्रोसेस नहीं होगी। कंबशन की प्रोसेस हो रही होगी, लेकिन अगर आपने सप्लाई रोक दी कंबशन के सपोर्टर की, तो कंबशन की प्रोसेस आगे कंटिन्यू नहीं हो पाएगी, है ना। तो यहाँ पे तो आपने एक ड्रॉबैक देख लिया कि अगर सपोर्टर नहीं है कंबशन का तो कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी। लेकिन इसी चीज़ का एक पॉजिटिव साइड भी है। पॉजिटिव साइड क्या है कि आग को रोकने के लिए, अब भाई हमेशा तो आग हमारे लिए यूज़फुल नहीं होती है, आग हमारे लिए यूज़फुल होती है, फायर यूज़फुल होती है, है ना, आ, खाना बनाने के लिए और तमाम तरह की चीज़ें करने के लिए, लेकिन कभी-कभी जो आग है वो काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल हो जाती। तो इस आग को रोकने के लिए भी हम ये जो कंबशन के you know supporter की जो सप्लाई है, अगर उसको हम बंद कर दें तो कंबशन अपने आप बंद हो जाएगा, आग अपने आप बुझ जाएगी। तो यहाँ पे देखो वही बताया जा रहा है कि when the clothes of a person catch fire, the person is covered with a blanket to extinguish the fire. जब किसी पर्सन uh, के कपड़ों में जो है आग पकड़ जाती है तो फिर उस पर्सन को uh, अच्छी तरीके से ब्लैंकेट से कवर कर दिया जाता है। ब्लैंकेट से कवर करने के कारण होता क्या है, बेसिकली कपड़ों पे आग लगी थी, यानी कि कपड़ों का कंबशन हो रहा था, तो हमने क्या किया, उस जलते हुए कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से ब्लैंकेट हमने लपेट दिया। तो ब्लैंकेट ने क्या किया कि जो सप्लाई आ रही थी एयर की कंबशन की तरफ, वो सप्लाई हमने तोड़ दी, क्योंकि एयर क्या कर रही है, कंबशन को सपोर्ट कर रही है, तो वो सप्लाई हमने क्या करा, बीच में ही तोड़ दिया, जिसके कारण जो कंबशन की प्रोसेस है वो रुक गई और जो आग वगैरह लगी हुई थी पर्सन के कपड़ों में, उसकी स्किन पे, वो वहीं की वहीं शांत हो जाती है। This is because when the burning clothes of a person are covered with a blanket, the supply of air to the clothes is cut off, due to which the clothes stop burning, thus fire gets extinguished. आग जो है वो बुझ जाती है। From all the above examples, we find that when the supply of support or of combustion air to a burning substance is cut off, then the process of burning or combustion also stops. तो कंक्लूजन हमने क्या निकाला कि अगर कंबशन के सपोर्टर की सप्लाई बंद कर दी, जैसे कि एयर, तो जो सब्सटेंस है उस सब्सटेंस की जो बर्निंग है वो वहीं के वहीं रुक जाती है और बर्निंग या कंबशन की प्रोसेस हम बोलते हैं कि रुक जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, फिर इसके बाद में ये हो गई क्या फर्स्ट टू कंडीशंस। अब इसके बाद में हम बात करते हैं अपने एक और असेंशियल कंडीशन की, थर्ड कंडीशन की, जिसको हमने नाम दिया है इग्निशन टेम्परेचर का। अब एग्जैक्टली इग्निशन टेम्परेचर होता क्या है, तो अभी तक जो भी हमने इस सेशन में चीज़ें पढ़ी उससे हमें दो बातें समझ में आई कि एक तो कंबस्टेबल सब्सटेंस का होना ज़रूरी है और दूसरा हम बोलते हैं कि जो सपोर्टर है कंबशन का, उसकी प्रेजेंस भी हम बोलते हैं कि इंपॉर्टेंट होती है। चलो ठीक है, अब सपोज मेरे पास एक पेपर है, पेपर है मेरे पास, नॉर्मल पेपर है, पेपर एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, पेपर में आग पकड़ जाती है, ठीक है। अब उस पेपर को मैंने ऐसी हवा में रख दिया। अब अब आप बोलोगे कि मैम कंबशन की यहाँ पे दोनों कंडीशंस जो है ना फुलफिल हो रही हैं, फर्स्ट टू कंडीशंस कि कंबस्टेबल सब्सटेंस भी है, पेपर है हमारे पास, और कंबशन को सपोर्ट करने वाला क्या है हमारे पास, एक एयर भी है, ऑक्सीजन भी है। तो अगर पेपर यूं ही पड़ा हुआ है खुली हवा में, तो पड़े पड़े पेपर में आग क्यों नहीं लगती? भाई पेपर खुद एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, पेपर के कांटेक्ट में कंबशन का सपोर्टर भी है, है ना, ऑक्सीजन भी है, एयर भी है, ऐसी खुले हवा में रखा है, पेपर को हमने कवर नहीं किया, तो कंबशन के सपोर्टर की प्रेजेंस है, कंबस्टेबल सब्सटेंस की प्रेजेंस है, तो इन दोनों ही कंडीशंस के होने के बावजूद जो पेपर है वो खड़े खड़े या पड़े पड़े आग क्यों नहीं पकड़ता? क्योंकि कंबशन की प्रोसेस के लिए एक और तीसरी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जिसको हम कहते हैं क्या, इग्निशन टेम्परेचर। जब तक आप जलती हुई माचिस उस पेपर के पास लेकर के नहीं आओगे तब तक वो पेपर जलेगा नहीं। सवाल यह है कि वो जो जलती हुई मैचस्टिक है वो आखिर आकर के पेपर के साथ ऐसा क्या करेगी कि अचानक से पेपर का कंबशन शुरू हो जाएगा? तो वो जो जलती हुई माचिस है ना, वो पेपर को एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पे लेकर के आएगी और उसी टेम्परेचर पे आकर के जो पेपर है उसका कंबशन शुरू हो जाएगा। हमारे पास दोनों कंडीशंस थी कंबशन की, कंबशन का सपोर्टर भी है और कंबस्टेबल सब्सटेंस भी है, लेकिन इसके बावजूद पेपर टेबल पे रखे रखे आग नहीं पकड़ता। इसके लिए हमें एक जलती हुई कैंडल उसके पास लेकर के आनी पड़ती है। ये जलती हुई कैंडल करती क्या है, ये जलती हुई कैंडल पेपर का टेम्परेचर बढ़ा देती है, या जलती हुई मैच स्टिक, ठीक है ना, कुछ भी लेकर के आ जाओ, बस एक फ्लेम होनी चाहिए बेसिकली। ये फ्लेम आकर के करेगी क्या कि उस पेपर को एक स्पेसिफिक टेम्परेचर पे लेकर के आएगी और उस स्पेसिफिक टेम्परेचर पे आने के बाद ही पेपर जलेगा, उसके पहले नहीं जलेगा। रूम टेम्परेचर पे आप कितना भी पेपर को जना खुली हवा में छोड़ दो, वो कभी भी आग नहीं पकड़ेगा। तो ये जो स्पेसिफिक टेम्परेचर आया है जिसपे कि पेपर आकर के जलने लगता है या पेपर का कंबशन शुरू हो जाता है, उस स्पेसिफिक टेम्परेचर को हम कहते हैं इग्निशन टेम्परेचर। एक ऐसा टेम्परेचर जिसपे कि आकर के सब्सटेंस जो है ना इग्नाइट हो जाए या सब्सटेंस उस टेम्परेचर पे आकर के जलना शुरू कर दे, उसे हम कहते हैं उस पर्टिकुलर सब्सटेंस का इग्निशन टेम्परेचर। हर एक सब्सटेंस का इग्निशन टेम्परेचर अलग अलग होता है। अब आप ये नहीं बोलोगे कि पेपर का इग्निशन टेम्परेचर अगर x डिग्री सेल्सियस है तो जो लकड़ी होगी उसका भी x degree Celsius ignition temperature होगा। दोनों अलग अलग सब्सटेंस हैं तो दोनों के जो इग्निशन टेम्परेचर्स होंगे वो भी कैसे होंगे, अलग अलग होंगे। तो यहाँ पे देखो, before a combustion substance can catch fire and burn, it may be it must be heated to a certain minimum temperature by supplying heat from outside. क्या बोला गया कि कंबस्टिबल सब्सटेंस इससे पहले कि आग पकड़े और जलने लगे, उस सब्सटेंस को, उस कंबस्टिबल सब्सटेंस को एक मिनिमम टेम्परेचर तक हीट करना पड़ता है। कैसे हीट करना पड़ता है? तो बाहर से आपको हीट की सप्लाई देनी पड़ती है। So the lowest temperature at which substance catches fire and starts burning is called its ignition temperature. यानी कि एक ऐसा मिनिमम या लोएस्ट टेम्परेचर जिसपे कि आकर के सब्सटेंस आग पकड़ जाए और जलने लगे, उसे हम कहते हैं उसका its ignition temperature. It is necessary to heat a combustible substance to its ignition temperature so that it may undergo combustion or burn. तो किसी भी कंबस्टिबल सब्सटेंस को आपको हीट करना पड़ता है उसके इग्निशन टेम्परेचर तक, उसको बाहर से हीट प्रोवाइड करनी पड़ती है ताकि वो जो सब्सटेंस है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचे और तब जाकर के उसमें कंबशन की प्रोसेस हो। The ignition temperature of paper is 233 degree Celsius, यानी कि जब आप पेपर को इतने टेम्परेचर पे लेकर के आओगे तभी वो कंबशन उसकी शुरू होगी, तभी वो जलना शुरू करेगा, तभी वो आग पकड़ेगा। रूम टेम्परेचर पे ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। This means that the piece of paper has to be heated at least to the temperature of 233 degree Celsius so that it may catch fire and start burning. तो अगर आप पेपर को जलाना चाहते हो, उसका कंबशन करना चाहते हो, तो एटलीस्ट आपको पेपर को इतने टेम्परेचर तक लाना पड़ेगा। कैसे लाओगे? हीट सप्लाई करके। वो जो जलती हुई कैंडल या जलती हुई मैचस्टिक लेकर के आप पेपर के पास आते हो, तो एग्जैक्टली आप करते क्या हो? आप पेपर को बाहर से हीट सप्लाई कर रहे हो। इस हीट के कारण पेपर का टेम्परेचर बढ़ेगा, अपने इग्निशन टेम्परेचर तक आएगा और इसी इग्निशन टेम्परेचर पे आने के बाद पेपर में आग पकड़ जाएगी। सॉर्टेड? चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज क्या है? बिफोर uh, अच्छा कंबशन सब्सटेंस, यही वाली स्लाइड है ना। चलो, A combustible substance cannot catch fire or burn as long as its temperature is lower than its ignition temperature. तो एक कंबस्टिबल सब्सटेंस तब तक आग नहीं पकड़ेगा जब तक उसका टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर के लेवल तक ना आ जाए। अगर उसका टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से कम है तो वो आग नहीं पकड़ेगा। We usually apply a burning matchstick या lighter to make a distance burn, है ना, डिस्टेंस नहीं सब्सटेंस होगा, ठीक है। हम क्या करते हैं, एक जलती हुई कैंडल या लाइटर या मैचस्टिक लेकर के आते हैं ताकि सब्सटेंस जल सके। This burning matchstick करती क्या है, supply heat to raise the temperature of the substance to its ignition temperature and make it burn. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम जलती हुई जो मैचस्टिक लेकर के आ रहे हैं पेपर के पास, वो क्यों लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि वो जलती हुई मैचस्टिक एक हीट सप्लाई करेगी।
है ना, उसकी जो फ्लेम निकलेगी वो एक हीट सप्लाई करेगी पेपर को, जिसके कारण उस हीट के कारण पेपर का टेम्परेचर पहुंच जाएगा उसके इग्निशन टेम्परेचर पर, और जैसे ही इग्निशन टेम्परेचर आया पेपर जलना शुरू कर देगा। Example, a piece of paper does not catch fire और does not burn at the room temperature because the ignition temperature of the paper is much higher than the room temperature. तो रूम टेम्परेचर पे वो पेपर जलेगा नहीं, क्यों? क्योंकि उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो उसके रूम टेम्परेचर से कहीं ज़्यादा है। अब इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, When we apply a burning matchstick to the piece of paper, it starts burning. This is because the heat produced by the burning matchstick heats the piece of paper to its ignition temperature and makes it burn or undergo combustion. वही वाली बात है। The ignition temperatures of different substances are different. जैसे कि मैंने आपको बताया था, अगर आपके पास एक पेपर है और दूसरी तरफ आपके पास एक लड़की लकड़ी है, तो दोनों का जो इग्निशन टेम्परेचर होगा वो क्या होगा, अलग-अलग होगा। So different substances catch fire and burn at different temperature. Some substances have low ignition temperatures, whereas other substances, इस, इसको other कर लेना, whereas other substances have comparatively high ignition temperature. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अलग-अलग इग्निशन टेम्परेचर होते हैं अलग-अलग सब्सटेंसेस के, है ना। तो कुछ सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं जिनका इग्निशन टेम्परेचर, टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, यानी कि आपने उनको थोड़ा सा हीट सप्लाई किया, इस थोड़े सी हीट के कारण उनका थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा और उतने ही टेम्परेचर पे आकर के वो आग पकड़ लेते हैं। वहीं हमारे पास दूसरे कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जिनका कि इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है, यानी कि जब तक आप इनको ज़्यादा हीट नहीं करोगे, जब तक आप इनका ज़्यादा टेम्परेचर नहीं बढ़ा दोगे, तब तक ये आग नहीं पकड़ेंगे, ठीक है। अब substances having low ignition temperature, अब हम उन सब्सटेंसेस की बात करते हैं जिनका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो कम होता है। कम मतलब कि अ, थोड़ा सा टेम्परेचर आपने इनका बढ़ाया नहीं कि उतने ही टेम्परेचर पे ये आग पकड़ लेते हैं। Paper, splinters of wood, splinters of wood का मतलब क्या है कि, अ, बेसिकली वो वाली छोटी-छोटी स्प्लिंटर्स का अगर मैं आपको मतलब बताऊं तो स्प्लिंटर्स हम बोलते हैं कि वो सब्सटेंसेस होते हैं जो कि आसानी से हमारी स्किन में जो है ना पेनिट्रेट कर पाते हैं। तो यहाँ पे लकड़ी, वुड के स्प्लिंटर्स की बात हो रही है, तो आपने वो सुना होगा ना कि स्किन में जो है ना फांस लग गई, ठीक है। तो वो जो फांस है उसी को हम क्या कहते हैं, स्प्लिंटर्स ऑफ वुड। तो पेपर, अ, लकड़ी का जो, अ, की जो फांस होती है वो, ड्राई ग्रास जिसको हम स्ट्रॉ कहते हैं, वाइट फॉस्फोरस, क्लॉथ, कपड़ा, alcohol, kerosene, LPG, petrol, CNG and biogas, ये सब के सब कैसे होते हैं? These are दो सब्सटेंसेस जिनका इग्निशन टेम्परेचर काफ़ी कम होता है। आपने देखा होगा ना कि ज़रा सा, अ, you know, मूवीज़ में, एक्शन मूवीज़ में कि हीरो हीरोइन को बांध दिया एक जगह और विलन ने क्या किया, उनके चारों तरफ पेट्रोल फैला दिया और एक माचिस की तिली जो है ना पेट्रोल में डाल करके फेंक दी और पूरा का पूरा जो पेट्रोल है वो जलने लगा, वो पूरा का पूरा जो रूम है वो जलने लगा। तो एक माचिस की तिली से पेट्रोल जलने लगता है। क्यों जलने लगता है? क्योंकि उस एक जलती हुई माचिस की जो, जो मैचस्टिक होती है उससे निकलने वाली जो हीट है वो हीट सफिशिएंट होती है पेट्रोल को उसके इग्निशन टेम्परेचर पे लाने के लिए, क्योंकि पेट्रोल एक ऐसा सब्सटेंस है जिसका इग्निशन टेम्परेचर कम होता है कि थोड़ा सा आपने हीट दे करके उसका टेम्परेचर बढ़ाया और उतने ही टेम्परेचर पे वो आग पकड़ लेता है। तो एक बर्निंग मैचस्टिक काफ़ी होती है पेट्रोल को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक लाने के लिए, ठीक है। तो the lower the ignition temperature the more easily the substance will catch fire. जितना कम होगा इग्निशन टेम्परेचर उतने ही जल्दी सब्सटेंस आग पकड़ेगा। The substance which have very low ignition temperature are, uh, and easily catch fire with a flame are called inflammable substances. ठीक है, ये वर्ड याद या, आप जो है ना याद रखोगे। इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस का मतलब क्या होता है? तो वो वाले सब्सटेंसेस जिनका कि इग्निशन टेम्परेचर कम होता है और वो बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं फ्लेम के साथ, आग की लपटों के साथ, उन्हें हम कहते हैं इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस। तो in other words a substance which is easily set on fire is called inflammable. जिसके ऊपर जल्दी से आग लग सकती है, जो जल्दी से आग पकड़ सकता है, उसे हम कहते हैं इन्फ्लामेबल। एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस के? पेट्रोल, अल्कोहल जो हमारी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होती है LPG, compressed natural gas CNG and biomass. ये सभी के सभी क्या होते हैं? इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस होते हैं, बहुत जल्दी से आग पकड़ लेते हैं। और आप you know दो इसके एस्पेक्ट हैं, जैसे कि अगर हम बात करेंगे अपने एलपीजी की, तो एलपीजी बहुत जल्दी आग पकड़ लेती है, तो इसका एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी है और नेगेटिव। तो सबसे पहले तो हम पॉजिटिव एस्पेक्ट को डिस्कस कर लेते हैं एक बार। अ, देखो, पहले भी मैंने आपको बताया है प्रीवियस चैप्टर्स में कि आज के टाइम पे हमारे लिए खाना बनाना बड़ा आसान होता है। आसान क्यों होता है? हमको हमारे घर में किचन में चाहिए होता है एक गैस स्टोव और साथ ही साथ चाहिए होता है एक गैस सिलेंडर। तो हम गैस स्टोव को गैस सिलेंडर के साथ कनेक्ट कर देते हैं एक पाइप के थ्रू। हम करते क्या हैं, जैसे ही हम गैस स्टोव का जो नॉब है वो ऑन करते हैं, गैस सिलेंडर के अंदर जो गैस भरी होती है वो पाइप के थ्रू ट्रैवल करते हुए कहाँ पहुँचेगी? गैस स्टोव तक पहुँचेगी। अब गैस स्टोव में आपने देखा होगा कि कुछ इस तरीके के बर्नर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, गैस स्टोव में, अ, बर्नर्स प्रेजेंट होते हैं और इन बर्नर्स में भी आपने देखा होगा बहुत सारे छोटे-छोटे से ऐसे होल्स प्रेजेंट होते हैं। तो जैसे ही आप, अ, गैस स्टोव का जो नॉब है वो ऑन करोगे, गैस सिलेंडर के अंदर जो गैस भरी होगी वो गैस पाइप के थ्रू ट्रैवल करते हुए गैस स्टोव के बर्नर्स तक पहुंचेगी और बर्नर्स में जो छोटे-छोटे से होल्स होते हैं, इन होल्स के थ्रू जो गैस है, जो अपनी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है, वो बाहर निकलने लगेगी। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा कि हमारे पास होता है एक लाइटर, है ना। लाइटर का बटन हम जैसे ही दबाते हैं तो लाइटर के अंदर एक स्पार्क यानी कि एक चिंगारी जनरेट होती है। तो जब हमने गैस स्टोव का नॉब ऑन किया और जो गैस है वो बर्नर के होस के थ्रू बाहर निकलने लगी, उसी समय नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, लाइटर को बर्नर के पास लेकर के आएंगे और उसके बटन को दबाएंगे। तो जो हमारा लाइटर है उसमें जो स्पार्क जनरेट होगी, जो चिंगारी जनरेट होगी, उसी स्पार्क या उसी चिंगारी से जो गैस बाहर निकल रही होती है ना, वो इग्नाइट हो जाती है। और जैसे ही वो इग्नाइट हुई यानी कि गैस का कंबशन स्टार्ट हो जाता है और कंबशन स्टार्ट होने के बाद आपको बर्नर के ऊपर ब्लू फ्लेम दिखाई देने लगती है। एग्जैक्टली ये कैसे हुआ है? जो हमारी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस थी, जो हमारी गैस थी, वो जैसे ही बर्नर के होल्स के थ्रू बाहर निकली, हमने उस गैस को एक इग्निशन प्रोवाइड किया। कैसे प्रोवाइड किया? तो लाइटर को बर्नर के पास ले जा करके, लाइटर से जो चिंगारी निकली थी, जो स्पार्क निकली थी, उसी छोटी सी चिंगारी या उसी छोटी स्पार्क से जो गैस है वो इग्नाइट हो गई और उसका कंबशन स्टार्ट हो गया, यानी कि वो जलने लगी और इसके कारण आपको बर्नर के ऊपर एक ब्लू फ्लेम दिखाई देने लगती है। क्या आपको ये सारी बातें समझ में आ रही हैं? अब जैसे ही ब्लू फ्लेम आपको दिखाई दी, आपने जो है बर्नर के ऊपर क्या रख देना है, अपना बर्तन रख देना है। फ्लेम है उससे हीट निकलेगी, इस हीट के कारण जो बर्तन है वो गर्म हो जाएगा। इस गर्म बर्तन के ऊपर आप खाना रख दोगे तो हीट के कारण जो खाना है वो भी कुक हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने बोला कि आज के टाइम पे हमारे लिए खाना बनाना इतना आसान होता है। बस हमें गैस स्टोव का नॉब ऑन करना होता है, लाइटर को जलाना होता है, उसको दबाना होता है और जो चिंगारी निकलती है उससे उससे जो हमारी पेट्रोलियम गैस है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, वो इग्नाइट हो जाती है, वो जलने लगती है, ब्लू फ्लेम आपको दिखाई दे जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूँ पहले के ज़माने की, तो पहले के ज़माने में खाना बनाना इतना आसान नहीं होता था। क्यों? क्योंकि उस समय ऐसे गैस स्टोव और गैस सिलेंडर्स अवेलेबल नहीं होते थे। बाकायदा ट्रेडिशनल चूल्हे बनाए जाते थे और उन चूल्हों के ऊपर लकड़ी जलाई जाती थी। अब जैसे यहाँ पे जो हमारी पेट्रोलियम गैस है वो एक छोटी सी चिंगारी से इग्नाइट हो गई, उसका कंबशन स्टार्ट हो गया। लेकिन जब हम बात करते हैं चूल्हों के ऊपर जो लकड़ी जलाई जाती थी उसकी, तो जो लकड़ी है ना वो इस तरीके से इतनी छोटी सी चिंगारी के साथ इग्नाइट नहीं होने वाली। हमारी एलपीजी इग्नाइट क्यों हुई? क्योंकि इसका जो इग्निशन टेम्परेचर है ना वो काफ़ी कम है। तो टेम्परेचर कम है उसका, इग्निशन टेम्परेचर कम है, जिसके कारण छोटी सी चिंगारी से जो हीट निकली उतनी ही हीट सफिशिएंट थी एलपीजी गैस के लिए कि वो छोटी सी जो ज़रा सी जो हीट है वो एलपीजी को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के पहुंचा दे।
क्या आप इस चीज़ को समझ पा रहे हो कि जो छोटी सी चिंगारी है, जो स्पार्क है, उससे जो निकलने वाली हीट है वो हीट सफिशेंट है कि वो एलपीजी को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दे। क्यों? क्योंकि एलपीजी का इग्निशन टेम्परेचर ही कम है। तो जैसे ही एलपीजी अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंची उसका कंबशन स्टार्ट हो गया। लेकिन अगर हम बात करेंगे लकड़ी की, तो लकड़ी का इग्निशन टेम्परेचर is ज़्यादा। जब तक आप लकड़ी को ज़्यादा टेम्परेचर तक लेकर के नहीं जाओगे तब तक उसका कंबशन स्टार्ट नहीं होगा। और ज़्यादा टेम्परेचर कब आएगा? जब आप उसको ज़्यादा हीट सप्लाई करोगे। ज़्यादा हीट आप सप्लाई एक छोटी सी चिंगारी से नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि लकड़ी को रख करके चूल्हे के ऊपर हम जो है ना लाइटर से जा करके एक स्पार्क जनरेट कर देंगे और उस स्पार्क से जैसे एलपीजी जलती है वैसे ही लकड़ी जल जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। इसलिए मैंने आपको बोला था कि जो लकड़ी का जो चूल्हा वगैरह होता है उसको ऑपरेट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, खाना बनाना उस पर डिफ़िकल्ट होता है। और एक बार अगर लकड़ी जलना शुरू हो जाती है फिर इसके बाद में उसके जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स होते हैं कि जो धुआं निकल रहा है, जो स्मोक निकल रहा है, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही है, जो पीछे राख छूट रही है, वो अलग समस्या होती है। और अगर ऊपर से लकड़ी गीली हो थोड़ी बहुत तो लकड़ी को जलाना और कठिन हो जाता है। क्यों डिफिकल्ट हो जाता है? क्योंकि वैसे भी लकड़ी का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो ज़्यादा है, और अगर वो गीली हो गई, उसमें मॉइस्चर आ गया, तो उसका इग्निशन टेम्परेचर हम बोलते हैं कि उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचना और थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो गीली हो गई है ना, उसमें मॉइस्चर आ गया है। अब उसको हमें और हीट देना पड़ेगा तब जा कर के वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचेगी और उसका कंबशन स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आ, देखा कि जो एलपीजी है वो क्या है, एक इन्फ्लामेबल सब्सटेंस है। देखो ना, जो हम क्या पढ़ रहे हैं, एग्जाम्पल्स पढ़ रहे हैं इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस के, और उसमें एक एग्जाम्पल किसका है, एलपीजी का है, है ना। हमारे जो इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस हैं उनके लिए हम बोल रहे हैं कि इनका जो the substances which have very low ignition temperature, inflammable substances के लिए हम बोल रहे हैं कि इनका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है, इसलिए बहुत जल्दी से आग पकड़ लेते हैं, बहुत ईजीली आग पकड़ लेते हैं। तो एलपीजी का भी इग्निशन टेम्परेचर कम है, बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है और बहुत आसानी से आग पकड़ लेता है। तो इसका पॉजिटिव साइड हमने क्या देखा कि हमारे लिए खाना बनाना बड़ा आसान है, लेकिन इसका नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है, नेगेटिव साइड क्या है कि एलपीजी को बहुत ही संभाल के रखना पड़ता है, क्योंकि इग्निशन टेम्परेचर कम है। जहाँ भी उसको छोटी सी एक चिंगारी मिली, एक स्पार्क मिली, वो वहीं जलना शुरू कर देगी, क्योंकि वो छोटी सी चिंगारी, छोटी सी स्पार्क की जो हीट होगी ना, उतनी हीट सफिशिएंट होगी एलपीजी को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचाने के लिए। तो नेगेटिव साइड क्या हो गया कि ये काफ़ी ज़्यादा डेलिकेट होती है, बहुत ज़्यादा इसको हैंडल करना you know difficult होता है। तो नेगेटिव साइड भी समझाया मैंने आपको, पॉजिटिव साइड भी समझाया। उम्मीद करती हूँ कि आप थोड़ा इन्फ्लेमेबल सब्सटेंसेस का जो कंसेप्ट है वो आपके दिमाग में बैठा होगा। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि The fuels having very low ignition temperatures are very dangerous to use. इनको यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है। फॉर एग्जाम्पल पेट्रोल। अब यहाँ पे पेट्रोल और केरोसिन के बीच में कंपैरिजन किया जा रहा है कि petrol has much lower ignition temperature than that of kerosene. ठीक है, अगर हम बात करेंगे पेट्रोल की या अगर हम बात करेंगे केरोसिन की तो दोनों ही कैसे मिलते हैं? तो पेट्रोलियम की जब रिफाइनिंग की प्रोसेस होती है, रिफाइनिंग के बाद में पेट्रोलियम से ही ऑब्टेन होते हैं कौन? दोनों पेट्रोल और केरोसिन। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान से सुनते जाओ कि पेट्रोल का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो केरोसिन से काफ़ी ज़्यादा कम है, यानी कि पेट्रोल को जलाने के लिए ज़्यादा टेम्परेचर आपको नहीं चाहिए एज़ कंपेयर टू केरोसिन। तो होगा क्या इससे? आपने देखा होगा कि जब भी आप पेट्रोल पंप वगैरह जाते हो, पेट्रोल पंप विजिट करते हो, तो वहाँ पे कुछ इस तरीके के वार्निंग्स लिखी रहती हैं कि no smoking, no naked lights. क्यों? क्योंकि भाई जो पेट्रोल पंप है वहाँ तो पेट्रोल ही पेट्रोल भरा हुआ है, तो पेट्रोल का हम बोल रहे हैं कि जो इग्निशन टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है, यानी कि जैसे ही थोड़ी बहुत भी हीट मिली पेट्रोल को वो वहीं पे जलना शुरू कर देगा। और पेट्रोल इतने you know आराम से नहीं जलता, एक बड़े धमाके के साथ पेट्रोल जलता है। तो इसीलिए पेट्रोल पंप पे आपको इस तरीके की कुछ वार्निंग साइंस के बोर्ड्स वगैरह जो है ना आपको देखने को मिलते हैं कि पेट्रोल पंप पे आके स्मोकिंग अलाउड नहीं होती है, है ना। लाइटर, अगर आप स्मोक नहीं भी कर रहे हो तो बेवजह लाइटर वगैरह जो है ऑन मत करो, इसलिए यहाँ पे लिखा गया है नो नेकेड लाइट्स। ठीक है, तो कुछ इस तरीके के दिए रहते हैं। गैस सिलेंडर का जब स्टोरेज की बात आती है तो वहाँ पे भी कुछ ऐसे you know warnings लिखी होती हैं कि जो कंप्रेस्ड गैस है वो कैसी है, काफ़ी डेंजरस है। जिस जगह पे आपने गैस को स्टोर करके रखा है उसको आप वेंटिलेटेड रखो। क्यों वेंटिलेटेड रखो? कि बेसिकली वेंटिलेशन का मतलब क्या होता है कि हवा जो है ना आए जाए। भाई अगर आप एक क्लोज्ड रूम के अंदर गैस सिलेंडर्स को भर के रख दोगे और अगर किसी गैस सिलेंडर में क्या है थोड़ा बहुत भी फॉल्ट है तो इस फॉल्ट के कारण हम बोलते हैं कि जो गैस है वो उस सिलेंडर से बाहर निकलने लगेगी, और अगर वो बाहर निकली तो गैस बाहर निकल के जाएगी कहाँ, उसी रूम में तो घूमती रहेगी। और अगर उस रूम में आपने ज़रा सा भी जो है ना गलती से आप कोई लाइट लेकर के आ गए, है ना, फ्लेम लेकर के आ गए, तो वो पूरा का पूरा रूम जो है वो ब्लास्ट हो जाएगा। इसीलिए बोला जाता है कि वेंटिलेशन प्रॉपर होना चाहिए कि आप भले ही एक रूम में गैस सिलेंडर्स को जो है स्टोर कर रहे हो, लेकिन उस गैस सिलेंडर में एयर का आना जाना चलता रहे कि अगर आ, किसी गैस सिलेंडर में फॉल्ट है भी और गैस उससे लीक हो रही है, गैस उससे बाहर निकल रही है, तो एटलीस्ट वो जो गैस है वो एयर के साथ मिक्स होकर के रूम के बाहर चली जाए और उसकी जगह फ्रेश एयर आ जाए।
वरना क्या होगा, उस पूरे रूम में जो लीक्ड गैस है वो उस पूरे रूम में भर जाएगी, पूरा रूम हम बोलते हैं कि गैस से भर जाएगा। और अगर गलती से भी आपने उस रूम में जो है ना थोड़ी बहुत भी आप स्पार्क लेकर के आ गए, एक चिंगारी लेकर के आ जाए, तो एक बड़ा धमाका हो सकता है। इसलिए प्रॉपर वेंटिलेशन बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट क्या है, नो स्मोकिंग और नो नेकेड फ्लेम्स, है ना। नेकेड फ्लेम्स का मतलब यही है कि बेवजह, चलो आप भले ही स्मोकिंग ना कर रहे हो, सिगरेट ना पी रहे हो, लेकिन बेवजह लाइटर वगैरह को नहीं जलाना चाहिए। कोई भी बेवजह की फ्लेम नहीं आनी चाहिए उस रूम में जहाँ पे आप गैस सिलेंडर स्टोर कर रहे हो या पेट्रोल पंप पर भी। फिर इसके बाद में नेक्स्ट वार्निंग तो एम ही है, चलो। तो ये कुछ वार्निंग्स जो है ना दी रहती हैं, कहाँ, जब आप पेट्रोल पंप जाते हो वहाँ पे, और जब जहाँ पे गैस सिलेंडर्स वगैरह को स्टोर किया जाता है तो वहाँ पे भी ऐसी वार्निंग्स दी जाती हैं, ठीक है। चलो फिर इसके बाद में अब पेट्रोल के लिए हम पढ़ रहे थे कि इसका इग्निशन टेम्परेचर कम होता है, तो due to its very low ignition temperature a can full of petrol catches fire very easily on being lighted with a matchstick and burns explosively. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जैसे हमारे मूवी सीन्स में नहीं कि हमारे जो विलन होते हैं वो हीरो हीरोइन को बांध देते हैं और उनके आसपास पूरे में पेट्रोल छिड़क देते हैं और एक माचिस की तिली जो है ना वो इग्नाइट करते हैं और उसको छोड़ देते हैं फ्लोर के ऊपर। तो उस एक माचिस की तिली से जो निकलने वाली फ्लेम है, जो हीट है फ्लेम से निकलने वाली, उसी हीट से जो पूरा का पूरा पेट्रोल जो कि फ्लोर पे पड़ा होता है उस पूरे पेट्रोल में आग लग जाती है ना, और हमारे जो हीरो हीरोइन होते हैं वो उस पूरी आग से घिर जाते हैं। तो क्या ये वाला पॉइंट सही है या इसको जो है ना ड्रामेटिक वे में आपको दिखाया जाता है? तो ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि पेट्रोल का हम पढ़ रहे हैं ना कि इसका इग्निशन टेम्परेचर काफ़ी कम होता है। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि एक कैन जिसमें कि पेट्रोल भरा हुआ है वो बहुत ही आसानी से आग पकड़ सकता है। कब? अगर एक जलती हुई माचिस ला करके हमने उस पर छोड़ दी है तो, और जलेगा तो, लेकिन कैसे जलेगा? एक्सप्लोजन के साथ, यानी कि धमाका होगा। This is why petrol is not used in stoves. इसीलिए पेट्रोल को हम स्टोव में यूज़ नहीं करते हैं। देखो स्टोव भी हम बोलते हैं कि आजकल के तो कई तरह के आने लगते हैं। आ, पहले हम बोलते हैं कि चूल्हे आते थे जिसमें कि लकड़ी को जलाया जाता था, फिर इसके बाद में ऐसे कुछ इस तरीके से पोर्टेबल स्टोव्स आते हैं जिसमें कि एक सिलेंडर होता है और इस सिलेंडर में जो है केरोसिन, वेपोराइज्ड केरोसिन भरी होती है, ठीक है। तो इसको भी जब you know हम पिकनिक वगैरह पे जाते हैं और जहाँ पे हम प्रॉपर अपना गैस स्टोव और एलपीजी का इतना बड़ा सिलेंडर नहीं लेके जा सकते, वहाँ पे कुछ इस तरीके के पोर्टेबल स्टोव्स को लेके जाया जाता है। और छोटे से होते हैं, ये बहुत बड़े नहीं होते हैं। और यहाँ पे एक छोटा सा सिलेंडर भरा होता है, सिलेंडर अटैच्ड होता है जिसमें कि वेपोराइज्ड केरोसिन भरी होती है, ठीक है। और इसी केरोसिन से स्टोव का जो बर्नर है वो जलता है और फ्लेम निकलती है, और उसी फ्लेम के ऊपर हम बोलते हैं कि आ, रख के अपना कोई भी बर्तन जो है ना उसको हम गर्म करते हैं और, और उस गर्म बर्तन पे अपने खाने को रख करके फूड को कुक करते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि पेट्रोल का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो केरोसिन से कम होता है, इसीलिए इस तरीके के स्टोव में पेट्रोल को नहीं केरोसिन को यूज़ किया जाता है। क्योंकि होगा क्या, अगर आपने इस सिलेंडर में अ, पेट्रोल को भर दिया है ना, और पेट्रोल से अगर आप अपने स्टोव को जलाने की कोशिश कर रहे हो तो जैसे ही आप एक माचिस की तीली या लाइटर लेकर के आओगे पेट्रोल के पास, पेट्रोल जलेगा और कैसे जलेगा, एक धमाके के साथ जलेगा। लेकिन अगर हम बात करेंगे केरोसिन की, तो केरोसिन का थैंकफुली क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर पेट्रोल के कंपैरिजन में कैसा होता है, ज़्यादा होता है, तो जब तक आप उसको ज़्यादा हीट सप्लाई नहीं करते हो, जब तक आप उसको ज़्यादा टेम्परेचर नहीं देते हो, तब तक जो केरोसिन है वो जलना स्टार्ट नहीं करता है, ठीक है। तो this is why petrol is not used in stoves. On the other hand kerosene has a comparatively higher ignition temperature due to which it burns smoothly in a kerosene stove. तो केरोसिन स्टोव में वो बहुत ही स्मूथली जो है काम करता है, बर्न करता है, ठीक है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या हमारे पास, some of the substances with high ignition temperature. हमने लो इग्निशन टेम्परेचर वाले सब्सटेंसेस की बात करी, अब हम उन सब्सटेंसेस की बात करते हैं जिनका कि इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो एग्जाम्पल क्या क्या है, coal, charcoal, log of wood, यानी कि वही लकड़ी का एक पूरा वो लॉग, फिर इसके बाद में काउ डंक केक्स या जिनको हम हिंदी में उपले भी कहते हैं। The substances having high ignition temperature catch fire with difficulty. Jin substances का इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है वो थोड़े मुश्किल से आग पकड़ते हैं। The substances having high ignition temperature burn only on strong heating, they can not be burn directly by a lighted matchstick. तो वो वाले सब्सटेंसेस जिनका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है उनको स्ट्रांगली हीट करना पड़ता है तभी जाकर के वो जलते हैं। एक अकेली लाइटेड मैचस्टिक से यानी कि जलती हुई माचिस से आप ऐसे सब्सटेंसेस को जिनका कि इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा है आप उनको नहीं जला सकते हो। As their ignition temperature can not be reached by a small heat produced by a matchstick. तो एक जलती हुई मैचस्टिक से जितनी भी थोड़ी बहुत हीट प्रोड्यूस होती है वो थोड़ी बहुत हीट सफिशिएंट नहीं होती है कि वो हाई इग्निशन वाले, अ, टेम-, हाई इग्निशन टेम्परेचर वाले सब्सटेंसेस को जो है ना इग्नाइट कर सके या उन सब्सटेंसेस को उनके रिस्पेक्टिव इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा सके, है ना। तो सफिशिएंट हीट एनर्जी वाली बात है, हीट वाली बात है। एक जलती हुई माचिस में इतनी हीट प्रोड्यूस नहीं होती है कि वो ऐसे सब्सटेंसेस को, कोल को, चारकोल को, है ना, लकड़ी को या काउ डंग को उनके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के जाए और उनका कंबशन स्टार्ट करवाएँ। इतना क्लियर है? तो ऐसे सब्सटेंसेस को जलाने के लिए हमें करना क्या पड़ता है, स्ट्रांगली हीट करना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा हीट करना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा उनका टेम्परेचर इंक्रीज करना पड़ता है। A matchstick does not catch fire and burn on its own. अच्छा, अब ये तो हमने बात करी थी किसकी अभी तक कि किसका टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर कम है, किसका ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं मैचस्टिक की, ठीक है। तो मैचस्टिक हम बोलते हैं कि does not Catch fire and burn on its own at room temperature. अगर आपने एक माचिस की तीली को ऐसे ही रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ है तो वो अपने आप जलना शुरू नहीं कर देती है। क्यों? Because the ignition temperature of matchstick is much higher than the room temperature. इसका मतलब कि, अ, जो मैचस्टिक का जो इग्निशन टेम्परेचर है, यानी कि जिस टेम्परेचर पे आकर के वो जलना शुरू करती है, वो वाला टेम्परेचर रूम टेम्परेचर से ज़्यादा होता है। A matchstick is lighted by rubbing it on the rough surface provided on the side of the matchbox. Matchbox के साइड में जो रफ सरफेस होता है उस पे मैचस्टिक को जो है रब किया जाता है और उस रबिंग के कारण ही जो मैचस्टिक है वो जलना शुरू करती है। The heat produced by the friction raises the temperature of the chemicals present on the matchstick head to their ignition temperature. Basically आपने देखा होगा जैसे ये मैचस्टिक है, है ना, आपको GIF दिखाई दे रही होगी यहाँ पे, तो ये मैचस्टिक जो है जलना कब शुरू करती है, जब मैच बॉक्स के साइड में जो रफ सरफेस होता है उस पर जब आप इसको रब करना शुरू करते हो तो रबिंग के कारण एक फ्रिक्शन जनरेट होता है। आपने देखा होगा मैचस्टिक में क्या होता है, बेसिकली एक इस तरह की, अ, डंडी होती है और इस डंडे के ऊपर ऐसा बल्ब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, है ना। ये स्टिक हो गई मैच स्टिक की और इस स्टिक के ऊपर आपको एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता होगा कुछ इस तरीके से, है ना। तो इस बल्ब लाइक स्ट्रक्चर को, बल्ब को ही मैच बॉक्स के साइड के जो रफ सरफेस है उसके ऊपर रब किया जाता है, जिसके कारण एक फ्रिक्शन जनरेट होता है। फ्रिक्शन से भी हम बोलते हैं कि एक हीट जनरेट होती है और इस हीट के कारण इस बल्ब लाइक स्ट्रक्चर में जो भी केमिकल्स भरे हुए रहते हैं वो केमिकल्स अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाते हैं। भाई इग्निशन टेम्परेचर तक मैंने आपको क्या बताया अभी अभी यहाँ पे कि मैच स्टिक का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो रूम टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, इसीलिए जो मैच स्टिक है वो रूम पे, रूम टेम्परेचर पे रखे रखे अपने आप जलने नहीं लगती है। तो डेफिनेटली अगर रूम टेम्परेचर से ज़्यादा है इग्निशन टेम्परेचर तो उस इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मैच स्टिक को हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। हीट सप्लाई कैसे की जाती है, तो मैच स्टिक के इस बल्ब लाइक पोर्शन को, पार्ट को रफ सरफेस के साथ रब किया जाता है, जिसके कारण एक फ्रिक्शन जनरेट होता है। फ्रिक्शन के कारण एक हीट जनरेट होती है और इसी हीट के कारण ये जो बल्ब लाइक स्ट्रक्चर में जो केमिकल्स भरे होते हैं ये केमिकल्स अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाते हैं और पहुँचने के बाद जलना शुरू कर देते हैं, यानी कि कंबशन अपना स्टार्ट कर देते हैं, जिसके लिए हम बोलते हैं कि जो हमारी मैचस्टिक है वो जलने लगी। So the heat produced by friction raises the temperature of the chemicals present on the matchstick head to their ignition temperature. Due to this, the chemicals present on the head of the matchstick catch fire and the matchstick starts burning. ठीक है ना, मैचस्टिक भी हम बोलते हैं कि जलने लग जाती है क्योंकि जैसे ही उसके अंदर जो केमिकल्स प्रेजेंट है बल्ब में, उसके हेड में, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँचे, उनने अपना, अ, बर्निंग स्टार्ट करी, तो मैचस्टिक हम बोलते हैं कि जलने लगी। चलो नेक्स्ट क्या है, Thus a matchstick starts burning on rubbing it on the side of the matchbox because the heat produced by the friction heats the chemicals at the head of the matchstick to their ignition temperature and makes it catch fire. Kerosene oil and wood do not catch fire on their own at room temperature. जैसे कि हमने मैचस्टिक की बात करी है, वैसे ही लकड़ी और केरोसिन ऑयल की हम बात कर रहे हैं कि रूम टेम्परेचर पे रखे रखे वो आग नहीं पकड़ते हैं। भाई अगर हम बात करेंगे पेट्रोल की, केरोसिन ऑयल की और वुड की, तो इन तीनों में सबसे कम इग्निशन टेम्परेचर किसका होता है? पेट्रोल का होता है, है ना। यानी कि पेट्रोल को जलाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं होती है as compare to kerosene and wood, ठीक है। लेकिन फिर भी हम बोलते हैं, माना कि पेट्रोल का इग्निशन टेम्परेचर कैसा काफ़ी कम होता है, लेकिन फिर भी पेट्रोल रूम टेम्परेचर पे रखे रखे आग नहीं पकड़ता है। तो अगर पेट्रोल नहीं रख, लगा पा रहा अपने ऊपर आग रूम टेम्परेचर पे, तो फिर केरोसिन ऑयल और वुड कहाँ से लगाएंगे? क्यों? क्योंकि इनका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो तो पेट्रोल से भी ज़्यादा है। तो अगर रूम टेम्परेचर पे रखते हुए पेट्रोल में आग नहीं लग रही है तो केरोसिन ऑयल और वुड में भी नहीं लगेगी। तो kerosene oil and wood do not catch fire on their own at room temperature. This is because the ignition temperatures of kerosene oil and wood are highly uh, are higher than the room temperature. Now if kerosene is heated a little, say by burning a matchstick, it will catch fire easily. लेकिन हाँ, अगर आप केरोसिन को जलाने की कोशिश करोगे एक जलती हुई माचिस के तिली के साथ, तो डेफिनेटली केरोसिन जो है जलने लगेगा। क्यों? क्योंकि वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंच जाएगा ना, और जैस-, जैसे ही पहुंचा वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे, वो जलना शुरू कर देगा। This is because the kerosene oil has a comparatively low ignition temperature which is reached even on little heating. किससे यहाँ पे केरोसिन ऑयल का टेम्परेचर कंपेयर किया जा रहा है? लकड़ी के साथ, ठीक है। तो लकड़ी के कंपैरिजन में केरोसिन ऑयल का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है, तो लिटिल बिट हीटिंग से ही वो अपने उस स्पेसिफिक टेम्परेचर तक पहुंचता है और जलना शुरू कर देता है। But if wood is heated a little it does not catch fire. लकड़ी को अगर आप गर्म करने की कोशिश करोगे, हीट करोगे, तो वो इतने आसानी से हीट, अ, या आग नहीं पकड़ेगी। This is because wood has a much higher ignition temperature which is not reached by the little heat being supplied to it by a matchstick. Matchstick से आप जो हीट सप्लाई करना चाह रहे हो लकड़ी तक, वो हीट सफिशिएंट नहीं होगी कि वो लकड़ी को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के जा पाए, जिसके कारण जो लकड़ी है वो अपना कंबशन स्टार्ट करे। From this we conclude that the ignition temperature of kerosene oil is much lower than that of wood. अगर हम तीनों को सीक्वेंस में देखें, केरोसिन ऑयल, पेट्रोल और लकड़ी वुड, ठीक है, तो सबसे कम इग्निशन टेम्परेचर किसका होता है? पेट्रोल का होता है। पेट्रोल का हम बोलते हैं कि केरोसिन ऑयल से भी कम होता है। अगर हम बात करेंगे केरोसिन ऑयल और लकड़ी की, तो केरोसिन ऑयल का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो लकड़ी से कम होता है, पेट्रोल से ज़्यादा होता है लेकिन लकड़ी से कम होता है, पेट्रोल से ज़्यादा होता है, इसीलिए केरोसिन स्टोव में पेट्रोल नहीं केरोसिन को यूज़ किया जाता है, और लकड़ी से कम होता है इसीलिए एक जलती हुई माचिस की तिली मैचस्टिक केरोसिन का कंबशन स्टार्ट करवा सकती है। लेकिन अगर हम बात करेंगे लकड़ी की तो लकड़ी का टेम्परेचर, इग्निशन टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है कि एक जलती हुई मैचस्टिक इतनी सफिशिएंट हीट प्रोवाइड नहीं कर सकती है कि जो लकड़ी है वो जलना शुरू कर दे। So since kerosene oil has a low ignition temperature and it can catch fire easily, we have to take special care in storing kerosene oil. तो जब भी हम केरोसिन ऑयल को स्टोर करते हैं तो ध्यान से इसको केयरफुली स्टोर करना पड़ता है, है ना। तो वार्निंग्स वगैरह जैसे कि मैंने आपको पहले भी दी है कि गैस सिलेंडर्स को अगर आप स्टोर कर रहे हो एक कमरे में तो क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए, है ना। अगर आप पेट्रोल पंप विजिट कर रहे हो तो आपको क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए। केरोसिन ऑयल को भी यहाँ पे, इनफैक्ट केरोसिन ऑयल नहीं, जो भी हमारे घर में कुकिंग ऑयल वगैरह भी होते हैं जिसमें कि हम खाना बनाते हैं, वो वाले ऑयल्स को भी हमें केयरफुली हैंडल करना चाहिए, क्योंकि वो भी जो है ना आग पकड़ सकते हैं, क्योंकि वो भी इन्फ्लामेबल सब्सटेंसेस होते हैं। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, देखो वही वाली बात आ गई यहाँ पे कि sometimes we see cooking oil in a frying pan catches, catching fire when the frying pan is kept on the burning gas stove for a long time. अगर हमने गैस स्टोव के ऊपर, जलते हुए गैस स्टोव के ऊपर एक पैन रख दिया और पैन में हमने कुकिंग ऑयल जो है ना डाल करके छोड़ दिया। अब अगर हमने ज़्यादा देर के लिए रख दिया तो कुकिंग ऑयल जो है वो ज़्यादा गर्म हो जाएगा और इतना गर्म हो जाएगा कि वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाएगा और अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचने के बाद वो अपना कंबशन स्टार्ट कर देगा। कहने को तो क्या है कि फ्लेम और आप बोल सकते हो कि जो कुकिंग ऑयल है उसका डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं है। भाई जो बर्नर है, बर्नर नीचे है, उसके ऊपर आपने बर्तन रखा है और बर्तन के ऊपर, बर्तन के अंदर आपने कुकिंग ऑयल डाल करके रखा है। तो कहने को तो फ्लेम और कुकिंग ऑयल के बीच में डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं है, बीच में बर्तन है, लेकिन फिर भी कुकिंग ऑयल जो है आग पकड़ लेता है, वो कुछ इस तरीके से जलने लगता है। क्यों जलने लगता है? क्योंकि कुकिंग ऑयल अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाता है। अपने स्पेसिफिक टेम्परेचर तक पहुंचने के कारण जो कुकिंग ऑयल है वो जलना शुरू कर देता है। तो भले ही फ्लेम से डायरेक्ट कांटेक्ट हो चाहे ना हो किसी सब्सटेंस का, लेकिन अगर उस सब्सटेंस का अपने इग्निशन टेम्परेचर से सामना हो गया है, अगर वो सब्सटेंस अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच गया है तो डेफिनेटली वो जलना शुरू कर देगा। तो अगर बहुत देर के लिए हमने आ, अपने बर्तन में, फ्राइंग पैन में कुकिंग ऑयल को यूं ही छोड़ दिया है, है ना, बहुत टाइम के लिए, तो इतने टाइम में जो बर्नर की जो फ्लेम होगी उससे जो हीट निकलेगी, उस हीट के कारण ऑयल पहुंच जाएगा अपने इग्निशन टेम्परेचर तक और वो अपना जलना शुरू कर देगा कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो खाना बनाते टाइम भी बहुत सावधानी रखने की ज़रूरत होती है। This happens because the cooking oil gets heated to its ignition temperature when kept over a burning stove for a long time. लंबे समय के लिए अगर हमने रख के छोड़ दिया, बेसिकली ये हालत तभी होती है जब हम भूल जाते हैं किसी काम में लग जाते हैं या फ़ोन में बिजी हो जाते हैं और हम भूल जाते हैं कि हमने जो है ना, अ, स्टोव का जो नॉब है वो ऑन रखा है और गैस के ऊपर हमने कुछ चढ़ाया हुआ है, ठीक है। चलो फिर इसके बाद में क्या है, a matchstick can light a tiny splinter of wood and but not a big log of wood. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी स्किन में जो यूँ नहीं कभी-कभी, अ, फांस वगैरह लग जाती है, तो एक जलती हुई मैचस्टिक जो है वो फांस को जला सकती है, उसको इग्नाइट कर सकती है, लेकिन बड़े लकड़ी के जो लॉग होते हैं उसको जला नहीं सकती, क्योंकि इसको जलाने के लिए इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचने के लिए जो हीट एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वो एक जलती हुई मैचस्टिक सप्लाई नहीं कर सकती है। अ, और अगर आप अगर इसकी बात करें, फांस वगैरह की बात करें, तो फांस में हम बोलते हैं कि इसको जलाने के लिए जो भी हीट चाहिए है वो हीट आपको एक जलती हुई माचिस से मिल सकती है। इसीलिए फांस को जलाना एक मैचस्टिक से पॉसिबल है, लेकिन लकड़ी को जलाना इम्पॉसिबल है। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है हमारे पास, इसको हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। A burning matchstick can produce sufficient heat to reach the ignition temperature of the splinter of wood, which is low. Therefore, matchstick basically जो फास्ट का जो इग्निशन टेम्परेचर होता है ना वो कम होता है। तो therefore matchstick can light or burn a splinter of wood directly. The ignition temperature of a log or wood is high, which cannot be reached by the small heat produced by burning matchstick. तो जो फास्ट होती है उसका इग्निशन टेम्परेचर कम है, इसलिए एक जलती हुई मैचस्टिक इतनी सफिशिएंट हीट प्रोवाइड कर सकती है कि जो फास्ट है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचे और जलना शुरू कर दे। लेकिन अगर हम बात करेंगे लकड़ी वगैरह की, तो वुडन लॉग्स जो होते हैं उनका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो एक जलती हुई मैचस्टिक इतना सफिशिएंट हीट प्रोवाइड नहीं कर सकती है कि वुडन लॉग्स अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचे और जलना शुरू कर दे। So a matchstick can not light or burn a log of wood directly. In order to burn a log of wood, as in a chulha, a small fire is first started by burning straw या dry grass with a matchstick and then the log of wood is placed over this fire. तो बेसिकली चूल्हे वगैरह में जब हमें लकड़ी को जलाना होता है तो सबसे पहले हम एक छोटी आग प्रोड्यूस करते हैं। कैसे? तो स्ट्रॉ यानी कि जो, अ, सूखी घास फूस होती है ना, ड्राई ग्रास, तो सूखी घास फूस को सबसे पहले जलाया जाता है। तो जब सूखी घास जलती है तो उससे ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है और फिर इस हीट के ऊपर लकड़ी को रखा जाता है और इस हीट के कारण लकड़ी जो है वो जलना शुरू कर देती है, क्योंकि जो एक मैचस्टिक है वो इतनी सफिशिएंट हीट प्रोवाइड नहीं कर सकती है कि लकड़ी जले। तो लकड़ी को जलाने के लिए सबसे पहले, अ, घास फूस जो है ना जलाई जाती है और उस घास के जलने के कारण जो हीट होती है वो हीट सफिशिएंट होती है कि वो लकड़ी को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के जाए और लकड़ी जो है जलने लग जाती है। The considerable heat of this fire then heats the log of wood to its ignition temperature, due to which the log of wood starts burning.
इतना समझ में आया होगा आप सभी को। चलो फिर इसके बाद में अब बात आती है कोयले की, यानी कि कोल की। Coal has a high ignition temperature, so a coal fire cannot be started by using a lighted matchstick directly. आप, आपने देखा होगा कि, अ, कोल का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, और इसीलिए देखो हमने कोल को कहाँ पढ़ा था, ऐसे सब्सटेंसेस में जिसका कि इग्निशन टेम्परेचर कैसा होता है, ज़्यादा होता है। तो क्योंकि कोल का इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा है तो एक जलती हुई मैचस्टिक जो है उसको जला नहीं सकती है। This is because the small heat produced by burning matchstick is not sufficient to heat the coal to its ignition temperature, which is high. A coal fire is started indirectly as follows. तो अगर जलती हुई मैचस्टिक कोल को नहीं जला सकती है, इतनी सफिशिएंट हीट नहीं प्रोवाइड कर सकती है कि कोल अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचे, तो फिर आखिर कोल को कैसे जलाया जाए? A piece of cloth is dipped in kerosene oil and some pieces of wood are arranged over it. यानी कि एक कपड़े को केरोसिन ऑयल में डिप किया जाता है और फिर इसके बाद में लकड़ी के पीसेस जो है ना उसके ऊपर रखे जाते हैं। When the kerosene soaked piece of cloth is ignited by a light, by a lighted matchstick, it starts burning. तो वो वाला कपड़ा जिसको कि हमने केरोसिन ऑयल में डिप करके रखा है, अ, उसके पास हम एक जलती हुई कैंडल, अ, जलती हुई मैचस्टिक लेकर के जाते हैं। तो वो जो जलती हुई मैचस्टिक है वो इतनी हीट प्रोवाइड कर देती है कि केरोसिन ऑयल में भीगा हुआ जो कपड़ा है वो जलने लग जाता है। ठीक है। The heat produced by the burning of kerosene soaked cloth makes the piece of wood to burn. यानी कि सपोज यहाँ पे आपने क्या लिया था, कपड़ा लिया हुआ था जो कि केरोसिन ऑयल में डिप्ड है, ठीक है, और उसके ऊपर आपने कुछ इस तरीके से लकड़ी वगैरह जो है रखी हुई थी, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपने लकड़ी रखी हुई थी। ये सब क्यों कर रहे हैं हम, ये सब कोयले को जलाने की जुगाड़ चल रही है, है ना। तो हुआ क्या कि जैसे ही आपने यहाँ पे, अ, केरोसिन, अ, से भिगोया हुआ जो कपड़ा है उसको आपने एक जलती हुई मैचस्टिक से जलाया तो ये जो कपड़ा है वो जलने लगा। इसके जलने से इतनी हीट निकली कि उस हीट के कारण ये जो ऊपर रखी हुई जो लकड़ी है वो जलने लग जाती है। और जैसे ही हम बोलते हैं कि लकड़ी जलना शुरू होती है, अब उसके ऊपर हम बोलते हैं कि कोल रख देते हैं और जलती हुई लकड़ी की जो हीट होती है वो सफिशेंट होती है कि, अ, ताकि वो कोल को जो है उसके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के जाए और कोल जो है वो जलना शुरू हो जाए। So the coal pieces are then placed over the burning wood pieces. The large heat produced by the burning wood pieces heats the coal to its ignition temperature, due to which the coal also starts burning and this starts the coal fire. तो केरोसिन या पेट्रोल को जलाने के लिए एक जलती हुई माचिस की तीली सफिशेंट है, लेकिन अगर लकड़ी को जलाना है तो लकड़ी को जलाने के लिए सबसे पहले तो जो सूखी हुई घास होती है उसको जलाना पड़ेगा, तब जाकर के सफिशेंट हीट निकलेगी और इस सफिशेंट हीट से जो लकड़ी है वो अपने, आप बोल सकते हो कि इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचेगी। लेकिन अगर हम बात करेंगे कोल की, तो कोल को जलाना और मुश्किल है। क्यों? क्योंकि उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो और ज़्यादा है। तो इसके लिए आपको एक कपड़े को केरोसिन ऑयल में भिगोना पड़ता है। केरोसिन को पास, केरोसिन के पास हम बोलते हैं कि एक जलती हुई माचिस लेकर के आनी पड़ती है, जिससे के कारण वो जो कपड़ा है वो जलने लगता है। इस जलते हुए कपड़े के ऊपर आपको लकड़ी रखनी पड़ती है, जिसके कारण लकड़ी जलती है और एक बार अगर लकड़ी जलना शुरू हो गई तो सफिशेंट हीट निकलती है और इसी सफिशेंट हीट के कारण जब आप लकड़ी के ऊपर कोयला रखते हो, लकड़ी के ऊपर कोयला रखते हो तो सफिशेंट हीट के कारण ये जो कोयला है ये भी जलना शुरू कर देता है, क्योंकि हीट के कारण ये अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाता है। तो ये पूरा खेल किसका है? इग्निशन टेम्परेचर का ही है। I hope इतना सभी को समझ में आ रहा होगा। Sometimes we hear of forest fires which occur on their own. आपने सुना होगा कि कभी-कभी जंगलों में आग लग जाती है। अब सवाल ये है, ये आखिर जंगलों में आग लगती कब है, है ना, कहाँ लगती है, कैसे लगती है, क्यों लगती है? तो आप लोगों ने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि जब समर सीजन होता है, भाई साल के बारह महीने जंगलों में आग नहीं लगती है, आग तभी लगती है जंगलों में जब गर्मियों का मौसम आता है। तो सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या होता है गर्मियों के मौसम में कि, अ, जंगलों में आग लग जाती है? तो the forest fire occur on during the hottest summer days. गर्मियों में जो सबसे गर्म दिन होते हैं उन्हीं दिनों में जंगलों में आग लगती है। ऐसा क्यों? तो during extreme heat of summer sometimes the ignition temperature of dry grass in the forest is reached, which makes the dry grass catch fire. जो सूखी हुई घास होती है जंगलों में, अ, जब बहुत ही ज़्यादा you know गर्मी का मौसम होता है और गर्मी के मौसम में भी कभी-कभी जब टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है तो जो सूखी पड़ी हुई घास होती है जंगलों में वो उस टेम्परेचर के कारण अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाती है और जैसे ही वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचती हैं वो जलना शुरू कर देती हैं। From the burning grass the fire spreads to bushes and trees and very soon the whole forest is on fire. और इस घास फूस के जलने के कारण जो बाकी की ग्रास होती है, जो बुशेस होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, जो छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं, वो भी जलना शुरू कर देते हैं। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर combustion and flame का एक और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is how do we control fire.
प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी कुछ कंडीशंस की, वो कंडीशंस जो कि एसेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं for the process of combustion, यानी कि अगर वो कंडीशंस नहीं होंगी तो शायद हमारे कंबशन की प्रोसेस भी ना हो। ये पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के इस सेशन में हम देखेंगे कि आग को, फायर को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे कि how do we control fire. अब बर्निंग या कंबशन की प्रोसेस जो है produces fire. Fire is useful as well as harmful. Fire useful भी हो सकती है और ख़तरनाक भी हो सकती है, यानी कि हार्मफुल भी हो सकती है। We make fire, we make small fire in a gas stove to cook our food. भाई हम अपने घरों में किचन में जो गैस स्टोव होते हैं उन गैस स्टोव पर छोटी फायर प्रोड्यूस करते हैं। किस चीज़ के लिए? अपने फूड को कुक करने के लिए। अब वो छोटी फायर जो कि हम अपने गैस स्टोव पर, अ, प्रोड्यूस कर रहे हैं, बना रहे हैं, वो हम इंटेंशनली बना रहे हैं, इंटेंशनली उस छोटी फायर को हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। क्यों? ताकि हमारा खाना, हमारा फूड कुक हो पाए। तो ये जो हमने छोटी फायर बनाई है गैस स्टोव के ऊपर, वो क्या है? एक यूजफुल फायर है, क्योंकि उस फायर की हेल्प से, उस आग की हेल्प से हमारा खाना कुक होगा। Without fire we can not cook our food. But when a fire breaks out in a house, an office, a factory, an oil tanker, a petrol pump or an electrical equipment, then the fire is harmful. ये, लेकिन अगर आग कहाँ लग जाती है? घर में, ऑफिस में, फैक्ट्री में, ऑयल टैंकर में, पेट्रोल पंप पे या फिर किसी इलेक्ट्रिकल, अ, इक्विपमेंट में, तो वो फायर कैसी होती है? हार्मफुल होती है, काफ़ी खतरनाक साबित होती है। और ऐसी हार्मफुल फायर में प्रॉपर्टी का तो लॉस होता ही है, प्रॉपर्टी ला-, अ, डैमेज तो होती ही है, साथ ही साथ कई लोग अपनी जान भी गंवा देते हैं, यानी कि लॉस ऑफ लाइफ भी होता है। तो ऐसी फायर को हम हार्मफुल तो बोलेंगे ही ना, क्यों कि जो क्या कर रही है, प्रॉपर्टी को भी डैमेज कर रही है, प्रॉपर्टी लॉस हो रहा है, प्लस लोगों की जान भी जा रही है। तो ऐसी हार्मफुल फायर को कंट्रोल करना और बुझाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Such fires must be brought under control and extinguished at the earliest. सबसे पहले तो आग पर काबू पाना आप बोल सकते हो कि सबसे पहले फायर को कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अब जिस पोर्शन में आग लग चुकी है वहाँ तो लगी गई है, एटलीस्ट ये जो आग है ये और आगे ना फैले। अगर और आगे फैलेगी तो और ज़्यादा डैमेज हो जाएगा, प्रॉपर्टी का भी हो सकता है डैमेज और लोगों की जान भी जा सकती है। तो ऐसी हार्मफुल फायर में हम बोलते हैं कि सबसे पहले तो इस फायर को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फर्स्ट स्टेप होगी फायर को कंट्रोल करने की। नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, ये जब जैसे ही फायर कंट्रोल हो गई, अब हम ये you know हम श्योर हो जाते हैं कि अब ये जो फायर है ये और इलाकों में नहीं फैलेगी और एरिया में नहीं फैलेगी। तो जिस एरिया में आग लगी है उस आग को फिर बुझाया जाता है। तो the process of extinguishing a fire is called fire fighting. तो ये जो प्रोसेस होती है जहाँ पे हम आग बुझाते हैं, और हाँ जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी आग को बुझाने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जितने जल्दी आग बुझेगी उतना अच्छा होगा। तो ये जो प्रोसेस होती है जहाँ पे हम आग को बुझाते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, फायर फाइटिंग कहते हैं। Every city and town has a fire service in the form of fire brigade station. हर एक टाउन, हर एक सिटी में फायर सर्विस प्रेजेंट होती है, किस फॉर्म में, फायर ब्रिगेड स्टेशन के फॉर्म में। So the fire fighters of the fire brigade are specialised in putting out fire. ठीक है, तो बेसिकली फायर ब्रिगेड के जो हमारे फायर फाइटर्स होते हैं वो स्पेशलाइज्ड होते हैं आग को बुझाने में। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, God forbid if a fire breaks out in our house और in our neighbourhood, we should at once call the fire service. तो बेसिकली जिस भी सिटी, जिस भी टाउन में आप रहते हो, आ, उस टाउन या सिटी में जो भी फायर ब्रिगेड स्टेशन है उसका नंबर आपको पता होना चाहिए, ताकि भगवान ना करे अनफॉर्चुनेटली कभी आपके घर में कोई फायर एक्सीडेंट हो या आपके किसी मोहल्ले में आस पड़ोस में कोई फायर एक्सीडेंट हो, आग वगैरह लग जाए, तो आप क्या करोगे, अपनी सिटी का जो फायर ब्रिगेड स्टेशन का जो नंबर होगा वो डायल करोगे, ताकि जो हमारे फायर ब्रिगेड है वो जल्दी से आ जाए और जो हमारे फायर फाइटर्स है वो जल्दी से उस आग को कंट्रोल करें और उसको बुझाएं। We should also know how fire is caused and what are the different ways of fire fighting और पुटिंग ऑफ फायर्स। तो बेसिकली यहाँ पे हमसे ये बोला जा रहा है कि सबसे पहले तो आपको आग लगने की वजह क्या है वो पता होनी चाहिए। आग हम बोलते हैं कि शॉर्ट सर्किट के कारण भी लग जाती है। आग हम बोलते हैं कि जैसे कि पेट्रोल पंप वगैरह हो गया तो पेट्रोल पंप पे पेट्रोल होता है, तो कई बार ऑयल पे या पेट्रोल पे या केरोसिन पे आग लग जाती है, है ना। कई बार हम बोलते हैं कि जो गैस सिलेंडर है वो फट जाता है। तो असली रूट कॉज क्या है आग लगने का वो आपको पता होना चाहिए, और इसके बाद में आग बुझाने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं उनके बारे में आपको एक जनरल नॉलेज होनी चाहिए। सेशन के इनफैक्ट चैप्टर के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था, जब हम इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन पढ़ रहे थे कि ये जो चैप्टर है वो एक जनरल अवेयरनेस वाला चैप्टर है कि जितना ज़्यादा आप इस चैप्टर को समझोगे, अपने दिमाग में बिठाओगे, आपके लिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, आपकी जनरल नॉलेज के लिए अच्छा होगा। तो सबसे पहले तो आग लगने का कारण क्या है, असली कारण क्या है वो पता करो, और फिर इसके बाद में आग को कैसे बुझाना है वो हमें यहाँ पे आज के इस सेशन में सीखना है। In any fire three things need to be present. किसी भी फायर में कौन कौन सी चीज़ें असेंशियली प्रेजेंट होनी चाहिए? भाई प्रीवियस सेशन में हम बात कर चुके हैं ना उन कंडीशंस की जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं for the process of combustion. तो सबसे पहले तो आपके पास एक कंबस्टिबल सब्सटेंस होना चाहिए, यानी कि फ्यूल होना चाहिए। बिना किसी फ्यूल के, बिना किसी कंबस्टिबल सब्सटेंस के कंबशन की प्रोसेस नहीं हो सकती है। फिर इसके बाद में आपको एक कंबशन का सपोर्टर भी चाहिए है, है ना, एक ऐसा सपोर्टर जो कि कंबशन की प्रोसेस को क्या करे, एनकरेज करे, उसे सपोर्ट करे। तो अधिकतर जो फायर एक्सीडेंट्स होते हैं जहाँ पे कंबशन की प्रोसेस होती है, किसी ना किसी फ्यूल का हम बोलते हैं कि कंबशन होता है, तो मोस्टली जो कंबशन की प्रोसेस होती है उसमें जो सपोर्टर होता है कंबशन का वो क्या होता है, मोस्टली हमारी सराउंडिंग एयर। इस सराउंडिंग एयर में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, यही ऑक्सीजन अधिकतर अ, समय आप बोल सकते हो कि जो फायर एक्सीडेंट्स होते हैं उस फायर एक्सीडेंट में जब फ्यूल का कंबशन होता है तो उस कंबशन की प्रोसेस को सपोर्ट करती है। ठीक है, फिर इसके बाद में लास्ट थर्ड कंडीशन जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती है for the process of combustion, ignition temperature. कि अगर आपके पास एक फ्यूल है और उसको आपने बाकायदा ऑक्सीजन के सपोर्ट के साथ रखा भी है, लेकिन फिर भी वो जो फ्यूल है वो आग नहीं पकड़ रहा। तो क्यों नहीं पकड़ रहा? क्योंकि आप वो जो जिस टेम्परेचर पे आपने फ्यूल को रखा है ना, वो टेम्परेचर सफिशिएंट नहीं है कि जो फ्यूल है वो आग पकड़ ले। लगा, लगातार जो हमारा फ्यूल है वो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में है, अपने कंबशन के सपोर्टर के कांटेक्ट में है, लेकिन कंबशन की प्रोसेस जो है ना वो शुरू ही नहीं हो रही है। कंबशन की प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए क्या चाहिए है, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर चाहिए है। उस टेम्परेचर पर आकर के ही जो सब्सटेंस है, जो फ्यूल है, कंबस्टेबल सब्सटेंस, वो कंबशन की प्रोसेस स्टार्ट करेगा। ऑक्सीजन या एयर या जो भी कंबशन का सपोर्टर है वो तो जब कंबशन की प्रोसेस चालू हो जाती है तब जाकर के कंबशन को सपोर्ट करता है। लेकिन अगर आपको शुरुआत ही करनी है कंबशन की तो आपको फ्यूल तो चाहिए ही है, साथ ही साथ एक ऐसा स्पेसिफिक टेम्परेचर चाहिए जिस पे आकर के कंबशन की प्रोसेस स्टार्ट हो, और उस स्पेसिफिक टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इग्निशन टेम्परेचर। ठीक है, तो कौन कौन सी तीन चीज़ें चाहिए होती हैं कंबशन की प्रोसेस के लिए? फ्यूल यानी कि कंबस्टेबल सब्सटेंस, एयर और ऑक्सीजन, एंड हीट यानी कि इग्निशन टेम्परेचर।
If any one of these three things is removed then the burning will stop and the fire will be extinguished. Previous session में ये तीनों कितने इंपॉर्टेंट होते हैं for the process of combustion, ये इस पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। मैं आपको हमेशा एक ही चीज़ बोलती हूँ कि ये सभी के सभी कंडीशंस कंबशन की प्रोसेस के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती हैं। इसका मतलब ये कि अगर इन तीनों में से कोई एक भी चीज़ नहीं होगी तो शायद कंबशन की प्रोसेस आगे पॉसिबल हो ही ना। तो जब हमें एक हार्मफुल फायर को कंट्रोल करना होता है, उसको बुझाना होता है, तो हम क्या करते हैं, उस फायर को सपोर्ट करने वाला, क्योंकि जैसे कि हमने इस सेशन की स्टार्टिंग में ही हमने पढ़ा कि जो कंबशन की प्रोसेस होती है उससे हम बोलते हैं कि आग लग जाती है। तो अगर हमें फायर को कंट्रोल करना है या आग को बुझाना है तो सबसे पहले हमें कंबशन की प्रोसेस को रोकना होगा। और कंबशन की प्रोसेस को हम कैसे रोक सकते हैं, तो उन कंडीशंस के थ्रू जिसके कारण कंबशन की प्रोसेस चल रही है। अगर हम तीनों कंडीशन में से किसी एक कंडीशन को कट ऑफ करते हैं तो कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी, और अगर कंबशन रुक जाएगी तो कंबशन के कारण जो आग लगी है, जो फायर कॉज हुई है, वो भी कंट्रोल में आ जाएगी, वो भी बुझ जाएगी, है ना। इस सेशन की स्टार्टिंग की जो लाइन थी वही यही थी कि बर्निंग या कंबशन प्रोड्यूस करता है क्या, एक फायर को। तो अगर कहीं आग लगी है तो उस आग को बुझाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जिस कंबशन की प्रोसेस के कारण आग लगी है उस कंबशन की प्रोसेस को जाकर के रोको। कैसे रोकोगे, तो कंबशन की प्रोसेस को सपोर्ट करने वाले जो तीन उसके सपोर्टर्स होते हैं, जो कंडीशंस होती हैं, उन तीनों कंडीशन में से अगर किसी एक कंडीशन को भी जो है ना रोक लिया गया तो कंबशन की प्रोसेस वहीं के वहीं रुक जाएगी, और अगर कंबशन की प्रोसेस रुक गई तो उसके कारण जो आग लगी है वो कंट्रोल में आ जाएगी, वो बुझ जाएगी। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा हमारा, Thus a fire can be extinguished in three ways. Fire को हम कैसे बुझा सकते हैं, तीन तरीकों से बुझा सकते हैं। बाय रिमूविंग द फ्यूल, यानी कि आपने कंबस्टिबल सब्सटेंस को ही हटा दिया। इसके बाद में बाय रिमूविंग द हीट, है ना, आप क्या कर रहे हो, क्योंकि क्या समझाया मैंने आपको अभी अभी कि आपके पास एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है, फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक पेपर है, नॉर्मल आपका पेपर जिस पे आप लिखते हो, है ना, आपके पास वो पेपर है, हम सबको पता है कि पेपर क्या है, कंबस्टिबल सब्सटेंस है, वो आग पकड़ सकता है, और उस पेपर को आपने ऐसी खुली हवा में रखा है तो एयर ऑक्सीजन क्या है, कंबशन का सपोर्टर है, लेकिन ये जो पेपर है ये खुली हवा में रखा हुआ है, लेकिन फिर भी इस पेपर में आग नहीं पकड़ रही है। क्यों नहीं पकड़ रही है? क्योंकि जिस टेम्परेचर पे आकर के पेपर आग पकड़ता है वो टेम्परेचर अभी तक आपने उस पेपर को सप्लाई नहीं किया। तो हम क्या करेंगे, एक जलती हुई माचिस की तिली यानी कि एक लाइटेड मैचस्टिक लेकर के पेपर के पास जाएंगे, तो इस जलती हुई माचिस की तिली से, जलती हुई मैचस्टिक से जो हीट निकलेगी, इस हीट के कारण जो टेम्प जो पेपर का टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा और बढ़ के इतना हो जाएगा कि पेपर पहुंच जाएगा अपने स्पेसिफिक टेम्परेचर पर। उस स्पेसिफिक टेम्परेचर को हम कहते हैं इग्निशन टेम्परेचर। और जैसे ही पेपर पहुंचेगा अपने इग्निशन टेम्परेचर पे, पेपर जलना शुरू कर देगा, यानी कि पेपर की कंबशन की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद में वो जो हमारी ऑक्सीजन या जो आप बोल सकते हो कि कंबशन की जो सपोर्टर है ना, ऑक्सीजन या एयर, वो आप बोल सकते हो कि कंबशन की प्रोसेस को फर्दर और आगे बढ़ाने के लिए काम आएगी। तो जब तक आप जलती हुई माचिस की तिली लेकर के नहीं आओगे तब तक पेपर का टेम्परेचर बढ़ेगा नहीं। क्यों? पेपर का टेम्परेचर तभी बढ़ेगा, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पर तभी पहुंचेगा जब आप पेपर को हीट सप्लाई करोगे। ठीक है, हीट सप्लाई नहीं करी तो जो फ्यूल है या जो कंबस्टेबल सब्सटेंस है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक नहीं पहुंचा, और अगर नहीं पहुंचेगा तो कंबशन नहीं होगा। तो यहाँ पे हम सेकेंड तरीका क्या हो सकता है आग को बुझाने का, कि जो आप हीट या बोल सकते हो कि फ्यूल को या कंबस्टेबल सब्सटेंस को जो हीट सप्लाई करी जा रही है, जिस हीट के कारण वो जो सब्सटेंस है, वो जो फ्यूल है, उसका कंबशन चल रहा है और कंबशन के कारण आग लग रही है, तो क्यों ना हम उस हीट की सप्लाई को ही रोक दें कि अगर हीट ही नहीं मिलेगी तो कंबस्टेबल सब्सटेंस जलेगा क्यों, और अगर वो जलेगा नहीं, उसका कंबशन नहीं होगा तो फिर आग क्यों लगेगी, है ना। तो हमें करना क्या है, हमें वो सारे पॉसिबल तरीके पता करने हैं जिसकी हेल्प से हम आग को कंट्रोल कर पाए, आग को बुझा पाए। तो सबसे पहला तरीका क्या होगा, सबसे पहला तरीका आप बोल सकते हो कि फ्यूल को रिमूव कर दो, कंबस्टेबल सब्सटेंस को ही हटा दो। ना फ्यूल रहेगा, ना किसी चीज़ का कंबशन होगा, ना कंबशन होगा तो ना आग लगेगी। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आ, कंबस्टेबल सब्सटेंस या फ्यूल को जो हीट सप्लाई हो रही है उस हीट सप्लाई को तोड़ दिया जाए, कट ऑफ कर दिया जाए, ताकि उस सब्सटेंस का, फ्यूल का कंबशन ना हो, और अगर कंबशन रुक जाएगा तो आग को कंट्रोल करना आसान हो जाएगा। फिर थर्ड स्टेप क्या होगी, थर्ड तरीका क्या हो सकता है, by cutting off the air supply to the burning substance with carbon dioxide और एक्सेट्रा। अब जो कंबशन को सपोर्ट कर रहा है ना एयर या ऑक्सीजन, सबसे पहले तो हम उसको भी जाकर के जो है ना रोक सकते हैं कि आप जो है ना बेवजह कंबशन की प्रोसेस को सपोर्ट करना बंद करो, क्योंकि इस कंबशन की प्रोसेस से आग लग चुकी है और इस आग से प्रॉपर्टी लॉस हो रहा है, लोगों की जान जा रही है। तो ये जो सपोर्टर है कंबशन का, सबसे पहले तो इस सपोर्टर को ही हटा दो जाकर के, ताकि जब कंबशन को कोई सपोर्ट करने वाला ही नहीं रहेगा तो फिर कंबशन की प्रोसेस आगे कंटिन्यू कैसे होगी, और अगर कंबशन की प्रोसेस कंटिन्यू नहीं होगी तो आग की जो इंटेंसिटी है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। फिर इसके बाद में उस फायर को कंट्रोल करना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, एटलीस्ट जो फायर है वो फैलेगी नहीं, है ना। नहीं तो क्या होगा, आग तो फैलती जाएगी और डैमेज होता जाएगा। तो तीन तरीके हो सकते हैं, कौन कौन से, फ्यूल को हटा दो ताकि वो जले ना, कंबशन ना हो, तो आग नहीं लगेगी ज़्यादा। फिर जो हीट सप्लाई करा जा रहा है कंबस्टेबल सब्सटेंस को, फ्यूल को, उस हीट के सप्लाई को रोक दिया जाए। या, या तीसरा तरीका क्या हो सकता है कि जो कंबशन का सपोर्टर है उसकी सप्लाई बीच में तोड़ दी जाए, ताकि कोई कंबशन को सपोर्ट नहीं करेगा तो कंबशन अपने आप रुक जाएगा, कंबशन रुक जाएगा तो फिर आग को कंट्रोल करना आसान होगा। अब एक एक करके हम सभी मेथड्स को जो है ना देख लेते हैं। सबसे पहले रिमूव द फ्यूल। अगर आपको याद हो तो प्रीवियस, अ, पिछले कुछ या I guess एक या दो सेशन पहले मैंने आपसे एक बेसिक सवाल पूछा था कि सपोज आपके, ए, आपके पास एक रूम है, ठीक है, और, और उस रूम के एक पोर्शन में आग लग चुकी है, एक कमरा है आपके पास और उस अ, कमरे के एक पोर्शन में ऑलरेडी आग पकड़ चुकी है। अब हुआ क्या कि उस रूम में रखा हुआ है, अ, एक कैन जिसमें कि पेट्रोल भरा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ उस रूम में बड़े-बड़े पत्थर रखे हुए हैं। उस रूम में ऑलरेडी एक पोर्शन में आग लग चुकी है और उस रूम के अंदर दो चीज़ें हैं, बड़े-बड़े पत्थर हैं, कुछ रॉक स्टोन्स वगैरह हैं, और एक जगह एक कैन में पेट्रोल भरा हुआ है। तो आप आग को कंट्रोल पाने के लिए या आग जो है ना और पूरे के पूरे कमरे में ना लग जाए, इसके लिए आप क्या करोगे? क्या उस रूम में जाकर के पत्थर हटाओगे या उस रूम में जाकर के वो जो पेट्रोल, अ, कैन रखा हुआ है उसको आप रिमूव करोगे? तो मेरे हिसाब से तो आपको क्या करना चाहिए, वो जो पेट्रोल से भरा हुआ कैन है ना उसको सबसे पहले रूम के बाहर लेकर के जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि पेट्रोल क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है। पेट्रोल के लिए तो हम ये बोलते हैं कंबस्टेबल सब्सटेंस तो है ही, फ्यूल तो है ही, प्लस हम बोलते हैं कि इसका इग्निशन टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा कम होता है, यानी कि आपने पेट्रोल को थोड़ा सा टेम्परेचर दिया नहीं कि पेट्रोल पहुंच गया अपने इग्निशन टेम्परेचर पर, और इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचने के बाद वो पकड़ लेगा आग और पेट्रोल का कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। और पेट्रोल का कंबशन जो है ना इतने आसानी से नहीं होता है, धमाका हो सकता है, बड़ा एक्सप्लोजन हो सकता है। तो इसीलिए पेट्रोल हम बोलते हैं कि एक बहुत ही ज़्यादा, आ, एक ऐसा सब्सटेंस है, बेसिकली पेट्रोल एक इन्फ्लेमेबल सब्सटेंस है जिसको कि बहुत ही केयरफुली हैंडल करना पड़ता है। तो अगर ऑलरेडी एक रूम के कुछ पोर्शन में आग लगी हुई है तो ये जो आग है ये एक धमाके में ना कन्वर्ट हो जाए या पूरे के पूरे रूम में आग ना लग जाए, इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो फ्यूल है, ठीक है, जिसके जो कि आग और पकड़ सकता है, जिसके आग पकड़ने के ज़्यादा चांसेस हैं, उस फ्यूल को जाकर के हम क्या कर देंगे, हटा देंगे। भले ही कमरे में पड़े हुए पत्थर आपने हटाए हो ना हटाए हो उसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन हाँ पेट्रोल जो रखा है उसको हटाना पड़ेगा, वरना क्या होगा, थोड़ी सी हीट मिली नहीं पेट्रोल को कि वो पहुंच गया क्या अपने इग्निशन टेम्परेचर पे, और इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचने के बाद वो शुरू कर देगा अपना कंबशन और धमाके के साथ आग लग जाएगी, पूरा का पूरा जो कमरा है वो एक साथ उड़ जाएगा धमाके में। ठीक है, तो यहाँ पे वही बात हो रही है, अ फ्यूल या जो एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है वो क्या है, is a food for fire.
फायर को आप बोल सकते हो कि जो खाना जो होता है फायर का, आग का जो खाना होता है वो क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस ही। आप खुद ही सोचो ना, हमने क्या पढ़ा है इस सेशन का फर्स्ट स्टेटमेंट कि कंबशन या बर्निंग की प्रोसेस से ही आग लगती है। और कंबशन या बर्निंग किसकी पॉसिबल है, कंबस्टेबल मटेरियल की ही पॉसिबल है। अगर आपके पास फ्यूल नहीं होगा, कंबस्टेबल सब्सटेंस नहीं होगा, तो उसका कंबशन नहीं होगा, और अगर कंबशन नहीं होगा तो फिर आग क्यों लगेगी भाई। तो इसीलिए बोला गया है कि जो फ्यूल है या जो कंबस्टेबल सब्सटेंस है वो क्या होता है, आग का, फायर का खाना होता है। So when the fire starts in a room, all the combustible substances like furniture, clothes and books etc. which can burn easily should be removed at once so that fire may not spread. यानी कि जब घर वगैरह में आग लग जाती है तो घरों में जो भी कंबस्टेबल सब्सटेंसेस होते हैं, जैसे कि फर्नीचर हो गया, भाई लकड़ी भी तो आग आग पकड़ती है ना, तो फर्नीचर हो गया, कपड़े हो गए, किताब वगैरह हो गई, वो सभी चीज़ें जो कि आसानी से आग पकड़ सकती हैं उनको घर से निकाला जाता है बाहर। इफ़ पॉसिबल जो कुकिंग गैस सिलेंडर है, सबसे पहली फुर्सत में तो जो कुकिंग गैस सिलेंडर होता है एलपीजी वाला, वो पहली फुर्सत में जो है घर से बाहर करना चाहिए, क्योंकि उस सिलेंडर में तो बहुत सारी गैस भरी होती है। कौन सी वाली? एलपीजी, जो कि क्या है, एक इन्फ्लामेबल सब्सटेंस है, बहुत जल्दी आग पकड़ लेता है। आप खुद ही सोचो, हमारे घरों में आज के टाइम पे खाना बनाना कितना आसान होता है। गैस स्टोव का नॉब ऑन किया, एलपीजी सिलेंडर में जो गैस भरी होती है वो पाइप के थ्रू स्टोव तक पहुंचती है। स्टोव में जो बर्नर प्रेजेंट होते हैं उन बर्नर्स में हम बोलते हैं कि होल्स प्रेजेंट होते हैं, उन गड्ढों से, उन छेद से जो गैस है वो बाहर निकल आती है। फिर इसके बाद में हम लेकर के आते हैं लाइटर, लाइटर को हम बर्नर के पास रखते हैं और उसको दबाते हैं। जैसे ही हम लाइटर को प्रेस करते हैं उसका बटन, तो लाइटर में एक स्पार्क जनरेट होता है, एक छोटी सी चिंगारी जनरेट होती है, और उसी छोटी चिंगारी और लाइटर से जो एलपीजी गैस है वो जो कि बर्नर से बाहर निकल रही होती है वो आग पकड़ लेती है। यानी कि एलपीजी को आग पकड़वाने का जो काम है, या आप बोल सकते हो कि एलपीजी का जो इग्निशन है वो बहुत ही आसानी से हो सकता है। एक छोटा सा, एक छोटी सी चिंगारी, एक छोटा सा स्पार्क जो है एलपीजी को इग्नाइट कर सकता है और उसका कंबशन स्टार्ट करवा सकता है। तो पहली फुर्सत में हमें क्या करना चाहिए कि जो गैस सिलेंडर जो होता है उसको घर से बाहर निकाल देना चाहिए। इसके अलावा electricity should be switched off, जो मेन सप्लाई होती है बिजली की उसको जाकर के बंद कर देना चाहिए। If the fire is near a pile of wood, then that could provide fuel to keep the fire going. The pile of wood should be removed from there as soon as possible. अगर जहाँ पे आग लगी है और वहाँ पे लकड़ी का काफ़ी ज़्यादा ढेर पड़ा हुआ है तो उस ढेर को सबसे पहले तो जाकर के वहाँ से हटाना चाहिए। क्यों? क्योंकि लकड़ी जो है ना, अगर एक बार आग पकड़ लेगी तो आग आप बोल सकते हो कि और फैल जाएगी।
It is however usually not possible to remove all the combustion combustible materials from the place of fire. और वैसे देखा जाए तो बोलने में ये जो चीज़ें हैं जितनी आसान लग रही हैं, ये करने में उतनी आसान होती नहीं है। ऑब्वियसली बात है, जब भी कभी घर में या कहीं भी आग लगती है तो लोग सबसे पहले अपनी जान की परवाह करते हैं और वो अपने आप को सबसे पहले, अपने आप को सबसे पहले वो सेफ़ रखते हैं। और ये करना भी चाहिए, है ना। चीज़ें तो बाद में और मिल जाएंगी, लेकिन अगर एक बार जान चली गई हाथ से तो फिर वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो बोलने में जितनी चीज़ें ये आसान लग रही हैं उतना होता नहीं है कि हम सोच रहे हैं कि अगर कभी you know unfortunately घरों में अगर कभी कोई फायर एक्सीडेंट होता है तो घर में जितनी भी आग पकड़ने वाली चीज़ें हैं उन सबको जो है ना हटा दिया जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि उस समय लोग अपनी परवाह करते हैं और सबसे पहले तो वो खुद को सेव करते हुए घर से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो होगा क्या कि ये पॉसिबल नहीं होता है कि घर से जो है ना जहाँ भी मतलब आग लगी है वहाँ से सभी के सभी कंबस्टेबल सब्सटेंसेस को जो है ना हटा दिया जाए, मूव करवा दिया जाए। फिर इसके बाद में तो ये पहला तरीका हो गया कि जितना भी फ्यूल वगैरह जो है, कंबस्टेबल सब्सटेंसेस जो हैं, जहाँ भी भी आग लगी है उस जगह से आ, हटा दिया जाए ताकि एटलीस्ट आग जो है ना फैले ना। दो एस्पेक्ट होते हैं, एक तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आग को कंट्रोल करना है कि एक कंडीशन होती है ना कि हाँ एक कंडीशन पे जाकर के, एक स्टेज पे जाकर के बोलते हो कि हाँ अब आग जो है ना काबू में आ गई है, यानी कि अब आग जो है और आगे नहीं फैल रही है, जितनी लग गई सो लग गई, जितना उसको फैलना था उतनी वो फैल चुकी है, लेकिन अब आगे नहीं फैलेगी। ये अश्योरिटी आपको मिल जाती है जब, तो आप बोलते हो कि हाँ आग जो है अब काबू में आ गई है, कंट्रोल में आ गई है। अब ये जो आग लगी है इसको फिर बाद में बुझाया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात वही है कि आग को कंट्रोल कैसे करें। तो आग को कंट्रोल, क्योंकि देखो अगर मैं बोलूँ कि हम जो है ना अपने घरों में कभी कोई कंबस्टेबल सब्सटेंस रखेंगे ही नहीं तो हमारे घरों में कभी आग लगेगी नहीं। ये टेक्निकली लॉजिकली पॉसिबल नहीं है। भाई आपको अपने घर में खाना बनाना है कि नहीं बनाना? खाना बनाने के लिए आपको गैस स्टोव चाहिए है, आपको गैस सिलेंडर चाहिए है, बिना गैस सिलेंडर के स्टोव के आप खाना कैसे बना पाओगे, है ना। आपको बैठने के लिए फर्नीचर चाहिए है, फर्नीचर किसका बनता है? लकड़ी का बनता है। इसके अलावा घरों में हमारे पास न्यूज़पेपर आते हैं, है ना, किताबें वगैरह आती हैं, बुक्स आती हैं, तो वो जो बुक्स के जो पेपर्स होते हैं, जो न्यूज़पेपर होते हैं, वो भी तो कंबस्टेबल सब्सटेंस है, आग तो उसमें भी लग सकती है। तो अगर आप ये सोचते हो कि हम अपने घर में कोई फ्यूल, कोई कंबस्टेबल सब्सटेंस रखें ही ना, तो शायद हमारे घर में जो है ना आग कभी ना लगे। अब आप बोल रहे हो कि मैम चलो ठीक है, बिना गैस सिलेंडर के भी खाना बन सकता है, कैसे बन सकता है? तो हम जो है ना इंडक्शन यूज़ करेंगे, लेकिन इंडक्शन के ऊपर जब आप बर्तन रखोगे तो उस बर्तन में आपको कुकिंग ऑयल भी तो डालना पड़ेगा ना, कि बिना कुकिंग ऑयल के आप खाना बना लोगे इंडक्शन पे। तो कुकिंग ऑयल क्या है? वो भी तो एक फ्यूल ही है, वो भी तो एक कंबस्टेबल सब्सटेंस ही है। इसके अलावा चलो आपके घर में जो है ना कोई भी कंबस्टेबल सब्सटेंस नहीं है, लेकिन आपके घरों में बिजली के तार तो होंगे, इलेक्ट्रिकल वायर्स तो होंगे, तो कभी-कभी तो शॉर्ट सर्किट से भी आग लग जाती है। तो ये लॉजिकली पॉसिबल नहीं है कि आप ये सोचो कि हमारे घरों में अगर कोई भी कंबस्टेबल सब्सटेंस नहीं होगा, कोई भी फ्यूल नहीं होगा तो हमारे घर में आग नहीं लग सकती, ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे घर में कोई ना कोई ऐसा कंबस्टेबल सब्सटेंस, कोई फ्यूल तो होता ही होता है। तो जब भी कभी घरों में, ऑफिस में या कहीं भी नेबरहुड में, आस पड़ोस में आग लग जाती है तो हाँ, कोशिश करनी चाहिए। जैसे कि सपोज़ एक घर में आग लगी है, ठीक है ना, और उस घर के बाहर दो तीन गाड़ियाँ रखी हुई हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आप घर में शायद ना जा पाओ, आप जो है फायर ब्रिगेड के स्टेशन को फ़ोन करोगे कि भाई यहाँ यहाँ आग लग गई है और आप जल्दी से इस एड्रेस पर आ जाइए, और उनके आने का आप वेट करोगे। लेकिन एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न आप क्या कर सकते हो कि उस घर में जिसमें कि आग लगी हुई है, उस घर के बाहर अगर कोई गाड़ियाँ खड़ी हैं तो एटलीस्ट आप जाकर के उन गाड़ियों को वहाँ से हटा सकते हो। क्यों? क्योंकि गाड़ी के अंदर भरा होता है पेट्रोल, और अगर एक चिंगारी आकर के गाड़ी के पेट्रोल का जो टैंक होता है उसमें अगर आकर के लग गई तो पेट्रोल जो भरा होता है उस टैंक के अंदर वो पेट्रोल जो है आग पकड़ लेता है और गाड़ी में आग लग सकती है, धमाका हो सकता है। तो ये छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं जहाँ पे आप एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न की तरह काम कर सकते हो और आग को फैलने से रोक सकते हो। मैं आपको बार-बार ये चीज़ बोल रही हूँ कि आग को फैलने से पहला जो हमारा स्टेप होना चाहिए, प्राइमरी स्टेप जो होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि सबसे पहले हमें आग को फैलने से रोकना है। अगर इतने पोर्शन में आग लग चुकी है तो एक बार तो आग लग चुकी है, अब उसका कुछ नहीं हो सकता, एटलीस्ट आप इसे फैलने से रोको ताकि ये और ना फैले और ज़्यादा डैमेज ना हो। तो सबसे पहला जो प्राइमरी टारगेट होता है वो यही होता है कि आग को कंट्रोल करो, और फिर इसके बाद में जब आग कंट्रोल में आ जाए फिर इसके बाद में उसे बुझाओ, ठीक है। तो इसलिए मैंने बोला कि आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि कैसे जो इन्फ्लेमेबल सब्सटेंसेस होते हैं या जो फ्यूल्स होते हैं जो कि हमारे फायर के लिए एक फूड का काम करते हैं, तो इन फ्यूल्स को सबसे पहले जब भी कहीं आग वगैरह लगती है तो इनको हटाया जाना चाहिए, ठीक है। चलो अब हम दूसरा तरीका ढूंढते हैं, रिमूव द हीट. अब हम क्या करेंगे, फ्यूल को जो हम हीट सप्लाई कर रहे हैं, है ना, जिस हीट के कारण वो जो फ्यूल है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच करके उसका कंबशन हो रहा है, उसकी बर्निंग हो रही है, जिसके कारण आग लग रही है, तो सबसे पहले तो हम इस हीट को जाकर के ही रोक देंगे, इस हीट सप्लाई को हम कट ऑफ कर देंगे। So water is used to remove heat from the burning substance and to make it too cool to burn further. तो जिस भी चीज़ में आग लगी है उसमें हम क्या करते हैं, जाकर के पानी डाल देते हैं, ताकि पानी से क्या होता है कि बेसिकली कंबस्टिबल सब्सटेंस में फ्यूल में ही आग लगती है, तो फ्यूल में जाकर के हम क्या करते हैं, पानी डालाते हैं। पानी से क्या होता है कि आ, फ्यूल तक जो हीट की सप्लाई आ रही थी उस हीट की सप्लाई को तोड़ दिया जाता है, प्लस फ्यूल को इतना ठंडा बना दिया जाता है कि वो और आगे जो है ना ना जले। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो कि हमें क्या करना है, फ्यूल तक जो हीट सप्लाई आ रही है उसको हमें ब्रेक करना है। तो कैसे ब्रेक करते हैं, फ्यूल के ऊपर ला करके हम डाल देते हैं पानी। इस पानी को डालने से क्या होता है कि जो हीट सप्लाई आ रही थी फ्यूल तक, सबसे पहले तो वो टूट जाती है, प्लस पानी को डालने से जो फ्यूल है वो काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है। इतना ठंडा हो जाता है कि वो और आगे आग नहीं पकड़ता, उसमें और आगे आग नहीं लगती। Water is the most common fire extinguisher for ordinary fires. आमतौर पर जो आग लगती है उसमें पानी जो है ना मोस्ट कॉमन फायर एक्सटिंग्विशर होता है। Water extinguishes fire by cooling the burning substances. जो भी बर्निंग सब्सटेंसेस हैं उनको कूल करने का काम करता है पानी, और इसीलिए बेसिकली कूल करने का काम करता है और इसीलिए पानी जो है ना आग को बुझा पाता है। Water, when water is thrown on a burning substance, it gets cooled below its ignition temperature and stops burning. Basically होगा क्या, जब आप एक जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर पानी डालोगे तो पानी डालने के कारण जो सब्सटेंस है वो कूल डाउन हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, यानी कि वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे उतर आएगा। भाई कोई भी सब्सटेंस जलना कब शुरू करता है, जब वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचता है। कब पहुंचता है, जब आप उसको हीट सप्लाई करते हो। अगर हीट को ही तोड़ दोगे तो वो जो सब्सटेंस है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ जाएगा, और अगर वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ गया तो फिर वो जलना बंद कर जाएगा, कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी। तो ऑब्वियसली बात है जो आग लगी होगी उसकी इंटेंसिटी भी कम हो जाएगी। बेसिकली जो पानी है ना वो इसी प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है कि जो भी जलता हुआ सब्सटेंस होगा उस जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर हम डाल देंगे पानी। पानी के कारण वो जो सब्सटेंस है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ जाएगा, क्योंकि पानी जाकर के उस सब्सटेंस को ठंडा करेगा। ठंडा मतलब कि सब्सटेंस अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ जाएगा और जैसे ही वो नीचे आएगा वो जलना बंद कर देगा। और अगर सब्सटेंस ही जलना बंद कर देगा तो आग की जो इंटेंसिटी है वो थोड़ी कम हो जाएगी और आग को कंट्रोल करना या उसको बुझाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा हमारा कि when water is thrown on a burning substance it gets cooled below its ignition temperature and stops burning. Thus, the fire gets extinguished. For example, when fire brigade man throws a strong stream of water on a building on fire, the burning materials get cooled to below their ignition temperature and fire is extinguished. कुछ इस तरीके से, ठीक है। हमारे फायर फाइटर्स होते हैं और उनके पास जो है मोटे-मोटे से पाइप होते हैं, उन पाइप में जो है काफ़ी ज़्यादा प्रेशर से पानी आता है। तो सपोज़ सामने एक बिल्डिंग है जिसमें कि आग लगी हुई है, तो हमारे फायर फाइटर्स करते क्या है, जो उनके पास मोटे मोटे पाइप होते हैं उन पाइप के हेल्प से वो एक बहुत ही strong stream of water throw करते हैं। पाइप की हेल्प से जो हमारे फायर फाइटर्स हैं वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रीम ऑफ वाटर को थ्रो करते हैं कहाँ, आग लगी हुई बिल्डिंग के ऊपर। तो उस बिल्डिंग में जो भी चीज़ें जल रही होंगी उन चीज़ों के ऊपर पानी आ जाएगा, ठीक है। और पानी आने के कारण हम बोलते हैं कि आ, उन चीज़ों का जो टेम्परेचर है वो कम आ जाएगा, कम हो जाएगा, अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आएंगी वो सभी की सभी चीज़ें, और जैसे वो नीचे आएंगी तो वो वो सभी की सभी जो चीज़ें हैं, सब्सटेंसेस हैं, वो जलना बंद कर देंगे। और अगर उन्होंने जलना बंद कर दिया तो आग हम बोलते हैं कि कंट्रोल हो जाएगी। इतना क्लियर है? चलो अब हम चलते हैं और आगे। The water vapour produce, अच्छा अब एक और फ़ायदा होता है पानी को आग बुझाने के लिए जब हम यूज़ करते हैं तो उसका एक और फ़ायदा है। The water the water vapour produced by the action of heat of fire on water surrounded the burning material and help in cutting of the supply of air. Basically होता क्या है, जैसे कि अगर मैं इसको ड्रॉ करके आपको समझाऊं तो सपोज़ ये आपका मटेरियल है, ठीक है, ब्लैक कलर का आपके पास एक सब्सटेंस है जिसका कि कंबशन हो रहा है, जो कि जल रहा है, और इसी के ऊपर आग लगी हुई है कुछ इस तरीके से। अब आपको करना क्या है, आपको पानी का यूज़ करके इस सब्सटेंस को कूल डाउन करवाना है। इस सब्सटेंस का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो आपको आ, या आप ये बोल सकते हो कि इस सब्सटेंस को उसके इग्निशन टेम्परेचर के नीचे लेकर के आना है। कैसे? तो पानी का यूज़ करके। तो हम करेंगे क्या, पानी को फेंकेंगे इस सब्सटेंस के ऊपर। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो आग है वो कहाँ लगी हुई है, सब्सटेंस के ऊपर लगी हुई है, और पानी जो है जब आप इस सब्सटेंस के ऊपर डालोगे तो पानी सब्सटेंस तक कैसे पहुंचेगा, ये जो आग है, ये जो फायर है, इसको क्रॉस करते हुए पानी पहुंचेगा सब्सटेंस के पास। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो कि सब्सटेंस है उसके ऊपर आग लगी हुई है, आप चाहते हो कि इस सब्सटेंस का जो टेम्परेचर है वो कम हो जाए ताकि ये जलना बंद कर दे। अगर ये जलना बंद कर देगा तो इसकी जो इसके ऊपर जो आग लगी है वो ऑटोमेटिकली बुझ जाएगी। तो हम क्या करेंगे, ऊपर से पानी डालेंगे, तो ये जो पानी है ये हमारे जलते हुए सब्सटेंस के पास तो पहुंचेगा, लेकिन कैसे पहुंचेगा, इस सब्सटेंस के ऊपर जो आग लगी होगी ना, उस आग को चीरते हुए पानी कहाँ पहुंचेगा, सब्सटेंस के ऊपर पहुंचेगा। उसके ऊपर पहुंचने के बाद उसको ठंडा करेगा, उसका इग्निशन टेम्परेचर से हम बोलते हैं कि उसको उतारेगा, और तब जाकर के सब्सटेंस जो है ना कूल डाउन होगा और जलना बंद करेगा। लेकिन जिस समय पानी इस सब्सटेंस के पास, जलते हुए सब्सटेंस के पास पहुंच रहा होगा, उस समय उसका सामना सबसे पहले किसके साथ होगा, आग के साथ होगा। इस आग के कांटेक्ट में आने के कारण होता क्या है कि पानी की जो है वेपर्स बन जाती हैं। पानी की वेपर्स क्यों बनती हैं? क्योंकि पानी का खुद का टेम्परेचर बढ़ जाता है। एक तरफ तो हम पानी को भेज रहे हैं कि वो जलते हुए सब्सटेंस का जो टेम्परेचर है उसको वो ठंडा कर दे, उसको वो कम कर दे, दूसरी तरफ हम ये भी बोल रहे हैं कि जब पानी उस जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर आएगा तो आग को चीरते हुए आएगा और इस आग के कारण, इस फायर के कारण पानी का खुद का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाएगा। इतना बढ़ जाएगा कि पानी की वेपर्स बन जाएंगी। इसीलिए जब भी आग बुझानी होती है ना तो ठंडे पानी का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ठंडे पानी का आप बोल सकते हो कि टेम्परेचर जो है ना बढ़ाना कि वो सीधे अपने वेपर्स में कन्वर्ट हो जाए, वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। ठीक है, वो पानी जो कि रूम टेम्परेचर पे है उसको अगर आप you know boil करवा करके उसकी वेपर्स बनवाना चाहते हो तो उसमें कम टाइम लगेगा। वहीं आपके पास फ्रीजिंग वाटर है, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ठंडा ठंडा पानी है और उसको आप क्या करवा रहे हो, उसकी वेपर्स बनवा रहे हो, उसको हीट करवा करके, बॉईल करवा करके, तो उसमें आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसलिए आग बुझाने के लिए हमेशा यूजुअली ठंडा पानी यूज़ किया जाता है। और ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा पानी जो है ना आग पर पड़ने के बाद आप बोल सकते हो कि अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत पानी जो कि आग के कांटेक्ट में आया है उसकी वेपर्स बन जाती हैं। और जो मैंने आपको इसके पहले वाले स्लाइड में समझाया था कि जो हमारे फायर फाइटर्स होते हैं वो एक पानी की बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रीम यूज़ करते हैं, एक बहुत ही तेज़ फ्लो होता है पानी का। तेज़ फ्लो क्यों होता है? ताकि पानी जो है ना डायरेक्टली इस आग को चीरते हुए अपने जलते हुए सब्सटेंस तक पहुंचे। वरना अगर हम धीरे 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 पानी डालेंगे तो आग इतनी ज़्यादा तेज़ होती है, उसमें हीट इतनी ज़्यादा होती है कि वो जो हम धीरे धीरे पानी डाल रहे हैं ना वो पूरा का पूरा पानी शायद वेपर्स में कन्वर्ट हो जाए और आग जो पानी है वो सब्सटेंस तक पहुंच ही ना पाए, और सब्सटेंस हम बोलते हैं कि ठंडा हो ही ना पाए, और अगर सब्सटेंस ठंडा नहीं होगा तो आग नहीं बुझेगी। इसलिए हम एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रीम ऑफ वाटर की यूज़ करते हैं ताकि पानी एकदम चीरते हुए, आग को चीरते हुए सब्सटेंस तक पहुंचे और उसको ठंडा करे। इस प्रोसेस में जब पानी सब्सटेंस के पास पहुंचता है वो उसका सामना होता है, उसका कांटेक्ट होता है फायर के साथ, जिसके कारण फायर के हाई हीट के कारण, उसके टेम्परेचर के कारण पानी का खुद का टेम्परेचर बढ़ जाता है। आग की हीट के कारण पानी का टेम्परेचर बढ़ गया, जिसके कारण कुछ पानी की वेपर्स बन गई। अब ये जो वेपर्स बनी है ना, इनका भी अलग फ़ायदा होता है। क्या फ़ायदा होता है कि ये जो पानी की वेपर्स बनी है, ये वेपर्स कुछ इस तरीके से जलने वाले सब्सटेंस को कवर कर लेंगी, एक ब्लैंकेट बना देंगी। और इस ब्लैंकेट से क्या होगा कि इस जलते हुए सब्सटेंस का जो कांटेक्ट है एटमॉस्फेरिक एयर के साथ, ऑक्सीजन के साथ, जो कि कंबशन को क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं, जो सपोर्टर होते हैं कंबशन के, तो उन सपोर्टर से कांटेक्ट जो है टूट जाएगा। तो अगर पानी की वेपर्स बन रही है ना, तो इसमें भी कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है।
फ़ायदा ही होता है। फ़ायदा क्या है कि ये वेपर्स जो है सब्सटेंस के ऊपर उसको कवर कर लेती हैं और इस कवर के कारण, इस ब्लैंकेट के कारण जो कांटेक्ट है कंबशन के सपोर्टर के साथ, एयर के साथ, वो टूट जाता है। और अगर सपोर्टर ही चला गया कंबशन का तो कंबशन अकेले क्या ही कर लेगा, कभी ना कभी तो उसको रुकना ही पड़ेगा, कंबशन को स्टॉप होना ही पड़ेगा। और अगर कंबशन रुक गया तो फिर फायर भी अपने आप बुझ जाएगी। तो यही बात बोली गई है यहाँ पे कि the water vapour produced by the action of heat of fire on water surround the burning material and help in cutting off the supply of air. This also helps in extinguishing fire. इसको फायर कर लेना, ठीक है, ये भी आग बुझाने में मदद करता है। तो दो तरीके, दो फायदे हो गए पानी को यूज़ करने के लिए आ, कि पहला तो ये कि वो सब्सटेंस को कूल डाउन करता है, उसके इग्निशन टेम्परेचर से उसको नी-, नीचे लेकर के आता है, जिसके कारण सब्सटेंस का कंबशन बंद हो जाता है। कंबशन बंद हो जाएगा तो पानी, जो आग है वो अपने आप बुझ जाएगी, है ना, आग को हम कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरा फ़ायदा क्या है कि जब पानी, आ, आग के कॉन्टैक्ट में जाता है सब्सटेंस को ठंडा करने के लिए, उसको कूल डाउन करने के लिए, तो उस आग के, के कांटेक्ट में आने के कारण पानी की खुद की वेपर्स बन जाती हैं और ये वेपर्स जो है ब्लैंकेट के समान, अ, जो जलता हुआ सब्सटेंस है उसको कवर कर लेती हैं, ताकि जो ऑक्सीजन का जो, या बोल सकते हो कि कंबशन का जो सपोर्टर है, एयर है, उससे कांटेक्ट टूट जाए इस सब्सटेंस का, तो सब्सटेंस अपने आप इसका जो कंबशन है वो बंद हो जाएगा। Thus, firemen extinguish the fire by throwing water under pressure on the burning things such as house, factories and other buildings. Water works as a fire extinguisher only when things like wood and paper etc. are on fire. बहुत अच्छी बात है पेपर, अ, जो पानी है उसको एक फायर एक्सटिंग्विशर की तरह यूज़ करना, लेकिन यहाँ पे काम की बात क्या है कि आग जो कि पेपर और लकड़ी वगैरह से जो लगती है, ऐसी आग को बुझाने के लिए पानी का इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन the fire caused by burning oil, petrol और those caused by the electricity however can not be extinguished by using water. लेकिन वो वाली आग जो कि किसी शॉर्ट सर्किट के कारण लगी है, किसी मशीन में लगी है, बिजली के कारण लगी है, या किसी तेल के कारण लगी है, पेट्रोल के कारण, केरोसिन के कारण या कुकिंग ऑयल के कारण, ऐसी आगों को बुझाने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसीलिए इस पूरे सेशन में जो भी हम तरीके पढ़ रहे हैं उन सभी तरीकों के ऊपर एक प्रॉपर हम बोल सकते हैं कि एक प्रेशर बना हुआ है, हम फोकस कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपको रूट कॉज पता होना चाहिए आग लगने का, कि किसी ने अफवाह फैला दी कि हाँ वहाँ पे आग लगी हुई है, तो हमने क्या किया, जल्दबाजी में जा कर के उस पर हमने पानी डालना शुरू कर दिया।
लेकिन जब तक आपको ये ना पता हो कि आग किसके वजह से लगी है तब तक आप उसको बुझाने का भी अटेम्प्ट मत करो, है ना। फ्यूल को वहाँ से आप हटा सकते हो, कंबस्टेबल सब्सटेंसेस को वहाँ से हटा सकते हो, लेकिन अगर आपको आग को बुझाना है, आप जब कंबस्टेबल सब्सटेंसेस को आ, हटाते हो जहाँ पे आग लगी होगी वहाँ से, तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, फायर को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो ताकि फायर और ना फैले, है ना। लेकिन जब आग को बुझाने की बात आती है तो आग को बुझाने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आग लगी किस वजह से है, तभी आप अफेक्टिवली इफेक्टिवली आप पानी को या आग को बुझा सकते हो। अदरवाइज शायद हम जो है ना आग को और बढ़ावा दे दें। कैसे, चलो देखते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया कि तेल वगैरह और इलेक्ट्रिसिटी के कारण, बिजली के कारण जो आग लगती है उसको बुझाने के लिए पानी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। तो फिर क्यों, ऐसा क्यों? तो the fire produced by burning oil and petrol, like fire in the frying pan या ऑयल टैंक में या पेट्रोल पंप वगैरह पे, एयरपोर्ट वगैरह पे अगर आग लग जाती है तेल वगैरह के कारण, cannot be extinguished by using fire, by using water. This is because water is heavier than the oil and petrol. So when the water is thrown over burning oil or petrol, it यानी कि water settles down. हम सबको पता है, अगर आपको याद हो वाला चैप्टर कोल एंड पेट्रोलियम वाला, हमने पढ़ा था कि किस तरीके से अर्थ सरफेस के नीचे हमें नेचुरल गैस, पेट्रोल और पानी की लेयर मिलती है। सबसे नीचे पानी, उसके नीचे पेट्रोलियम और उसके ऊपर नेचुरल गैस। क्यों नेचुरल गैस ऊपर क्यों है पेट्रोलियम के? क्योंकि नेचुरल गैस बेसिकली गैस है, तो वो पानी और पेट्रोलियम दोनों से ही हल्की होती है, इसलिए वो ऊपर है। पेट्रोलियम की लेयर क्यों मिलती है पानी के नीचे, पानी के ऊपर? क्योंकि जो पेट्रोलियम है वो क्या है, एक तेल है ना, कच्चा तेल है, क्रूड ऑयल है। तो ये जो ऑयल है ये पानी से हल्का होता है, इसीलिए क्रूड ऑयल की यानी कि पेट्रोलियम की जो लेयर है वो पानी के ऊपर होती है। तो सपोज कभी किसी घर में, फैक्ट्री में या कहीं पे भी पेट्रोल पंप वगैरह पे अगर तेल के कारण, तेल कोई सा भी हो सकता है, केरोसिन भी हो सकता है, कुकिंग ऑयल भी हो सकता है, पेट्रोलियम भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अगर किसी भी तेल के कारण आग लगती है और उस आग में आप क्या करते हो, उस आग को पानी से बुझाने की कोशिश करते हो, तो पानी जो कि भारी होता है वो क्या करेगा, नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि ऑयल और पानी कभी भी मिक्स आपस में नहीं हो सकते हैं। अब क्योंकि पानी भारी है तो वो ऑयल की लेयर के नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा। इससे क्या होगा, the oil floats on the water and continues to burn. Oil पे कोई असर नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जैसे कि आपके पास ये ऑयल की लेयर थी, ठीक है, आपके पास ये ऑयल की लेयर थी और इसके ऊपर आप बोल सकते हो कि आग लगी हुई थी। आपने क्या किया, आपने करा ऊपर से पानी डालने का प्रयास, ठीक है, आपने पानी डालने की यहाँ पे कोशिश करी। अब ये जो भी पानी होगा, क्योंकि ये ऑयल से भारी है, तो ये जो पूरा का पूरा पानी है ना, ये ऑयल के नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा।
पूरा का पूरा पानी ऑयल के नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो ये बताओ, पानी डालने से इस ऑयल के ऊपर कोई असर हुआ? नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जो भी पानी डाला था वो तो नीचे जाकर के सेटल हो गया ना, तेल तो ऊपर ही ऊपर तैरता रहा और ऊपर ही ऊपर तैरते तैरते उसमें जो आग है वो कंटिन्यू रही, वो बुझी नहीं। तो यहाँ पे हमने कोशिश भी करी, अटेम्प्ट भी किया आग को बुझाने का, लेकिन वो जो अटेम्प्ट हमारा फेल हो गया। क्यों? क्योंकि हमें फायर का रूट कॉज ही नहीं पता था, हमें यही नहीं पता था कि आग लगी किसकी वजह से है। हमें लग रहा था कि नॉर्मल फायर है और ऑर्डिनरी फायर में तो हम बोलते हैं कि पानी का ही हम इस्तेमाल करते हैं, तो हमने ले जा कर के पानी फेंक दिया, लेकिन इस पानी से हुआ क्या? कुछ भी नहीं हुआ, आग तो वैसी की वैसी रही, पानी और वेस्ट हो गया। तो thus fire caused by burning oil और petrol can not be extinguished by pouring water over it. ठीक है, चलो अब हम बात करते हैं आ, उन फायर की जो कि, कि बिजली के कारण होती है, इलेक्ट्रिसिटी के कारण होती है। So the fire caused by electrical short circuit वगैरह इन एन इलेक्ट्रिकल अप्लायंस या किसी भी इलेक्ट्रिकल वायरिंग में should not be extinguished by throwing water. तो शॉर्ट सर्किट के कारण जो भी हम बोलते हैं कि you know कई बार ऐसा होता है कि घरों में ही शॉर्ट सर्किट हो गया, आग लग गई, या घर के आसपास मोहल्ले में जो बिजली के जो खंभे होते हैं, जो पोल्स होते हैं, इलेक्ट्रिक पोल्स, कभी-कभी ऐसा होता है कि ट्रांसफार्मर में वहाँ पे आग लग जाती है, वहाँ पे भी शॉर्टकट हो जाता है। तो लोग क्या करते हैं, धड़ाधड़ पानी फेंकना शुरू कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? देखो इधर पे, this is because of the following reason, ordinary water conducts electricity in to some extent. जो नॉर्मल पानी होता है ना, ऑर्डिनरी पानी, वो भी क्या करता है, कुछ हद तक इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। So when water is thrown over the burning electrical appliance or burning electric wires, it can give electric shock to the persons involved in the fire fighting. Basically वो इंसान जो कि पानी फेंक रहा होगा आग बुझाने के लिए, उस तक इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होकर के आ सकती है और उसको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। कैसे? इसको हम अगर ड्रॉ करके मैं आपको थोड़ा सा समझाऊं, जैसे कि यहाँ पे एक बिजली का खंबा लगा हुआ है, एक इलेक्ट्रिक पोल है और इस इलेक्ट्रिक पोल पे हम बोलते हैं कि शॉर्ट सर्किट वगैरह हो गया और यहाँ पे आग लग गई। ठीक है, अब हुआ क्या, यहाँ पे एक पर्सन है और ये पर्सन क्या करने की कोशिश कर रहा है, इस आग को बुझाने की कोशिश कर रहा है। कैसे बुझाने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पे वो पानी फेंक रहा है कुछ इस तरीके से। एक बिजली का पोल है, इलेक्ट्रिक पोल है और इसमें आग लगी हुई है, शॉर्ट सर्किट हो गया यहाँ पे। अब सामने एक बंदा खड़ा है, वो क्या कर रहा है, इस पे पानी फेंकने की कोशिश कर रहा है ताकि इस पानी से आग बुझ जाए। अब ये जो पानी है ना, ये खुद क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी को, इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट कर रहा है। तो इस बिजली के खंभे से निकल करके जो करंट होगा वो इस पानी के थ्रू ट्रेवल करते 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 आप इस चीज़ को समझ रहे हो कि इस बिजली के पोल में जो इलेक्ट्रिक करंट होगा वो इस पानी में तैरते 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 कहाँ तक पहुँच जाएगा, इस पर्सन तक पहुँच जाएगा और इसको झटका लग सकता है और इस पर्सन को आप बोल सकते हो कि शॉक लग सकता है। ये बेचारा तो गया था आग बुझाने और खुद ही को इलेक्ट्रिक शॉक लग गया। क्यों लग गया? क्योंकि जो जिस पानी से ये आग बुझा रहा था वो पानी क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट कर रहा है। कंडक्शन का मतलब क्या कि मुझ तक कोई चीज़ आ रही है उस चीज़ को आगे भेज रही हूँ। तो ये पानी क्या होगा, इस बिजली के खंभे में जो इलेक्ट्रिक करंट होगा वो इलेक्ट्रिक करंट इस पानी के थ्रू होते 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 कहाँ आ जाएगा, इस पर्सन तक आ जाएगा और इसको लग जाएगा झटका, इलेक्ट्रिक शॉक। कई बार लोग इस तरीके से मर भी जाते हैं, जान भी गंवा देते हैं अपनी। ठीक है, तो यहाँ पे और बड़ी मुसीबत हो गई। जो आग लगी थी ट्रांसफार्मर में, बिजली के खंभे में, शायद इससे किसी का आ, बहुत ज़्यादा मेजर लॉस नहीं होता, ना कोई प्रॉपर्टी लॉस होता है ना यहाँ पे किसी की जान जाती, लेकिन क्योंकि आ, इस पर्सन को नहीं पता था कि ये आग किसकी वजह से लगी है, या पता भी है कि शॉर्ट सर्किट हुआ है, उसको कैसे बुझाना है ये नहीं पता था, इसके कारण इसकी खुद की जान चली गई। ठीक है, इसीलिए मैंने बोला कि रूट कॉज पता होना चाहिए और फिर इसके बाद में कैसे उस तरह की फायर को, उस टाइप की फायर को कंट्रोल किया जाए, एक्सटिंग्विश किया जाए, ये भी जानना ज़रूरी होता है। So when the water is thrown over the burning electrical appliance या जो भी इलेक्ट्रिकल वायर है, it can give electric shock to the persons involved in fire fighting. Thus, water cannot be used to extinguish fires caused by electricity. तो तेल से लगी हुई आग और शॉर्ट सर्किट से लगी हुई आग में पानी इस्तेमाल नहीं करा जाना चाहिए। फिर इसके बाद में अब हम बात करते हैं नेक्स्ट किसकी, नेक्स्ट स्टेप की, कि हम जो कंबशन का जो सपोर्टर है एयर, ऑक्सीजन, उसकी सप्लाई को ही हम अगर तोड़ दें तो कंबशन रुक जाएगा। भाई कंबशन को सपोर्ट करने वाला ही कोई नहीं है तो कंबशन अकेले क्या कर लेगा, कंबशन रुक जाएगा। कंबशन रुक जाएगा तो आग भी अपने आप बुझ जाएगी, क्योंकि अल्टीमेटली कंबशन के कारण ही तो आग प्रोड्यूस हो रही है। So many fires can be extinguished by cutting off air supply to the burning substances. The air supply to a burning substance can be cut off in number of ways, such as covering the burning substances with carbon dioxide, sand या soil, a blanket or a damp cloth, etc. जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि जब भी किसी की you know person की बॉडी में आग वगैरह लग जाती है, उसके कपड़ों में आग लग जाती है, तो हम क्या करते हैं, एक मोटा सा ब्लैंकेट उसके चारों तरफ जाकर के कवर कर देते हैं ना, उस पर्सन को हम अच्छी तरीके से ब्लैंकेट से कवर कर देते हैं, रैप कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो ब्लैंकेट होता है ना, ये जो एटमॉस्फेरिक एयर का जो कांटेक्ट होता है आग के साथ वो तोड़ देता है, है ना। तो ब्लैंकेट को लपेटने के कारण जो पर्सन है आ, उसकी बॉडी, देखो जो आग लग चुकी थी वो तो लग चुकी है, अब हमें क्या करना है कि ये आग और ना फैले, अगर और फैल जाएगी तो और सिवियर बर्न हो जाएगा और सिवियर बर्न इंजरीज हो जाएंगी। तो इसको रोकने के लिए, बुझाने के लिए हम क्या करते हैं, ब्लैंकेट उड़ा देते हैं पर्सन को। ये ब्लैंकेट क्या करता है कि पर्सन की बॉडी में जो भी कंबशन चल रहा था, मतलब जैसे कि कपड़ा वगैरह अगर जल रहा है पर्सन की बॉडी का, ठीक है, तो वो जो कपड़ा है उसका जो कंबशन हो रहा है, उस कंबशन को सपोर्ट करने वाली जो एयर है उस एयर का कॉन्टैक्ट हमने तोड़ दिया। कैसे तोड़ दिया? तो उस कपड़े के अराउंड हमने ब्लैंकेट रैप कर दिया। तो ब्लैंकेट हम बोलते हैं कि जिस कपड़े में आग लगी हुई थी वो आग का जो कॉन्टैक्ट है एयर के साथ वो तोड़ देगा, तो अपने आप कपड़े की आग शांत हो जाएगी, बुझ जाएगी। और इससे हम बोलते हैं कि हम एक आदमी को, एक पर्सन को मरने से बच, बचा सकते हैं, सिवियर बर्न इंजरी से बचा सकते हैं। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ब्लैंकेट का भी यूज़ कर सकते हैं, एक गीला कपड़ा यानी कि डैम्प क्लॉथ का भी यूज़ कर सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, सैंड और सॉइल का भी यूज़ कर सकते हैं। कैसे, चलो देखते हैं। द इलेक्ट्रिकल फायर्स, अब ये तो हमने देख लिया कि जो इलेक्ट्रिकल फायर्स होती हैं उनको हम पानी डाल करके बुझा नहीं सकते हैं, तो कोई बात नहीं, पानी नहीं डालेंगे, लेकिन कोई और तरीका भी तो होना चाहिए ना बुझाने का। तो the electrical fires are extinguished by using carbon dioxide gas fire extinguisher, यानी कि बिजली से लगी हुई आग को हम carbon dioxide gas fire extinguisher का यूज़ करते हैं। Carbon dioxide gas is denser than air and forms a layer around the burning substance. इस तरीके के आपने देखा होगा कि कुछ कुछ ऑफिस में, फैक्ट्रीज वगैरह में, है ना, आ, कुछ कुछ हम बोलते हैं कि जो अपार्टमेंट्स वगैरह होते हैं वहाँ पे इस तरीके के सिलेंडर्स टांगे जाते हैं। इन सिलेंडर्स में पानी भी भरा होता है और कभी-कभी कार्बन डाइऑक्साइड भी भरी होती है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो एक डेंस गैस होती है एज़ कंपेयर टू एयर। तो जैसे ही आ, हम इस लॉक को खोलते हैं, सिलेंडर के लॉक को खोलते हैं, तो इस पाइप के थ्रू बहुत ही प्रेशर के साथ, हल्का हल्का प्रेशर नहीं होता है, है ना, तो जैसे ही हम इस लॉक को खोलते हैं तो इस सिलेंडर के पाइप से बहुत ही प्रेशर के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है, ठीक है। और इस कार्बन, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या होती है, जिस भी सब्सटेंस के ऊपर आग लगी है उस सब्सटेंस के ऊपर एक ब्लैंकेट बना देती है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या है, ये डेंस है। किससे डेंस है? तो एयर से डेंस है, है ना, एयर से ज़्यादा भारी है ये। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम बाहर निकालते हैं सिलेंडर से तो ये हवा में जाकर के मिक्स नहीं होती है। इनफैक्ट जिस भी सब्सटेंस में ये आग लगी होती है उसके अराउंड जो है ये एक ब्लैंकेट बना लेती है, और इस ब्लैंकेट के कारण उस सब्सटेंस का जो एयर के साथ कंबशन के सपोर्टर के साथ जो कॉन्टैक्ट है वो टूट जाता है। और अगर सपोर्टर से कॉन्टैक्ट टूट गया तो सब्सटेंस अपने आप जलना बंद कर देगा, उसका कंबशन रुक जाएगा और आग वहीं के वहीं बुझ जाएगी, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि ये डेंसर है एयर से, इसीलिए जब ये सिलेंडर से निकलती है तो हवा में उड़ती नहीं है, ये नीचे ही रहती है और एक ब्लैंकेट बना लेती है। So carbon dioxide layer covers the fire like a blanket, due to which fresh air cannot reach the burning substances. The burning substance does not get oxygen of air and hence stops burning. In this way, the fire gets extinguished. Carbon dioxide gas neither burns itself nor support burning. हम बोलते हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है ना ही वो खुद जलती है और ना ही वो बर्निंग को या कंबशन को सपोर्ट करती है। तो ये एक अच्छा पॉइंट है, आप इसको जो है ना हाईलाइट कर सकते हो, स्टार मार्क कर सकते हो कि कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी गैस है जो कि ना ही खुद जलती है और ना ही बर्निंग या कंबशन को सपोर्ट करती है। An added advantage of carbon dioxide is that it does not harm electric equipment. जैसे कि अगर किसी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट में, माइक्रोवेव में, फ्रिज वगैरह में अगर आग लग जाती है और उसको बुझाने के लिए हमने किसका यूज़ किया है, कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ किया है, तो अच्छी बात यह है कि ये जो सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये आपके इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को ख़राब नहीं करती है, है ना। तो जो इक्विपमेंट है वो बेसिकली जो भी उसमें डैमेज हुआ है वो डैमेज जो है रिपेयर भी हो जाएगा और आग भी बुझ जाएगी। क्यों? क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये आग भी बुझा रही है और इक्विपमेंट में कोई डैमेज भी कॉज नहीं कर रही है। The fire the fires caused by the burning of inflammable materials like oil, petrol can also be extinguished by using carbon dioxide fire extinguishers. तो तेल के कारण जो आग लगती है उनको भी हम कुछ इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड फायर एक्सटिंग्विशर की हेल्प से बुझा सकते हैं। तो देखो जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये आग लगी हुई है एक ब्लॉक में, ठीक है, और तेल के कारण यहाँ पे आग लगी है। तो ये फायर फाइटर क्या कर रहे हैं, इनके पास जो सिलेंडर है उनने उसका लॉक खोला और उसके पाइप से बहुत ही तेज़ी के साथ जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर निकली। अब देखो कार्बन डाइऑक्साइड हम बोलते हैं कितनी डेंस होती है, एयर से डेंस होती है, जिसके कारण ये एयर में जाकर के मिक्स नहीं होती है, ये नीचे ही रहती है और जहाँ भी आग लगी है उसको एक ब्लैंकेट की तरह जाकर के कवर कर देती है। देखो इसने कवर कर दिया और देखो आग बुझ गई, क्योंकि इसने कवर कर दिया उस जगह को, तो उसका जो कॉन्टैक्ट है सब्सटेंस का, जलते हुए सब्सटेंस का कॉन्टैक्ट कंबशन के सपोर्टर के साथ टूट गया। टूट गया तो कंबशन रुक गया, कंबशन रुक गया तो आग भी हम बोलते हैं कि बुझ गई। इतना क्लियर आप सभी को? तो चाहे वो आ, बिजली की बिजली के कारण, इलेक्ट्रिसिटी के कारण, शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी हो या तेल के कारण ऑयल आग लगी हो, उन सभी दोनों टाइप की फायर्स को आप carbon dioxide gas fire extinguisher से आप उसको बुझा सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, carbon dioxide used for extinguishing fire can be stored as a liquid at high pressure in cylinder called fire extinguishers. तो ये जो हमारे पास सिलेंडर्स होते हैं ना, इन सिलेंडर्स में बेसिकली जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो अंडर प्रेशर स्टोर करके रखी जाती है और जैसे ही हम गैस को अंडर प्रेशर स्टोर करके रखते हैं, गैस जो है वो अपने लिक्विड स्टेट में आ जाती है। तो इन गैस सिलेंडर्स में basically liquefied carbon dioxide gas होती है, ठीक है। चलो फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्या है हमारे पास, okay, when released from the cylinders carbon dioxide expands enormously in volume and cools down. तो बेसिकली हम बहुत ही प्रेशर के साथ सिलेंडर में कार्बन डाइऑक्साइड को भर के रखते हैं, जिसके कारण वो अपने लिक्विड स्टेट में आ जाती है, है ना, liquid at high pressure in cylinder called fire extinguisher. जब हम सिलेंडर से कार्बन डाइऑक्साइड को जो है ना निकालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सपेंड होती है बहुत ज़्यादा अपनी वॉल्यूम में और कूल डाउन हो जाती है। In this way, carbon dioxide not only forms a blanket around the burning substance, it also cools down the burning substance. यानी कि ना सिर्फ ये जलते हुए सब्सटेंस को आ, उसके अराउंड एक ब्लैंकेट बनाती है ताकि उसका कांटेक्ट सपोर्टर से टूट जाए, कंबशन के सपोर्टर से टूट जाए, एयर से टूट जाए, साथ ही साथ जो जलता हुआ सब्सटेंस है ना उसको कूल डाउन करने का काम भी करती है। क्यों? क्योंकि हमने सिलेंडर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को बहुत ही प्रेशर के अंदर स्टोर करके रखा था। जैसे ही उस प्रेशर को हम रिलीज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस अपने वॉल्यूम में एक्सपेंड कर जाती है, प्लस ठंडी हो जाती है। तो जब ये ठंडी ठंडी कार्बन डाइऑक्साइड पड़ती है जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर, तो वो सब्सटेंस भी क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है, अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे उतर आता है और आग, उसका जो कंबशन है वो बंद हो जाता है। कंबशन बंद हो जाएगा तो आग भी बंद हो जाएगी। This makes carbon dioxide an excellent fire extinguisher. और इसी के कारण हम बोलते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एक बहुत ही बढ़िया एक्सीलेंट फायर एक्सटिंग्विशर है। पानी तो हम बोलते हैं कि ऑर्डिनरी फायर को बुझाने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड देखो जो मेजर फायर्स होती हैं बिजली के कारण या तेल के कारण, उनको बुझाने में भी हेल्पफुल है। Another way to obtain carbon dioxide for extinguishing a fire is to release a lot of dry powder of chemicals like sodium bicarbonate, baking soda or potassium bicarbonate over the fire. दूसरा तरीका, अब नहीं है आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड वाला गैस सिलेंडर है ना, फायर एक्सटिंग्विशर, तो फिर हम क्या करेंगे, केमिकल्स जैसे कि सोडियम बाइकार्बोनेट जिसको हम बेकिंग सोडा बोलते हैं और पोटेशियम बाइकार्बोनेट, इनका जो पाउडर है, ड्राई पाउडर है, उसको हम क्या करेंगे, जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर डालेंगे कुछ इस तरीके से। क्या बोला मैंने, बेकिंग सोडा यानी कि sodium bicarbonate and potassium bicarbonate chemicals के ड्राई पाउडर हम जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर डालेंगे। क्यों डालेंगे? The heat of the fire decomposes the their chemicals to produce carbon dioxide gas. तो ये केमिकल्स जब जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर जाएंगे तो सब्सटेंस के ऊपर जो फायर बन रही होती है, ये फायर उन सब्सटेंसेस को, उन केमिकल्स को डिकम्पोज करेगी और डिकम्पोज करने के बाद उनसे कार्बन डाइऑक्साइड निकालेगी और इसी कार्बन डाइऑक्साइड के कारण हम बोलते हैं कि जो सब्सटेंस है वो जलना बंद कर देगा। क्यों? क्योंकि जो केमिकल्स के डिकम्पोजिशन के कारण कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनी है, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस आप बोल सकते हो कि सब्सटेंस के ऊपर एक ब्लैंकेट फॉर्म कर लेगी और इस ब्लैंकेट के कारण उसका जो कॉन्टैक्ट होगा सपोर्टर के साथ वो टूट जाएगा, तो जो सब्सटेंस है वो अपने आप जलना बंद कर देगा। तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड गैस के सिलेंडर्स ना हो फायर एक्सटिंग्विशर वाले, तो हम क्या कर सकते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट या पोटेशियम बाइकार्बोनेट जो केमिकल्स होते हैं उनके ड्राई पाउडर को हम जलते हुए सब्सटेंस के ऊपर डाल देते हैं ताकि जो आग है वो इन केमिकल्स को डिकम्पोज करे डिकम्पोजिशन से निकलेगी कार्बन डाइऑक्साइड गैस और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस आगे जाकर के क्या करेगी, एक ब्लैंकेट बना लेगी। ठीक है, चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, a small fire can be extinguished by throwing sand या soil over it. For example when sand thrown over burning kerosene oil the sand covers it like a blanket. अब नहीं है ना केमिकल है सोडियम बाइकार्बोनेट पोटेशियम बाइकार्बोनेट, ना कार्बन डाइऑक्साइड के गैस सिलेंडर्स हैं फायर एक्सटिंग्विशर वाले, तो फिर हम क्या करें, रेत तो होगी, मिट्टी तो होगी, वही हम बोलते हैं कि जैसे कि केरोसिन ऑयल में आग लगी है तो हम क्या करेंगे, रेत या मिट्टी ले जा कर के उसके ऊपर डाल देंगे। तो ये जो रेत और मिट्टी होगी ये क्या करेगी, एक ब्लैंकेट की तरह ऑयल को ढक लेगी और उसका जो कॉन्टैक्ट होगा कंबशन के सपोर्टर के साथ, एयर के साथ, वो तोड़ देगी। तो the sand cuts off the air supply to burning kerosene oil due to which the fire gets extinguished. The cooking oil fire in a frying pan in the kitchen can be extinguished by covering the pan with a fire blanket or a damp cloth. ठीक है, आपने देखा होगा कि कुछ जगह पे स्पेशली जो कंस्ट्रक्शन साइट्स वगैरह जो होती हैं, जहाँ पे कंटिन्यूसली कोई ना कोई काम चलता ही रहता है, वहाँ पे ऐसे रेड कलर की जो है ना बकेट्स लटकी रहती हैं और उनके ऊपर फायर आग वगैरह लिखा रहता है ना, और इनके अंदर हम बोलते हैं कि सैंड या मिट्टी वगैरह भरी होती है, मोस्टली सैंड भरी होती है कि जब भी अगर कोई छोटी मोटी फायर लग जाए तो लोग क्या करें, इन बकेट्स को उठाएँ। अब जब तक आप फायर ब्रिगेड को कॉल करोगे, जब तक वो आएगी तब तक थोड़ा सा टाइम तो लग ही जाएगा। इतने टाइम में आग फैले ना, इसके लिए क्या करा जाता है कि जो वर्कर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो अपने लेवल पे छोटी मोटी आग को कैसे बुझा सकते हैं, इन बकेट्स को लेकर के जाएंगे, जहाँ भी आग लगी होगी उसके ऊपर जा कर के रेत थ्रो कर देंगे। तो जो सैंड होगी वो ब्लैंकेट बना लेगी और सपोर्टर के साथ कॉन्टैक्ट तोड़ देगी, तो कंबशन रुक जाएगा, कंबशन रुक जाएगा तो आग भी बुझ जाएगी। हमारे घरों में कई बार आपने देखा होगा कि जैसे कि हमने फ्राइंग पैन का एग्जाम्पल लिया था कि फ्राइंग पैन में तेल डाल करके हमने लंबे समय के लिए गैस स्टोव पर छोड़ दिया, तो जो फ्राइंग पैन है उसके अंदर जो तेल पड़ा होगा कुकिंग ऑयल, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंच जाएगा हीट के कारण और वो जलना शुरू कर देगा। तो उस समय हम बोलते हैं कि एक गीला कपड़ा, डैम्प क्लोथ है ना, गीला कपड़ा हम उसके ऊपर जा कर के डाल देते हैं। तो बेसिकली कपड़ा क्या है, काफ़ी गीला है, तो ये जो बेसिकली इसमें मॉइस्चर है कपड़े में, है ना, तो ये मॉइस्चर क्या करेगा जा कर के वो जो ऑयल होगा उसको ठंडा करेगा। ठंडा करने के कारण हम बोलते हैं कि आ, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ जाएगा और नीचे आने के कारण वो अपना कंबशन बंद कर देगा। प्लस हम बोलते हैं कि जो कपड़ा होगा वो एक ब्लैंकेट की तरह काम करेगा, तो जो कॉन्टैक्ट होगा कुकिंग ऑयल का एयर के साथ वो टूट जाएगा। तो दो तरीके होते हैं, है ना, आ, दो फायदे होते हैं डैम्प क्लॉथ को यूज़ करने के लिए कि एक तो ब्लैंकेट बन जाता है, सपोर्टर से कांटेक्ट टूट जाता है, प्लस जो मॉइस्चर है कपड़े में वो जाकर के कुकिंग ऑयल को ठंडा कर देता है। So when the frying pan is covered with a fire blanket or a damp cloth, the supply of air to the burning cooking oil is cut off and hence the fire, tire नहीं है ये, fire gets extinguished. If the cloth of a person working in the kitchen gets fire, the person is immediately Covered with a blanket. यानी कि किचन में काम करते करते अगर कपड़े में आग लग जाती है तो फिर उसको ब्लैंकेट से कवर करना होता है जल्दी से जल्दी। When the burning cloth of a person are covered with a blanket, the supply of air to the burning cloth is cut off and hence the burning और फायर। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter combustion and flame का एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is types of combustion. Previous session में हमने समझा था कि हम फायर को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं और इसके तीन पॉसिबल मेथड्स को हमने डिस्कस किया था। फर्स्ट पॉसिबल मेथड ये था कि अगर हम फ्यूल या कंबस्टिबल सब्सटेंस को वहाँ से जहाँ पर आग लगी हुई है हटा लेंगे तो अपने आप कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी और अगर कंबशन की प्रोसेस रुक गई तो फायर को हम कंट्रोल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके लिए मैंने आपको समझाया था कि किसी भी फ्यूल या कंबस्टिबल सब्सटेंस के कंबशन के कारण ही फायर प्रोड्यूस होती है। तो अगर हम फ्यूल को ही हटा लेंगे तो कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी और अगर कंबशन की प्रोसेस रुक गई तो फायर को कंट्रोल करना हमारे लिए हो जाएगा बहुत ज़्यादा आसान। फिर इसके बाद में सेकेंड पॉसिबल मेथड जो हमने डिस्कस किया था वो ये था कि अगर, अ, you know fuel तक आ रही जो हीट सप्लाई है उस हीट सप्लाई को ही हम बीच में से अगर तोड़ देंगे तो फ्यूल का कंबशन अपने आप रुक जाएगा और अगर कंबशन रुक गया तो फायर को हम कंट्रोल कर पाएंगे। इसके लिए मैंने आपको समझाया था कि कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस या फ्यूल का कंबशन तभी पॉसिबल है जब वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचता है और इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचने के लिए फ्यूल को चाहिए होती है हीट सप्लाई। तो जलते हुए फ्यूल की तरफ जो हीट सप्लाई आ रही है उसको ही अगर हमने बीच में से तोड़ दिया तो जो जलता हुआ फ्यूल है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर के नीचे आ जाएगा, यानी कि वो ठंडा हो जाएगा, कूल डाउन हो जाएगा और ऐसे में उसका जो कंबशन है वो रुक जाएगा और अगर कंबशन रुक गया तो फायर को हम इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। लास्ट पॉसिबल मेथड ये था कि अगर you know combustion को सपोर्ट करने वाला जो उसका सपोर्टर है उस सपोर्टर की ही सप्लाई अगर हमने रोक दी है या तोड़ दी है तो कंबशन की प्रोसेस अपने आप रुक जाएगी, क्योंकि बिना सपोर्टर के कंबशन अपने आप को कंटिन्यू कर ही नहीं पाएगा। तो अगर हमने सपोर्टर को ही बीच में से हटा दिया तो कंबशन की प्रोसेस अपने आप रुक जाएगी, तो फायर को हम आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। इसके लिए मैंने आपको बताया था कि जो, अ, कंबशन की प्रोसेस जो होती है, किसी भी फ्यूल के कंबशन की प्रोसेस, उसको हमारी एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो एयर है and to be more specific air में भी प्रेजेंट जो ऑक्सीजन गैस है, यही ऑक्सीजन गैस किसी भी फ्यूल के कंबशन को सपोर्ट करती है। तो जलते हुए फ्यूल की तरफ एयर या ऑक्सीजन की जो सप्लाई आ रही है उस सप्लाई को ही अगर हम तोड़ देंगे तो बिना उस सपोर्टर के कंबशन, फ्यूल का कंबशन आगे प्रोसीड नहीं कर पाएगा, यानी कि कंबशन की प्रोसेस वहीं रुक जाएगी और अगर कंबशन रुक गया तो फायर को कंट्रोल हम कर सकते हैं। ये पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे अपने टॉपिक टाइप्स ऑफ कंबशन के ऊपर। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ कंबशन के ऊपर। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि there are various types of combustion, कई सारे टाइप्स के कंबशन होते हैं, but the three important types of combustion are. Class 8 science के सिलेबस में जो तीन इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं कंबशन के, उनको हम आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे। कौन कौन से हैं वो तीन टाइप्स? तो सबसे पहला है रैपिड कंबशन, फिर है स्पॉन्टेनियस कंबशन, फिर है एक्सप्लोजिव कंबशन जिसको हम एक्सप्लोजन भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रैपिड कंबशन की। अब ये रैपिड कंबशन क्या होता है? The combustion reaction in which large amount of heat and light are produced in a short time is called rapid combustion. यानी कि एक ऐसी combustion की रिएक्शन जहां पे large amount of heat और light produce होती है, लेकिन वो भी कैसे, बहुत ही कम समय में, यानी कि शॉर्ट टाइम में। तो ऐसी combustion reaction को या प्रोसेस को हम बोलते हैं रैपिड कंबशन। यानी कि एक ऐसी रिएक्शन जहां पे लाइट प्रोड्यूस हो रही है या हीट एनर्जी रिलीज हो रही है, वो भी बहुत ही कम समय में, तो उसको हम बोल देते हैं क्या, रैपिड कंबशन। अब सवाल ये है कि इस रैपिड कंबशन को हम याद कैसे रखें। तो देखो, आज के सेशन में जो भी हम कंबशन के टाइप्स पढ़ रहे हैं ना, उन टाइप्स को आप उनके रिस्पेक्टिव एग्जाम्पल से याद रख सकते हो। जैसे कि अभी मैं आपको रैपिड कंबशन का भी एक एग्जाम्पल बता रही हूँ, तो एग्जैक्टली रैपिड कंबशन में क्या होता है वो आप उसके एग्जाम्पल से याद रखोगे, उसको समझने की कोशिश करोगे। अब रैपिड कंबशन हम सब ने देखा हुआ है, ऐसा नहीं है कि पहली बार हम रैपिड कंबशन को समझेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे, ये हम सभी ने अपने अपने घरों में देखा है। कैसे देखा है? तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि आज के टाइम पे हमारे लिए खाना बनाना बड़ा आसान होता है। क्यों आसान होता है? हमें करना क्या होता है, हमको जाना होता है किचन में। किचन में हमारे पास होता है एक गैस स्टोव और एक होता है गैस सिलेंडर। दोनों को ही हम आपस में एक पाइप के थ्रू कनेक्ट कर देते हैं। अब अगर हमें खाना बनाना है तो हम क्या करते हैं, गैस स्टोव को ऑन करेंगे, है ना, गैस स्टोव का जो नॉब है उसको हम ऑन करेंगे। जैसे ही हम ऑन करते हैं तो गैस सिलेंडर में जो हमारी एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो भरी होती है, वो गैस पाइप के थ्रू ट्रैवल करते हुए जो गैस स्टोव है उस तक पहुंच जाती है। अब गैस स्टोव में क्या प्रेजेंट होते हैं, बर्नर प्रेजेंट होते हैं, और इन बर्नर में प्रेजेंट होते हैं छोटे छोटे से होल्स। तो जैसे ही हमने गैस स्टोव का जो नॉब है वो ऑन किया है तो गैस सिलेंडर से गैस निकलेगी, गैस स्टोव के लेवल तक आएगी और गैस स्टोव में जो बर्नर प्रेजेंट होंगे यहाँ तक आ जाएंगी।
बर्नर में जो होल्स प्रेजेंट है ना, इन होल्स के थ्रू जो हमारी गैस है वो बाहर निकलने की कोशिश करेगी। यानी कि जैसे ही आप नॉब ऑन करोगे वैसे ही सिलेंडर में भरी हुई गैस बर्नर तक पहुंचेगी और बर्नर के होल्स के थ्रू बाहर निकलेगी। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा कि हमारे पास होगा एक लाइटर। लाइटर को हम बर्नर के पास लेके जाएंगे और उसका जो बटन है वो दबाएंगे। जैसे ही बटन दबाएंगे तो लाइटर में जनरेट होगी एक छोटी सी चिंगारी यानी कि स्पार्क, और उस छोटी सी चिंगारी और स्पार्क की मदद से जो गैस बाहर निकल रही थी बर्नर के होल से, वो गैस इग्नाइट हो जाएगी, यानी कि उसका इग्निशन स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि उसका कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। तो आपने देखा होगा कि ये प्रोसेस कितनी क्विक होती है कि यहाँ आपने गैस स्टोव का नॉब ऑन किया, गैस बाहर निकली और दूसरे हाथ से आपने लाइटर को प्रॉपर पोजीशन पे रखा, बर्नर के ऊपर रखा, और जैसे ही आप लाइटर का जो बटन है वो दबाते हो, उस छोटी सी चिंगारी या स्पार्क से जो गैस है वो तुरंत ही इग्नाइट हो जाती है, तुरंत उसका कंबशन स्टार्ट हो जाता है। ये एक बहुत ही क्विक प्रोसेस होती है। ऐसा नहीं कि 15 मिनट, आधे घंटे या एक घंटे तक जो है ना आप लाइटर से गैस को जलाने की कोशिश कर रहे हो लेकिन गैस जल ही नहीं रही है। आप सबने देखा होगा कि ये प्रोसेस कितनी क्विक होती है कि गैस निकली, फटाक से उसमें हमने एक चिंगारी दी और उस चिंगारी से गैस का कंबशन शुरू हो गया। तो ये क्या है? ये है एक रैपिड कंबशन, ठीक है। और इसके बाद में जब गैस का कंबशन स्टार्ट हो जाता है तो आप लोगों को बर्नर के अराउंड, बर्नर के ऊपर एक ब्लू फ्लेम दिखाई देती है या नहीं दिखाई देती है? ये ब्लू फ्लेम क्या इंडिकेट कर रही है कि इस कंबशन की प्रोसेस से क्या प्रोड्यूस हुई है? लाइट प्रोड्यूस हुई है। भाई जब आप गैस का कंबशन शुरू कर देते हो, गैस का कंबशन स्टार्ट हो जाता है, तो बर्नर के ऊपर आपको ब्लू कलर की फ्लेम दिखाई देती है कि नहीं देती है? वो ब्लू कलर की फ्लेम क्या बता रही है कि गैस के कंबशन से लाइट प्रोड्यूस हुई है, ठीक है। तो लाइट तो प्रोड्यूस हो गई, वो भी बहुत कम समय में। अब हम बात कर लेते हैं किसकी? हीट की। तो हीट का तो पूछो ही मत। इस जलते हुए बर्नर के ऊपर आपको क्या कर देना है, अपना कोई भी कुकिंग यूटेंसिल यानी कि खाना बनाना का बर्तन जो है ना वो रख देना है। तो इस कंबशन की प्रोसेस से जैसे ही बेसिकली कंबशन की प्रोसेस से जो फ्लेम प्रोड्यूस हुई है, इस फ्लेम के ऊपर आप बर्तन रखोगे तो वो बर्तन गर्म हो जाएगा। बर्तन क्या, बर्तन के ऊपर अगर आपने कोई अपना खाना रखा है पकाने के लिए तो वो खाना भी कुक हो जाएगा। इसका मतलब क्या कि इस कंबशन की प्रोसेस से गैस का जो कंबशन हुआ है इससे लाइट तो प्रोड्यूस हुई है, ब्लू कलर की फ्लेम तो हमें दिखाई दे ही रही है, साथ ही साथ बहुत सारी हीट भी प्रोड्यूस हुई है। और इसी हीट से जो हमारा कुकिंग यूटेंसिल है, जो बर्तन है, वो गर्म हो गया। वो क्या, उसके ऊपर रखा हुआ खाना भी गर्म हो गया, खाना भी कुक हो गया, पक गया।
ठीक है, तो ये किसका एग्जाम्पल है भाई? ये है रैपिड कंबशन का एग्जाम्पल। इसलिए मैंने बोला कि आज के सेशन में हम जितने भी टाइप्स पढ़ेंगे कंबशन के, उन सभी टाइप्स को आप कैसे याद रखोगे, तो उनके रिस्पेक्टिव एग्जाम्पल से याद रखोगे। तो हो सकता है कि आपको रैपिड कंबशन में एग्जैक्टली क्या होता है वो आपको याद ना रहे, लेकिन अगर आपने ये वाला एग्जाम्पल याद रखा है तो तुरंत ही एग्जाम में जब रैपिड कंबशन के ऊपर सवाल आएगा आप तुरंत इस एग्जाम्पल को याद करके अपना आंसर लिख सकते हो। तो एग्जैक्टली रैपिड कंबशन में होता क्या है कि इस कंबशन रिएक्शन में लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट प्रोड्यूस होती है, वो भी कैसे? वो भी हम बोलते हैं कि शॉर्ट टाइम में, बहुत ही कम समय के अंदर, कि यहाँ पे से गैस निकली, वहाँ से हमने उसको चिंगारी दी, चिंगारी से तुरंत गैस का कंबशन स्टार्ट हो गया और इस कंबशन से ब्लू फ्लेम दिखाई देने लगी, यानी कि लाइट प्रोड्यूस हो गई। और इस ब्लू फ्लेम के ऊपर जैसे ही हमने बर्तन रखा तो बर्तन गर्म हो गया और बहुत ज़्यादा गर्म हो गया। बर्तन के ऊपर रखा हुआ खाना भी गर्म हो गया। क्यों गर्म हो गया? क्योंकि गैस के कंबशन से, इस रैपिड कंबशन से हीट भी काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस हुई है, वो भी शॉर्ट ड्यूरेशन में। सॉर्टेड। चलो, When we bring a lighted matchstick or a lighter near the burner of a gas stove in the kitchen, the cooking gas starts burning at once, producing a lot of heat and some light. तो वही वाली यहाँ पे बात एक्सप्लेन करी जा रही है जो कि मैंने आपको अभी अभी समझाई है। So the immediate burning of cooking gas in a gas stove to give heat and light is an example of rapid combustion. तो LPG यानी कि कुकिंग गैस की जो इमीडिएट बर्निंग होती है, तुरंत की तुरंत जो उसकी बर्निंग होती है, जो उसका कंबशन होता है गैस स्टोव में, क्या करने के लिए, हीट और लाइट सप्लाई करने के लिए, ये क्या है, एक बेस्ट एग्जाम्पल है रैपिड कंबशन का। ठीक है। The burning of kerosene oil in a kerosene stove and the burning of wax in the candle are also example of rapid combustion. दो और एग्जाम्पल दिए गए हैं यहाँ पे रैपिड कंबशन के, कि केरोसिन स्टोव में जो केरोसिन ऑयल की बर्निंग होती है वो भी एक रैपिड कंबशन है, और कैंडल में जो उसकी मोम होती है, जो वैक्स होती है, उसकी जो बर्निंग है वो भी एक रैपिड कंबशन का ही एग्जाम्पल है। तो तीन एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए, तीनों में से जो अच्छा लगे आपको एग्जाम्पल वो याद रख लो और उससे रैपिड कंबशन में एग्जैक्टली क्या होता है वो आप समझ सकते हो। चलो अब इसके बाद में हम बढ़ जाते हैं आगे। तो अच्छा, यहाँ पे हमको दो जी I F दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि किस तरीके से कैंडल की जो वैक्स है, जब कैंडल जलती है तो उसकी वैक्स का कंबशन होता है, वैक्स की बर्निंग होती है। और यहाँ पे जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि जैसे ही बर्नर से गैस निकलती है और उसको जाकर के हम इग्नाइट करते हैं लाइटर या मैचस्टिक की हेल्प से, तो देखो जो कुकिंग गैस है यानी कि जो एलपीजी है वो एक ब्रिलियंट ब्लू फ्लेम के साथ जलने लगती है। तो ये ब्लू फ्लेम हमको क्या दिखाई देती है, आ, क्या बताती है, क्या इंडिकेट करती है कि जो कुकिंग गैस या एलपीजी का जो कंबशन हो रहा है उससे लाइट प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, तो आपको कुछ इस तरीके की ब्लू फ्लेम दिखाई देती है बर्नर के अराउंड। और इसी के ऊपर आप अपना बर्तन रख देते हो और उसके ऊपर खाना रख देते हो, उसे पकाने के लिए, कुक करने के लिए, यानी कि हीट भी प्रोड्यूस हो रही है इस कंबशन की प्रोसेस में, रैपिड कंबशन में। ठीक है, चलो अब इसके बाद में हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टाइप ऑफ कंबशन पर। नेक्स्ट टाइप क्या है? स्पॉन्टेनियस कंबशन। इसमें क्या होता है? The combustion reaction which occurs on its own, यानी कि एक ऐसी कंबशन रिएक्शन जो कि अपने आप हो जाती है। अपने आप होने का मतलब क्या है कि without the help of any external heat, हम बिना किसी, अच्छा देखो मैंने आपको पहले भी ये चीज़ समझाने की कोशिश करी है, मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि सपोज मेरे पास क्या है, एक पेपर है, पेपर एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, है ना, पेपर का कंबशन पॉसिबल है, तो पेपर क्या हो गया, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस हो गया। अब पेपर को मैंने यूं ही ओपन, ओपनली रख दिया है, खुली हवा में रख दिया है, यानी कि यहाँ पे कंबशन की प्रोसेस में जो दो असेंशियल कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं, दोनों कंडीशंस यहाँ पे फुलफिल हो रही हैं। क्यों? कंबशन के लिए हमको चाहिए क्या होता है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस चाहिए होता है, तो उसके लिए हमने पेपर ले लिया। फिर कंबशन की प्रोसेस के लिए हम बोलते हैं कि कंबशन का सपोर्टर होना चाहिए, कंबोटर, आ, आ, हम बोलते हैं कि कंबशन का जो सपोर्टर है यानी कि जो ऑक्सीजन है उसकी सप्लाई आनी चाहिए। तो मैं, मैंने अपने हाथ में, हाथ में क्या, सपोज मैंने फ्लोर पे जो है ना पेपर रखा हुआ था और पेपर को मैंने खुली हवा में रखा था, हवा में क्या प्रेजेंट होती है, ऑक्सीजन गैस प्रेजेंट होती है। तो लगातार पेपर की तरफ कंबशन की सपोर्टर यानी कि ऑक्सीजन गैस की सप्लाई आ रही थी, एयर की सप्लाई आ रही थी। तो यहाँ पे कंबशन की दोनों ही कंडीशंस फुलफिल हो रही थी, लेकिन फिर भी पेपर खुली हवा में रहते हुए आग क्यों नहीं पकड़ता? इसके लिए मैंने आपको समझाया था कि भाई जो पेपर है, माना कि उसका कंबशन पॉसिबल है, लेकिन उसका कंबशन तभी पॉसिबल होगा जब वो अपने एक स्पेसिफिक टेम्परेचर, जिसको कि हम इग्निशन टेम्परेचर बोलते हैं, जब तक वो उस पर नहीं पहुंच जाता तब तक उसका कंबशन स्टार्ट नहीं होगा। हालांकि दोनों कंडीशंस कंबशन की यहाँ पे फुलफिल हो रही थी, हमारे पास एक कंबस्टेबल सब्सटेंस भी था और उस कंबस्टेबल सब्सटेंस तक लगातार सपोर्टर यानी कि ऑक्सीजन की सप्लाई भी आ रही थी, लेकिन फिर भी सब्सटेंस का कंबशन स्टार्ट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो अभी तक अपने इग्निशन टेम्परेचर तक नहीं पहुंचा था। क्यों नहीं पहुंचा था? क्योंकि अभी तक हमने उसको हीट ही सप्लाई नहीं करी थी। तो जब हम पेपर को जलती हुई माचिस की तीली यानी कि जलती हुई मैचस्टिक पेपर के पास लेकर के आएंगे, उस जलती हुई माचिस की तीली से पेपर को क्या करेंगे, एक हीट सप्लाई करेंगे। उस हीट के कारण जो पेपर है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचेगा और वहां पहुंचने के बाद उसका कंबशन स्टार्ट होगा। तो जब तक हम बाहर से एक्सटर्नली पेपर को या कंबस्टेबल सब्सटेंस को हीट सप्लाई नहीं करते हैं तब तक सब्सटेंस का आप बोल सकते हो कि जो वो सब्सटेंस है वो अपने स्पेसिफिक टेम्परेचर तक नहीं पहुंचता है और उसका कंबशन स्टार्ट नहीं होता है। तो यहाँ से हमने बाहर से एक्सटर्नली हीट सप्लाई करी थी, लेकिन आज के सेशन में हम एक ऐसा टाइप पढ़ेंगे कंबशन का जहाँ पर हम ये ऑब्जर्व करेंगे कि हमने तो बाहर से हीट सप्लाई करी ही नहीं थी, उसके बावजूद जो कंबस्टिबल सब्सटेंस है वो हवा में रहते हुए आग पकड़ लेता है और इसी को हम बोलते हैं क्या, स्पॉन्टेनियस कंबशन। देखो ना यहाँ पे लिखा तो हुआ है कि the combustion reaction which occurs on its own, खुद ही से हो जाती है। खुद से हो जाने का मतलब क्या है कि हमने कोई भी एक्सटर्नल हीट सप्लाई नहीं करी है, हमने सब्सटेंस को कोई भी एक्सटर्नल हीट की हेल्प नहीं करी है, नहीं दी थी, उसके बावजूद वो सब्सटेंस जलने लगता है, उसका कंबशन स्टार्ट हो जाता है। उसे हम कह देते हैं क्या, स्पॉन्टेनियस कंबशन, कि अपने आप हो गई, हमने कुछ नहीं किया लेकिन वो चीज़ अपने आप हो गई। In spontaneous combustion the substance suddenly bursts into flames and start burning. कि अचानक से स्पॉन्टेनियस कंबशन में हम बोलते हैं कि अचानक से जो सब्सटेंस है वो फ्लेम्स के साथ जो है ना उसमें आग पकड़ जाती है और वो जलने लगता है, इवन विदाउट बीइंग हीटेड। हमने गर्म नहीं किया होता है, हमने कोई एक्सटर्नल हीट सप्लाई की हेल्प नहीं दी होती है सब्सटेंस को, इसके बावजूद वो फ्लेम्स के साथ बर्न होने लगता है, जलने लगता है। The spontaneous combustion takes place at room temperature. और गजब की बात क्या है कि स्पॉन्टेनियस कंबशन जो है रूम टेम्परेचर पर ही हो जाता है, मतलब यूं ही कमरे में रूम टेम्परेचर पे एक जो है ना सब्सटेंस रखा हुआ है, कंबस्टेबल सब्सटेंस, और वो पड़े पड़े उसमें आग पकड़ लेती है अचानक से। द हीट रिक्वायर्ड, अब सवाल ये है कि आ, मतलब कि स्पॉन्टेनियस कंबशन ऐसे, देखो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कंबशन में हम बोलते हैं कि तीन चीज़ें असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं, कंडीशंस असेंशियली प्रेजेंट होनी चाहिए। एक तो कंबस्टिबल सब्सटेंस होना चाहिए, प्लस सपोर्टर की सप्लाई होनी चाहिए, प्लस हम बोलते हैं कि हीट की सप्लाई भी होनी चाहिए। लेकिन अभी हम स्पॉन्टेनियस कंबशन में पढ़ रहे हैं कि हमने तो सब्सटेंस को हीट करा ही नहीं था, कोई हमने हीट सप्लाई नहीं दी थी बाहर से, फिर भी सब्सटेंस रूम टेम्परेचर पे रह करके भी आग पकड़ लेता है। इसका मतलब क्या कि क्या स्पॉन्टेनियस स्पॉन्टेनियस कंबशन में जो थर्ड कंडीशन है कि हीट सप्लाई होनी चाहिए, सब्सटेंस को अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचने के लिए हीट सप्लाई की जो ज़रूरत होती है, वो हीट सप्लाई हम बोलते हैं कि जो चाहिए होती है वो क्या स्पॉन्टेनियस कंबशन में रिक्वायर्ड नहीं होती है। अभी तक तो हम यही पढ़ते आ रहे थे कि जब तक हीट सप्लाई नहीं होगी तब तक सब्सटेंस अपने इग्निशन टेम्परेचर तक नहीं पहुंचेगा। लेकिन अभी इस कंबशन को पढ़ के हमें ऐसा लग रहा होगा कि शायद इस कंबशन में थर्ड वाली कंडीशन रिक्वायर्ड ही नहीं होती है कि हीट सप्लाई करो ही मत तो सब्सटेंस जो है ना अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचेगा ही नहीं, और बिना उस स्पेसिफिक टेम्परेचर पे पहुंचे सब्सटेंस का शायद कंबशन स्टार्ट हो जाएगा, है ना। पढ़ के तो अभी तक हमको यही समझ में आ रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। क्यों? क्योंकि जो हमने कंडीशन पढ़ी है ना कंबशन की, वो बिल्कुल सही है, और चाहे जो भी टाइप का कंबशन हो, उन सभी कंबशन में वो सभी कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं। यानी कि स्पॉन्टेनियस कंबशन में भी जो सब्सटेंस है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचता है। माना कि हम एक्सटर्नली उसको बाहर से कोई हीट सप्लाई नहीं कर रहे हैं, वो सब्सटेंस अपने रूम टेम्परेचर पर ही है, लेकिन फिर भी वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचता है। तो सवाल ये है कि आखिर वो सब्सटेंस कैसे पहुंच रहा है बिना किसी एक्सटर्नल हीट सप्लाई की हेल्प के अपने इग्निशन टेम्परेचर तक? तो उसका रीजन है ये कि the heat required for the spontaneous combustion is produced inside the substance by its slow oxidation. कि सब्सटेंस के अंदर, उसके अंदर खुद के अंदर हम बोलते हैं कि एक स्लो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस चलती है और इसी स्लो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के कारण हीट प्रोड्यूस हो जाती है और इसी हीट के कारण सब्सटेंस पहुंच जाता है अपने इग्निशन टेम्परेचर तक, और जैसे ही वो पहुंचा अपने उस स्पेसिफिक टेम्परेचर तक, उसका कंबशन शुरू हो गया। तो माना हमने बाहर से सप्लाई नहीं करी थी, इसलिए हमें उम्मीद नहीं थी कि सब्सटेंस का जो है ना कंबशन शुरू हो जाएगा, लेकिन सब्सटेंस के खुद के अंदर ऑक्सीडेशन की प्रोसेस हुई, स्लो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस हुई, जिसके कारण थोड़ी बहुत हीट प्रोड्यूस हो गई और इसी हीट के हेल्प से सब्सटेंस पहुंच गया कहाँ, अपने IT तक। IT मतलब कि इग्निशन टेम्परेचर तक, और वहां पहुंच करके फिर कंबशन तो उसका स्टार्ट होना ही होना है। तो ऐसा नहीं है कि स्पॉन्टेनियस कंबशन अपने आप हो जा रहा है, सडनली हो जा रहा है, इसका मतलब यहाँ पे जो है ना हीट सप्लाई वाली कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है। नहीं, आप जो भी टाइप का पढ़ोगे कंबशन का, उन सभी टाइप्स में जो हमने तीन कंडीशंस पढ़ी है ना कंबशन की, वो सभी की सभी कंडीशंस एप्लीकेबल होंगी। किसी में भी आप एक कंडीशन को गायब नहीं कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और है, ये जो कंबशन की प्रोसेस होती है ना, इसको भी हम बोलते हैं कि ये एक ऑक्सीडेशन प्रोसेस है। क्यों? जब आप हायर क्लासेस में जाओगे तो आप इस चीज़ को और समझोगे कि दो टाइप की रिएक्शंस चलती हैं केमिस्ट्री में, एक होती है ऑक्सीडेशन रिएक्शन, एक होती है रिडक्शन रिएक्शन, है ना। अभी के लिए हम बात करते हैं ऑक्सीडेशन रिएक्शन की, कि ये एक ऐसी रिएक्शन है जहाँ पे ऑक्सीजन का एडिशन हो जाता है, सब्सटेंस में ऑक्सीजन का एडिशन हो जाता है। तो आप याद करो कंबशन की जब मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी, क्या समझाया था मैंने उसमें आपको कि किसी भी सब्सटेंस को जब हम एयर में बर्न करते हैं तो एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन गैस है वो ऑक्सीजन गैस सब्सटेंस के साथ जाकर के रिएक्ट कर जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या, ऑक्सीजन गैस जो कि एयर में प्रेजेंट थी वो सब्सटेंस से के साथ जाकर के जुड़ गई, यानी कि सब्सटेंस में ऑक्सीजन का एडिशन हुआ है और ऑक्सीजन के एडिशन को ही हम क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं, ठीक है। तो आप ये समझ सकते हो या ये बोल सकते हो कि जो हमारे कंबशन की प्रोसेस होती है वो क्या है, एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। तो जैसे कि मैंने आपको समझाया कि भाई जब भी कंबशन की प्रोसेस होती है, यानी कि किसी भी सब्सटेंस में ऑक्सीजन आकर के चिपक जाती है तो एनर्जी प्रोड्यूस होती है। एनर्जी रिलीज कैसे होती है? तो हीट के फॉर्म में और लाइट के फॉर्म में। तो यहाँ पे एग्जैक्टली क्या हुआ, तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि सब्सटेंस के अंदर उसका खुद का स्लो ऑक्सीडेशन हुआ। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। कंबशन में भी हमने देखा था कि ऑक्सीजन का एडिशन होता है सब्सटेंस में या फ्यूल में, जिसके कारण एनर्जी रिलीज होती है in the form of heat और लाइट। तो जब हम बोल रहे हैं कि सब्सटेंस के अंदर उसका खुद का एक स्लो ऑक्सीडेशन चलता है, जिसके कारण हम बोलते हैं कि एक हीट प्रोड्यूस हो जाती है। भाई ऑक्सीडेशन हो रहा है तो हीट तो थोड़ी बहुत प्रोड्यूस होगी ना, तो इसी हीट के कारण सब्सटेंस पहुंच जाता है कहाँ, अपने IT तक, और फिर इसके बाद में उसका जो कंबशन है वो स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, चलो फिर इसके बाद में spontaneous combustion is usually undergone by those substances which have quite low ignition temperature. इस पॉइंट को भी आप हाईलाइट कर सकते हो और स्टार मार्क कर सकते हो कि वो वाले सब्सटेंसेस जिनका कि इग्निशन टेम्परेचर IT कम होता है उनमें स्पॉन्टेनियस कंबशन होता है। ऑब्वियस सी बात है, क्यों? क्योंकि देखो ना, सब्सटेंसेस जो है रूम टेम्परेचर पर रह करके ही आग पकड़ लेते हैं, हमने उनको बाहर से कोई भी हीट सप्लाई नहीं प्रोवाइड करी है। हीट उनको कहाँ से मिली है, कैसे वो अपने IT तक पहुँचे हैं, उनके अंदर खुद के अंदर स्लो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस होती है जिसके कारण हीट प्रोड्यूस होती है, और हीट भी कोई बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं होती है, थोड़ी बहुत ही होती है। इस थो, ये थोड़ी बहुत हीट ही सफिशेंट होती है, इनफ होती है कि वो सब्सटेंस जो है ना कहाँ पहुँच जाए, अपने IT तक पहुँच जाए। तो ऑब्वियस सी बात है कि सब्सटेंस का जो IT है यानी कि उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो क्या होगा, काफ़ी कम होगा। इसलिए स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट जो कि खुद के ऑक्सीडेशन के कारण प्रोड्यूस हो रही है, वो स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट ही काफ़ी होती है कि वो सब्सटेंस को उसके IT तक, इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दे। ठीक है, तो वो वाले सब्सटेंसेस जिनका लो IT होता है उनका ही स्पॉन्टेनियस कंबशन होता है। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो भी हम कंबशन पढ़ेंगे आज के सेशन में उनको आप एग्जाम्पल्स के फॉर्म में याद रख सकते हो। तो बेस्ट एग्जाम्पल है वाइट फॉस्फोरस का। ठीक है, इसकी एक इमेज देख लो, ये है क्या, वाइट फॉस्फोरस। वाइट फॉस्फोरस को हम रूम पे रखते हैं और अचानक ही जो वाइट फॉस्फोरस है वो फ्लेम्स के साथ जो है उसका कंबशन स्टार्ट हो जाता है, फ्लेम्स के साथ वो जलने लगता है। तो ये वाइट फॉस्फोरस हमने रखा था, देखो कुछ इस तरीके से, और उसमें देखो कितने जल्दी आग पकड़ गई। ठीक है, फिर इसके बाद में white phosphorus is a substance which undergoes spontaneous combustion. In other words, white phosphorus burns in the air at room temperature. Room temperature पर रहते हुए ही white phosphorus में आग लग जाती है। हमने कुछ करा नहीं था, white phosphorus को हमने बस रूम टेम्परेचर पे ला करके रखा हुआ था और उतने में ही उसमें अचानक से आग पकड़ ली। So if we keep a piece of white phosphorus in a china dish, we will see that it catches fire by itself and starts burning without being heated. The burning of white phosphorus on its own at room temperature is an example of spontaneous combustion. The heat required to start this spontaneous combustion is produced internally by the slow oxidation of phosphorus in the air. यानी कि फॉस्फोरस का कंबशन कैसे पॉसिबल हुआ? क्योंकि नेचुरली वो अपने IT तक पहुंच गया था। IT तक कैसे पहुंचा? तो उसके अंदर हुई स्लो ऑक्सीडेशन की प्रोसेस, जिसके कारण हीट प्रोड्यूस हुई और इसी हीट के कारण वो पहुंचा अपने IT तक और IT पे पहुंचने के बाद उसका कंबशन स्टार्ट हो गया, वो फ्लेम्स के साथ जलने लगा। The spontaneous combustion reactions takes place in the nature are very dangerous. और वो वाली स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस जो कि हमारे एनवायरनमेंट में होती है, नेचर में होती है, वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती है। For example, the spontaneous combustion of the coal dust has resulted in many disastrous fires in coal mines, leading to the death of many persons working in deep coal mines. Basically जो कोल माइंस होती हैं, प्रीवियस चैप्टर में कोल एंड पेट्रोलियम में हम सबने पढ़ा है कि कोल कहाँ पाया जाता है, है ना, अर्थ सरफेस के हज़ारों फीट नीचे पाया जाता है। तो काफ़ी नीचे हम बोलते हैं कि कोल माइंस बनाई जाती है। भाई कोल को एक्सट्रैक्ट करना है ना, तो कोयले की खदान बनाई जाती हैं, ठीक है। और ये कोयले की खदान कहाँ होती हैं? अर्थ सरफेस के काफ़ी नीचे होती है, जिनको हम कोल माइंस कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, कोल माइंस में कोल डस्ट का फॉर्मेशन होता है और कोल डस्ट भी आप बोल सकते हो कि उसमें स्पॉन्टेनियस कंबशन हो जाता है। जैसे कि वाइट फास्फोरस में हमने देखा कि हमने एक चाइना डिश में वाइट फास्फोरस लिया था और उसको रूम टेम्परेचर पे ला करके रख दिया था, उतने में ही उसमें आग पकड़ ली। सिमिलरली कोल डस्ट के साथ भी यही होता है कि कोल डस्ट को भी अगर हमने रूम टेम्परेचर पे रखा है तो उस टेम्परेचर पर रहते हुए कोल डस्ट में आग पकड़ सकती है और वो क्या होगा, एक स्पॉन्टेनियस कंबशन होगा। इस स्पॉन्टेनियस कंबशन में हीट प्रोड्यूस होगी, लाइट प्रोड्यूस होगी, जिसके कारण कोल माइंस में काम करने वाले जो वर्कर्स होते हैं उनके बेसिकली उनकी डेथ पॉसिबल है, वो अपनी जान गंवा देते हैं। क्यों? क्योंकि ये काफ़ी डिज़ास्ट्रस फायर होती है, जो कि कोल डस्ट में जो लगती है वो काफ़ी डिज़ास्ट्रस होती है, काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल्स हैं कोल डस्ट का और वाइट फास्फोरस का, जो कि स्पॉन्टेनियस कंबशन के हैं, तो आपको इसे याद रखना है। चलो अब इसके बाद में हम बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट एग्जाम्पल भी है एक, forest fire can also be started by spontaneous combustion. अच्छा, एक और एग्जाम्पल आ गया स्पॉन्टेनियस रिएक्शन का, जंगलों में जो आग लग जाती है उसकी यहाँ पे बात हो रही है। Sometimes due to the heat of the sun और due to the spark of lightning from the sky, spontaneous combustion of straw and forest wood takes place leading to forest fire. Forest fire के बारे में हमने अपने प्रीवियस सेशन में भी बात करी है, ठीक है। यहाँ पे भी बोला जा रहा है कि कई बार, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जंगलों में आग के जो किस्से हैं, जो एक्सीडेंट हैं, वो आपको हर मौसम में सुनाई नहीं देते हैं। मोस्टली जब बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम होता है, जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाता है, उस समय आपको जंगलों में आग के एक्सीडेंट सुनाई देते हैं, ठीक है। तो एक तो रीज़न ये हो गया कि सन से जो निकलने वाली हीट है, जो गर्माहट है, उसके कारण जंगलों में जो सूखी घास पड़ी होती है, ड्राई ग्रास जो होती है, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाती है। बेसिकली हुआ क्या, घास काफ़ी सूखी हुई थी जिसके कारण उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है, है ना, जिसका IT जो है सूखी हुई घास का, वो काफ़ी कम था। I hope इतना समझ में आ रहा हो सबको कि जंगलों में जो घास फूस सूख जाती है, उस सूखी हुई घास फूस का, ग्रास का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो काफ़ी कम हो जाता है। अब गर्मियों का मौसम है, तेज़ धूप पड़ रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, जिसके कारण हीट से आने वाली, सन से आने वाली जो हीट है, इस हीट के कारण जो सूखी हुई घास है वो अपने IT तक पहुंच जाती है। ठीक है, सन से निकलने वाली जो हीट है उस हीट के कारण सूखी हुई घास जिसका कि IT कम है, वो सूखी हुई घास अपने IT तक पहुंच जाती है। और अगर वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच गई तो उसका कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। तो जंगलों में आग की शुरुआत कहाँ से होती है? सूखी घास से होती है, ड्राई ग्रास से होती है। फिर धीरे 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 ये जो आग है वो हरे छोटे मोटे जो पौधे होते हैं, जो झाड़ वगैरह होते हैं, उनमें आग लग जाती है। फिर झाड़ से जो ट्रीज़ वगैरह जो होते हैं उनमें आग पकड़ जाती है। तो धीरे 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 हम बोलते हैं कि जंगल का एक बहुत बड़ा एरिया, एक बहुत बड़ा पोर्शन आग की चपेट में आ जाता है, है ना। तो यहाँ पे बोला जा रहा है एक रीज़न क्या हो गया कि सन से आने वाली जो हीट है उसके कारण आग लग गई फॉरेस्ट में, या फिर हम बोलते हैं कि स्काई में जो लाइटनिंग की प्रोसेस होती है, जो बिजली वगैरह चमकती है, तो उसकी जो स्पार्क है, बिजली की जो स्पार्क है, उस स्पार्क के कारण, छोटी सी चिंगारी के कारण जो सूखी घास फूस है उसमें आग लग जाती है। और अगर उसमें आग लग गई तो फिर हरे पेड़, हरे पौधे, उन सब में भी आग पकड़ जाती है। तो ये दोनों भी क्या है, बेसिकली जंगलों में जो आग लगती है वो भी एक स्पॉन्टेनियस कंबशन का ही एग्जाम्पल है of straw and forest wood takes place leading to forest fires. ठीक है, most of the forest fires. अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि छोटी सी चिंगारी और सन से आने वाली जो हीट है उसके कारण ही सूखी हुई घास, जो ड्राई ग्रास जिसको हम स्ट्रॉ कहते हैं, वो अपने IT तक पहुंच जाती है। तो ये क्या है, ये हुआ एक स्पॉन्टेनियस कंबशन का एग्जाम्पल। तो यहाँ पे हमने जानबूझकर इंटेंशनली जो सूखी हुई घास फूस है उसको हमने हीट सप्लाई नहीं करी थी, लेकिन अपने आप जो वो घास है वो जलने लगी। क्यों जलने लगी? क्योंकि वो सूखी हुई थी, उसका IT कम था और सन से आने वाली जो हीट थी वो हीट काफ़ी थी उस सूखी हुई ग्रास को कि वो उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाए। और जैसे ये टेम्परेचर आया उसका कंबशन स्टार्ट हो गया। तो ये क्या है, एक स्पॉन्टेनियस कंबशन है कि हमने नहीं करा था, अपने आप वो चीज़ हो गई।
Most of the fire forest fires are however caused due to the carelessness of human beings. Naturally जो जंगलों में आग लगती है तो वो तो उसमें हमारा कोई you know कसूर नहीं होता है, कोई हमारी गलती नहीं होती है, लेकिन कई बार ह्यूमन बीइंग्स की जो लापरवाही है, जो केयरलेसनेस है, उसके कारण भी जंगलों में आग लगती है। क्यों, कैसे? तो when human beings basically forest में विजिट करने जाते हैं, पिकनिक मनाने जाते हैं, तो वो अपने पीछे बर्निंग कैंप फायर यानी कि जलते हुए कैंप फायर को छोड़ देते हैं। सिगरेट को पी करके जो छोटे छोटे सिगरेट बर्ड्स होते हैं वो जो है ना जंगलों में छोड़ करके आ जाते हैं बिना उनको प्रॉपरली बुझाए। तो हमने क्या किया, हम तो पिकनिक मनाने गए थे और बढ़िया हमने पिकनिक मनाई और जब जाने का टाइम आया तो कैंप फायर को जो है ना बिना प्रॉपरली बुझाए हम चले आए। सिगरेट बर्ड्स को बिना प्रॉपरली बुझाए हम जंगल से बाहर निकाला है। अब वो सिगरेट बर्ड की जो हीट होगी या जो कैंप फायर की जो हीट होगी उसके कारण जो घास फूस होगी वो आग पकड़ लेगी और इसके कारण जंगलों में आग लग जाएगी। तो बोला जाता है कि it is therefore important that burning cigarette butts etcetera are not thrown in the forest, है ना। सिगरेट बर्ड्स को फॉरेस्ट में थ्रो करने की क्या ज़रूरत है भाई। एंड कैंप फायर्स को इससे पहले कि आप जंगल को छोड़ो उसको प्रॉपरली एक्सटिंग्विश करना यानी कि बुझाना बहुत ज़रूरी होता है। तो जंगल में जाने के लिए और पिकनिक मनाने के लिए कोई मना नहीं कर रहा है, लेकिन सावधानी से जाना चाहिए, वरना क्या होगा, हमारी केयरलेसनेस के कारण जंगलों में आग लग जाती है और उससे काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुंचता है। पेड़ों को तो पहुंचता ही है, इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ होती है, जो बेचारे जंगली जानवर होते हैं वो भी जल जाते हैं और कई बार तो जल के मर जाते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जंगली जानवर तो फॉरेस्ट में ही रहेंगे ना, और उनके नेचुरल हैबिटाट में आग लग जाएगी तो उनको भी डैमेज पहुँचता है। ठीक है, चलो अब इसके बाद में लास्ट थर्ड टाइप का हम कंबशन देख लेते हैं जो कि है एक्सप्लोजिव कंबशन या जिसको हम एक्सप्लोजन भी बोलते हैं। A very fast combustion reaction in which a large amount of heat, light and sound are produced is called explosive combustion या एक्सप्लोजन। तो ये एक ऐसा कंबशन है जिसमें कि कंबशन रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा तेज़ी के साथ होती है और इस कंबशन रिएक्शन में हीट प्रोड्यूस होती है, काफ़ी ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस होती है। और एक मज़ेदार बात क्या है कि इसमें साउंड भी प्रोड्यूस होती है। तो हीट और लाइट तो हम कई बार कई सेशन से पढ़ते आ रहे हैं कि कंबशन की प्रोसेस होगी तो एनर्जी रिलीज होगी, energy in the form of heat और लाइट। लेकिन इस वाले कंबशन में हम बोल रहे हैं, एक्सप्लोजन में हम बोल रहे हैं कि हीट और लाइट तो रिलीज होगी ही, साथ ही साथ साउंड भी प्रोड्यूस होती है। So the large amount of gases is released quickly in an explosive combustion. जब इस तरह का कंबशन होता है तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट की जो गैस है वो रिलीज होती है। It is the rapid expansion of these gases which causes a loud sound. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस टाइप के कंबशन में काफ़ी ज़्यादा तेज़ आवाज़ भी आती है। तो हीट और लाइट तो हम बहुत पहले से देखते आ रहे हैं कि कंबशन में होगा ही, हीट निकलेगी, लाइट निकलेगी, लेकिन आखिर ये साउंड क्यों निकल रहा है? क्योंकि जब इस तरह का कंबशन की प्रोसेस होती है तो लार्ज अमाउंट में गैसेस रिलीज होती है, तो इन गैसेस का रैपिड एक्सपेंशन हो जाता है, यानी कि ये गैसेस तेज़ी के साथ बढ़ती हैं, यहाँ वहाँ मूव करने की कोशिश करती हैं, जिसके कारण एक बहुत ही लाउड साउंड प्रोड्यूस होती है। तो हम बोलते हैं कि एक क्या हुआ है, तेज़ धमाका हुआ है, यानी कि एक्सप्लोजन हुआ है। ठीक है, चलो, तो ये जो कंबशन की प्रोसेस है ये एक ऐसा टाइप है कि जिसको हमने ऑलरेडी देखा हुआ है। कहाँ देखा हुआ है? हर साल दिवाली पे देखते हैं, दशहरा पे देखते हैं, न्यू ईयर पे देखते हैं, और वो है क्या? हमारे फटाके। तो हमारे जो क्रैकर्स होते हैं, फायर क्रैकर्स होते हैं, जब भी हम उनको जलाते हैं तो आपने देखा होगा काफ़ी सुंदर सुंदर लाइट निकल के आती है, है ना, red, yellow, purple, green, colourful lights निकलती हैं और काफ़ी ज़्यादा हीट भी प्रोड्यूस होती है फटाकों को जलाने पर। तो लाइट और हीट तो निकलेगी ही, साथ ही साथ तेज़ आवाज़ भी निकलती है। इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आज की सेशन में हम जितने भी टाइप्स पढ़ेंगे उन सभी टाइप्स को आप उनके रिस्पेक्टिव एग्जाम्पल से याद रखोगे। तो देखो, ऐसा नहीं है कि रैपिड कंबशन हमने पहले देखा नहीं था, देखा था भाई, डेली देखते हैं अपने घरों में। तो रैपिड कंबशन का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है? जो आ, हमारी जो कुकिंग गैस है उसका कंबशन। इसके अलावा जो स्पॉन्टेनियस कंबशन है उसके लिए, हाँ स्पॉन्टेनियस कंबशन आप लोगों ने नहीं देखा होगा, आ, लेकिन एग्जाम्पल से याद रखोगे, फॉरेस्ट फायर हो गया, वाइट फास्फोरस का कंबशन हो गया, और थर्ड हमने क्या पढ़ा था, आ, जो कोल डस्ट होती है उसका कंबशन। ठीक है, और थर्ड जो हम पढ़ रहे हैं एक्सप्लोजन वाला पॉइंट, तो इसमें हम बोल रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में हीट, लाइट प्रोड्यूस होती है, साउंड प्रोड्यूस होती है, और वो भी कैसे, बहुत ही तेज़ी के साथ। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, दिवाली वाले हमारे फटाके, कि जैसे ही हमारे पास सामने एक अनार पड़ा हुआ है, अनार के पास लेकर के गए हैं हम क्या, जलती हुई फूलझड़ी। तो जैसे ही हमने फूलझड़ी रखी अनार के ऊपर, अनार जो है जलने लगा। कैसे जला? तो हीट के साथ जला, कलरफुल लाइट्स उसमें से निकली, प्लस अनार के जलते टाइम आवाज़ भी प्रोड्यूस होती है। जो हमारे शॉट्स होते हैं, रॉकेट वाले शॉट्स, है ना, तो वो भी आसमान में स्काई में जाकर के कलरफुल लाइट्स में जो है ना फटते हैं और उनसे बहुत ही तेज़ आवाज़ आती है। चलो अब और थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसी टाइप के कंबशन की। द फायरवर्क्स या crackers etcetera which we explode during festivals work on the explosive combustion of substances. तो दिवाली वगैरह पे जो हम फटाके फोड़ते हैं वो एक्सप्लोसिव कंबशन के प्रिंसिपल पे ही काम करते हैं। When a cracker is ignited, जब भी किसी फटाके को जलाया जाता है विद अ बर्निंग मैचस्टिक, जलती हुई माचिस के साथ या फूलझड़ी के साथ या वो अगरबत्ती के साथ, रॉकेट वगैरह तो हम अगरबत्ती से ही जलाते हैं, है ना। The chemicals present in it undergo a sudden या very rapid combustion, producing heat, light and large volume of gas. Basically जो हमारे फटाके होते हैं, अब चाहे वो कोई भी फटाका हो, आ, वो अनार हो, चक्री हो, सुतली बॉम्ब हो, रॉकेट हो, कुछ भी हो, सभी क्रैकर्स के अंदर, फटाकों के अंदर क्या भरा होता है? केमिकल्स भरे होते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम किसी भी फटाके के पास जलती हुई you know match stick या फूलझड़ी या अगरबत्ती लेकर के जाते हैं तो क्रैकर के अंदर जो केमिकल्स भरे होते हैं उनका कंबशन स्टार्ट हो जाता है। भाई आप कर क्या रहे हो? आप सपोज एक जलती हुई फुलझड़ी लेकर के गए हो अनार के पास, तो उस जलती हुई फुलझड़ी के कारण एक हीट सप्लाई कर रहे हो आप क्रैकर को, क्रैकर के अंदर जो केमिकल्स प्रेजेंट हैं उनको। तो उस हीट के कारण जो केमिकल्स होंगे वो अपने रिस्पेक्टिव इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाते हैं और उस तक पहुंचने के बाद उनका कंबशन शुरू हो जाता है। तो बेसिकली केमिकल्स भरे होते हैं क्रैकर्स के अंदर, फटाकों के अंदर, और उन केमिकल्स का जो है कंबशन शुरू हो जाता है, जिसके कारण हीट प्रोड्यूस होती है, लाइट प्रोड्यूस होती है और काफ़ी ज़्यादा गैसेस प्रोड्यूस होती हैं। भाई केमिकल्स का कंबशन हो रहा है, केमिकल्स जल रहे हैं तो गैस तो प्रोड्यूस हो सकती है। तो जब भी फटाकों के अंदर, फटाकों को जब हम जलाते हैं तो केमिकल्स उसके जलते हैं, जलने के कारण, केमिकल्स के बर्निंग के कारण हीट, लाइट और लार्ज अमाउंट में गैसेस निकलती हैं। The gases produced are heated by the heat evolved in the reaction. अब जिस समय केमिकल्स का कंबशन चल रहा होता है उस समय गैसेस तो निकली, और ये जो गैस है ना ये गर्म हो जाती है। कैसे गर्म हो जाती हैं? तो भाई जिस समय कंबशन की प्रोसेस चल रही है उस समय केवल गैस थोड़ी ना प्रोड्यूस हुई है, उस समय हीट भी तो प्रोड्यूस हुई है। देखो ना यहाँ पे मैंने बताया ना कि जब फटाकों के अंदर जो भरा हुआ केमिकल्स है उसका कंबशन होता है, जब वो जलता है तो हीट, लाइट और लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैसेस निकलती हैं। तो ये जो गैसेस होती है ना, ये इसी हीट के कारण जो कि केमिकल्स के कंबशन से बनी है, निकली है, ये गैसेस इसी हीट के कारण खुद क्या हो जाती हैं, गर्म हो जाती हैं। So the gases produced are heated by the heat evolved in the reaction. The hot gases expand rapidly and cause an explosion during a loud, uh, producing a loud sound. यानी कि ये जो गैसेस होती है ना, uh, ये गर्म हो जाती हैं हीट के कारण, तो गर्म होने के कारण गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं ना उनका टेम्परेचर बढ़ जाता है, वो गर्म हो जाती है, और गर्म होने के कारण गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, क्योंकि उनका टेम्परेचर बढ़ गया तो अब वो गैस के पार्टिकल्स तेज़ी के साथ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ मूव करने लगते हैं। तो गैस हम बोलते हैं कि बहुत ही रैपिडली एक्सपेंड कर रही है, गैस बहुत ही जल्दी से फैल रही है, और इतने जल्दी से फैलती है कि एक लाउड साउंड प्रोड्यूस हो जाती है। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो? देखो जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे ना तो सॉलिड, लिक्विड और गैशियस, जो मैटर की जो तीन फिजिकल स्टेट्स होती हैं उनके बारे में आप पढ़ाई करोगे। सॉलिड में देखोगे जो कि जो सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो उनके बीच में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना होता है, तो सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे के बहुत पास पास होते हैं।
अगर हम बात करेंगे लिक्विड की, तो लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में जगह थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, वो इतने पास-पास नहीं होते हैं, इसीलिए हमारे लिक्विड्स क्या करते हैं, फ्लो करते हैं, और इसीलिए लिक्विड्स का कोई डेफिनेट शेप भी नहीं होता है। अगर हम बात करते हैं गैसेस की, तो गैसेस के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, तो वो तो बहुत ही दूर दूर होते हैं, एक यहाँ होगा तो दूसरा वहाँ होगा। तो यहाँ पे हुआ क्या, फटाकों के अंदर भरे हुए थे केमिकल्स। जैसे ही हम जलती हुई फूलझड़ी या मैचस्टिक लेकर के आए, तो उस जलती हुई मैचस्टिक या फूलझड़ी से जो हीट निकली, उस हीट के कारण फटाकों के अंदर जो केमिकल्स भरे हुए थे, आ, वो जो केमिकल्स हैं वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच गए और वहाँ पहुँचने के बाद उनका कंबशन स्टार्ट हो गया। इस कंबशन से हीट, लाइट और लार्ज वॉल्यूम ऑफ गैसेस निकली। ये जो गैसेस हैं, ये जो हीट निकली थी कंबशन के दौरान, उस कंबशन की हीट के कारण गैसेस खुद क्या हो गई, गर्म हो गई। अब जैसे ही गैसेस गर्म हुई, गैस के अंदर के जो पार्टिकल्स होंगे वो गर्म हो जाएंगे। भाई गैसेस के गर्म होने का मतलब क्या है कि गैस के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं उनका टेम्परेचर बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि उनकी स्पीड बढ़ गई, और इतनी स्पीड बढ़ी कि गैस के जो पार्टिकल्स हैं वो यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ मूव करने लगे, यानी कि जो गैस है वो रैपिडली एक्सपेंड होने लगी। इस रैपिड एक्सपेंशन के कारण एक बहुत ही तेज़ आवाज़ आती है। सो the explosive combustion और explosion can also takes place in pressure is, अच्छा, ये भी बोला जा रहा है यहाँ पे कि जो एक्सप्लोसिव कंबशन है, जो एक्सप्लोजन है, वो तब भी हो सकता है जब आप क्या करो, क्रैकर के ऊपर एक तेज़ प्रेशर अप्लाई करो। कई बार you know Diwali पे आ, हमारे पास कुछ ऐसे फटाके भी होते हैं जिनको कि आग लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, उनको हम तेज़ी के साथ ग्राउंड पे हिट करते हैं, ज़मीन पे हिट करते हैं, तो वो उतने में ही फट जाते हैं। तो यहाँ पे ये भी बोला गया है कि जो एक्सप्लोजन वगैरह है, ये एक्सप्लोसिव कंबशन जो है वो कैसे पॉसिबल है कि अगर हम बहुत ही ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे हमने तीनों ही टाइप के कंबशंस के ऊपर आज डिस्कशन कर। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर combustion and flame का एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे, and that is fuels. Previous session में हमने बात करी थी टाइप्स ऑफ कंबशन की, और वहाँ पे हमने कंबशन के तीन टाइप्स को डिस्कस किया था, rapid combustion, spontaneous combustion and explosive combustion. ये पूरी कहानी थी प्रीवियस सेशन की, और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे फ्यूल्स के ऊपर। समझने की कोशिश करेंगे कि फ्यूल्स क्या होते हैं, फ्यूल्स की एफिशिएंसी क्या होती है और एक आइडियल फ्यूल क्या होता है। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर आज हमें डिस्कशन करना है। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे फ्यूल्स के ऊपर। अब एग्जैक्ट।
एग्जैक्टली फ्यूल क्या होता है? So it is a material which is burned to produce heat is called a fuel. यानी कि एक ऐसा मटेरियल जिसको कि जलाया जाता है हीट को प्रोड्यूस करने के लिए, उसे हम बोलते हैं फ्यूल। अब फ्यूल का कंसेप्ट ऐसा है जो कि हमने अपने प्रीवियस चैप्टर्स और प्रीवियस सेशंस में भी डिस्कस किया है। मैंने आपको बताया था कि कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको, आप उस सब्सटेंस को बोल देते हो क्या? एक फ्यूल। अब सवाल ये है कि कैसे उस सब्सटेंस से एनर्जी डिराइव करी जाए? तो आसान है, उस सब्सटेंस को जला दो, उसका कंबशन कर दो, तो उसको जलाने से एनर्जी इवॉल्व होगी। एनर्जी कैसे इवॉल्व होगी? हीट के फॉर्म में और लाइट के फॉर्म में, ठीक है। तो इसीलिए फ्यूल के लिए हम बोलते हैं कि a fuel is a very good source of heat energy. तो क्या आपको फ्यूल का कंसेप्ट, एक उसकी डेफिनेशन, प्रॉपर डेफिनेशन समझ में आई है कि फ्यूल कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस हो सकता है जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको। एनर्जी डिराइव कैसे की जाएगी सब्सटेंस से? तो उसका कंबशन करा करके, उसको जला करके। जब आप उस सब्सटेंस की बर्निंग करोगे एनर्जी इवॉल्व होगी। एनर्जी इवॉल्व होगी कैसे? So in the form of heat and light. Is that clear? अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि some of the common fuels are, common fuels कौन कौन से हैं? वुड यानी कि लकड़ी, कोल यानी कि कोयला, एलपीजी जिसको कि हम कुकिंग गैस भी बोलते हैं, खाना बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं commonly, kerosene, petrol, diesel, natural gas and biogas. तो ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड फ्यूल्स हैं। अब क्या बोला जा रहा है कि the heat energy produced by burning a fuel can be used directly to cook food and for running motor vehicles and factory machines, और it can be converted into electrical energy at thermal power stations. अब हमने क्या किया है, फ्यूल, फ्यूल से उसकी हीट एनर्जी तो डिराइव कर ली है। अब इस हीट एनर्जी का हम करेंगे क्या, तो डायरेक्टली इसको आप यूज़ कर सकते हो अपने खाने को कुक करने के लिए। आ, कैसे कर सकते हैं हम सबको पता है कि you know वही वाली बात है कि आज के टाइम पे खाना बनाना इज़ वेरी ईजी। हमें करना क्या होता है, गैस स्टोव का जो नॉब है वो ऑन करना होता है और हमारे पास होना चाहिए क्या, एक गैस सिलेंडर। गैस सिलेंडर में क्या भरी होती है, एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसको कि हम शॉर्ट में कुकिंग गैस भी बोलते हैं। तो जैसे ही हमने गैस स्टोव का नॉब ऑन किया है, गैस सिलेंडर में जो एलपीजी भरी होती है, जो कुकिंग गैस भरी होती है, वो पाइप के थ्रू ट्रैवल करते हुए गैस स्टोव तक पहुंचेगी। गैस स्टोव पे प्रेजेंट होते हैं बर्नर, बर्नर पे प्रेजेंट होते हैं क्या, होल्स। तो जैसे ही आप स्टोव का नॉब ऑन करोगे, जो गैस है, जो कुकिंग गैस है, वो बर्नर के होल से बाहर निकलने लगेगी। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा आपका कि आपको लाइटर लेकर के जाना है और लाइटर को आपको बर्नर के ऊपर रखना है और उसका जो बटन है वो दबाना है। तो एक चिंगारी निकलेगी, एक स्पार्क निकलेगी। उसी छोटी सी चिंगारी और स्पार्क से जो हमारी एलपीजी या जो कुकिंग गैस बर्नर के होल से बाहर निकल रही थी, वो गैस इग्नाइट हो जाएगी और उसका कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे ही गैस का कंबशन स्टार्ट होगा तो आपको बर्नर के ऊपर एक ब्लू फ्लेम दिखाई देगी। ब्लू फ्लेम क्या इंडिकेट कर रही है कि भाई जो आपके पास गैस सिलेंडर में जो गैस भरी हुई थी एलपीजी कुकिंग गैस, उसका कंबशन स्टार्ट हो गया है और उस कंबशन से लाइट रिलीज हो रही है, लाइट प्रोड्यूस हो रही है। तो बर्नर के ऊपर जो आपको ब्लू कलर की फ्लेम दिखाई देती है वो फ्लेम क्या इंडिकेट करती है कि हमारी कुकिंग गैस का कंबशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और इस कंबशन से लाइट प्रोड्यूस हो रही है। क्या हीट प्रोड्यूस होती है इस कंबशन से? बिल्कुल होती है भाई। बर्नर के ऊपर आप जो है ना अपना कोई भी कुकिंग यूटेंसिल रख दो, वो बर्तन जो है गर्म हो जाएगा। बर्तन क्या, उसके अगर आप ऊपर आप खाना भी रख दोगे अपना कुछ भी कुक करने के लिए, तो वो खाना भी पक जाएगा। क्यों पक जाएगा? क्योंकि ये जो गैस का, कुकिंग गैस का जो कंबशन हो रहा था उसमें, उससे, उस कंबशन से बेसिकली एनर्जी रिलीज हो रही थी, एनर्जी इवॉल्व हो रही थी। कैसे इवॉल्व हो रही थी? तो लाइट के फॉर्म में एंड प्लस हीट के फॉर्म में। तो लाइट तो हमको दिख गई थी, ब्लू फ्लेम जो हमको दिखाई दे रही थी बर्नर के ऊपर, वो लाइट क्या इंडिकेट कर रही थी, ब्लू फ्लेम क्या इंडिकेट कर रही थी कि कंबशन की प्रोसेस से जो एनर्जी रिलीज हुई है, एनर्जी इवॉल्व हुई है, वो बाहर निकल रही है लाइट के फॉर्म में। लेकिन हीट का हमें पता कैसे चला? जब उसके ऊपर हमने अपना बर्तन रखा। तो यहाँ पे हमने क्या किया है कि बेसिकली हमारी जो कुकिंग गैस है, जो एलपीजी है, वो क्या है हमारे लिए एक फ्यूल है। जब हमने इसको जलाया, भाई जो हमने लाइटर से जो चिंगारी या जो स्पार्क जनरेट किया था, उससे हुआ क्या, उस छोटी सी स्पार्क से एलपीजी का, कुकिंग गैस का कंबशन होने लगा। कंबशन आप बोल सकते हो कि किसका हो रहा है, एक फ्यूल का। क्यों? क्योंकि अभी हमारे लिए एलपीजी कुकिंग गैस क्या है, एक फ्यूल है। तो हमने फ्यूल का कंबशन कराया, इस कंबशन के कारण एनर्जी रिलीज हुई। एनर्जी कैसे इवॉल्व हुई? तो लाइट और हीट के फॉर्म में। लाइट तो दिख गई ब्लू फ्लेम से, हीट का पता कैसे चला? तो हमने बर्तन रख दिया, बर्तन गर्म हो गया, बर्तन के ऊपर हमने खाना रखा, वो भी गर्म हो गया, तो हमने अपने फूड को कुक कर लिया। तो यहाँ पे एग्जैक्टली हमने करा क्या, यहाँ पे हमने फ्यूल से निकलने वाली, फ्यूल के कंबशन से, to be more specific, fuel के कंबशन से निकलने वाली जो हीट एनर्जी है, उस हीट एनर्जी को हमने डायरेक्टली यूज़ कर लिया खाना बनाने के लिए, ठीक है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट वो क्या बोला जा रहा है कि and for running motor vehicles. भाई हम सबको पता है कि हमारी जो गाड़ियाँ होती हैं आजकल डीजल वाली गाड़ियाँ भी आने लगी हैं, पहले तो पेट्रोल वाली चलती थी, तो पेट्रोल वाली भी चल चलती हैं, डीजल वाली भी चलती हैं, है ना, सीएनजी वाली भी चलती हैं। तो अपने जो गाड़ियाँ होती हैं, जो ऑटोमोबाइल्स होते हैं, जो व्हीकल्स होते हैं, जब तक कि आप उसमें फ्यूल नहीं डालोगे, जब तक आप उसमें पेट्रोल नहीं डालोगे, डीजल नहीं डालोगे या सीएनजी गैस नहीं भरवाओगे, तब तक आपकी गाड़ी नहीं चलेगी, है ना। तो for running motor vehicles and factory machines, factories में, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज में जो मशीन्स लगी होती हैं, जो जनरेटर्स वगैरह जो लगे होते हैं, उनको भी फ्यूल की रिक्वायरमेंट होती है। बिना फ्यूल डाले मशीन काम नहीं करेगी, बिना फ्यूल डाले जो है डीजल वगैरह डाले मशीन को ऑपरेट करना इम्पॉसिबल होगा। तो गाड़ियों को चलाने के लिए, मतलब आप समझ सकते हो कि फ्यूल से निकलने वाली जो हीट एनर्जी है उसको हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। उससे हम डायरेक्टली अपना खाना भी बना लेते हैं, उससे हम अपनी गाड़ियों को भी चला लेते हैं, फैक्ट्रीज में जो बड़ी बड़ी हैवी मशीनरीज होती है उनको भी ऑपरेट कर लेते हैं, और it can be converted into electrical energy, यानी कि फ्यूल से निकलने वाली जो हीट एनर्जी है ना उसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। ये आप जब हायर क्लासेस में जाओगे तो इस बात को और अच्छी तरीके से समझोगे कि हीट को आप कभी भी बना नहीं सकते हो, कभी भी आप उसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हो। हमेशा वो जो हीट है ना वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। अभी शायद आपके लिए ये बात डाइजेस्ट करना थोड़ी सी मुश्किल हो कि कैसे हम कभी एनर्जी को बना नहीं सकते। एनर्जी को कभी बना नहीं सकते, आप उसको हमेशा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। जैसे कि हमारे पास आ, हमने क्या किया, हमारे पास एक थर्मल पावर स्टेशन है, एक थर्मल पावर प्लांट है जहाँ पे हम बिजली बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी क्या है, ये भी एक फॉर्म है एनर्जी का जिसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी बोलते हैं। सवाल ये है कि आखिर ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी आई कहाँ से? हमने तो बोला कि हम आ, हम बिजली बना रहे हैं, और दूसरे साइड हम कह रहे हैं कि जो एनर्जी है उसको हम कभी बना नहीं सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी खुद क्या है, एक एनर्जी का फॉर्म है, इसलिए उसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी बोलते हैं। तो कहाँ तो हमारे पास एक थर्मल पावर स्टेशन है जहाँ पे हम बिजली बना रहे हैं, एक टाइप की एनर्जी बना रहे हैं, और कहाँ मैंने आपको ये बताया अभी कि भैया एनर्जी को आप कभी बना नहीं सकते हो, तो फिर आखिर ये हो क्या रहा है? अगर हम एनर्जी को कभी बना नहीं सकते, हमेशा उसको एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो थर्मल पावर प्लांट में जो बिजली बन रही है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन रही है, वो कैसे बन रही है? तो बेसिकली वहाँ पर भी थर्मल पावर प्लांट में भी एनर्जी का क्या होता है, कन्वर्जन होता है। एक फॉर्म की एनर्जी दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होकर के जाती है। कैसे जाती है? भाई हमको थर्मल पावर प्लांट में बिजली बनानी है, तो हमने क्या किया, हमने एक लिया फ्यूल, कौन सा फ्यूल लिया, चलो हमने कोल ले लिया, ठीक है, कोयला लिया हमने। अब कोयले को हमने क्या किया है, उसका कंबशन कराया है, ठीक है। कंबशन जब हम कराते हैं कोयले का तो ऑब्वियस ही बात है हीट एनर्जी रिलीज होगी। अब इस हीट एनर्जी को हमने यूटिलाइज किया। कैसे यूटिलाइज किया? तो जो हीट एनर्जी निकली कोल के कंबशन से, उससे हमने पानी गर्म करवा लिया, ठीक है। अब पानी जब गर्म होता है तो ऑब्वियस ही बात है वो कहाँ जाएगा, अपने वेपर स्टेट में जाएगा, है ना, वो पानी की स्टीम बन जाएगी। और ऐसा नहीं कि पानी को थोड़ा सा गर्म करवाया था, बहुत ज़्यादा ही पानी को हमने गर्म करवा दिया, जिसके कारण पानी की क्या बन गई, स्टीम बन गई। अब ये जो स्टीम है, इस स्टीम को हम टरबाइन के ऊपर फेंकते हैं, तो टरबाइन क्या करती है, गोल गोल घूमती है। भाई बहुत तेज़ी के साथ, बहुत ही प्रेशर के साथ हम स्टीम को टरबाइन की प्लेट्स के ऊपर डालते हैं। टरबाइन की जो ब्लेड्स होती हैं उसके ऊपर हम डालते हैं, तो जो टरबाइन है ना उसकी ब्लेड्स गोल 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 घूमने लगती हैं, टरबाइन भी बहुत तेज़ी के साथ रोटेट होने लगता है। तो बेसिकली यहाँ पे एक मैकेनिकल एनर्जी प्रोड्यूस हो जाती है। फिर इसी मैकेनिकल एनर्जी को जो हमारे जनरेटर्स होते हैं, वो कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो यहाँ पे हमने शुरुआत करी थी थर्मल पावर प्लांट में, किसके साथ, कोल के साथ। कोल क्या है, एक फॉसिल फ्यूल है, उसको हमने कंबशन करवाया जिससे कि हीट एनर्जी निकली। इस हीट एनर्जी से हमने टरबाइन को चलाया, कैसे चलवाया, इस हीट एनर्जी से हमने पानी को गर्म करवाया जिसके कारण उसकी स्टीम बन गई। स्टीम को हमने टरबाइन के ऊपर फेंका प्रेशर के साथ, तो जो टरबाइन है वो तेज़ी के साथ गोल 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 घूमने लगा। इसके कारण एक मैकेनिकल एनर्जी जनरेट हुई। तो कोल से निकलने वाली जो हीट एनर्जी है, उस हीट एनर्जी को सबसे पहले आपने कन्वर्ट किया किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में। और इसी मैकेनिकल एनर्जी को आगे जाकर के जो जनरेटर्स वगैरह जो होते हैं वो उससे बना लेते हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो यहाँ पे हमने देखा कि थर्मल पावर प्लांट में बिजली बनी, एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनी, लेकिन वो बनी कैसे, तो पीछे आने वाली एनर्जीज को कन्वर्ट करा करा करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनी है। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि हीट एनर्जी को आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो खाना बनाने के लिए, ऑटोमोबाइल्स को चलाने के लिए, फैक्ट्री की मशीन्स को चलाने के लिए, और आप इसको कन्वर्ट करा सकते हो किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में at thermal power stations. Sorted. चलो अब एंड this electrical energy या electricity is then use for various purposes. अब हम सबको पता है कि हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आती है, जो बिजली आती है, उसको हम कई तरह के कामों में यूज़ करते हैं ना। हम उससे अपना फ़ोन चार्ज करते हैं, हम उससे इंडक्शन चलाते हैं, बहुत सारे काम होते हैं उसके। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, दस sorry the fuels which we use for various purposes can be in the form of a solid, liquid और गैस। अब जो हम फ्यूल यूज़ करते हैं वो अलग अलग फॉर्म्स में हो सकते हैं, वो सॉलिड भी हो सकता है, वो लिक्विड भी हो सकता है, वो गैसेस भी हो सकते हैं। Thus there are three types of fuels on the basis of their physical state, है ना। फ्यूल्स का फिजिकल स्टेट क्या है उसके बेसिस पे हमारे फ्यूल्स तीन टाइप के हो सकते हैं, सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैसेस भी हो सकते हैं। सॉलिड फ्यूल्स के एग्जाम्पल देख लो, वुड यानी कि लकड़ी, चारकोल, कोयला, कोक। कोक मतलब हम सबको पता है, कोल एंड पेट्रोलियम वाला चैप्टर याद है कि नहीं याद है, वहाँ पे हमने सीखा था कि जो कोल होता है उससे हम कोक को फॉर्म करते हैं, है ना। और जब कोल से हम कोक को बना रहे होते हैं उस समय बीच में कोल गैस और कोल टार उड़ जाता है, तो कोक हो गया। एग्रीकल्चरल वेस्ट में काउ डंग्स वगैरह होते हैं जिसको हम उपले बोलते हैं। फिर लिक्विड फ्यूल्स के एग्जाम्पल है kerosene, petrol, diesel and alcohol, या इसको हम इथेनॉल भी बोलते हैं। गैशियस फ्यूल्स के एग्जाम्पल क्या है, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम गैस और बायोगैस एंड कोल गैस, ठीक है। तो फिजिकल स्टेट्स के हिसाब से फ्यूल्स जो हैं तीन टाइप के होते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैसेस। सॉलिड के एग्जाम्पल ये वाले, लिक्विड के ये वाले और गैसेस के ये वाले, ठीक है। चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, We use different types of fuels for various purposes at home, in industry, in industry and in transport for running automobiles, ठीक है। तो हम अलग-अलग फ्यूल का अलग-अलग पर्पस में यूज़ करते हैं। हम घर में भी यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे पास जो पेट्रोलियम गैस है उसका जो लिक्विफाइड फॉर्म है वो हम अपने घर में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं, है ना। इंडस्ट्रीज़ वगैरह में डीजल वगैरह का यूज़ होता है। ट्रांसपोर्ट के लिए जो हमारे ऑटोमोबाइल्स होते हैं उसमें भी हम फ्यूल का यूज़ करते हैं, सीएनजी वगैरह या पेट्रोल वगैरह। Some of the fuels used in homes are wood, charcoal, coal, LPG and kerosene. तो वो वाले फ्यूल जो कि हमारे घरों में मोस्ट कॉमनली यूज़ होते हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? केरोसिन है, लकड़ी है, चारकोल है, कोक है और एलपीजी है। Some of the fuels used in industries are, industries में कौन से यूज़ होते हैं? कोल, नेचुरल गैस। फ्यूल्स जो कि ऑटोमोबाइल्स को चलाने में लग जाते हैं वो है पेट्रोल, डीजल एंड सीएनजी। अब ये सारी कहानी हो गई किसकी? फ्यूल की, है ना। जैसे कि मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में बता दिया था कि आज हम बात करेंगे फ्यूल्स के ऊपर। तो सबसे पहले तो हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली फ्यूल्स क्या होते हैं, है ना। तो फ्यूल्स हमने समझ लिया, डेफिनेशन हमने समझ ली, फ्यूल्स को हम कहाँ कहाँ यूज़ कर रहे हैं वो हमने समझ लिया। फिजिकल स्टेट्स के हिसाब से फ्यूल्स तीन टाइप के होते हैं, उन तीनों टाइप्स को हमने डिस्कस कर लिया। अब बारी आती है फ्यूल एफिशिएंसी के बारे में पढ़ने की कि एग्जैक्टली फ्यूल एफिशिएंसी क्या होती है। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं एक वर्ड जिसको हम कहते हैं कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल्स। अब ये कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है फ्यूल की, चलो वो समझते हैं। All the fuels produce heat on burning. अब इसमें कोई शक की बात नहीं है कि देखो, इसलिए मैं आपको हमेशा एक ही डेफिनेशन बताती हूँ फ्यूल की कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी, हीट एनर्जी डिराइव कर पाओ, उसको आप नाम देते हो किसका? फ्यूल का। तो एक बात तो यहाँ पे क्लियर है कि जितने भी हमारे पास फ्यूल्स होंगे उनको वो आप बोल सकते हो कि हीटिंग पे उनको जब आप जलाओगे तो हीट प्रोड्यूस होगी, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। All the fuels however do not produce the same amount of heat. अब जब हम फ्यूल की डेफिनेशन पढ़ रहे थे तो क्या हमने same amount of heat energy वाला कोई कंसेप्ट पढ़ा कि फ्यूल वही होते हैं जो कि एक ही अमाउंट की हीट एनर्जी को प्रोड्यूस करें? ऐसा तो हमने कुछ पढ़ा ही, हमने सिर्फ इतना पढ़ा था कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिसको कि जलाने पर आ, हम हीट एनर्जी डिराइव कर सकें उसको हम बोल देते हैं क्या, एक फ्यूल। तो मुद्दे की बात यह है कि फ्यूल्स चाहे कोई भी फिजिकल स्टेट के हो, गैशियस हो, लिक्विड हो, सॉलिड हो, तो फ्यूल में हम कभी ये नहीं बोलते कि सभी एक ही अमाउंट की एनर्जी या हीट एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। अलग-अलग फ्यूल अलग-अलग अमाउंट की हीट एनर्जी को ऑन कंबशन या ऑन बर्निंग प्रोड्यूस कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Different fuels produce different amounts of heat on burning. अलग-अलग फ्यूल अलग-अलग अमाउंट की हीट प्रोड्यूस करेंगे ऑन बर्निंग। सम फ्यूल्स, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप बोल रहे हो कि ये वाला जो फ्यूल है ये कम हीट एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है तो इसको हम फ्यूल कंसिडर करेंगे नहीं, ऐसा नहीं। अगर थोड़ी बहुत भी हीट एनर्जी कोई सब्सटेंस प्रोड्यूस कर रहा है ऑन बर्निंग तो फिर वो क्या होगा, फ्यूल होगा। आप उसको मजबूर नहीं कर सकते कि अगर आपको फ्यूल बनना है तो आपको ज़्यादा हीट एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है।
Some fuels produce more heat whereas other fuels produce less heat. कुछ ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, कुछ कम प्रोड्यूस करते हैं। The efficiency of a fuel is expressed in terms of its calorific value. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक एफिशिएंट फ्यूल क्या होता है वो हम समझने की कोशिश करेंगे आज के सेशन में। तो सबसे पहले तो किसी भी फ्यूल की एफिशिएंसी, कि कोई भी फ्यूल जो है ना कितना ज़्यादा एफिशिएंट है, वो हम कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, so in the terms of its calorific value. अब सवाल ये है कि कैलोरिफिक वैल्यू होती क्या है? So the amount of heat produced by the complete burning और complete combustion of 1 kilogram of a fuel is called its calorific value. यानी कि किसी भी फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू क्या होगी कि एक किलो अगर उस फ्यूल का हम लेते हैं और एक किलो फ्यूल से हम उसका क्या करते हैं, कंप्लीट कंबशन करवाते हैं, यानी कि 100% आपने क्या किया है, उस एक किलो फ्यूल को जला दिया, तो एक किलो फ्यूल का कंप्लीट कंबशन से जो हीट एनर्जी निकलेगी वो क्या कहलाएगी, उस, अ, फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू कहलाएगी। तो the amount of heat produced by the complete burning या complete combustion of 1 kilogram of a fuel is called its calorific value. इस पूरे के पूरे पॉइंट को आप कर लेना स्टार मार्क, क्योंकि ये है क्या, फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू की definition. The calorific value of a fuel is expressed in the unit of kilojoules per kilogram. भाई कोई भी आपके पास वैल्यू होती है तो उसको एक्सप्रेस करने के लिए यूनिट चाहिए कि नहीं चाहिए है। अब सपोज हमारे पास, अ, लेंथ को मेजर करने के लिए कोई यूनिट ना होती, तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि जो, अ, मेरी हाइट है वो है 5 या 5'1 या 5'2, तो आप बोलोगे कि मैम 5, चलो 1 भी छोड़ो 2 भी छोड़ो, 5 है या 6 है, तो ये 5 और 6 क्या होता है, कोई यूनिट भी तो लगाओ। अगर हमारे पास वज़न को नापने की कोई यूनिट नहीं होती और मैं बोलूँ कि स्क्रीन का जो वज़न है वो कितना है 10, तो आप बोलोगे कि मैम 10 क्या होता है, 10 से तो हमें मतलब बेसिकली नंबर से तो हमें कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ सकती, कोई भी वैल्यू हमें समझ में नहीं आ सकती, पीछे एक यूनिट लगाना भी ज़रूरी है। तो अगर हम किसी भी फ्यूल की एफिशिएंसी को मेजर कर रहे हैं in terms of its calorific value, तो उसकी भी कोई यूनिट होनी चाहिए। यूनिट क्या होती है, किलो जूल्स पर किलोग्राम, यानी कि 1 किलोग्राम फ्यूल ने कितनी एनर्जी प्रोड्यूस करी है, तो आप उसको कैसे एक्सप्रेस करोगे, उसके लिए यूनिट क्या होगी, kilo joules per kilogram, which is written in short form as kilo joules per KG, है ना। किलो जूल्स को आप लिखते हो केजी और पर का साइन लगा करके लिख दोगे आप क्या, केजी। तो 1 केजी फ्यूल की बर्निंग से, कंप्लीट कंबशन से कितने किलो जूल्स एनर्जी प्रोड्यूस हुई है, वो क्या कहलाती है, उस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू कहलाती है। याद रखना, फ्यूल आपने कितना लिया है, 1 केजी, और आप उसका करवा क्या रहे हो, कंप्लीट कंबशन, कंप्लीट बर्निंग करवा रहे हो। उसके बाद में जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको आप बोलोगे क्या, उस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू। एक्सप्रेस कैसे करोगे उस वैल्यू को, कैलोरिफिक वैल्यू को, यूनिट क्या होगी, तो किलो जूल्स पर केजी। नेक्स्ट क्या है, We know that kerosene is a fuel. Now when 1 kilogram of kerosene is burned completely, then 45,000 kilojoules of heat energy is produced. यानी कि जब हम एक किलो केरोसिन को कंप्लीटली बर्न कर देते हैं, उसका कंबशन करा देते हैं, तो एनर्जी कितनी प्रोड्यूस होती है? देखो 45,000 किलो जूल्स एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो अब सवाल ये है कि केरोसिन की जो कैलोरिफिक वैल्यू है वो आप कैसे एक्सप्रेस करोगे? So the calorific value of kerosene is 45,000 kilo joules per kilogram. या आप इसको लिखोगे कैसे? 45,000। अच्छा याद रखना कि जो किलो जूल्स में जो के होता है ना, देखो मैंने भी यहाँ पे गलती से बड़ा वाला के बनाया है, ये छोटा वाला के होता है, ठीक है ना, स्मॉल के होता है। तो किलो जूल्स पर केजी, ठीक है। तो हमारे केरोसिन की कैलोरिफिक वैल्यू कितनी आ गई है? 45,000 किलो जूल पर केजी। अब अगर मैंने आपको बोला कि मेरे पास एक फ्यूल है जिसकी कैलोरिफिक वैल्यू कितनी है, कैलोरिफिक वैल्यू है 50,000 किलो जूल्स पर केजी, तो आपको इससे क्या समझ में आएगा कि भाई मेरे पास, मैडम ने बोला कि मेरे पास एक फ्यूल है जिसकी कैलोरिफिक वैल्यू है 50,000 किलो जूल्स पर केजी, तो इस कैलोरिफिक वैल्यू से आप क्या बताना चाह रहे हो? आप ये बताना चाह रहे हो कि मैडम के पास जो फ्यूल है उस फ्यूल का एक केजी अगर हम जलाएंगे, उसका कंप्लीट कंबशन करेंगे, कंप्लीट बर्निंग करेंगे, तो उस कंप्लीट कंबशन से कितनी एनर्जी निकलेगी? 50,000 किलो जूल्स एनर्जी निकलेगी। आई आपको बात समझ में? चलो। So the calorific value of a fuel is also known as heat value of the fuel. हम किसी भी फ्यूल की जो कैलोरिफिक वैल्यू है उसको उस फ्यूल की हीट वैल्यू भी बोलते हैं। The calorific value of some of the common fuels are given. अब यहाँ पे देखो कुछ कॉमन फ्यूल्स की कैलोरिफिक वैल्यू यहाँ पे हमको दी गई है। काउ डंक या जो उपले होते हैं उनकी कैलोरिफिक वैल्यू कितनी है? 6000 से 8000 किलो जूल्स पर केजी। यानी कि अगर हमने एक किलो उपले जलाए हैं, उनका कंप्लीट कंबशन किया है, तो 6000 से 8000 किलो जूल्स के बीच में एनर्जी निकलेगी, हीट एनर्जी। लकड़ी को अगर हमने जलाया तो लकड़ी की कैलोरिफिक वैल्यू कितनी है? 17,000 से 22,000 किलो जूल्स पर केजी। यानी कि एक किलो लकड़ी को जलाने पर 17,000 से 22,000 तक की एनर्जी, हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। कोल की अगर हम बात करें, कोयले की, तो एक किलो कोल को जलाने से 25,000 से 33,000 तक हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। बायोगैस को अगर हमने जलाया है कितना, एक किलो, तो कितना एनर्जी निकलेगा उससे? 35,000 से 40,000। पेट्रोल, केरोसिन और डीजल की खास बात यह है कि इन सभी का अगर एक एक किलो हमने जलाया, यानी कि पेट्रोल का एक किलो, केरोसिन का एक किलो, डीजल का एक किलो, तो तीनों के एक एक किलो को जलाने से कैलोरिफिक वैल्यू या एनर्जी कितनी रिलीज होगी? 45,000, 45,000 और 45,000 किलो जूल्स।
मीथेन को अगर हमने क्या किया है, जलाया है, तो एक किलो वो भी, तो कितनी एनर्जी निकलेगी, 50,000 किलो जूल्स। सीएनजी यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस को अगर हमने कंबशन के लिए यूज़ किया है एक केजी, तो एनर्जी कितनी रिलीज होगी, 50,000 किलो जूल्स। एलपीजी को अगर किया है तो निकलेगी 55,000 किलो जूल्स। और अगर हाइड्रोजन गैस का हमने कंबशन कराया है कितना, एक किलो, तो उससे कितनी एनर्जी निकलने वाली है देखो तो भैया, one tens hundred thousand ten thousand lakh, यानी कि एक लाख पचास हज़ार किलो जूल्स एनर्जी निकलेगी। कब? जब आप एक किलो हाइड्रोजन गैस का कंबशन कराओगे, वो भी कौन सा वाला, कंप्लीट कंबशन। ये नहीं कि आधी अधूरी गैस की पचास, you know एक किलो ले रहे हैं तो 500 ग्राम का कंबशन हो गया, 500 ग्राम का हुआ ही नहीं, ऐसा नहीं। कंप्लीट कंबशन होना चाहिए, कंप्लीट बर्निंग होनी चाहिए, तो जो एनर्जी निकल के आएगी वो क्या कहलाएगी, उस फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू कहलाएगी। तो ये जो आपको अलग अलग फ्यूल्स की कैलोरीफिक वैल्यू दी गई है, इस कैलोरीफिक वैल्यू से आपको क्या समझ में आ रहा है? इससे आपको ये समझ में आ रहा है कि कौन सा ज़्यादा फ्यूल कितना एफिशिएंट है। भाई आपके सामने यहाँ पे एक कंपैरिजन हुआ कि नहीं हुआ? अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, अभी तक हमने जब तक कि कैलोरीफिक वैल्यू के बारे में नहीं पढ़ा था तो हम ये सोच रहे थे कि कोल भी एक फ्यूल है, पेट्रोल भी एक फ्यूल है, केरोसिन भी एक फ्यूल है और हाइड्रोजन भी एक फ्यूल है, बायोगैस भी एक फ्यूल है। सभी के सभी फ्यूल हमारी नज़रों में कैसे थे, एक समान थे। लेकिन अब हमें इनके बीच का एक डिफरेंस समझ में आ रहा है। डिफरेंस हमने इनके फ्यूल्स के बीच का एक और जगह देखा था जब हम इग्निशन टेम्परेचर की बात कर रहे थे कि अलग-अलग फ्यूल का अलग-अलग इग्निशन टेम्परेचर होता है, किसी का कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है। लेकिन अब एक और डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमें फ्यूल्स के बीच में, और वो है क्या, उनकी कैलोरीफिक वैल्यू क्या, कि कौन सा फ्यूल कितना ज़्यादा एफिशिएंट है। अभी तक हमारी नज़रों में सब एक जैसे थे, लेकिन अब देखो जब हमने कैलोरीफिक वैल्यू के बारे में सीखा, समझा, तो हमें समझ में आ रहा है कि नहीं भाई, फ्यूल्स अलग-अलग होते हैं, फ्यूल्स की एफिशिएंसी अलग-अलग होती है। हम सोच रहे थे कि जो काउ डंक है, जो उपले हैं, वो बहुत अच्छे फ्यूल होते हैं, लेकिन ज़रा उनकी एफिशिएंसी देखो। हालांकि काउ डंक वगैरह यूज़ करने का, उपले वगैरह यूज़ करने से हम बोलते हैं कि पोल्यूशन कम होता है, लेकिन ज़रा इनकी एफिशिएंसी तो देखो, कैलोरीफिक वैल्यू तो देखो, केवल 6000 से 8000। वहीं हमारे पास दूसरी तरफ है क्या, हाइड्रोजन गैस, जो कि एक किलो पर एक लाख पचास हज़ार किलो जूल्स एनर्जी देती है। पेट्रोल, डीजल और केरोसिन, इन सभी को जब आप जलाते हो एक एक किलो, तो जो कैलोरीफिक वैल्यू है इनकी वो एक बराबर आती है, एक अमाउंट पे हम बोलते हैं कि हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। अब बात अगर हम करेंगे एलपीजी की, तो एलपीजी का देखो, एलपीजी हम बोलते हैं कि और बढ़िया है, और बढ़िया इसकी आप बोल सकते हो कि एफिशिएंसी निकल करके आती है। तो अब जब हमने कैलोरीफिक वैल्यू के बारे में पढ़ लिया है तो एक बेसिक डिफरेंस हमें समझ में आया है फ्यूल की एफिशिएंसीज के बीच का, कि कौन सा ज़्यादा फ्यूल कितना ज़्यादा एफिशिएंट है, कौन बहुत एफिशिएंट नहीं है, कौन कम है। इसीलिए बोला गया था कि फ्यूल तो कोई भी हो सकता है, यानी कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको, आप उसमें भेदभाव नहीं कर सकते हो कि अगर तुम कम हीट एनर्जी प्रोड्यूस करो, फॉर एग्जांपल हमारे जो उपले हैं अगर वो कम एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं, हीट कम प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इसका मतलब वो फ्यूल नहीं है।
एटलीस्ट कर तो रहे हैं, तो फ्यूल तो वो भी हैं, तो आप उनमें डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हो कि अगर तुम नहीं कर रहे हो ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस तो तुम फ्यूल नहीं हो, नहीं, फ्यूल तो वो भी कहलाएगा। ठीक है, तो किसी भी फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू या एफिशिएंसी को आप कैसे एक्सप्लेन कर सकते हो कि एक केजी उस फ्यूल को जब हम कंप्लीट कंबशन कराएंगे तो कितनी हीट एनर्जी रिलीज होगी, उसे हम बोल देते हैं उस फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू। एक्सप्रेस कैसे करते हैं इस कैलोरीफिक वैल्यू को, यूनिट क्या होती है, तो किलो जूल्स पर केजी। सॉर्टेड। चलो I hope इतना सभी को समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्या है, From the above table, we can see that the calorific value of LPG is 55,000 kilojoules per kg. By saying that the calorific value of LPG is 55,000 kilojoules per kg, we mean that if 1 kilogram of LPG, भाई कैलोरीफिक वैल्यू का मतलब क्या है, जो कि मैंने आपको समझाया था कि अगर आप एक किलो एलपीजी को बर्न करोगे कंप्लीटली तो कितनी हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी, 55,000 kilojoules. The calorific value of LPG is much higher than the calorific value of cow dung, cakes and coal. This means that the burning of a given amount of LPG will produce much more heat than burning the same amount of cow dung, cakes और कोल। यानी कि उपले और कोल से, कोयले से जो एफिशिएंसी है एलपीजी की वो ज़्यादा है। यानी कि सेम अमाउंट की अगर आप एलपीजी, गिवन अमाउंट की अगर आप एलपीजी को जलाते हो तो ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है एज़ कंपेयर टू जब आप सेम अमाउंट ऑफ कोयला या उपले को, काउ डंग केक्स को जलाते हो उससे। So we are asked to heat some water to boil it. Then we should prefer to use LPG as fuels rather than cow dung cakes or coal. क्यों? अगर आपको थोड़ा सा पानी बॉईल करने के लिए बोला गया है तो, और आपको तीन ऑप्शंस दिए गए हैं फ्यूल के, काउ डंग केक्स, उपले, कोल और, अ, एलपीजी। तो आप किसको प्रेफर करोगे, कौन से वाले फ्यूल को प्रेफर करोगे? तो वो होना चाहिए आपका एलपीजी। क्यों? क्योंकि एलपीजी ज़्यादा एफिशिएंट है। जो ज़्यादा एफिशिएंट होता है हमेशा उसी को प्रेफर किया जाता है, because LPG produces much more heat on producing, uh, on burning than, uh, unequal amount of cow dung cakes और coal. यानी कि, uh, बेसिकली आप बोल सकते हो कि एलपीजी का अगर आपने थोड़ा सा भी अमाउंट लिया है तो उस थोड़े से अमाउंट से ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी और उस ज़्यादा हीट एनर्जी से पानी आपका गर्म हो जाएगा। वहीं अगर आप कोल, uh, या काउ डंग केक्स को लेते हो तो उसको, अ, उससे जो है ना पानी को गर्म करवाने के लिए आपको उनकी ज़्यादा क्वांटिटी लगेगी। क्यों? क्योंकि उनकी एफिशिएंसी कम है ना, उनकी कैलोरीफिक वैल्यू कम है। तो थोड़ी सी एलपीजी को यूज़ करके ज़्यादा हीट एनर्जी निकल रही है, ज़्यादा क्वांटिटी के कोल और काउ डंग केक्स को यूज़ करके उतनी एनर्जी निकल रही है। तो बेहतर क्या होगा, कम अमाउंट में एलपीजी को यूज़ कर लेना। ठीक है, चलो अब हमारे पास एक सैंपल प्रॉब्लम है, उसको हम जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। In the experiment 4.5 kg of a fuel was completely burnt. Now the heat produced was measured to be 1,80,000 kilojoules. यानी कि हम एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जिसमें कि हमारे पास एक फ्यूल है। अब वो कौन सा फ्यूल है हमें नहीं पता, अननोन फ्यूल है, बस उसके बारे में हमें ये इन्फॉर्मेशन है कि जब इस फ्यूल की 4.5 केजी क्वांटिटी को हमने कम्प्लीटली जलाया है, उसका कंबशन कराया है, तो एनर्जी कितनी प्रोड्यूस हुई है, 1,80,000 किलो जूल्स एनर्जी प्रोड्यूस हुई है। Now calculate the calorific value of the fuel. हमें फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू को कैलकुलेट करना है, क्योंकि कई बार होता है, बेसिकली हम ये क्वेश्चन कर ही क्यों रहे हैं, क्योंकि कई बार ना आपके स्कूल एग्जाम्स में फ्यूल की एफिशिएंसी के बारे में या उसकी डेफिनेशन क्या होती है या ये वैल्यू क्या होती है, इस पे कोई प्रॉपर डेफिनेशन आपसे लिखने के लिए नहीं आती है। आपको कुछ इस तरीके के क्वेश्चन दिए जाते हैं, तो आपको हर टाइप क्वेश्चन का सॉल्व करना आना चाहिए। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, तो अपने आंसर को अट्रैक्टिव और प्रेजेंटेबल बनाने के लिए एक छोटी सी डेफिनेशन लिख देंगे कैलोरिफिक वैल्यू के ऊपर कि ये क्या होती है। तो it is the heat produced by burning one K G of fuel. जब हम एक के जी फ्यूल को जब हम बर्न करते हैं तो जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है वही उस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू कहलाती है। Now heat produced by burning 4.5 kg fuel is 1,80,000 kilojoules. अब हम आ जाते हैं अपने फ्यूल के ऊपर, है ना। हमें नहीं पता कि कौन सा फ्यूल है, बस हमको इतना पता है कि जब इस फ्यूल का हमने 4.5 केजी जलाया, कंप्लीटली जलाया, तो उससे एनर्जी कितनी निकली, एनर्जी निकली 1,80,000। ठीक है, कितनी निकली, 1,80,000। अब सवाल ये है कि इस फ्यूल की हमको ये वाली वैल्यू, फ्यूल की जो एफिशिएंसी है जिसको कि हम कैलोरिफिक वैल्यू कहते हैं, वो हमको कैलकुलेट करनी है। कैसे करेंगे? तो जो वैल्यू चीज़ें, जो हमको चीज़ें गिवन है ना इस सवाल में, उन्हीं चीज़ों से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारे पास जो फ्यूल है उसका, उसके बारे में हमको ये पता है कि इतनी क्वांटिटी जलाई है तो इतनी एनर्जी रिलीज हुई है। हमको क्या करना है, हमको अब इसी फ्यूल की एक किलो की क्वांटिटी को जलाना है। एक्सपेरिमेंट में हमने इतनी सारी क्वांटिटी ली थी फ्यूल की, अब हमें इतनी सारी नहीं चाहिए है, हमको केवल एक किलो से मतलब है। तो हमने सेम फ्यूल की एक किलो क्वांटिटी ली है, अब हम उसको जलाने की कोशिश करेंगे। तो सवाल ये है कि जब एक किलो इस फ्यूल को जलाया जाएगा तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी। चलो हम मान लेते हैं कि एक्स अमाउंट की एनर्जी रिलीज होगी, तो इतने को जलाने पर इतनी हीट एनर्जी रिलीज हुई, तो एक किलो को जलाने पर, ये तो गायब ही हो गया यहाँ से, चलो फिर से लिख देते हैं। तो एक किलो को जलाने पर कितनी हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी उसको हमने मान लिया x। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे उठा करके। तो ये x चला गया कहाँ, यहाँ, और एक किलो चला गया कहाँ, यहाँ। तो इसको हम आगे और कैसे सॉल्व करेंगे, 4.5 मल्टीप्लाई हो जाएगा जाकर के x के साथ और एक लाख अस्सी हज़ार जाकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा 1 के साथ। X की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए हम एक लाख अस्सी हज़ार के नीचे लेकर के आ जाएंगे किसको, 4.5 को। और जब आप फर्दर इसको सॉल्व करोगे तो जो आपका आंसर है ना वो कितना आएगा, 40,000 आएगा, 40,000 आएगा। और इसकी यूनिट क्या लगेगी, यूनिट लगेगी किलो जूल्स। ठीक है, यूनिट को मेंशन करना इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप सवाल में यूनिट नहीं लगाते हो तो नंबर कट जाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा, यहाँ पे हमने सीखा कि हमारे पास एक एक्स वाई जेड नाम का फ्यूल था, कुछ उसके बारे में हमको कुछ नहीं पता था, बस इतना पता था कि जब हम उस फ्यूल का 4.5 केजी क्वांटिटी को जलाते हैं तो हमको जो एनर्जी है वो कितनी रिलीज़ होती है, इतनी रिलीज़ होती है एक लाख अस्सी हज़ार। तो अगर इस फ्यूल का हम एक केजी क्वांटिटी को जलाएंगे, कंप्लीट कंबशन कराएंगे, तो कितनी एनर्जी रिलीज होगी। तो हमने क्या किया, सिंपल अपना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया और आंसर हमारा कितना निकल करके आया, 40,000 किलो जूल्स। यानी कि जब हम इस फ्यूल के एक केजी क्वांटिटी को जलाएंगे तो हीट एनर्जी कितनी निकलेगी, 40,000 किलो जूल्स। और ये जो हीट एनर्जी निकल रही है, ये जो वैल्यू है, ये क्या इंडिकेट कर रही है, ये इस फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू को इंडिकेट कर रही है। याद करो कि कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है किसी भी फ्यूल की, कि जब आप उस एक फ्यूल, उस फ्यूल के एक केजी को जब आप बर्न करते हो, कंप्लीटली उसका कंबशन कराते हो, तो कितनी हीट एनर्जी निकलती है। तो यहाँ पे हमने यही तो कैलकुलेट किया है कि उस फ्यूल के एक केजी को जब हमने कंप्लीटली कंबशन करवाया तो कितनी एनर्जी निकली, 40,000 किलो जूल्स। तो इसका मतलब क्या होगा कि उस फ्यूल की जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो कितनी होगी, 40,000 किलो जूल्स पर केजी। यूनिट याद रखना, यूनिट क्या होती है, किलो जूल्स पर केजी। तो यही तो हमसे सवाल में पूछा गया था कि कैलकुलेट करो, तो करके रख दिया हमने। कितना आंसर आया अपना, 40,000 किलो जूल्स पर केजी। सॉर्टेड। चलो अब हम क्या करेंगे, sample problem number two solve करेंगे। इसमें क्या बोला गया है कि arrange the following fuels in the increasing order of their calorific value. आपके पास कुछ फ्यूल्स दिए गए हैं और उनको आपको अरेंज करना है। कैसे अरेंज करना है, तो increasing order of their calorific value के हिसाब से। कौन कौन है वो फ्यूल्स, केरोसिन है, हाइड्रोजन गैस है, एलपीजी है, कोल है और वुड है। तो देखो इस सवाल के पहले हमने एक ये चार्ट देखा था ना, तो इस चार्ट की हेल्प से हम अरेंज कर सकते हैं उनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सभी फ्यूल्स को। कौन कौन है ऑप्शंस में, लकड़ी है, कोयला है, I guess petrol नहीं, पेट्रोल नहीं है, उसमें एलपीजी है और हम बोल रहे हैं कि हाइड्रोजन गैस भी है। कोई एक और भी है, लकड़ी हो गया, कोयला हो गया, और एक और क्या चीज़ है उसमें, एक और चीज़ है उसमें hydrogen gas, LPG, coal, wood और केरोसिन। अच्छा, केरोसिन भी है, तो यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं किसको, केरोसिन को। ठीक है, तो ये ऑप्शन है आपके पास, लकड़ी, कोयला, केरोसिन, एलपीजी और हाइड्रोजन गैस। अब इन सभी फ्यूल्स को आप अरेंज करो उनके इंक्रीजिंग ऑर्डर में, कैलोरीफिक वैल्यू के इंक्रीजिंग ऑर्डर में। कैसे, तो ये चार्ट को आप देखते जाओ, इनकी वैल्यूज़ को आप देखते जाओ और अरेंज करते जाओ। अरेंज ऐसे करना है कि सबसे पहले आप क्या लिखोगे, वो वाला फ्यूल जिसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो सबसे कम है। तो सबसे कम यहाँ पे किसकी दिख रही है, हाइड्रोजन गैस की, तो देखो सबसे ज़्यादा है। तो सबसे आखिरी में हम किसको लिखेंगे, हाइड्रोजन गैस को ही लिखेंगे। ठीक है, सबसे पहले हमने, सबसे आखिरी में हमने लिख दिया हाइड्रोजन गैस को। अब सबसे पहले हम किसको लिखेंगे, वुड को लिखेंगे। क्यों लिखेंगे, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है, कैलोरीफिक वैल्यू है, वो सबसे कम है। तो सबसे पहले हमने लिख दिया किसको, वुड को। फिर इसके बाद में वुड से ज़्यादा किसकी है, कोल की है। तो सेकेंड नंबर पे आ गया कौन, हमारा कोल। कोल से ज़्यादा किसकी है, केरोसिन की है। कितनी है, 45,000 किलो जूल्स पर केजी। तो यहाँ पे हमने लिख दिया क्या, केरोसिन। फिर केरोसिन से ज़्यादा किसकी है, एलपीजी की है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया फोर्थ नंबर पे एलपीजी, और लास्ट में तो हमने लिखना ही है क्या, हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पे हमारे सभी के सभी जितने भी ऑप्शंस में दिए गए थे फ्यूल्स, उनको हमने उनकी कैलोरीफिक वैल्यू के हिसाब से इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया है। सबसे नीचे है कौन, वुड, फिर उसके ऊपर है कोल, फिर है उसके ऊपर केरोसिन, फिर उसके आगे है एलपीजी, और फिर सबसे आखिरी में है कौन, हाइड्रोजन गैस। तो इसका सबसे कम है वैल्यू और इसकी सबसे ज़्यादा है। ठीक है, तो चलो सेशन के इस पॉइंट पर आकर के हमने अभी तक दो चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, एक तो फ्यूल्स क्या होते हैं और दूसरा उनकी एफिशिएंसी क्या होती है। अब हम बात करते हैं एक आइडियल फ्यूल की या एक अच्छे फ्यूल की, कि हम कौन से फ्यूल को एक आइडियल फ्यूल बोलेंगे या उसको हम अच्छा फ्यूल बोलेंगे, गुड फ्यूल बोलेंगे। कोई ना कोई कैरेक्टरिस्टिक्स तो होनी चाहिए ना। चलो उन कैरेक्टरिस्टिक्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। सो एन आइडियल फ्यूल और a good fuel has the following characteristics. क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं? सबसे पहले it has a high calorific value. उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो कैसी होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए। That is it produces a large amount of heat per unit mass. अगर आपको याद होगा तो इसी सेशन में मैंने आपको थोड़ी देर पहले पूछा था कि आपको पानी को बॉईल करना है। वाटर को बॉईल करने के लिए मैंने आपको तीन टाइप के फ्यूल्स दिए हैं। एक दिया है कोयला, एक दिया है मैंने आपको काउडंग यानी कि उपले वगैरह, ठीक है, काउडंग केक्स और क्या बोलते हैं उसको हम, कोयला, और तीसरा फ्यूल है हमारा एलपीजी। तो पानी को बॉईल करने के लिए आप कौन सा वाला फ्यूल प्रेफर करोगे? तो नेचुरली ऑब्वियसली आपका आंसर क्या होगा कि मैम हम तो एलपीजी को ही प्रेफर करेंगे। क्यों प्रेफर करोगे एलपीजी को? क्योंकि उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो ज़्यादा है, यानी कि एक केजी उपले या एक केजी कोल को बर्न करने पर जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी वो कम होगी। किसके कंपैरिजन में? तो जब हम एक केजी एलपीजी को बर्न करेंगे और उससे जो हीट एनर्जी निकलेगी उसके कंपैरिजन में, यानी कि क्वांटिटी हम तीनों फ्यूल्स के बराबर ले रहे हैं। काउ डंग केक्स उपले भी एक केजी थे, कोल भी एक केजी था और एलपीजी भी हमने एक ही केजी लिया है, लेकिन एक केजी एलपीजी को प्रोड्यूस को हम बोलते हैं कि बर्न करने पर, उसका कंबशन करने पर ज़्यादा हीट एनर्जी रिलीज हो रही है। तो देखा जाए तो एलपीजी हमारे लिए बेनिफिशियल है ना, कि थोड़ी सी हम एलपीजी लेंगे और उस थोड़ी सी एलपीजी से ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होगी, है कि नहीं? तो हमारे लिए एक ऐसा फ्यूल जिसकी कैलोरीफिक वैल्यू ज़्यादा होती है वो हमें ज़्यादा पसंद आता है, उसी को हम प्रेफर करते हैं। फिर इसके बाद में नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि it burns easily in air at a moderate rate, यानी कि हमारा जो फ्यूल है वो आसानी से बर्न हो जाए मॉडरेट रेट पे, that is it burns neither too fast nor too slow. अगर आपको याद होगा तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आज के टाइम पे हमारे लिए खाना बनाना बड़ा आसान है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। आज के टाइम पे हमको करना क्या होता है, बस हमको एक एलपीजी यानी कि हमारी कुकिंग गैस चाहिए होती है, स्टोव का नॉब ऑन करो, गैस बाहर निकल आएगी बर्नर के होल से, ले जाओ बर्नर के पास क्या एक लाइटर, लाइटर का बटन दबा दो, लाइटर के लाइटर के बटन दबाने से उसमें से एक स्पार्क निकलेगी, एक चिंगारी निकलेगी और उस छोटी सी स्पार्क और चिंगारी से जो कुकिंग गैस है वो उसका कंबशन स्टार्ट हो जाएगा, है ना। लेकिन पहले के ज़माने में इतना आसान नहीं होता था। क्यों? क्योंकि इंडक्शन नहीं होते थे, गैस के प्रॉपर ऐसे चूल्हे नहीं होते थे, है ना, गैस स्टोव नहीं होते थे, गैस सिलेंडर नहीं होता था, एलपीजी नहीं होता था। उस समय ट्रेडिशनल चूल्हे होते थे और उनके ऊपर लकड़ी को जलाया जाता था। अब लकड़ी को जलाना इतना आसान नहीं होता। आपने एलपीजी गैस को तो बड़े आसानी से जला दिया, एक छोटी सी चिंगारी आपने दी लाइटर से और उस छोटी सी चिंगारी से एलपीजी गैस का कंबशन जो है ना शुरू हो गया। लेकिन उसी छोटी सी चिंगारी से, उसी लाइटर से अगर आप लकड़ी को जलाने की कोशिश करोगे तो नहीं जलने वाली वो। ऊपर से अगर लकड़ी गीली हो गई, उसमें मॉइस्चर आ गया तो तो और ही मुसीबत है ना। तो हमारे पास एक ऐसा फ्यूल होना चाहिए जिसका कि आप बोल सकते हो कि आसानी से एयर में बर्न हो जाए, है ना, बहुत स्लो भी ना हो, एट द सेम टाइम वो बहुत फास्ट भी ना हो। ये भी नहीं कि रूम टेम्परेचर पे रखते रखते ही जो है ना उसमें आग पकड़ जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, है ना। एक अच्छा फ्यूल यही वही है जिसको कि आप बोल सको कि आसानी से जो जल जाए, है ना। ये नहीं कि वाइट फास्फोरस की तरह हमने रूम टेम्परेचर पे रखा था चाइना डिश में ला करके और रूम टेम्परेचर पे रखते ही वो उसने आग पकड़ ली, वो भी नहीं होना चाहिए। और ना ही लकड़ी जैसा कि जलाए जा रहे हैं लेकिन वो जल ही नहीं रहा है।
फिर इसके बाद में नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि it has a proper ignition temperature which is neither very slow nor very high. तो इग्निशन टेम्परेचर भी प्रॉपर होना चाहिए, ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा। जैसे कि हम पेट्रोल के लिए बोलते हैं कि उसका जो आईटी है, इग्निशन टेम्परेचर है, वो काफ़ी कम होता है। इतना कम होता है कि एक माचिस की तीली लगाई नहीं पेट्रोल में कि सीधे किसी के धमाका हो जाता है, तो वो भी नहीं होना चाहिए। और ना ही लकड़ी जैसा कि हम हीट सप्लाई करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, लेकिन आ, लकड़ी है कि आग पकड़ने का नाम ही नहीं ले रही। क्यों नहीं ले रही? क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा है। तो ना कम होना चाहिए पेट्रोल के समान, ना बहुत ज़्यादा होना चाहिए लकड़ी के समान, मीडियम लेवल का होना चाहिए, मॉडरेट लेवल का होना चाहिए। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि it does not produce any harmful gases और लीव्स एनी रेसिड्यू आफ्टर बर्निंग। ये नहीं कि हमने फ्यूल को जलाया है उसके बाद में उसके आफ्टर इफेक्ट्स हमको देखने को मिल रहे हैं ना। लकड़ी को जलाने पे हमने देखा है, कोयले को जलाने पर हम देखते हैं कि काफ़ी धुआँ निकलता है, पॉइजनस गैसेस निकलती हैं, राख छूटती है पीछे। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, आफ्टर इफेक्ट्स देखने को नहीं मिलने चाहिए। तो एक अच्छा फ्यूल वही है जो कि आसानी से जल जाए, मॉडरेट रेट पे हवा में, उसका इग्निशन टेम्परेचर प्रॉपर हो, ना कम ना ज़्यादा, साथ ही साथ उसको जलाने पर कोई भी हार्मफुल गैसेस, स्मोक या रेसिड्यू ना प्रोड्यूस हो। Lastly, it can cheap, readily available and easy to transport. आसानी से मिलनी चाहिए, ये नहीं कि बहुत महंगी मिल रही है तो हर कोई इसको अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा है। सबके पास रेडिली अवेलेबल होना चाहिए, है ना, कि ये नहीं कि साल में केवल एक ही बार सप्लाई आ रही है। तो और साथ ही साथ ट्रांसपोर्ट में भी आसान होनी चाहिए, हैंडल करने में भी आसान होनी चाहिए। Note that there is perhaps no fuel which can be considered to be an ideal fuel. लेकिन यहाँ पे एक इनने रिमार्क दे दिया कि गौर करने वाली बात यह है कि आज के टाइम पे हमारे पास ऐसा कोई फ्यूल नहीं है जिसको कि हम एक आइडियल फ्यूल बोलें। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि अभी तक हमारे पास ऐसा कोई फ्यूल नहीं आया है जिसके पास ये सभी की सभी कैरेक्टरिस्टिक्स हों। कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ पॉइंट जो है ना वो मिस हो ही रहे हैं। So we should choose a fuel which fulfills most of the requirements for a particular use. तो आइडियल फ्यूल तो आया नहीं है, अगर आया होता तो हम सब उसी को यूज़ करते। अब जो कि नहीं आया है तो जो भी हमारे पास अवेलेबल फ्यूल्स हैं उन सब में से हमको एक ऐसा फ्यूल यूज़ करना चाहिए, चूज़ करना चाहिए जो कि हमारी, you know, आप बोल सकते हो कि मोस्ट ऑफ दीज कैरेक्टरिस्टिक्स को जो है ना फुलफिल कर पाए अपने पर्टिकुलर यूज़ के लिए। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर combustion and flame का एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is flame. Previous session में हमने बात करी थी फ्यूल्स के ऊपर, एक बेसिक डेफिनेशन क्या हो सकती है फ्यूल की, उसके ऊपर हमने चर्चा करी थी। फिर इसके बाद में फ्यूल की एफिशिएंसी क्या होती है उसको भी हमने समझा था, और साथ ही साथ एक आइडियल फ्यूल की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को भी या प्रॉपर्टीज़ को भी हमने डिस्कस किया था।
ये पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे किसके ऊपर, फ्लेम पर। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे फ्लेम के ऊपर और आज ही के इस सेशन में हम फ्लेम का स्ट्रक्चर भी समझेंगे। तो बेसिकली ये फ्लेम होती क्या है? अब फ्लेम को हमने कहाँ देखा है? याद करो हमारे कुछ प्रीवियस सेशंस मैंने आपको बताया था कि हमारे पास होता है क्या, एक मैग्नीशियम रिबन। इस मैग्नीशियम रिबन को जब हम जलाते हैं तो ये मैग्नीशियम रिबन एक बहुत ही ब्रिलियंट डेजलिंग वाइट फ्लेम के साथ जलता है। तो मैग्नीशियम रिबन का जब कंबशन होता है, जब उसकी बर्निंग होती है, तो हमको एक फ्लेम दिखाई देती है, वाइट कलर की फ्लेम। लेकिन क्या ये फ्लेम सिर्फ और सिर्फ मैग्नीशियम रिबन के बर्निंग में ही हमको दिखाई देती है, कहीं और दिखाई नहीं देती क्या? बिल्कुल दिखाई देती है। कहाँ? तो देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, if we heat one end of a magnesium ribbon over a burner, we find that the magnesium ribbon burns by producing a brilliant white light. जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया। We have also seen a candle flame. भाई जब आप एक मोमबत्ती को जलाते हो तो भी तो आपको एक कैंडल दिखाई देती है। इसके अलावा अ केरोसिन लैम्प फ्लेम, यानी कि, अ, वो वाला लैम्प जिसमें कि आप केरोसिन डालते हो एज अ फ्यूल, तो उस केरोसिन लैम्प में भी आपको एक फ्लेम दिखाई देती है। इसके अलावा हमारे पास केमिस्ट्री लैब में जो हम, अ, बर्नर यूज़ करते हैं, उस बर्नर को भी जब हम ऑन करते हैं तो उस बर्नर से एक सुंदर सी फ्लेम निकलती है। तो ऐसा नहीं है कि जब हम मैग्नीशियम रिबन को जलाएंगे तो ही हमको एक ब्रिलियंट डेजलिंग वाइट कलर की लाइट दिखाई देगी, फ्लेम दिखाई देगी, ऐसा नहीं है। कैंडल को जब हम, जब हम जलाते हैं, मोमबत्ती को जब हम जलाते हैं तो भी हमको एक फ्लेम दिखाई देती है। केरोसिन लैंप को जब हम जलाते हैं तो भी हमको एक फ्लेम दिखाई देती है, और केमिस्ट्री लैब में यूज़ होने वाले बर्नर को भी जब हम जलाते हैं तो हमको एक सुंदर सी फ्लेम दिखाई देती है। अब ये फ्लेम को तो हमने देख लिया, लेकिन ये फ्लेम की डेफिनेशन क्या हो सकती है, कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं फ्लेम को? तो देखो इधर पे, actually flame is the blaze of a fire. मतलब कि आप ये बोल सकते हो कि जो फ्लेम है ना वो एक आग का या फायर का एक हिस्सा होती है, एक पार्ट होती है। It is called ज्वाला और लपट इन हिंदी। बेसिकली जो ब्लेज है ना, ब्लेज का ही मतलब हिंदी में होता है क्या, ज्वाला। और मोस्ट मतलब you know, आम भाषा में आग को या फ्लेम को हम क्या बोल सकते हैं, लपट बोल सकते हैं। आपने सुना होगा ना ये वाला फ्रेज कि आग की लपटें दिखाई देने लगी। आग मतलब क्या, फायर, और लपटे, लपट मतलब क्या, फ्लेम। ठीक है, तो इसीलिए मैंने बोला था कि फ्लेम क्या है, आग का या फायर का एक हिस्सा होती है। तो आग की लपटें यानी कि, अ, आपको, अ, फायर की फ्लेम दिखाई दे रही है। ठीक है, चलो अब फ्लेम में होता क्या है? So it is a region where combustion और burning of gaseous substance takes place. अब यहाँ पे आपको ये वाला पॉइंट जो है ना थोड़ा सा अपने दिमाग में रखना होगा कि बेसिकली फ्लेम वाले रीजन में होता क्या है। फ्लेम एक ऐसा रीजन है जहाँ पे गैशियस सब्सटेंस का कंबशन होता है, उसकी बर्निंग होती है। Now all the gases which undergo combustion और बर्न प्रोड्यूस फ्लेम। क्या बोला जा रहा है स्टेटमेंट में, ध्यान से समझिएगा स्टेटमेंट को कि जितनी भी गैसेज होती हैं जब उनका कंबशन होता है तो वो फ्लेम प्रोड्यूस करती हैं। अब ये वाला जो स्टेटमेंट है, क्या ये स्टेटमेंट सही है या ये एवं ही हमने लिख दिया है? ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और ये वाला स्टेटमेंट ऐसा है जो कि हमने देखा हुआ है। देखा हुआ क्या रोज़ अपने घरों पे हम देखते हैं, भाई खाना बनता है घर में कि नहीं बनता? खाना बनना कितना आसान है आज के टाइम पे हमारे लिए। हमें करना क्या होता है, गैस स्टोव को हमें ऑन करना होता है, जिसके कारण जो गैस सिलेंडर में जो हमारी कुकिंग गैस यानी कि जो एलपीजी भरी होती है वो फटाक से जो है ना अपने सिलेंडर से बाहर निकलती है, पाइप के थ्रू ट्रेवल करते करते गैस स्टोव तक पहुंचती है। गैस स्टोव में लगे होते हैं बर्नर, बर्नर में प्रेजेंट होते हैं होल्स। तो जैसे ही हम गैस स्टोव का नॉब ऑन करेंगे, जो गैस है, कुकिंग गैस है, वो उन बर्नर के होल्स से बाहर निकलने लगेगी। नेक्स्ट हम, नेक्स्ट स्टेप हम क्या करते हैं, लाइटर लेते हैं और उसको बर्नर के ऊपर रखते हैं और लाइटर का जो बटन है वो प्रेस करते हैं, जिसके कारण एक चिंगारी निकलती है, स्पार्क निकलती है और उस छोटी सी चिंगारी और स्पार्क से जो हमारी कुकिंग गैस है जो कि बर्नर के होल से बाहर निकल रही थी वो जलने लगती है, तो उसका कंबशन होने लगता है। इसका मतलब क्या कि यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा गया था इसको हमने अभी अभी विटनेस किया। कैसे विटनेस किया? भाई हमने अपनी आंखों से गैस का कंबशन होते हुए देखा, अपनी कुकिंग गैस का, एलपीजी का, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस का हमने कंबशन देखा। भाई कुकिंग गैस क्या है, गैस ही तो है। जब उसका कंबशन हुआ, एक चिंगारी से हमने उसको इग्नाइट करा, उसका इग्निशन स्टार्ट किया, कुकिंग गैस का कंबशन होने लगा। और इस कंबशन के बाद में क्या आपको ब्लू कलर की फ्लेम बर्नर के ऊपर दिखाई नहीं देती? देती है, भले ही ब्लू कलर की है लेकिन फ्लेम तो है ना। तो वो फ्लेम कैसे आई? क्योंकि गैस का कंबशन हुआ। ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसको हम डेली बेसिस पे रोज के रोज सुबह शाम विटनेस करते हैं कि सभी गैसेस जो हैं जब उनका कंबशन होता है तो वो एक फ्लेम प्रोड्यूस करती है। बेस्ट एग्जांपल क्या है, हमारे खुद के घर में जो कुकिंग गैस होती है, जैसे ही उसको हम कंबशन कराते हैं तो बर्नर के ऊपर ब्लू कलर की फ्लेम हमको दिखाई दे जाती है। भाई सीधी सी बात है, हमारे पास जो गैस सिलेंडर होते हैं उसमें लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस भरी होती है, यानी कि पेट्रोलियम गैस को काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगा करके लिक्विफाई कर देते हैं। अब आपने देखा होगा कि हम गैस स्टोव और गैस सिलेंडर को कनेक्ट करते हैं एक पाइप से, लेकिन पाइप भी देखो, जब पाइप को हम गैस सिलेंडर के साथ कनेक्ट करते हैं तो उसके बीच में एक बड़ा सा रेड कलर का रेगुलेटर आता है। सबसे पहले हम गैस सिलेंडर का जो माउथ होता है छोटा सा, उसमें हम रेगुलेटर फंसाते हैं और रेगुलेटर को हम गैस स्टोव के साथ एक पाइप से कनेक्ट करते हैं। तो आपने देखा होगा जैसे ही हम रेगुलेटर का नॉब ऑन करते हैं तो एक फिस की आवाज़ निकल के आती है। ये आवाज़ क्यों आती है? क्योंकि जैसे ही आपने रेगुलेटर को ऑन किया, उसका नॉब आपने खोला तो थोड़ा सा प्रेशर रिलीज हुआ। गैस सिलेंडर के अंदर जो पेट्रोलियम गैस भरी हुई है वो अपने लिक्विफाइड स्टेट में है। क्यों? क्योंकि प्रेशर उसके ऊपर लगाया गया है। लेकिन जैसे ही आप रेगुलेटर का नॉब ऑन करते हो तो थोड़ा सा प्रेशर रिलीज होता है। इस प्रेशर रिलीज के कारण जो पेट्रोलियम गैस है ना, बेसिकली प्रेशर थोड़ा सा हटा, तो हटने के कारण कुछ पोर्शन पेट्रोलियम गैस का फिर से अपने गैशियस स्टेट में आ जाता है। ठीक है, प्रेशर लगा करके हमने पेट्रोलियम गैस को लिक्विफाइड स्टेज में डाला था, लेकिन जैसे ही हमने रेगुलेटर का नॉब ऑन किया, थोड़ा सा प्रेशर रिलीज किया, तो रिलीज करने के कारण जो थोड़ा सा पोर्शन होता है पेट्रोलियम गैस का वो दोबारा से अपने गैशियस स्टेट में आ जाता है और ये गैशियस पेट्रोलियम गैस जो है पाइप के थ्रू ट्रेवल करते हुए गैस स्टोव तक पहुंच जाती है। तो जैसे ही हम गैस स्टोव का नॉब ऑन करते हैं तो ये जो गैस होगी पेट्रोलियम गैस, ये बर्नर बर्नर के होल से बाहर निकलने लगती है और जैसे ही इस पेट्रोलियम गैस को हम इग्नाइट करते हैं इसका कंबशन शुरू हो जाता है और हमको बर्नर के ऊपर ब्लू फ्लेम दिखाई देने लग जाती है। तो इस वाले स्टेटमेंट को हम सब विटनेस करते हैं, रोज़ के रोज़ विटनेस करते हैं। इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट है हंड्रेड परसेंट करेक्ट। ठीक है, तो जितनी भी गैसेज हैं जब वो कंबशन में जाती हैं तो वो एक फ्लेम प्रोड्यूस करती हैं। चलो ये तो बात हुई किसकी, गैस की, और एलपीजी का हमने एग्जाम्पल भी देख लिया, उसका सबूत भी हमने देख लिया, एविडेंस भी हमने देख लिया। लेकिन सॉलिड और लिक्विड का फिर क्या होता है भाई? एलपीजी जो है वो क्या है, एक गैशियस फ्यूल है, है ना। एलपीजी को हम एक फ्यूल मान लेते हैं, लेकिन सॉलिड और लिक्विड फ्यूल के बारे में आपका क्या ख्याल है? जैसे कि अभी अभी यहाँ पे हमने देखा कि जब हमारी कैंडल जलती है तो भी हमको एक फ्यू हमको एक फ्लेम दिखाई देती है। अब कैंडल में तो कोई गैस आ ही नहीं रही है, कैंडल में तो क्या होता है, वैक्स होती है और वैक्स के बीचों बीच क्या जाती है, एक विक जाती है जिसको हम उसकी बत्ती बोलते हैं। तो बत्ती जलती है, कैंडल की जो वैक्स है वो मेल्ट होती है, लेकिन फिर भी कैंडल में हमको फ्लेम दिखाई देती है। अगर हम बात करेंगे केरोसिन लैंप की, तो केरोसिन लैंप में क्या होता है, बत्ती होती है और केरोसिन होता है, यानी कि एक लिक्विड है। केरोसिन क्या है, एक लिक्विड ही तो है ना। तो यहाँ पे तो लिक्विड जल रहा है, लिक्विड के जलने से भी हमको एक फ्लेम दिखाई दे रही है। कैंडल में हम बोलते हैं कि वैक्स जल रही है, वैक्स मेल्ट हो रही है, तो एक सॉलिड के कंबशन से भी हमको एक फ्लेम दिखाई दे रही है। तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। और आगे पढ़ते हैं और आगे जाते हैं हम। But only those solid and liquid fuels which vaporize on being heated burn with a flame. अभी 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 मैंने आपको क्या समझाया, ये वाला स्टेटमेंट मैंने आपको प्रूव कर दिया कि हाँ सभी गैसेज जो है जब कंबशन में जाएंगी तो फ्लेम प्रोड्यूस करेंगी। बेस्ट एग्जांपल है एलपीजी, वो क्या है, एक फ्यूल है। चलो अब आगे आ जाते हैं। आगे हम बोलते हैं कि हमने तो फ्लेम कैंडल में भी देखी है, जलती हुई कैंडल में, हमने तो केरोसिन लैंप में भी फ्लेम देखी है। तो ये तो सॉलिड है, कैंडल तो सॉलिड है, केरोसिन तो लिक्विड है, तो फिर इस सॉलिड और लिक्विड में हमको बेसिकली जब इस सॉलिड और लिक्विड का कंबशन होगा तो हमको फ्लेम दिखाई देगी। तो फिर जब कोयला या जब चारकोल जलता है, वो भी तो सॉलिड है, तो जब वो जलते हैं तो क्यों नहीं हमको फ्लेम दिखाई देती? भाई गैसेस के जलने पे तो फ्लेम दिखाई दे रही है, आ गई बात समझ में। कैंडल में सॉलिड का कंबशन हो रहा है, केरोसिन में लिक्विड का कंबशन हो रहा है, इसलिए हमको फ्लेम दिखाई दे रही है। तो फिर जब चारकोल या कोल जलता है तो क्यों नहीं फ्लेम दिखाई देती? चारकोल और कोल भी तो सॉलिड ही है, तो उन सॉलिड के जलने पर हमको फ्लेम क्यों नहीं दिखाई देती? हमको तो सिर्फ जब भी चारकोल और you know कोल जलता है तो हमको एक ग्लो दिखाई देता है, हमको लपटें दिखाई क्यों नहीं देती, हमको फ्लेम दिखाई क्यों नहीं देती? तो इसका आंसर इस स्टेटमेंट में छुपा हुआ है कि ओनली those solid और liquid fuels which vaporize on being heated burn with a flame, यानी कि वो वाले सॉलिड और लिक्विड फ्यूल्स जो कि हीट सप्लाई करने के बाद वेपोराइज हो जाते हैं, अपनी वेपर अपनी वेपर स्टेट में आ जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ वही जलते हैं किसके साथ? फ्लेम के साथ। इसको और समझते हैं। In other words, only those solid and liquid fuels which form gases on being heated burn with a flame. केवल वही सॉलिड और लिक्विड फ्यूल्स जो कि हीट सप्लाई होने के बाद अपने गैसेस में कन्वर्ट हो जाते हैं, गैशियस स्टेट में चले जाते हैं, सिर्फ वही के वही बर्न करते हैं फ्लेम के साथ। LPG and biogas are the gases which undergo combustion. So LPG and biogas burn by producing a flame. ठीक है, अब हम बात करते हैं कि इसकी वैक्स की, कैंडल की हम बात कर रहे थे ना कि आखिर कैंडल में ऐसा क्या होता है कि हमको एक फ्लेम दिखाई देती है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, कैंडल में हम बोलते हैं कि ये एक वैक्स होती है और वैक्स के बीचों बीच आती है क्या, एक बत्ती, जिसको कि हम बोलते हैं विक। ठीक है, तो हम करते क्या है, इस विक को, इस बत्ती को हम जला देते हैं। ठीक है, हम इसको एक जलती हुई माचिस लेकर के आते हैं और इस जलती हुई माचिस से, माचिस की तीली से, मैचस्टिक से इस विक को हम जला देते हैं। तो जब ये विक जलती है तो ऑब्वियसली बात है एक हीट प्रोड्यूस होती है। तो इस विक के जलने के कारण जो हीट प्रोड्यूस होती है, उस हीट के कारण ये जो कैंडल का वैक्स है ना, ये मेल्ट हो जाता है। मेरी बातों को ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, सुनिएगा, आराम से अगर सुनेंगे तो समझ में भी आ जाएगा। बहुत ही बेसिक्स you know example बता रही हूँ और आसान शब्दों में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमारे पास एक कैंडल है, उसमें वैक्स है और वैक्स के अंदर क्या है, विक है, जिसको कि हम बत्ती बोलते हैं। तो जैसे ही हम जलती हुई मैचस्टिक या माचिस की तीली से इस बत्ती को, इस विक को जलाते हैं, तो जलाने के कारण एक हीट प्रोड्यूस होती है। जब भी ये विक जलती है तो एक हीट प्रोड्यूस होती है। इस हीट के कारण कैंडल की जो वैक्स है ना, वो मेल्ट हो जाती है। कैंडल की वैक्स मेल्ट हुई, मेल्ट होने के बाद ये जो वैक्स है ना, ये कहाँ चढ़ जाती है, ये कैपिलरी एक्शन के थ्रू चढ़ जाती है इस विक के ऊपर।
लॉजिक समझिएगा कि विक को हमने जलाया, बत्ती को जलाया, जिसके कारण हीट प्रोड्यूस हुई। इस हीट के कारण कैंडल की जो वैक्स है वो मेल्ट हुई। अब ये जो वैक्स है ये कैपिलरी एक्शन के कारण ये जो बत्ती है ना इसके ऊपर चढ़ जाएगी और ऊपर चढ़ने के बाद इस वैक्स का क्या होगा, कंबशन होगा। आई आपको बात समझ में? और इसी कंबशन के कारण जो वैक्स है ना वो अपने गैशियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी और इसी गैशियस स्टेट में कंबशन के कारण हम बोलते हैं कि आपको एक फ्लेम दिखाई देगी। इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट हमने डाला था कि सभी गैसेज ऑन कंबशन क्या देती हैं, फ्लेम देती हैं, और केवल वही सॉलिड और लिक्विड फ्यूल्स जो कि गर्म होने के बाद अपने गैशियस स्टेट में कन्वर्ट होते हैं, सिर्फ वही फ्लेम के साथ जलते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये जो कैंडल है ना, इसमें हमने, अब आप बोलोगे कि मैम कैंडल में वैक्स डालने की ज़रूरत क्या थी, तो इस कैंडल में जो वैक्स है वो क्या है, एक फ्यूल है। इस कैंडल में जो वैक्स है वो क्या है, एक फ्यूल है। जैसे कि हमारे घरों में खाना बनाने के लिए हम एलपीजी को यूज़ करते हैं ना एज अ फ्यूल, सिमिलरली इस कैंडल में, अ, जो वैक्स है वो क्या है, एक फ्यूल है। तो जैसे ही बत्ती को जलाते हैं तो फ्यूल मेल्ट हो जाता है, वैक्स मेल्ट हो जाती है। फिर कैपिलरी एक्शन के थ्रू ये जो फ्यूल है ये इस विक यानी कि इस बत्ती के ऊपर चढ़ जाता है और चढ़ने के बाद इसका कंबशन होता है। कंबशन के कारण हम बोलते हैं कि ये अपने गैशियस स्टेट में आ जाता है, ये अपने वेपराइज स्टेट में आ जाता है, और जिसके कारण आपको कैंडल में क्या दिखाई देती है, कैंडल में आपको एक फ्लेम दिखाई देती है। ये फ्लेम क्यों आई है, क्योंकि ये जो आपके पास सॉलिड फ्यूल था, जो आपके पास वैक्स थी, वो अपने कंबशन के बाद में या हीट के कारण अपने वेपर्स में चेंज हो गई और इसीलिए आपको फिर कैंडल में फ्लेम दिखाई देने लगी। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, सिमिलरली जब हम कपूर जलाते हैं, कैम्फर मतलब क्या, कपूर है ना, तो जब हम पूजा पाठ वगैरह में कै-, अ, कैम्फर यानी कि कपूर जलाते हैं तो भी हमको, अ, एक फ्लेम दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि कैम्फर जिस भी सब्सटेंस का बना होता है वो सब्सटेंस जैसे ही, अ, हमने क्या किया, अ, माचिस की तीली से जो है ना कपूर को जलाया, तो उस कपूर के बेसिकली उस माचिस की तीली के कारण जो हीट मिली, उस हीट के कारण कैम्फर जिस भी सब्सटेंस का बना होता है, जिस भी, अ, मटेरियल का बना होता है, वो सब्सटेंस जो है उस हीट के कारण अपने वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। और क्योंकि वेपर्स बन जाती हैं उस सब्सटेंस की, इसलिए हमको जब कपूर जलता है तो एक फ्लेम दिखाई देती है। तो wax and camphor are solid substances which vaporise और फॉर्म गैस ऑन हीटिंग। जैसे आप इसको ही-, हीट करोगे वैक्स को या कैम्फर को, अ, वो जो है ना वेपराइज हो जाएंगे। So wax and camphor burn with a flame. Candle को जलाओगे, वैक्स को जलाओगे तो भी आपको फ्लेम दिखाई देगी, कपूर को जलाओगे, कैम्फर को जलाओगे तो भी आपको एक फ्लेम दिखाई देगी। Similarly kerosene oil and mustard oil are liquids and, uh, which forms vapors or gases on being heated. So kerosene oil and mustard oil also burn by producing flame. जो हमने देखा है ना कि केरोसिन वाले लैंप में ठीक है, यहाँ पे देखो ये जो केरोसिन वाला लैंप होता है, इसको मैं रब कर देती हूँ। केरोसिन वाला जो लैंप होता है, इसमें देखो आपको एक फ्लेम दिखाई देती है कि नहीं देती है? क्यों दिखाई देती है? क्योंकि भाई केरोसिन लैंप में होता क्या है, ग्लास का एक पूरा कवर होता है ताकि फ्लेम को you know वो इंटेंसिफाई कर सके, फ्लेम को वो बढ़ा सके, है ना, और उसकी रोशनी को फैला सके बेसिकली। उस कवर के अंदर होता क्या है, एक बत्ती होती है और उस बत्ती के ऊपर हम केरोसिन डालते हैं एज अ फ्यूल, बत्ती को जला देते हैं, जिसके कारण हम बोलते हैं कि जो केरोसिन फ्यूल है वो उस बत्ती के ऊपर चढ़ता है। चढ़ने के बाद में केरोसिन जो तेल है, फ्यूल है, उसका खुद का कंबशन स्टार्ट हो जाता है, उसकी बर्निंग शुरू हो जाती है और हम बोलते हैं कि वो अपने वेपराइज वेपर्स में जो है कन्वर्ट हो जाता है। अब क्योंकि केरोसिन ऑयल अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हुआ है, इसलिए जब वो जलता है तो उसकी हमें फ्लेम दिखाई देती है, ठीक है। और ये जो फ्लेम है उसको बढ़ाने के लिए, चारों तरफ उसको फैलाने के लिए ऊपर से हम ग्लास का एक कवर रख देते हैं। तो इसका जो अपैरेटस है वो काफ़ी सिंपल होता है कि एक बत्ती है और हमने क्या डाला है, केरोसिन का तेल डाला है। तो जब बत्ती जलेगी और कैपिलरी एक्शन के कारण जो केरोसिन ऑयल होगा वो इस बत्ती के ऊपर चढ़ेगा और हम बोलते हैं कि वो जलने के बाद बेसिकली उसकी हीटिंग की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, वो गर्म होने लगेगा और अपनी वेपर स्टेट में जलने लगेगा, कन्वर्ट होने लगेगा। अब क्योंकि वो वेपर स्टेट में जा रहा है, उसका कंबशन हो रहा है, तो हमको उसकी एक फ्लेम दिखाई देने लगेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या बोला जा रहा है कि kerosene oil and mustard oil, जो राई का तेल होता है उसके लिए भी सेम कंडीशन एप्लीकेबल है। लिक्विड्स होते हैं जो कि जैसे ही उनको हम गर्म करते हैं तो वो अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। So kerosene oil and mustard oil also burn by producing flames. I hope इतना सभी को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो इस वाले स्टेटमेंट को, ये लास्ट वाले स्टेटमेंट को और ये वाले स्टेटमेंट को आपको क्या करना है, हाईलाइट कर लेना है कि ओनली दो solid and liquid fuels which form gases on being heated burn with the flame, flame के साथ वो जलते हैं। अब सवाल आता है किसका, अच्छा आगे क्या है, thus some of the substances which burn by producing flames are. अब उन सब्सटेंसेस की हम बात करते हैं जो कि फ्लेम के साथ बर्न होते हैं। एलपीजी, ये बायोगैस होगा, बायोगैस नहीं, ये होगा बायोगैस, ओ लगा लेना बीच में आई के बाद। Wax in the form of candle, camphor यानी कि कपूर, magnesium, kerosene oil, mustard oil, ये सब क्या है, वो सब्सटेंसेस हैं जो कि फ्लेम के साथ बर्न करते हैं, यानी कि जब आप इनको जलाओगे तो आपको लपटें दिखाई देंगी। Wax, candle and kerosene oil lamp have wicks, है ना। बेसिकली uh, जो कैंडल होती हैं और जो केरोसिन लैम्प है उसमें बत्तियां होती हैं। Molten wax and kerosene oil rise through the wick, get vaporized during burning and forms flames. इतना समझ में आया कि जो विक है, जो बत्ती है, उसके ऊपर, जैसे कि मैंने आपको कैंडल के लिए बताया कि जब विक जलती है तो हीट के कारण जो कैंडल है, कैंडल की जो वैक्स है वो मेल्ट हो जाती है। जो पिघली हुई वैक्स होती है वो विक में, बत्ती में कैपिलरी एक्शन के कारण ऊपर चढ़ जाती है। सिमिलरली जो लैंप होता है, केरोसिन लैंप, उसमें भी बत्ती में ऊपर आ जाता है केरोसिन, केरोसिन ऑयल, ठीक है। और बत्ती में आने के बाद चाहे वो पिघली हुई वैक्स हो, चाहे वो केरोसिन ऑयल हो, हीट होने के कारण हम बोलते हैं कि जिस समय वो बर्न हो रहे होते हैं, भाई बत्ती देखो, बत्ती खुद जल रही कि नहीं जल रही। अब आप बोलोगे कि बत्ती के ऊपर चढ़ने का मतलब क्या है, क्यों पिघली हुई वैक्स कैंडल की बत्ती के ऊपर जा रही है कैपिलरी एक्शन पे? क्यों केरोसिन ऑयल बत्ती के ऊपर चढ़ रहा है कैपिलरी एक्शन से? क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा है, विक का, बत्ती का बर्निंग हो रही है। तो जब पिघली हुई वैक्स बत्ती पे जाएगी तो वैक्स भी बर्न होने लगेगी और उसके बर्निंग के कारण, उसकी हीटिंग के कारण क्या होगा, गैस, बेसिकली आप बोल सकते हो कि वो जो वैक्स है वो अपने गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी, गैसेस का फॉर्मेशन होगा और इसी के कारण एक फ्लेम बनेगी। सिमिलरली केरोसिन ऑयल भी इसीलिए ऊपर चढ़ रहा है क्योंकि विक का की हम बोल सकते हैं कि बर्निंग हो रही है। तो जब वो जाएगा विक के ऊपर तो उसकी भी बर्निंग होगी, तो जिसके कारण हम बोलते हैं कि वो वेपोराइज हो जाएगा, अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगा और फ्लेम्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। On the other hand charcoal, अब देखो चारकोल की बात आ गई है, is a solid fuel which does not evaporate on heating. Charcoal जो है ना वो पूरा का पूरा जल जाता है, वो इवेपोरेट नहीं होता है, उसकी वेपर्स नहीं बनती हैं, इसीलिए चारकोल जब जलता है, चाहे वो कोल हो या फिर वो चारकोल हो, आ, वो फ्लेम के साथ नहीं जलते हैं। They do not produce flame on burning, वो सिर्फ ग्लो करते हैं। Coal just glows red on combustion. ठीक है, चलो अब इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्या है कि when fuels burn the type of flame produce depends on the proportion of oxygen of air which is available for the burning the fuel और for the combustion of fuel. जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक कलरफुल हमको फ्लेम दिखाई देती है, कभी-कभी रेड कलर की फ्लेम दिखाई देती है, कभी-कभी पीली, है ना। जो हमारे घरों पे जब एलपीजी गैस जलती है तो हमको ब्लू फ्लेम दिखाई देती है। तो बेसिकली जो कलरफुल फ्लेम्स आपको दिखाई दे रही हैं, जो आपको टाइप्स ऑफ फ्लेम दिखाई दे रही हैं, वो किस पे डिपेंड करती है कि एयर या ऑक्सीजन का कितना प्रपोर्शन अवेलेबल है for the burning of the fuel. When the oxygen supply और air supply is insufficient, then the fuels burn incompletely, producing mainly a yellow flame. क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि जो आपको कलरफुल फ्लेम दिखाई दे रही है उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है, ऑक्सीजन या एयर की सप्लाई, कि कितनी सफिशिएंट सप्लाई एयर या ऑक्सीजन की हो रही है, कितनी नहीं हो रही है। आपको जो येलो कलर की फ्लेम दिखाई देती है वो क्यों दिखाई देती है, क्योंकि फ्यूल को जलाने के लिए जितनी सफिशिएंट ऑक्सीजन या जो एयर चाहिए है वो उतनी नहीं मिल रही है। तो जब इनसफिशिएंट सप्लाई होती है ऑक्सीजन या एयर की फ्यूल को जलाने के लिए, उसका कंबशन करने के लिए, तब हमें एक येलो फ्लेम दिखाई देती है। The yellow flame is caused by the glow of hot unburned carbon particles produced due to incomplete combustion of fuel. जब फ्यूल का इनकम्प्लीट, देखो सीधी सी बात है, जब तक आप सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं दोगे, एयर नहीं दोगे फ्यूल को जलने के लिए, उसके कंबशन के लिए, तो फ्यूल का 100% Combustion पॉसिबल नहीं होगा। अच्छी खासी जितना भी फ्यूल को चाहिए है जलने के लिए ऑक्सीजन उतनी दे दोगे तो उसका 100% Combustion हो जाएगा, नहीं दोगे तो फ्यूल का इनकम्प्लीट Combustion होगा। यहाँ पे हमसे बोला जा रहा है कि जब एक फ्यूल का इनकम्प्लीट Combustion होता है, इनकम्प्लीट Combustion अब आपको समझ में आ गया ना कब होता है, जब आप सफिशिएंट ऑक्सीजन या एयर की सप्लाई नहीं दे रहे हो फ्यूल को Combustion के लिए, तो जाकर के फ्यूल का इनकम्प्लीट Combustion होगा। तो जब फ्यूल का इनकम्प्लीट Combustion होता है तो कार्बन के पार्टिकल्स जो हैं प्रोड्यूस हो जाते हैं, और ये जो कार्बन के पार्टिकल्स होते हैं ये अनबर्न्ड हैं, यानी कि ये अभी तक जले नहीं हैं और ये काफ़ी गर्म होते हैं। तो इन गर्म अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स के ग्लो के कारण आपको एक येलो फ्लेम दिखाई देती है। मैंने आपको बोला ना कि आपको कलरफुल फ्लेम्स क्यों दिखाई दे रही हैं, वो डिपेंड करता है कि आप कितना ऑक्सीजन या एयर सप्लाई कर रहे हो अपने फ्यूल को for the process of combustion. दो चीज़ें हैं, कंप्लीट Combustion तब होगा जब आप प्रॉपर जितना फ्यूल को चाहिए है उतना ऑक्सीजन या एयर दे दोगे, अगर नहीं दोगे तो इनकम्प्लीट Combustion हो जाएगा। तो इनकम्प्लीट Combustion में हम बोलते हैं कि येलो फ्लेम आपको क्यों दिखाई दे रही है, या आप ये भी बोल सकते हो कि जब फ्यूल का इनकम्प्लीट Combustion होता है तो आपको एक येलो फ्लेम दिखाई देती है। क्यों दिखाई देती है? क्योंकि जब इनकम्प्लीट Combustion होता है फ्यूल का तो कुछ कार्बन पार्टिकल्स जो है प्रोड्यूस होते हैं, वो कार्बन पार्टिकल्स हॉट होते हैं और अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स बेसिकली उनको हम बोलते हैं। तो इनके ग्लो के कारण वो ग्लो करते हैं, अनबर्न्ड या हॉट अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स, तो उस ग्लो के कारण आपको एक येलो फ्लेम दिखाई देती है। नेक्स्ट क्या है, this yellow flame produces light, so it is said to be a luminous flame और लाइट गिविंग फ्लेम। बेसिकली क्या बोला जा रहा है कि ये जो येलो फ्लेम होती है ना, एक लाइट प्रोड्यूस करती है। देखो ना, जब लाइट वगैरह चली जाती है, अंधेरा हो जाता है, तो हम एक कैंडल ऑन कर लेते हैं, है ना। अब फ्लेम तो आपको देखो, एक अच्छा बढ़िया एग्जाम्पल मुझे याद आया, हमारे घर में कैंडल भी होती है और हमारे घर में गैस स्टोव भी होता है, है ना, गैस सिलेंडर भी होता है, एलपीजी भी होता है। जब लाइट जाती है तो हम गैस, गैस स्टोव जो है उसकी फ्लेम ऑन करते हैं, यानी कि अपने कुकिंग गैस की फ्लेम ऑन करते हैं या कैंडल की फ्लेम ऑन करते हैं। ऑब्वियस सी बात है, हम क्या ही कर लेंगे कुकिंग गैस को ऑन करके, उसका Combustion करा के, उसकी ब्लू फ्लेम को ऑब्टेन करके। हमें मतलब होता है किसके साथ, कैंडल की फ्लेम के साथ। क्यों? क्योंकि कैंडल में हम बोलते हैं कि, आ, उस समय कैंडल में हम बोलते हैं कि जो वैक्स है वो क्या होता है, एक कैंडल का फ्यूल होता है, ठीक है। तो उसका इनकम्प्लीट Combustion होता है, जिसके कारण कैंडल की फ्लेम हमें येलो कलर की दिखाई देती है। और ये जो येलो कलर की फ्लेम होती है ना, वो एक लाइट प्रोड्यूस करती है, इसीलिए येलो कलर की फ्लेम को हम बोलते हैं ल्यूमिनस फ्लेम या फिर लाइट गिविंग फ्लेम। एक ऐसी फ्लेम जो कि रोशनी दे रही है। अंधेरे में हमको रोशनी की ज़रूरत होती है, तो रोशनी के लिए हम कैंडल को जलाना प्रेफर करते हैं। फ्लेम तो हमको कैंडल को जलाने पर भी मिल सकती है और अपनी एलपीजी को जलाने पर भी मिल सकती है, लेकिन अंधेरे में मतलब होता है हमें किससे, रोशनी से। और रोशनी हमें कहाँ से मिलेगी? रोशनी मिलेगी येलो फ्लेम से।
इसीलिए इसको हम ल्यूमिनस फ्लेम कहते हैं या लाइट गिविंग फ्लेम भी कहते हैं। वो जो ब्लू फ्लेम है ना एलपीजी वाली, कुकिंग गैस वाली, उससे हमें कोई लाइट नहीं मिलने वाली, तो वो होती भी है घर में तो भी उसको हम नहीं जलाते हैं। याद रहेगा? चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं क्या कि when wax burns in the form of candle it burns with a yellow flame, with a yellow luminous flame, है ना। जब कैंडल uh, की वैक्स बर्न होती है, जलती है, तो वो येलो ल्यूमिनस फ्लेम के साथ जलती है। Thus the colour of candle flame is mainly yellow. तो इसीलिए कलर जो होता है फ्लेम का, कैंडल फ्लेम का, वो मेनली येलो ही होता है। When kerosene is burn in a lamp, basically जो हमारे लालटेन होते हैं, जो लैंप वगैरह होते हैं, वो हम क्यों जलाते हैं? रोशनी के लिए जलाते हैं। रोशनी हमें कौन सी फ्लेम देती है? येलो फ्लेम देती है। सो when kerosene, जिसको कि लैंप में जब जलाया जाता है, it burns with a yellow luminous flame. हमेशा आप याद रखिएगा येलो फ्लेम के साथ जो है ना ये ल्यूमिनस वर्ड भी अटैच कर देना, तो आपको हमेशा याद रहेगा कि हाँ भाई येलो फ्लेम जो है उसको हम ल्यूमिनस फ्लेम भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जो येलो फ्लेम है वो एक लाइट प्रोवाइड करती है। फिर when the oxygen supply or air supply is sufficient, then the fuels burn completely, producing mainly a blue flame. जब हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन सप्लाई फ्यूल को जलने के लिए जितनी भी चाहिए है उतनी दे देते हैं, सफिशिएंट दे देते हैं, तो फ्यूल अच्छे तरीके से कंप्लीटली बर्न होता है, उसका कम, जो कंबशन है वो कंप्लीट होता है। और इस कंप्लीट कंबशन के कारण जो फ्लेम प्रोड्यूस होती है वो कौन से कलर की होती है? वो होती है ब्लू कलर की। तो एलपीजी का या कुकिंग गैस का जो आपको ब्लू कलर का फ्लेम आपको दिखाई दे रही है वो क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि एलपीजी या आपकी कुकिंग गैस कंप्लीटली आप बोल सकते हो कि बर्न हो रही है, उसका कंप्लीट कंबशन हो रहा है, क्योंकि जितना ऑक्सीजन एयर चाहिए है उसके कंबशन के लिए उतना आप उसको दे रहे हो। कई बार आपने देखा होगा कि जब सिलेंडर वगैरह you know ख़त्म होने लगता है, उसको जब रिफिल करने का टाइम आता है तो गैस की जो लॉ है ना वो येलो ऑरेंज रेड टाइप की हो जाती है। क्यों? क्योंकि उस समय इनकम्प्लीट कंबशन नहीं हो पा रहा होता है, तो कार्बन के पार्टिकल्स, हॉट अनबर्न कार्बन के पार्टिकल्स प्रोड्यूस हो जाते हैं और उन अनबर्न कार्बन पार्टिकल्स के ग्लो के कारण जो फ्लेम है वो येलो, ऑरेंजेस और रेड कलर की जो है ना दिखाई देती है। तो मोस्टली हम बोलते हैं कि ब्लू फ्लेम आपको कब दिखाई देगी? जब फ्यूल का हंड्रेड परसेंट कंबशन हो जाएगा, कंप्लीट कंबशन हो जाएगा। सॉर्टेड? चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास? तो यहाँ पे देखो पिक्चर से आपको दिखाने की कोशिश करी जा रही है कि कैंडल की जो फ्लेम है वो येलो कलर की है और जो एलपीजी जो गैस है इसको बर्निंग कर लेना, वो किचन स्टोव में ब्लू फ्लेम के साथ जलती है। ठीक है, तो ब्लू और येलो फ्लेम में डिफरेंस है। चलो नेक्स्ट क्या है? This blue flame does not produce much light, obvious सी बात है। So it is said to be non luminous flame और नॉट या और नॉन लाइट गिविंग फ्लेम। तो ये जो ब्लू फ्लेम होती है एज सच कोई लाइट देती नहीं, इसलिए इसको हम नॉन ल्यूमिनस फ्लेम कहते हैं या नॉन लाइट गिविंग फ्लेम भी कहते हैं। इन एलपीजी स्टोव या किचन स्टोव में the LPG burns with a blue flame which is a non luminous flame. सही बात है। The blue flame is produced when the complete combustion of a fuel takes place. Thus complete combustion of LPG takes place in the kitchen gas stove. तो हम बोल सकते हैं कि किचन गैस स्टोव में एलपीजी का कंप्लीट कंबशन हो जाता है। The design of the burner of kitchen gas stove is such that it provides sufficient air to the complete combustion of air. जो गैस स्टोव का you know burner की डिज़ाइन ऐसे होती है कि जो भी उसमें से गैस निकल रही है उस गैस को वो कंप्लीटली या जितनी भी रिक्वायर्ड है सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन सप्लाई कर सके, ठीक है। तो बेसिकली किचन गैस स्टोव का जो बर्नर है उसकी डिज़ाइन कुछ इस तरह की बनाई जाती है कि एलपीजी को सफिशिएंट ऑक्सीजन मिल सके उसके कंबशन के लिए, इसीलिए एलपीजी का कंप्लीट कंबशन होता है और हमें एक ब्लू फ्लेम दिखाई देती है। अब हम फाइनली बात करते हैं किसकी, फ्लेम के स्ट्रक्चर की। तो a flame consist of three zones या थ्री पार्ट्स। फ्लेम के पास हम बोलते हैं कि तीन जोन्स होते हैं या तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो? Inner most zone, middle zone and outer zone, outer most zone. तीन जोन होते हैं, सबसे बाहर वाला, फिर मिडिल वाला और फिर सबसे अंदर वाला। The three zones of a flame have different colours and different temperatures. आपने अगर कभी फ्लेम को क्लोजली ऑब्जर्व करके देखा हो, है ना, इतने क्लोजली भी नहीं करना है कि आग ही लग जाए, जल जाओ, कुछ इस तरीके की फ्लेम आपको दिखती है जब आप उसको क्लोजली ऑब्जर्व करते हो, ठीक है। इस फ्लेम में आपको अलग-अलग तीन जोन दिखाई देते हैं। सबसे अंदर यहाँ आपको एक जो है ना ब्लैक कलर का पोर्शन दिखाई देता है, फिर उसके ऊपर आपको एक येलो कलर का जोन दिखाई देगा, फिर उसके ऊपर आपको जो है ना काफ़ी रेड कलर का पोर्शन दिखाई देगा और इस रेड पोर्शन के ऊपर सबसे ऊपर आपको एक बहुत ही पतला सा ब्लू कलर का पोर्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो ये तीन अलग-अलग कलर्स आपको एक ही फ्लेम में दिखाई देते हैं। सबसे अंदर यहाँ पे काला, फिर उसके ऊपर येलो, फिर उसके ऊपर एकदम डार्क मतलब कि एकदम ब्राइट रेड और फिर उसके ऊपर सबसे ऊपर ब्लू कलर का एक पतला सा पोर्शन दिखाई देता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक फ्लेम के स्ट्रक्चर में तीन जोन्स होते हैं, तीन पार्ट्स होते हैं और तीनों जोन्स का जो कलर है और जो टेम्परेचर है वो अलग-अलग होता है। अब एक-एक करके हम सभी जोन को पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे अंदर वाले जोन की, इनर मोस्ट जोन की, जो कि कैसा होता है, काफ़ी डार्क कलर का होता है और ब्लैक कलर का भी आप उसको बोल सकते हो। Consists of hot unburnt vapours of the combustible material से वैक्स वेपर्स। अभी यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, एक कैंडल की बात कर रहे हैं ना, कैंडल की फ्लेम की हम बात कर रहे हैं। तो कैंडल में हम बोलते हैं कि हमारे पास फ्यूल क्या होता है, फ्यूल होता है वैक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमसे क्या बोला गया कि जो सबसे अंदर वाली लेयर होती है, जो इनर मोस्ट जोन होता है फ्लेम का, उसमें क्या होता है, हॉट अनबर्न्ड यानी कि जिसको अभी जलाया नहीं गया है, vapours of the combustible material यानी कि वैक्स, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आपको ब्लैक कलर का इतना पोर्शन दिखाई दे रहा है, ब्लैक कलर का ये जो आपको पोर्शन दिखाई दे रहा है, इसमें क्या है भाई, ये जो आपके पास कैंडल थी इसमें वैक्स थी, है ना। जब आपने इसकी विक को, बत्ती को जलाया तो जो वैक्स है वो मेल्ट हो गई। मेल्ट होने के बाद कैपिलरी एक्शन से वैक्स के ये जो विक है, जो बत्ती है, इसके ऊपर ही चढ़ गई। ऊपर चढ़ने के बाद हुआ क्या, इस वैक्स का आप बोल सकते हो कि कंबशन हुआ, ठीक है। तो कंबशन के कारण हम बोलते हैं कि बेसिकली वैक्स हीट हुई। हीट होने के कारण क्या होगा, वैक्स अपनी वेपर्स में चेंज हो जाएगी, है ना। तभी तो हमको फ्लेम दिखाई देती है। कंसेप्ट बिल्कुल भी मत भूलना। फ्लेम हमको कब दिखाई देती है, फ्लेम हमको तभी दिखाई देगी जब फ्यूल अपने हीट होने के बाद या अपनी बर्निंग पर अपने गैसेस में, अपनी वेपर्स में कन्वर्ट होगा। तो ये जो पिघली हुई मोम है वो कैपिलरी एक्शन से इस विक के ऊपर आई, बत्ती के ऊपर आई। बत्ती के ऊपर आने पे उसका जो है ना उसकी बर्निंग स्टार्ट हो गई। बर्निंग के कारण हम बोलते हैं कि वैक्स की वेपर्स बन चुकी हैं। अब इस वाले पोर्शन में हम बोलते हैं कि जो वैक्स की वेपर्स हैं वो कैसी हैं, देखो इधर पे क्या लिखा गया है। यहाँ पे बोला गया है कि वो वैक्स की वेपर्स कैसी हैं, अनबर्न्ड है, अभी वो जली नहीं है, वैक्स की वेपर्स बन चुकी है, इसीलिए आपको फ्लेम दिखाई दे रही है। इस फ्लेम का जो इनर मोस्ट जोन है वो ब्लैक क्यों है, क्योंकि जो वैक्स की वेपर्स बनी है ना ये अभी हॉट अनबर्न्ड है, ठीक है। तो the inner most zone of a flame is dark in colour, black colour का। इसमें क्या होता है, hot unburnt vapours of the combustible material. अभी हमारे पास कंबस्टिबल मटेरियल यानी कि फ्यूल क्या है, वैक्स है। तो वैक्स की जो वेपर्स हैं वो अभी जलती नहीं है। इस वाले पोर्शन में हम बोलते हैं कि बिना जली या अनबर्न्ड, अनबर्न्ड की हिंदी क्या होती है, अनबर्न्ड वैक्स वेपर्स प्रेजेंट होती हैं कहाँ, इस वाले पोर्शन में। इसीलिए हम बोलते हैं कि ये जो रीजन है, ये जो इनर मोस्ट रीजन है, ये हमको क्या दिखाई देता है, ब्लैक कलर का दिखाई देता है या ब्राउन कलर का दिखाई देगा, डार्क कलर का बेसिकली आपको यह दिखाई देने वाला है, ठीक है। फिर और ये सबसे कम गर्म होता है, इसका आप बोल सकते हो कि देखो यहाँ पे लिखा गया है ये लीस्ट हॉट होता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि लोग क्या करते हैं, आ, उंगली से, करना नहीं है बता दे रही हूँ मैं, उंगली से जो है ना मोमबत्ती की जो फ्लेम है उसको बुझाने की कोशिश करते हैं। कैसे बुझाने की कोशिश करते हैं, तो जो सबसे ये वाला जो पोर्शन होता है ना नीचे वाला, जहाँ पे हम बोल रहे हैं कि वैक्स वेपर की अनबर्न्ड वैक्स वेपर्स हैं, तो इस वाले पोर्शन को जो है ना वो अपनी फिंगर से दबा देते हैं, फिंगर टिप से दबा देते हैं। तो इससे क्या होता है, मोमबत्ती बुझ जाती है। कभी उनसे बोलना, वैसे तो आप अच्छे बच्चे हो, आप ये स्टैंड कभी परफॉर्म नहीं करोगे, है ना, आप कभी भी फ्लेम के अंदर उंगली नहीं दोगे, ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी नहीं। लेकिन वो लोग जो बेवजह स्टैंड परफॉर्म करते हैं उनसे बोलना कि नीचे नहीं, ऊपर वाली जो पोर्शन है ना उसमें अपनी उंगली फंसाएं, तो पता चलेगा। ऊपर कभी भी जो है ना वो उंगली फंसा करके, उंगली डाल करके मोमबत्ती को नहीं जला सकते। क्यों? क्योंकि ऊपर टेम्परेचर बहुत हाई होता है।
जैसे जैसे आप फ्लेम के आउटर रीजन में जाओगे, आउटर जोन में जाओगे, टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ये वाला जो रीजन होता है होता है जहाँ पे अनबर्न्ड वैक्स वेपर्स होती हैं, तो वहाँ पे हम बोलते हैं कि टेम्परेचर सबसे कम होता है। तो इसीलिए लोग जो है ना वहाँ पे अपनी उंगली लगा करके फ्लेम को बुझा देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है क्योंकि आप लोग अच्छे बच्चे हो। चलो यहाँ पे क्या बोला गया है, the inner most zone is the least hot part of the flame. सबसे कम गर्म वही वाला पार्ट होता है फ्लेम का। In other words, we can also say that the innermost zone or dark zone is the coldest part of the flame. ऐसे बोल दो या ऐसे बोल दो, बात तो वही है कि सबसे ठंडा वाला पोर्शन या सबसे जो आप बोल सकते हो कि जो लीस्ट हॉट पोर्शन है, पार्ट है फ्लेम का, वो कौन सा होता है, इनर मोस्ट वाला, जहाँ पे क्या प्रेजेंट होते हैं, कंबस्टेबल मटेरियल्स के अनबर्न्ड वेपर्स होते हैं। ऑब्वियसली बात है, जो भी कंबस्टेबल मटेरियल है, हमारे पास अभी वैक्स है, केरोसिन भी हो सकता था, है ना, तो इस आप बोल सकते हो कि इस मटेरियल का कंबशन हो चुका है और हम बोलते हैं कि वो जो मटेरियल है वो अपने वेपर्स में कन्वर्ट हो चुका है, इसीलिए आपको फ्लेम दिखाई दे रही है। लेकिन फ्लेम का जो इनर मोस्ट रीजन है जो कि डार्क कलर का है, वो क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि अभी कंबस्टेबल, उसी सेम कंबस्टेबल मटेरियल्स की जो वेपर्स हैं वो कैसी हैं, अनबर्न्ड हैं, वो भी जली नहीं है। तो अनबर्न्ड वेपर्स के कारण वो रीजन क्या दिखाई देता है हमें, ब्लैक कलर का दिखाई देता है, टेम्परेचर सबसे कम होता है यहाँ पे, ठीक है ना, लीस्ट हॉट होता है ये वाला रीजन। नेक्स्ट क्या है, the middle zone. Middle zone के लिए क्या बोल रहे हैं कि it is the brightest and the luminous and luminous light giving. और ये जो मिडिल जोन होता है ना फ्लेम का, इसके लिए हम बोलते हैं कि ये कौन से कलर का होता है। पहली बात तो ये येलो कलर का होता है और हमको पता है कि जो येलो फ्लेम है उसको हम ल्यूमिनस फ्लेम भी कहते हैं क्योंकि उससे हमें रोशनी मिलती है। तो ये काफ़ी ब्राइट होता है, ल्यूमिनस होता है, यानी कि लाइट गिविंग होता है। The fuel vapours burn partially in the middle zone because there is not enough air for burning in this zone. तो बेसिकली इस वाले रीजन में जब हम कैंडल की बत्ती के ऊपर चले तो सबसे पहले आया डार्क जोन। डार्क जोन में हमने बोला कि जो कंबस्टेबल मटेरियल्स हैं उसकी यहाँ पे अनबर्न्ड वेपर्स हैं। अभी हमारे पास कंबस्टेबल मटेरियल सब्सटेंस फ्यूल क्या है, वैक्स है। तो इस वाले जोन में हम बोल रहे हैं कि वैक्स की अनबर्न्ड वेपर्स हैं। फिर हम जैसे जैसे अपने और इस फ्लेम में आगे बढ़े, अपने नेक्स्ट सेशन में आए, नेक्स्ट सेशन किसका है, जोन किसका है, तो आप बोल सकते हो कि वो है मिडिल जोन। मिडिल जोन हम बोलते हैं कि यहाँ पे जो कलर है वो आपको कैसा दिखाई देता है, येलो कलर का दिखाई देता है। मिडिल जोन जो होता है फ्लेम का वो येलो कलर का आपको दिखाई देगा। और ये हम बोलते हैं कि यहाँ पे येलो कलर आपको क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारे वैक्स वेपर्स हैं या जो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस के जो वैक्स हैं उनका यहाँ पे इनकम्प्लीट कंबशन होता है। यहाँ पे तो कंबशन हो ही नहीं रहा है, वैक्स, वैक्स वेपर्स का या जो कंबस्टेबल सब्सटेंसेस के जो वेपर्स हैं उनका यहाँ पे कंबशन हो ही नहीं रहा है। इसको दिमाग में बिठा लेना कि वेपर्स बन चुकी हैं इसलिए फ्लेम दिखाई दे रही है। इस वाले इनर मोस्ट जोन में हम बोल रहे हैं कि वेपर्स का कंबशन नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पे हम अनबर्न्ड यूज कर रहे हैं वर्ड। अनबर्न्ड मतलब क्या कि वो अभी जला नहीं है। तो इस वाले पोर्शन में वैक्स की वेपर्स या फ्यूल की जो वेपर्स हैं वो जली नहीं है। मिडल जोन में आकर के हम बोलते हैं कि वेपर्स जली, फ्यूल की वेपर्स जली, लेकिन उसका जो कंबशन है वो कैसा हुआ, पार्शियल हुआ। पार्शियल क्यों हुआ? क्योंकि इस रीजन में, मिडल रीजन में इनफ ऑक्सीजन या एयर की सप्लाई नहीं है, जिसके कारण फ्यूल की वेपर्स तो जली, वैक्स की वेपर्स तो जली, लेकिन कैसे, पार्शियली जली, कंप्लीट कंबशन नहीं हुआ, इसलिए आपको यहाँ पे येलो फ्लेम दिखाई देती है, येलो पोर्शन दिखाई देता है। याद आया? इसी सेशन में मैंने आपको बताया था कि जो येलो फ्लेम है वो कब दिखाई देती है, जब कंप्लीशन, जब कंबशन कैसा हो, इनकम्प्लीट हो। तो यहाँ पे पार्शियल कंबशन मतलब क्या कि आधा हुआ है कंबशन, आधा मतलब क्या, कंप्लीट तो नहीं हुआ, यानी कि इनकम्प्लीट कंबशन। तो इनकम्प्लीट कंबशन के कारण ही मिडिल जोन आपको येलोइश दिखाई देता है और ये सबसे ब्राइटेस्ट जोन होता है आपकी फ्लेम का। इतना समझ में आया? नेक्स्ट पॉइंट क्या है यहाँ पे, the fuel vapours burned burn partially in the middle zone because there is not enough air for the burning in this zone. फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the partial or incomplete burning of fuel in the middle zone produces carbon particles. These carbon particles become white hot and emit light, है ना। ये हमने पहले भी पढ़ा था कि जब भी इनकम्प्लीट कंबशन होता है फ्यूल का तो कार्बन पार्टिकल्स निकलते हैं और ये कार्बन पार्टिकल्स जो है ना काफ़ी ज़्यादा गर्म होते हैं और इनके ग्लो के कारण ही येलो लाइट मिलती है। तो वो यहाँ पे बात बताई जा रही है। So it is the glow of the hot carbon particles which makes the middle zone of a flame luminous या light giving. These carbon particles then leave the flame as smoke and soot. और ये जो कार्बन पार्टिकल्स होते हैं ये फ्लेम को भाई जले तो है नहीं है, क्योंकि फ्यूल का इनकम्प्लीट कंबशन हुआ और इनकम्प्लीट कंबशन के कार, के कारण ही कार्बन पार्टिकल्स प्रोड्यूस हुए। अब ये कार्बन पार्टिकल्स वहाँ पे बैठे थोड़ी ना रहेंगे, ये वहाँ से चले जाएंगे। कैसे चले जाएंगे? तो स्मोक और सूट के फॉर्म में चले जाएंगे। The middle zone और luminous zone of a flame produces a moderate temperature. यहाँ पे मॉडरेट टेम्परेचर आ जाता है। This zone is the major part of the candle flame. और जितने भी आपको फ्लेम दिखाई दे रही है उसमें मेजर पार्ट कौन सा होता है? मिडिल जोन ही होता है। यानी कि अधिकतर आपको फ्लेम में मिडिल जोन ही दिखाई देता है। जो इनर मोस्ट जोन है या जो आउटर मोस्ट जोन है वो कम होता है। The outer most zone of a flame वो कैसा होता है? ब्लू कलर का होता है। ये नॉन ल्यूमिनस जोन होता है जो कि लाइट प्रोड्यूस नहीं करता है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर हम बोल रहे हैं कि ब्लू कलर यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है फ्लेम का, यानी कि डेफिनेटली यहाँ पे कंप्लीट कंबशन होगा फ्यूल का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लेंटी ऑफ एयर सप्लाई होती है, मतलब सफिशिएंट एयर सप्लाई होती है कि जो फ्यूल की जो वेपर्स हैं उसका कंप्लीटली जो है ना यहाँ पे कंबशन हो पाए। The outer most zone और non luminous zone has the highest temperature in the flame, और यहाँ पे फ्लेम का टेम्परेचर हम बोलते हैं कि सबसे ज़्यादा होता है। In other words the outer most zone और non luminous zone is the hottest part of the flame. The outer most zone of the flame is quite thin as compare to the middle zone. Middle zone से कंपेयर किया जाए तो, अ, जो इसकी जो थिकनेस होती है आउटर मोस्ट जोन की वो काफ़ी ज़्यादा कम होती है। ये जो ब्लैक वाला जो इनर मोस्ट जोन है ना, ये तो आपको फिर भी थोड़ा बहुत दिखाई दे जाएगा, और जो मिडिल जोन है वो तो सबसे ज़्यादा होता है। और सबसे बाहर देखो, सबसे बाहर आपको जो है ना ये ब्लू कलर की आपको एक पतली सी, अ, आप बोल सकते हो कि स्ट्रिप दिखाई देती है ये, ठीक है। और ये क्या है, ये हम बोलते हैं कि नॉन ल्यूमिनस जोन है आपकी फ्लेम का। क्यों नॉन ल्यूमिनस बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे कोई लाइट प्रोड्यूस नहीं होती है। क्यों लाइट नहीं हो रही? क्योंकि यहाँ पे ब्लू फ्लेम जल रही है। ब्लू फ्लेम क्यों जल रही है? क्योंकि यहाँ पे फ्यूल का कंप्लीट कंबशन हुआ है, क्योंकि यहाँ पे, अ, sufficient oxygen supply, air supply आ रही थी फ्यूल के पास। उसके अंदर हम बोल रहे हैं कि मिडिल जोन है, और हाँ आउटर मोस्ट जोन में हम बोलते हैं कि टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है। मिडिल जोन में हम बोल रहे हैं कि टेम्परेचर मॉडरेट लेवल का होता है। और ये येलो कलर की क्यों है, इसको हम ल्यूमिनस पार्ट क्यों बोल रहे हैं फ्लेम का? क्योंकि इससे हमें रोशनी मिलती है, फ्लेम से हमें रोशनी मिलती है। क्यों मिल रही है? क्योंकि इस वाले रीजन में जो, अ, फ्यूल की जो वेपर्स हैं उनका पार्शियल कंबशन होता है। पार्शियल क्यों हो रहा है? क्योंकि सफिशिएंट ऑक्सीजन सप्लाई नहीं है। तो इस पार्शियल कंबशन के कारण हम बोलते हैं कि कुछ कार्बन पार्टिकल्स प्रोड्यूस हो जाते हैं, और ये कार्बन पार्टिकल्स हम बोलते हैं कि काफ़ी गर्म होते हैं, और इन हॉट अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स के ग्लो के कारण ही जो फ्लेम है आपको येलो कलर की दिखाई देती है, ठीक है। तो पार्शियल कंबशन या इनकम्प्लीट कंबशन आप याद रखिएगा, क्योंकि सफिशिएंट ऑक्सीजन सप्लाई नहीं है इसलिए, अ, फ्यूल की वेपर्स का पूरा का पूरा कंबशन नहीं हो पा रहा है। टेम्परेचर यहाँ पे मॉडरेट रीजन का होता है और फ्लेम का सबसे ज़्यादा पोर्शन हम बोलते हैं कि यही वाला होता है, मिडिल जोन ही होता है। सबसे नीचे आता है इनर मोस्ट जोन, जहाँ पे हम बोलते हैं कि, अ, जो फ्यूल के जो वेपर्स हैं, अ, वो अनबर्न्ड होती है, यानी कि अभी तक इनका कंबशन हुआ ही नहीं है। सबसे ऊपर होगा ब्लू फ्लेम में, येलो वाले फ्लेम में, येलो वाले पोर्शन में हम बोलते हैं कि कंबशन आधा होगा, और सबसे अंदर वाले जोन में हम बोलते हैं कि कंबशन होगा ही नहीं फ्यूल की वेपर्स का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन सप्लाई हो ही नहीं रही है, इसीलिए ये जो रीजन है वो ब्लैक कलर का दिखाई देता है और लीस्ट हॉट होता है। और याद रखिएगा ये जो येलो वाला पोर्शन है, मिडिल जोन है, इसमें जो कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, हॉट अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स, ये फिर सूट के साथ जो है ऊ-, ऊपर उड़ जाते हैं, चले जाते हैं फ्लेम से। अब इस सेशन का लास्ट पार्ट एक ये वाला बचा है कि the kerosene oil lamp produces a flame exactly similar to the candle flame consisting of the same three zones. Can, uh, जो हमारा केरोसिन लैम्प होता है उसमें जो आपको फ्लेम दिखाई देती है वो फ्लेम भी एग्जैक्टली ऐसे ही प्रोड्यूस होती है और उस फ्लेम में भी एग्जैक्टली ऐसे ही तीन जोन्स होते हैं, आउटर, मिडिल और इनर। जो गोल्डस्मिथ होते हैं यानी कि सुनार, वो क्या करते हैं, blow air with a blow pipe to intensify a kerosene lamp flame for melting and moulding the pieces of gold and silver into desirable shapes to bake jewellery. ठीक है, और गोल्डस्मिथ क्या करते हैं, सुनार एक ब्लो पाइप से उस फ्लेम को जो है ना, केरोसिन लैम्प की फ्लेम को फूकते हैं ताकि वो जो फ्लेम है वो इंटेंसिफाई हो जाए। इंटेंसिफाई होने के कारण क्या होगा, उस फ्लेम के पास आप कोई भी गोल्ड या सिल्वर का you know piece रखोगे तो वो मेल्ट हो जाएगा, और अगर वो मेल्ट हो जाएगा हीट से तो फिर आप उसको मोल्ड कर सकते हो। फिर when air is blown through blow pipe into the flame, it helps in the combustion of unburned fuels and hence makes the flame hotter. हम क्यों बोल रहे हैं कि गोल्डस्मिथ क्यों फूक रहा है बेवजह उसको ब्लो पाइप से, क्योंकि जब वो ब्लो पाइप से फूकता है ना तो बेसिकली कर क्या रहा है, वो एयर सप्लाई कर रहा है, और इस एयर के कारण जो भी अनबर्न्ड फ्यूल होगा उसका भी कंबशन स्टार्ट हो जाएगा, और अगर कंबशन हो गया तो फ्लेम क्या हो जाएगी, और गर्म हो जाएगी। आप खुद देखो कि ये वाला जो वो वाला रीजन फ्लेम का जहाँ पे फ्यूल का प्रॉपर कंबशन हो रहा है, कंप्लीट कंबशन हो रहा है, वो कौन सा वाला है, आउटर जोन वाला। उसका कलर क्या है, ब्लू कलर का, और ये वाला जोन कैसा है, सबसे ज़्यादा गर्म है। तो गोल्डस्मिथ करते क्या है कि इस फ्लेम के ऊपर जो है ब्लो पाइप से फूकते हैं, यानी कि एयर सप्लाई करते हैं, ताकि इस फ्लेम के अंदर जितना भी अनबर्न फ्यूल वेपर्स वगैरह हैं, वेपर्स हैं, वो सबकी सब क्या हो जाए, जल जाए, उसका कंबशन हो जाए, और इनके कंबशन से हम बोलते हैं कि ज़्यादा टेम्परेचर प्रोड्यूस हो जाएगा, तो फ्लेम और गर्म हो जाएगी। तो ये कहानी थी किस। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के चैप्टर combustion and flame का एक लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, and that is burning of fuels lead to harmful products. Previous sessions में हमने बात करी थी फ्यूल्स के ऊपर, देखा था कि फ्यूल्स क्या होते हैं, फ्यूल एफिशिएंसी क्या होती है और एक आइडियल फ्यूल क्या होता है। अब मुद्दा यह है कि जब भी हम किसी फ्यूल को जलाते हैं, उसका कंबशन कराते हैं, तो कुछ हार्मफुल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस होते हैं। तो इन्हीं हार्मफुल सब्सटेंसेस के ऊपर हम डिस्कशन कर लेते हैं आज के हमारे इस सेशन में। तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन। अब क्या लिखा गया है यहाँ पे कि the burning of fuels produces harmful products which pollute the air around us. जब भी हम फ्यूल्स को जलाते हैं तो कुछ हार्मफुल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं जो कि हमारे सराउंडिंग एयर को पल्यूट करते हैं। So increasing use of fuels has harmful effects on the environment. अब जिस रेट से, जिस रेट पे आज के टाइम पे हम फ्यूल्स को यूज़ कर रहे हैं, तो ये जो बढ़ता हुआ यूज़ है ना फ्यूल्स का, ये कर क्या रहा है, आ, कई सारे हार्मफुल इफेक्ट्स जो है ना सप्लाई कर रहा है, प्रोवाइड कर रहा है हमारे एनवायरनमेंट को।
The important harmful effects produced by the burning of fuels are as follows. अब फाइनली हम डिस्कस करते हैं उन हार्मफुल इफेक्ट्स को जो कि फ्यूल्स की बर्निंग के कारण प्रोड्यूस होते हैं। The burning of fuels like wood, coal and petroleum products जैसे कि kerosene, petrol, diesel etcetera release unburned carbon particles in the air. जब भी हम लकड़ी, कोयला या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जिसमें कि पेट्रोल, डीजल, केरोसिन वगैरह आते हैं, जब इनको हम जलाते हैं तो अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स एयर में रिलीज हो जाते हैं। ये जो फाइन कार्बन पार्टिकल्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस पॉल्यूटेंट है। पॉल्यूटेंट मतलब क्या? एक ऐसा सब्सटेंस जो कि पॉल्यूशन कॉज करता है। बेसिकली ये जो पॉल्यूटेंट है ना, ये एक अनडिजायरेबल चेंज लेकर के आ जाता है। अ, जैसे कि हम अभी एयर पोल्यूशन की बात कर रहे हैं ना, तो एक एयर पोल्यूटेंट क्या होगा? एक ऐसा सब्सटेंस जो कि हमारी एयर में एक अनडिजायरेबल चेंज लेकर के आ रहा है उसकी क्वालिटी में, जिसके कारण एयर की जो क्वालिटी है वो डिटोरिएट हो रही है। और अगर एयर की क्वालिटी डिटोरिएट हो रही है, इसका मतलब क्या कि वहाँ पे एयर का पोल्यूशन हो रहा है। ठीक है, तो पॉल्यूटेंट हम बोलते हैं कि कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि एक अनडिजायरेबल फिजिकल या केमिकल चेंज लेकर के आता है किसी भी सब्सटेंस में, एयर में, पानी में या सॉइल में, जिसके कारण क्वालिटी डिटोरिएट हो जाती है, जिसके कारण पोल्यूशन हो जाता है। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जब भी हम फ्यूल्स जैसे कि कोयला हो गया, लकड़ी हो गई या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, इनको जब हम जलाते हैं तो अनबर्न कार्बन पार्टिकल्स जो है एयर में रिलीज होते हैं। और ये जो फाइन अनबर्न कार्बन पार्टिकल्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस पॉल्यूटेंट्स हैं। ये बेसिकली रेस्पिरेटरी डिसीजेस, भाई हवा में आ गए हैं। अब जब हम आ, हम सबको पता है कि हमारे लिए ब्रीदिंग की प्रोसेस कितनी ज़्यादा ज़रूरी होती है, है ना। ऐसा नहीं है कि आज के टाइम पे हम बोल रहे हैं कि भाई एयर काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड है, काफ़ी ज़्यादा एयर पोल्यूशन हो रहा है, तो आज से हम ब्रीदिंग की प्रोसेस करेंगे ही नहीं। ऐसा नहीं होता है। हर समय हमारे लिए ब्रीदिंग की प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, हमें करनी ही पड़ती है, चाहे हम चाहें या ना चाहें। ठीक है, तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ये जो फाइन कार्बन पार्टिकल्स हैं ये क्या बन जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा डेंजरस, खतरनाक पॉल्यूटेंट बन जाते हैं। ये होते कहाँ हैं, तो हमारे सराउंडिंग एयर में। तो होगा क्या, जब हम रेस्पिरेशन करेंगे, ब्रीदिंग करेंगे और जब हम इनहेल करेंगे तो इनहेल करते टाइम इन्हीं डेंजरस कार्बन पार्टिकल्स को हम इनहेल कर लेंगे। ये कार्बन पार्टिकल्स हवा से, हम तो इनहेल कर रहे थे ऑक्सीजन को, लेकिन ऑक्सीजन के साथ साथ ये कार्बन पार्टिकल्स भी आ गए। और जब ये कार्बन पार्टिकल्स हमारे अंदर जाएंगे, कहाँ जाएंगे, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाएंगे, तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के डिसीजेस कॉज करेंगे, इन्फेक्शंस कॉज करेंगे। क्योंकि भैया ये तो आप बोल सकते हो ना कि ये पॉल्यूटेंट है, ये हमारे लिए कोई अच्छी बात नहीं है जो हम इसको अपनी बॉडी के अंदर ले रहे हैं। ये तो बेवजह ऑक्सीजन के साथ जाकर के घुस आए हैं। क्यों? क्योंकि ये काफ़ी फाइन होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं ये, कि ऑक्सीजन के साथ हमारी बॉडी में ही एंटर कर जाते हैं और हमको पता भी नहीं चलता कि हमने कार्बन पार्टिकल्स को इनहेल किया है।
और फिर ये जाकर के रेस्पिरेटरी डिसीजेज जैसे कि अस्थमा वगैरह कॉज करते हैं। आजकल आप देख सकते हो कि छोटे-छोटे बच्चों में भी अस्थमा होता है, वो वाले बच्चे स्पेशली जो कि मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं। क्यों? क्योंकि मेट्रो सिटीज़ में पॉल्यूशन बहुत होता है, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ चलती हैं, फैक्ट्रीज चलती हैं, उनसे इंडस्ट्रियल एग्जॉस्ट निकलता है, गाड़ियाँ वगैरह वहाँ पे बहुत चलती हैं, ऑटोमोबाइल का एग्जॉस्ट होता है। तो स्पेशली मेट्रो सिटीज़ की जो एयर है वो काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड होती है, उसमें काफ़ी ज़्यादा ऐसे माइक्रो पार्टिकल्स, कार्बन पार्टिकल्स होते हैं। चलिए फिर इसके बाद में incomplete combustion of fuels. Incomplete combustion मतलब क्या? जब हम सबको पता है कि फ्यूल्स के कंबशन के लिए कंबशन का सपोर्टर यानी कि ऑक्सीजन या एयर की रिक्वायरमेंट होती है। अब जब सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है फ्यूल तक तो उसका जो कंबशन है वो कंप्लीट नहीं हो पाता है, उसी को हम कहते हैं इनकम्प्लीट कंबशन। क्यों हो रहा है? Due to insufficient air. तो जब भी फ्यूल्स का इनकम्प्लीट कंबशन होता है, बहुत ही ज़्यादा पॉइजनस गैसेस जैसे कि कार्बन मोनोक्साइड वगैरह प्रोड्यूस हो जाती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड तो सुना था, पर अब हम सुन रहे हैं क्या? Carbon monoxide. अगर भाई सीधी सी बात है, फ्यूल्स का अगर प्रॉपर कंबशन नहीं हुआ, कंप्लीट कंबशन नहीं हुआ, तो पॉइजनस गैसेज, पॉइजनस गैसेस जैसे कि कार्बन मोनोक्साइड प्रोड्यूस हो गई। अब सवाल ये है कि ये कार्बन मोनोक्साइड जाएगी कहाँ? तो जैसे कि वो अनबर्न कार्बन पार्टिकल्स एयर में फैल गए थे, वैसे ही ये poisonous gas carbon monoxide gas कहाँ जाएगी? हमारी एयर में आ जाएगी। और जब हम एयर को इनहेल करेंगे ऑक्सीजन को अंदर लेने के लिए, तो ऑक्सीजन के साथ साथ ये कार्बन डाइऑक्साइड भी हम इनहेल कर लेंगे। We should never sleep in a room with closed door and window and having a coal fire burning inside. कई बार आपने देखा होगा कि ठंड के मौसम में you know काफ़ी ठंड होती है घरों में या बाहर, तो लोग क्या करते हैं, अपने घर में कोयले को जला देते हैं, है ना। कोयले को जलाने के बाद और हर घर के जो है ना खिड़की दरवाजे वगैरह सब बंद कर लेते हैं और सो जाते हैं। कई सारे ऐसे एक्सीडेंट्स जो है ना, अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट्स आपने हो सकता है न्यूज़पेपर में भी देखे हों या टीवी चैनल्स पे भी देखे हों कि एक पूरी की पूरी फैमिली जो है ना आ, उनकी डेथ हो गई। कैसे डेथ हो गई? ओवरनाइट, कि बहुत ठंड थी और ठंड से बचने के लिए उनने जो है ना अपने घर के अंदर, कमरे के अंदर लकड़ी या कोयला जला लिया और जलाने के बाद में सारे खिड़की दरवाजे जो है पैक कर लिए ताकि ठंडी हवा बाहर से अंदर ना आ पाए। तो हुआ क्या, कोयला या लकड़ी को जलाने पर ये जो कार्बन मोनोक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई थी, ये कार्बन मोनोक्साइड गैस जो है रूम के बाहर जा ही नहीं पाई और रूम के अंदर ही रही। और जब तक लकड़ी जली, जब तक कोयला जला, तब तक कार्बन मोनोक्साइड प्रोड्यूस होती गई, होती गई, होती गई, जिसके कारण हम बोलते हैं कि पूरे कमरे में कार्बन मोनोक्साइड गैस भर गई। और इसी कार्बन मोनोक्साइड गैस को जो उस कमरे में लोग सो रहे हैं उनने इनहेल कर लिया। सोते सोते वो कार्बन मोनोक्साइड को लेते गए, लेते गए और अल्टीमेटली उनकी डेथ हो गई। तो एक रात में ही पूरा का पूरे परिवार जो है उसकी डेथ हो जाती है। तो इसलिए बोला जाता है कि ठंड हो गर्मी हो, अगर ठंड में आप you know कोयला या लकड़ी को जला करके अपने घर को गर्म कर रहे हो तो मेक श्योर कि आपका जो रूम है वो वेंटिलेटेड हो, कि कोयले और लकड़ी से जो भी हीट या जो भी हार्मफुल पॉइजनस गैसेस प्रोड्यूस हो रही हैं वो गैसेस जो हैं बाहर चली जाएं। ठीक है, अगर वो कमरे के अंदर लिमिट हो गई तो उनको इनहेल कौन करेगा, हम ही करेंगे, और हमारे लिए वो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो सकते हैं। So we should never sleep in a room with closed door and window and having a coal fire burning inside. This is because when coal burns in an insufficient supply, अच्छा अगर हम एक बंद कमरे में लकड़ी या कोयले को जला रहे हैं तो माना कि कोयले और लकड़ी से जो आ, के जलने पर जो गैसेस निकल रही हैं वो गैसेस बाहर नहीं जा पाएंगी, वो अंदर ही रहेंगी। एट द सेम टाइम अगर आप रूम को बंद कर लोगे तो कोल और लकड़ी को जलने के लिए जो सफिशिएंट एयर सप्लाई है वो भी तो आप आने से रोक रहे हो ना। तो होगा क्या, बंद कमरे में आपने लकड़ी और कोयले को जलाया तो जितनी ऑक्सीजन सप्लाई चाहिए थी, जो जितनी एयर सप्लाई चाहिए थी लकड़ी और कोयले को जलने के लिए, उतनी आपने दी नहीं, क्योंकि आपने घर के सारे खिड़की दरवाजे बंद कर लिए। फिर हुआ क्या कि इनकम्प्लीट कंबशन हुआ, क्योंकि देखो ना पहली लाइन ही हमने यही लिखी है कि अगर सफिशिएंट एयर सप्लाई नहीं होगी तो फ्यूल्स का इनकम्प्लीट कंबशन होगा, और जब इनकम्प्लीट कंबशन होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस रिलीज होती है। तो घर के सारे खिड़की दरवाजे बंद करने पर आपने लकड़ी और कोयले को जलाया ताकि सफिशिएंट एयर सप्लाई जो है ना कोल और आ, लकड़ी तो नहीं पहुंची, नहीं पहुंची तो उनका इनकम्प्लीट कंबशन हुआ। इनकम्प्लीट कंबशन के कारण मोनो, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है रिलीज हुई। अब क्योंकि खिड़की दरवाजे घर के सारे बंद थे तो ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये बाहर नहीं निकल पाई, और बाहर नहीं निकली तो कहाँ रही, हमारे कमरे में ही। कमरे में रही मतलब क्या, जो उस कमरे में लोग थे उन्होंने उसे इनहेल कर लिया और करते गए करते गए करते गए और अल्टीमेटली डेथ ही हो गई। This is because when coal burns in an insufficient supply of air in the room due to closed door and windows, then a lot of carbon monoxide gas is produced. When the person sleeping in this room breathe in poisonous carbon monoxide gas, they may all die. ठीक है, चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है कि burning of fuels releases carbon dioxide into air in the environment. तो increased percentage of carbon dioxide in air is causing global warming. भाई सीधी सी बात है, हम हमेशा से पढ़ते हैं कि air is a mixture of gases, air में कई तरह की गैसेस प्रेजेंट होती हैं, लेकिन आ, ये जो गैसेस प्रेजेंट है ना एयर में, ये अपने एक फिक्स्ड रेशियो में या एक फिक्स्ड प्रपोर्शन में या एक फिक्स्ड परसेंटेज में प्रेजेंट होती हैं। अगर ज़रूरत से ज़्यादा, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताती हूँ कि एयर में जो भी हमारी एयर है उसमें अगर 1.5% कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रेजेंट है तो ये जो हवा है ना ये अभी ठीक है, लेकिन हम कर क्या रहे हैं, इतना ज़्यादा फ्यूल्स को हम यूज़ कर रहे हैं और इन फ्यूल्स को यूज़ करने के कारण इतनी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही है कि ये पूरी की पूरी कार्बन डाइऑक्साइड गैस कहाँ आ रही है, ये गैस आके मिल रही है एयर में। एयर में ऑलरेडी आप बोल सकते हो कि 1.5% कार्बन डाइऑक्साइड गैस थी और इतनी कार्बन डाइऑक्साइड गैस हमारी एयर को जो है ना पॉल्यूट नहीं कर रही थी, लेकिन हमने क्या किया, फ्यूल्स को यूज़ करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस का फॉर्मेशन करवाया और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस अल्टीमेटली जाती कहाँ है, एयर में ही जाती है और एयर में जाने के बाद इस 1.5 के परसेंटेज को और बढ़ा देती है। यानी कि यहाँ पे हुआ क्या, एयर का जो कॉम्पोजिशन है वो बिगड़ा कि नहीं बिगड़ा? अगर एयर का कॉम्पोजिशन बिगड़ गया इसका मतलब क्या कि एयर की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज में कुछ चेंज आ जाएंगे जिसके कारण एयर की क्वालिटी डिटोरिएट होगी और अगर डिटोरिएट हो गई इसका मतलब क्या, एयर पोल्यूशन। आप सभी सोचो, हम केक बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं? केक में ना जो भी हम इंग्रेडिएंट्स लेते हैं उनका मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि अगर एक कप हमने मैदा लिया है तो एक कप हमें शक्कर भी लेनी पड़ेगी, है ना। बेकिंग पाउडर हमको एक टीस्पून लेना पड़ेगा, बेकिंग सोडा हमको आधा टीस्पून लेना पड़ेगा। अगर कभी किसी भी इंग्रेडिएंट की जो क्वांटिटी है वो ऊपर नीचे हो गई तो कॉम्पोजिशन बिगड़ जाता है केक का, और अगर केक का कॉम्पोजिशन बिगड़ा तो केक की क्वालिटी हो गई खराब। भले ही आपने उसको कितनी भी मेहनत से क्यों ना बनाया हो, लेकिन अगर कॉम्पोजिशन बिगड़ गया, रेशियो बिगड़ गया चीज़ों का, तो उसकी क्वालिटी हो जाती है ख़राब। यहाँ भी तो यही हो रहा है कि एयर में बहुत सारी गैसेस होती हैं और उन सभी गैसेस का जो आप बोल सकते हो कि जो परसेंटेज है ना वो फिक्स्ड होता है, लेकिन क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण फ्यूल्स की इतनी ज़्यादा बर्निंग हो रही है कि इस बर्निंग के कारण कार्बन डाइऑक्साइड कुछ ज़्यादा ही प्रोड्यूस हो रही है और ये पूरी की पूरी CO2 जाती कहाँ है, ये एयर में जा रही है। एयर में जाने के कारण जो उसका फिक्स्ड परसेंटेज है ना, ये परसेंटेज अब बिगड़ रहा है, ये परसेंटेज अब इंक्रीज हो रहा है, जिसके कारण एयर का जो कॉम्पोजिशन है वो डिस्टर्ब हुआ और जिसके कारण एयर की क्वालिटी डिटोरिएट हुई और इसलिए एयर क्या हो गई, पॉल्यूट हो गई। Increased percentage of carbon dioxide in air global warming cause कर रही है, यानी कि बेवजह हमारे ग्लोब का, पूरे ग्लोब का जो टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है। इसीलिए तो हमारे जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि पहले के ज़माने में इतना टेम्परेचर नहीं हुआ हो, होता था, लेकिन ये जो हार्मफुल गैसेस निकल रही हैं ना, ये सभी के सभी हार्मफुल गैसेस ना सिर्फ हमारी एयर को पोल्यूट कर रही हैं बल्कि हमारे ग्लोब का जो टेम्परेचर है उसको बढ़ा रही हैं, जिसके कारण हमारे ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। This happens as follows. Carbon dioxide gas in the air traps sun's heat rays by producing greenhouse effect. ये बेसिकली जो इंक्रीज कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ये एयर में गई, एयर में जाने के बाद सन से आ रही जो सोलर हीट है उसको जाकर के ये ट्रैप कर लेती है। अभी अभी मैंने बोला कि इंक्रीज्ड CO2 के कारण ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, यानी कि हमारे ग्लोब का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। सवाल ये है कि ग्लोब का टेम्परेचर कैसे इंक्रीज हो रहा है, तो ये बढ़ी हुई कार्बन डाइऑक्साइड गैस जब एयर में जाएगी तो एयर में जाने के बाद सन से निकलने वाली जो हीट है ना उसको ट्रैप कर लेगी, और ट्रैप करने के कारण पूरे अर्थ का जो आप बोल सकते हो कि टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि भाई सन से जो हीट निकलती है ना उसमें बहुत टेम्परेचर होता है, लेकिन बेवजह कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या कर रही है, ज़रूरत से ज़्यादा ही हीट को, सोलर हीट को ट्रैप कर रही है, जिसके कारण अर्थ के एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ रहा है। Due to this the rise due to due to rise in the temperature of the atmosphere, the ice in the polar regions, यानी कि वही हमारे glaciers, will melt very fast, producing a lot of water. हम सबको पता है कि जो समुद्र का जो पानी होता है, ओशन वाटर वगैरह, वो पीने लायक नहीं होता है, लेकिन आपने सुना होगा कि ओशन वाटर का जो लेवल है वो बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं। बर्फ़ मेल्ट होने के बाद पानी बनती है। ये पानी कहाँ जा रहा है? ये पानी जा रहा है ओशन वाटर में, तो पानी का लेवल, ओशन वाटर का जो लेवल है वो बढ़ रहा है। This water may cause a rise in the sea level leading to floods in the coastal areas. और वो वाले बेसिकली जो कोस्टल एरियाज जो होते हैं वहाँ पे बाढ़ का खतरा बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है रिस्क? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, पानी का जो लेवल है वो ऊपर उठ रहा है, तो पानी ऊपर उठेगा तो आसपास के इलाकों में तो फैलेगा ही, यानी कि कोस्टल एरियाज में जो रहने वाले लोग हैं वहाँ पे फ्लड्स के बहुत ज़्यादा, बाढ़ के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। The low-lying coastal areas may be completely submerged under water, leading to the loss of the life and property. और वो वाले कोस्टल एरियाज जो कि बिल्कुल you know नीचे की तरफ आते हैं वो तो पूरे के पूरे पानी में डूब जाएंगे, जिसके कारण प्रॉपर्टी और जान का लॉस होता है। Burning of coal, petrol and diesel produces sulfur dioxide gas which goes into the air. Petrol, diesel, कोयला जलेगा तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस भी रिलीज होगी। अभी तक हमने तीन गैसेस पढ़ ली हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और ये तीसरी आ गई कौन सी, सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड हम बोलते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सफोकेटिंग होती है और कोरोसिव गैस होती है, यानी कि कोरोजन कॉज करती है। It may damage our lungs, lungs में चली गई तो लंग्स को ही खराब कर देगी। The burning of petrol and diesel in the engines of the vehicles also releases nitrogen oxides into the air. कौन कौन सी गैसेस पढ़ ली अभी तक? कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। फ्यूल्स का अगर इनकम्प्लीट कंबशन हुआ तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकल जाएगी, सल्फर डाइऑक्साइड। और अभी यहाँ पे कौन सी गैस की बात हो रही है कि जब आप पेट्रोल और डीजल को जलाते हो गाड़ियों के इंजन में तो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स भी प्रोड्यूस होते हैं। Sulphur dioxide and nitrogen dioxide या nitrogen oxides produced by the burning of fossil fuels dissolve in the rain water and form acids. आपने देखा होगा कि हमारे जो मॉन्यूमेंट्स, स्पेशली हमारा जो ताजमहल है वो तो पूरा मार्बल का बना हुआ है। आपने देखा हो कि अब वो काला पड़ता जा रहा है। काला क्यों पड़ रहा है? क्योंकि जिस सिटी में वो है, आगरा सिटी में, वहाँ पे पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। और इस पोल्यूशन के कारण होता क्या है कि भाई गाड़ियाँ हैं, गाड़ियों से तो हम बोलते हैं कि पेट्रोल से चलेंगी और डीजल से चलेंगी, तो उन गाड़ियों में पेट्रोल और डीजल का कंबशन होता है, जिसके कारण सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स जो है ना रिलीज होते हैं। ये सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं क्या, सब गैसेज हैं, सब एयर में जाकर के मिक्स हो जाएंगी। अब होती है बारिश, ठीक है, बारिश में हम बोलते हैं कि ये सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ना गैसेज, वो मिक्स हो जाती हैं। और जब बारिश का पानी नीचे आता है तो बारिश के पानी के साथ खुद भी नीचे आ जाती हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, ताजमहल को आप कवर करके तो रखोगे नहीं, है ना, वो तो एक्सपोज होगा एयर, रेन वाटर में। तो जब बारिश का पानी आएगा तो उस बारिश के पानी में ये सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स डिसॉल्व होंगे, और जब बारिश का पानी उन पर पड़ेगा ना तो ये दोनों के दोनों, अ, जो मार्बल है ना उसका कोरोजन कॉज कर देंगे, और इसीलिए ताजमहल जो है काला काला दिखाई देने लगा है आजकल। The rain water containing acids is called acid rain, और जब ये दोनों जाकर के पानी में मिल जाती हैं रेन वाटर में तो उसको हम कहते हैं acid rain. Acid rain is very harmful for forest, aquatic animals and buildings. अब ये बात हुई किसकी, फ्यूल्स को जलाने की, काफ़ी पोल्यूशन हो रहा है। अब कोई ना कोई सोल्यूशन भी तो होना चाहिए। तो सोल्यूशन क्या है हमारे पास, हमारे रेस्क्यू के लिए कौन आया है, CNG। The use of petrol and diesels as fuels in automobiles और vehicles is being replaced by CNG, यानी कि compressed natural gas. This is because when CNG burns, it produces very small amount of harmful products. आज के टाइम पे CNG driven automobiles आने लगे हैं। क्यों आने लगे हैं? क्योंकि CNG एक बेटर ऑप्शन है। क्योंकि ऐसा नहीं कि जब CNG जलती है तो कोई भी हार्मफुल गैसेस ये प्रोड्यूस नहीं करती है, प्रोड्यूस करती है, लेकिन क्वांटिटी काफ़ी कम होती है। CNG, इसको हम एक क्लीन फ्यूल बोलते हैं क्योंकि ये किसी, अ, धुएं के बिना जो है ये जलती है। Since the burning of CNG, भाई अगर आप लकड़ी को जलाओगे, कोयले को जलाओगे, इतना तेज़ धुआं निकलता है कि पूछो नहीं, बहुत सफोकेटिंग होता है। लेकिन थैंकफुली, अ, CNG को जलाते हो तो एज सच कोई भी स्मोक प्रोड्यूस नहीं होता है, इसलिए इसको हम एक क्लीन फ्यूल बोलते हैं। Since the burning of CNG produces much less harmful products and smoke, therefore the use of CNG as fuel in automobiles has reduced air pollution in our cities. People still use wood as a fuel due to its low cost and easy availability. The burning of wood as a fuel has, however, many disadvantages. तो बेसिकली यहाँ पे हमसे बोला गया था कि, अ, CNG एक बेटर ऑप्शन है कि हम गाड़ियों में जो है ना आज के टाइम पे CNG use करें rather than using, uh, petrol and diesel, क्योंकि क्लीन फ्यूल है, कोई धुआं नहीं निकलता है। पॉइजनस गैसेस अगर प्रोड्यूस हो भी रही हैं लेकिन उनकी क्वांटिटी काफ़ी कम हो रही है। लेकिन आज के टाइम पे फिर भी लोग लकड़ी को ही जलाते हैं। क्यों? क्योंकि वो सस्ती पड़ती है, ईजिली अवेलेबल होती है। The burning of wood as a fuel has however many disadvantages, काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी होते हैं। Some of the disadvantages of burning wood as a fuel are as follows. The burning of wood produces a lot of smoke which is very harmful for human beings. बहुत धुआं निकलता है तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा वो सफोकेटिंग होता है। स्मोक से रेस्पिरेटरी डिसीजेज होते हैं।
अब प्लस हम बोलते हैं कि trees provide us with many useful substances. When trees are cut down to obtain wood for use, uh, as fuel, then all the useful substances which can be obtained from the trees are lost. पेड़ पौधे हमको कई सारी अच्छी अच्छी चीज़ें देते हैं। अब उनको अगर आप लकड़ी की, अ, लालच में काट दोगे तो वो सभी सब्सटेंसेस की जो अ, सप्लाई है वो टूट जाएगी। The cutting down of trees to obtain fuel wood leads to deforestation, which is very harmful to the for the environment. Obviously बात है, पेड़ काटोगे तो डिफॉरेस्टेशन तो होगा और डिफॉरेस्टेशन होगा तो एनवायरनमेंट पे एक हार्मफुल इम्पैक्ट तो पड़ेगा ही। Wood has now been replaced by coal and other fuels such as LPG. लकड़ी को आज के डे-, डेट में रिप्लेस कर दिया किसने? कोयले ने और एलपीजी ने। एलपीजी हम बोलते हैं कि एक बेटर डोमेस्टिक फ्यूल है एज कंपेयर टू वुड। आपने देखा होगा कि आज के टाइम पे हमारे लिए खाना बनाना कितना आसान होता है। बस हमको गैस स्टोव का हमें नॉब ऑन करना होता है, बर्नर से गैस निकलती है और लाइटर से हमें एक स्पार्क जनरेट करनी होती है और उस छोटी सी चिंगारी से एलपीजी जलने लगती है ब्लू फ्लेम के साथ। लेकिन पहले के ज़माने में चूल्हे पे लकड़ी जलाते जाओ, वो जलती नहीं थी। क्यों? क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता था। ज़्यादा हीट सप्लाई करोगे तब जाकर के लकड़ी जलेगी, ऊपर से अगर वो भी गीली हुई फिर तो भैया मुसीबत ही मुसीबत है। तो एलपीजी का हम बोलते हैं कि उसको यूज़ करना थोड़ा सा हमारे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट है, ट्रांसपोर्ट करना आसान है, हैंडल करना आसान है कि आपको बस एक गैस सिलेंडर चाहिए होता है, उसमें एलपीजी गैस भरी होती है। तो एलपीजी की प्लस हम बोलते हैं कि इसकी कैलोरीफिक वैल्यू भी ज़्यादा होती है। प्रीवियस सेशन में जब हमने फ्यूल की एफिशिएंसी की बात करी थी तो वहाँ पे हमने देखा था कि एलपीजी की जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो ज़्यादा अच्छी होती है, इसका मतलब एलपीजी ज़्यादा एफिशिएंट फ्यूल है as compare to wood. So it produces much more heat on burning than an equal mass of wood. अगर आप सेम सेम क्वांटिटी की लकड़ी और एलपीजी जलाओगे तो एलपीजी को जलाने से ज़्यादा हीट एनर्जी निकलेगी एज कंपेयर टू लकड़ी। LPG burns without any smoke. भाई जब आप अपने घर में खाना बनाते हो एलपीजी से तो क्या कोई धुआँ उठता है क्या? आपको ऐसा लगता है कि अरे बहुत धुआँ निकल रहा है, हम तो आज खाना बना ही नहीं सकते हैं? ऐसा नहीं होता है ना। लेकिन जब आप लकड़ी को जलाते हो काफ़ी ज़्यादा स्मोक निकलती है। एलपीजी जब बर्न करती है तो अपने पीछे कोई भी सॉलिड रेसिड्यू वो छोड़ के नहीं जाती है, और अगर आप लकड़ी को जलाओगे तो भाई राख तो बनेगी ही बनेगी। तो देखा जाए तो एलपीजी को यूज़ करना ओवर, अ, लकड़ी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। आज के टाइम पे जितना हो सके लकड़ी का यूज़ कम ही करना चाहिए एज अ फ्यूल, क्योंकि नहीं तो फिर जो आपने एडवांटेजेस देखे हैं, जो आपने पॉल्यूशन देखा है, वो तो होकर के ही रहेगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही, और इसी सेशन के साथ में हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट, इन द सेंस कि जितने भी टॉपिक्स हैं वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब हम अगले सेशन में मिलेंगे। हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज क्वेश्चंस class 8 science के चैप्टर combustion and flame की।
प्रीवियस सेशंस में हमने इस चैप्टर के सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया है। हर एक टॉपिक को हमने एकदम डिटेल में जाकर के डिस्कस किया है, समझा है। तो अब फाइनली बारी आती है इस चैप्टर के एक्सरसाइज क्वेश्चंस को सॉल्व करने की। तो आज के इस सेशन में ना सिर्फ हम एक्सरसाइज क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ इस सेशन में हम इस चैप्टर के जो भी इंटेक्स्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको भी कर लेंगे डिस्कस। तो I hope आज के सेशन का टारगेट सबको क्लियर हो गया होगा। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी अच्छी बात के साथ हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम सॉल्व करेंगे क्या NCERT, basically exercise questions हमारे चैप्टर combustion and flame के, और ये सभी के सभी क्वेश्चंस कहाँ दिए गए हैं आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आज के हमारे इस सेशन का कि list the conditions under which combustion can take place. आपको वो कंडीशंस बतानी है जिसके अंडर कंबशन की प्रोसेस होती है। अब अगर आपको याद हो तो प्रीवियस सेशन में हमने बात करी थी, हमने चर्चा करी थी तीन कंडीशंस के ऊपर। वो तीन कंडीशंस ऐसी कंडीशंस हैं जो कि असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं कंबशन की प्रोसेस के लिए, यानी कि अगर वो तीन कंडीशंस अगर ना हो तो शायद हमारे कंबशन की प्रोसेस भी नहीं होगी। तो इस क्वेश्चन में आपको करना क्या है, उन्हीं तीन कंडीशंस को मेंशन करना है, उन्हीं तीन कंडीशंस के बारे में लिखना है इस सवाल के जवाब में। तो फर्स्ट कंडीशन क्या होती है किसी भी कंबशन की प्रोसेस के लिए? फर्स्ट कंडीशन ये है कि आपके पास होना चाहिए क्या, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस। भाई देखा जाए तो हमारे आसपास कई तरह की चीज़ें होती हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि हर एक चीज़ का कंबशन पॉसिबल हो, यानी कि हर एक चीज़ आग पकड़े। तो हम करते क्या हैं, सभी सब्सटेंसेस को ब्रॉडली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज कर देते हैं। एक होते हैं हमारे पास कंबस्टेबल सब्सटेंस और दूसरे होते हैं हमारे पास non combustible substances. Combustible substances are those जिनका कंबशन पॉसिबल है, जो कि आग पकड़ें, जिनका कंबशन हो सके। And non combustible substances are those जिनका कंबशन पॉसिबल होता ही नहीं है, वो आग पकड़ते ही नहीं है। अब इस चीज़ को हम समझेंगे कैसे? तो सपोज एग्जाम्पल से समझते हैं कि हमारे पास एक है पत्थर और एक है पेपर। तो पेपर हम सबको पता है कि आसानी से जल जाता है, उसका कंबशन हो जाता है। तो पेपर क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है। वहीं हमारे पास जो पत्थर है वो आसान, आसानी से हम बोलते हैं कि आग नहीं पकड़ने वाला, वो आग पकड़ता ही नहीं है। इसका मतलब क्या कि वो हो गया एक नॉन कंबस्टेबल सब्सटेंस। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सभी को हम दो categories combustible and non combustible substances में डिवाइड कर देते हैं, दो कैटेगरीज में कैटेगराइज कर देते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि कंबशन की प्रोसेस हो तो इसके लिए सबसे पहले आपके पास होना चाहिए क्या, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस, एक ऐसा सब्सटेंस जिसका कंबशन पॉसिबल हो, एक ऐसा सब्सटेंस जो कि आग पकड़े।
तभी उसका कंबशन आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज स्टोन का कंबशन करवा करके देख लो, कभी होगा ही नहीं। ठीक है, तो पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए कंबशन के प्रोसेस की, कि आपके पास होगा एक कंबस्टेबल सब्सटेंस। चलो ठीक है, अब नेक्स्ट कंडीशन क्या है, oxygen that is the supporter of combustion. आपके पास एक कंबस्टेबल सब्सटेंस आ गया और उसका आपने कंबशन भी स्टार्ट करवा दिया। अब कंबशन स्टार्ट तो हो गया, लेकिन इस कंबशन को कंटिन्यू रखने के लिए आपको चाहिए है क्या, कंबशन का सपोर्टर, यानी कि एक ऐसा सब्सटेंस जो कि कंबशन को क्या करता है, हर हालत में सपोर्ट करता है। और वो कौन है, वो है हमारी ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन कहाँ मिलती है, ये ऑक्सीजन हम बोलते हैं कि हमारी जो एटमॉस्फेरिक एयर है ना, उसी में प्रेजेंट होती है। एयर के लिए हम हमेशा क्या पढ़ते हैं कि it is a mixture of gases. Air में कई सारी गैसेस प्रेजेंट होती है, लेकिन जब हमें मतलब होता है कंबशन की प्रोसेस से, तो हम सिर्फ और सिर्फ बात करते हैं एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस की। तो हमें, हमारे पास एक कंबस्टिबल सब्सटेंस आ गया, उसका कंबशन हमने शुरू करवा दिया, लेकिन उस कंबशन को कंटिन्यू रखने के लिए हमें चाहिए होता है कंबशन का सपोर्टर, जो कि कौन है, ऑक्सीजन है। तो पहली कंडीशन हो गई कंबस्टिबल सब्सटेंस की प्रेजेंस, दूसरी कंडीशन हो गई कंबशन के सपोर्टर की प्रेजेंस, ताकि कंबशन शुरू तो हो जाए लेकिन उसके बाद में वो आगे कंटिन्यू भी रहे। अगर ऑक्सीजन नहीं होगा, अगर कंबशन का सपोर्टर नहीं होगा, तो कंबशन की प्रोसेस आगे कंटिन्यू नहीं हो पाएगी। बिना सपोर्टर के कंबशन कुछ भी नहीं है, इतना हमेशा ध्यान रखिएगा। चलो अब इसके बाद में हम बात करते हैं थर्ड कंडीशन की, attainment of ignition temperature of the substance. अब देखो मेरे पास एक पेपर है, पेपर के लिए हमने अभी अभी पढ़ा क्या कि ये, ये एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है। अब इस पेपर को मैंने ऐसी खुली हवा में रख दिया, यानी कि ये जो मैंने काम किया है ना, इस केस में कंबशन के लिए जो रिक्वायर्ड दो कंडीशंस हैं, दोनों की दोनों कंडीशंस यहाँ पे फुलफिल हो रही हैं। क्या पढ़ा है हमने अभी तक अपने इस सवाल में कि एक सबसे पहले आपको चाहिए है कंबस्टिबल सब्सटेंस और दूसरा आपको चाहिए है क्या, कंबशन के सपोर्टर की प्रेजेंस, यानी कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस। तो हमने किया क्या, हमारे पास एक पेपर था जो कि एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है, उसको हमने खुली हवा में रख दिया। खुली हवा में रखने से हुआ क्या कि हवा में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है वो ऑक्सीजन कंटिन्यूसली उस पेपर के कांटेक्ट में है, यानी कि आपके पास कंबस्टिबल सब्सटेंस भी है और कंबशन को सपोर्ट करने वाला सपोर्टर ऑक्सीजन भी है। लेकिन फिर भी क्यों पेपर हवा में पड़े हुए आग नहीं पकड़ता? भाई कंडीशन की दो, अ, कंबशन की जो दो कंडीशंस है वो तो फुलफिल हो रही है ना, कंबस्टिबल सब्सटेंस भी है और कंबशन का सपोर्टर भी है, तो आखिर क्यों पेपर में आग नहीं पकड़ती, क्यों पेपर का कंबशन स्टार्ट नहीं होता? वो इसलिए नहीं होता क्योंकि अभी यहाँ पे कंबशन की केवल दो ही कंडीशंस आई हैं, तीसरी तो अभी तक आई ही नहीं। और तीसरी कंडीशन क्या है? तीसरी कंडीशन है अटेनमेंट ऑफ इग्निशन टेम्परेचर।
इग्निशन टेम्परेचर मतलब क्या कि ये एक ऐसा स्पेसिफिक टेम्परेचर है जिस पर जाकर के ही कोई सब्सटेंस अपना कंबशन शुरू करता है। बिना उस टेम्परेचर पे पहुंचे सब्सटेंस जो है ना अपना कंबशन स्टार्ट नहीं करेगा। तो माना आपके पास कंबस्टेबल सब्सटेंस पेपर था और उस सब्सटेंस के पास कंबशन की सपोर्टर ऑक्सीजन भी थी, लेकिन दोनों की प्रेजेंस होने के बाद भी, दोनों कंडीशंस फुलफिल होने के बाद भी कंबशन की प्रोसेस शुरू नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि इग्निशन टेम्परेचर नहीं आया था। पेपर को जिस टेम्परेचर पे आकर के उसका जलना शुरू होता है, उसका कंबशन स्टार्ट होता है, वो टेम्परेचर मिला ही नहीं था। सवाल ये है कि आखिर ये टेम्परेचर आएगा कैसे? तो हमें सप्लाई करनी पड़ेगी क्या? हीट। बाहर से हमको पेपर को देना पड़ेगा क्या? एक हीट। इस हीट के कारण उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, बढ़ के कहाँ जाएगा? अपने इग्निशन टेम्परेचर तक जाएगा और जिस पे जा करके, जिस पे पहुंच करके उस पेपर का कंबशन स्टार्ट होगा। तो हम क्या करेंगे? हम एक जलती हुई माचिस यानी कि एक मैचस्टिक लेकर के आएंगे या लाइटर लेकर के आएंगे और उसको पेपर के सामने रख देंगे। तो होगा क्या, जलती हुई माचिस की तिली से जो हीट निकल रही होगी उस हीट से पेपर अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचेगा। पहुंचने के बाद में उसका जलना शुरू हो जाएगा, उसका कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ना सिर्फ कंबस्टेबल सब्सटेंस या ना सिर्फ कंबशन का सपोर्टर बल्कि इग्निशन टेम्परेचर भी ज़रूरी होता है किसी भी कंबशन की प्रोसेस के लिए। तो ये जो तीन कंडीशंस है ना, इनको अपने दिमाग में हमेशा के लिए बिठा लो, क्योंकि जब हम कंबशन को रोकने की बात करते हैं, भाई हमने अपने चैप्टर में प्रीवियस सेशंस में पढ़ा है कि किसी भी सब्सटेंस के कंबशन या किसी भी फ्यूल के कंबशन के कारण ही आग प्रोड्यूस होती है, फायर प्रोड्यूस होती है। तो अगर इस फायर को हमें कंट्रोल करना है, उसको हमें एक्सटिंग्विश करना है, तो हमें सबसे पहले कंबशन को रोकना पड़ेगा। और कंबशन को हम कैसे रोक पाएंगे? इन्हीं तीनों कंडीशंस को कंट्रोल में करके कंबशन को रोक पाएंगे। तो कंबशन की प्रोसेस को अगर हमें करवाना है तो ये तीनों चीज़ें होनी चाहिए, ये तीनों कंडीशंस होनी चाहिए। और अगर हमें कंबशन की प्रोसेस को रोकना है तो आप क्या करोगे, इन्हीं तीन कंडीशंस में से किसी एक या दो कंडीशन को हटा लोगे। कंडीशंस ही नहीं रहेंगी तो कंबशन सब आगे प्रोसीड कैसे करेगा? कंबशन प्रोसीड नहीं करेगा तो कंबशन के कारण जो आग प्रोड्यूस हुई थी वो आग भी अपने आप बुझ जाएगी। समझ में आई बात? चलो, तो ये हुआ क्या हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है? फिल इन द ब्लैंक्स हैं, कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उन स्टेटमेंट्स में आपके पास एक ब्लैंक है, यानी कि एक स्टेटमेंट में आपके पास एक ब्लैंक है, उसको आपको फिल करना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? Burning of wood and charcoal, sorry coal causes dash of air. जब हम लकड़ी या कोयले को जलाते हैं तो क्या कॉज होता है एयर में? तो वो होगा पॉल्यूशन।
है ना। जब भी आप लकड़ी को या कोयले को जलाओगे तो एयर पोल्यूशन तो होगा ही। क्यों एयर पोल्यूशन होगा? क्योंकि भैया जब आप कोल और लकड़ी को जलाते हो ना तो काफ़ी ज़्यादा धुआं निकलता है, पॉइजनस गैसेस निकलती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। ये धुआं, ये पॉइजनस गैसेस, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ये जाती कहाँ है? ये सब की सब जाती हैं एयर में और एयर की क्वालिटी को जाकर के कर देती हैं डिटोरिएट। और जहाँ एयर की क्वालिटी हुई डिटोरिएट, वहाँ समझ लो हो गया क्या, एयर का पोल्यूशन। ठीक है, चलो अ लिक्विड फ्यूल जिसको कि आप अपने घरों में यूज़ करते हो, तो वो तो कोई भी हो सकता है, वो एक केरोसिन भी हो सकता है, वो एक एलपीजी भी हो सकता है। जो भी लिक्विड फ्यूल आप अपने घर में यूज़ करते हो उसका नाम लिख देना। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो केरोसिन भी, केरोसिन के स्टोव होते हैं ना जिसके ऊपर रख करके हम खाना बनाते हैं। ठीक है, तो केरोसिन के स्टोव होते हैं जिसमें कि केरोसिन को डाला जाता है एज अ फ्यूल। फ्यूल क्या होता है भाई? कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको, उस सब्सटेंस को आप बोल देते हो फ्यूल। अब सवाल ये है कि फ्यूल से एनर्जी कैसे डिराइव करें, तो फ्यूल को उठा करके जला दो, फ्यूल का कंबशन कर दो। कंबशन की प्रोसेस मैंने आपको क्या समझाया था उसकी प्रोसेस में कि कंबशन की प्रोसेस में एग्जैक्टली होता क्या है कि आपके पास एक सब्सटेंस होता है और उस सब्सटेंस को आप एयर में जलाते हो। एयर में क्या प्रेजेंट होती है? ऑक्सीजन। तो जब आप किसी सब्सटेंस को एयर की प्रेजेंस में जलाते हो तो एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन है वो आ करके उस सब्सटेंस के साथ चिपक जाती है, उसके साथ में रिएक्ट करती है। तो जब सब्सटेंस और ऑक्सीजन का रिएक्शन होता है, उनके बीच में कोई रिएक्शन होती है, इसके कारण काफ़ी ज़्यादा एनर्जी इवॉल्व होती है। एनर्जी कैसे इवॉल्व होती है? So in the form of heat and in the form of light. और इस पूरी प्रोसेस को हम बोल देते हैं क्या? एक कंबशन की प्रोसेस। तो यहाँ पे बोला क्या गया है, क्या बता रही थी मैं आपको फ्यूल के बारे में। तो सवाल ये है कि फ्यूल होता क्या है, तो कोई भी ऐसा सब्सटेंस जिससे कि आप एनर्जी डिराइव कर सको। सवाल ये है कि आप किसी भी सब्सटेंस से या फ्यूल से एनर्जी कैसे डिराइव कर सकते हो, तो उसको जला करके उसका कंबशन करा दो तो एनर्जी इवॉल्व हो जाएगी। एनर्जी इवॉल्व होगी किसके फॉर्म में? लाइट के फॉर्म में और हीट के फॉर्म में। ठीक है, हम जो डेली बेसिस पे तरह तरह का खाना खाते हैं ना, ये तरह तरह का खाना क्या है, हमारी बॉडी के लिए एक फ्यूल है। भाई हमको दिन भर में इतने सारे काम करने होते हैं, हमको पढ़ाई करनी होती है, हमको खेलना कूदना होता है, हमको इंस्टाग्राम चलाना होता है, हमको फेसबुक चलाना होता है, बहुत सारे काम करने होते हैं हमको हमारे डेली बेसिस पे घर पे। ठीक है, सवाल यह है कि इन सभी कामों को करने की एनर्जी कहाँ से मिलती है? तो एनर्जी मिलती है उसी खाने पीने से जो कि you know उसी खाने से जो कि हम डेली बेसिस पे खाते हैं। वैरायटी ऑफ फूड आइटम्स जो हम कंज्यूम करते हैं डेली बेसिस पे, उन्हीं फूड आइटम से, उन्हीं वैरायटी से हमें मिलती है एनर्जी। होता क्या है कि जो भी हमने खाना खाया उसका हमारे स्टमक में जाकर के, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जाकर के हो गया क्या, डाइजेशन। और डाइजेशन की प्रोसेस से हम बोलते हैं कि जो कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट्स थे वो अपने सिंपलर फॉर्म्स में टूट गए। अब इसके बाद में जब सिंपलर फॉर्म्स में वो टूटे तो उनका ब्लड में हो गया क्या, अब्जॉर्प्शन। अब ब्लड से हर एक बॉडी सेल तक पहुंच गया क्या, ग्लूकोज। ठीक है, सपोज हमारे बॉडी में जो भी डाइजेशन की प्रोसेस हुई थी उससे हमें मिला क्या, ग्लूकोज। ये ग्लूकोज ब्लड में अब्जॉर्ब हो गया और ब्लड में फिर ब्लड से फिर कहाँ जाएगा, तो हर एक बॉडी सेल तक जाएगा। अब इस ग्लूकोज का क्या करना है, इस ग्लूकोज से हमको एनर्जी निकालनी है। तो सवाल ये है कि एनर्जी कैसे मिलेगी, क्योंकि एक्टिविटी तो हमको करनी है ना। हमने खाना खा लिया, अब इस खाने से हमको एनर्जी डिराइव करवानी पड़ेगी। उस खाने का हुआ डाइजेशन, डाइजेशन से बना क्या? ग्लूकोज, ग्लूकोज गया ब्लड में, ब्लड से कहाँ गया? हर एक बॉडी सेल तक। अब इस ग्लूकोज से कैसे एनर्जी निकलवाएं? तो हम करते हैं क्या? रेस्पिरेशन, हम करते हैं ब्रीदिंग। ब्रीदिंग के टाइम पे हम करते क्या है? इनहेल क्या करेंगे हम? ऑक्सीजन गैस करेंगे। तो जब हम इनहेल करते हैं, सांस अंदर लेते हैं, तो ऑक्सीजन गैस हमारे बॉडी के अंदर जाती है और ब्लड के थ्रू हर एक बॉडी सेल तक पहुंच जाती है। तो आप समझ सकते हो कि अगर ये हमारा बॉडी सेल है तो इस बॉडी सेल में हमारे पास क्या है? ग्लूकोज भी है और साथ ही साथ इसमें क्या है? ऑक्सीजन भी है। ये एक बॉडी सेल है, बॉडी सेल में ग्लूकोज है और ऑक्सीजन है। अब क्या होगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये जो ग्लूकोज है ना, इससे एनर्जी निकाली जाएगी, एनर्जी निकाली जाएगी और इसी एनर्जी को फिर हम फर्दर डिफरेंट एक्टिविटीज़ में यूटिलाइज कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो ग्लूकोज और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन हो रहा है, ये एग्जैक्टली क्या हो रहा है? यहाँ पे भी तो एक छोटी सी कंबशन की प्रोसेस हो रही है कि नहीं हो रही है? आप खुद ही सोचो, कंबशन में मैंने आपको अभी अभी क्या समझाया कि एक सब्सटेंस को आप बर्न करते हो, जलाते हो, एयर में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन है वो जाकर के रिएक्ट कर जाती है सब्सटेंस के साथ, ऑक्सीजन जो है सब्सटेंस के साथ जाके चिपक जाती है, जिसके कारण एनर्जी रिलीज होती है। तो यहाँ पे भी तो सेम प्रोसेस हो रही है कि बॉडी की सेल में ग्लूकोज था, ग्लूकोज के पास जाके चिपक गई कौन? ऑक्सीजन, और इनके बीच में रिएक्शन से क्या हुआ? एनर्जी रिलीज हुई। इसी एनर्जी को फिर हम फर्दर डिफरेंट एक्टिविटीज में यूटिलाइज करते हैं। तो यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं कि हमारे फ्यूल का क्या हो गया? कंबशन हो गया। तो हमारी बॉडी के लिए भी जो भी हम, हमारा जो फूड आइटम्स होते हैं, जो हमारा खाना होता है, वो क्या है? एक फ्यूल है, जिसको कि जाकर के कंबशन करवाना पड़ता है बॉडी के अंदर और तब जाकर के एनर्जी रिलीज होती है। ठीक है, तो यहाँ पे बात क्या थी कि लिक्विड फ्यूल के बारे में पूछा गया था, जो कि आप अपने घरों में यूज़ करते हो, तो केरोसिन हो सकता है या कई बार आपको किताबों में एलपीजी भी लिखा हुआ मिलेगा। देखा जाए तो हमारे घरों में जो गैस सिलेंडर आता है उसमें पेट्रोलियम गैस भरी होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस भरी होती है, है ना। काफ़ी बेसिकली प्रीवियस चैप्टर में कोल एंड पेट्रोलियम वाले चैप्टर में हमने देखा था कि जब पेट्रोलियम की रिफाइनिंग होती है तो कई सारे प्रोडक्ट्स निकल के आते हैं। एक प्रोडक्ट निकल के आता है पेट्रोलियम गैस, और इसी पेट्रोलियम गैस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाया जाता है। इतना प्रेशर लगाया जाता है कि वो हो जाती है लिक्विफाई, और यही लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस को सिलेंडर में भर करके भेज देते हैं हमारे घरों में। अब आपने देखा होगा कि इस गैस सिलेंडर को हम कनेक्ट करते हैं किसके साथ? गैस स्टोव के साथ। कैसे? एक पाइप के थ्रू। पाइप कैसे कनेक्ट होता है? आपने देखा होगा कि गैस सिलेंडर का जो माउथ होता है उसके ऊपर हम एक रेड कलर का बड़ा सा रेगुलेटर लगाते हैं और उस रेगुलेटर को फर्दर आगे कनेक्ट करते हैं गैस स्टोव के साथ थ्रू अ पाइप।
तो हमने करा क्या होता है कि अगर हमको खाना बनाना है तो हमें गैस स्टोव का नॉब ऑन करना पड़ता है, है ना। उसके भी पहले वो जो रेगुलेटर हमने लगा के रखा है सिलेंडर के माउथ पर, उस रेगुलेटर का हम नॉब ऑन करते हैं। तो जैसे ही हम रेगुलेटर का नॉब ऑन करते हैं तो आपको एक फिस की आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ क्यों सुनाई देती है? क्योंकि जैसे ही आपने रेगुलेटर का नॉब ऑन किया, आपने प्रेशर रिलीज़ किया। इस प्रेशर रिलीज करने के कारण होता क्या है, वो जो पेट्रोलियम गैस भरी होती है ना, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस सिलेंडर के अंदर, उसके ऊपर से प्रेशर कम हो जाता है। तो जैसे ही प्रेशर कम होगा, गैस तुरंत जो है ना, पेट्रोलियम गैस अपने गैसियस स्टेट में आ जाएगी। वो लिक्विफाइड फॉर्म में भरी होती है सिलेंडर के अंदर, क्योंकि उसके ऊपर प्रेशर बहुत लगाया होता है। लेकिन जैसे ही आप रेगुलेटर का नॉब ऑन करते हो तो थोड़ा सा प्रेशर रिलीज हो जाता है, जिसके कारण जो पेट्रोलियम गैस है वो अपने लिक्विड स्टेट से दोबारा से, क्योंकि प्रेशर लगाया था इसीलिए गैस अपने लिक्विड स्टेट में आई थी, प्रेशर हटा दो तो दोबारा से वो अपने गैसियस स्टेट में आ जाएगी। तो जैसे ही नॉब ऑन किया रेगुलेटर का, जो पेट्रोलियम गैस है वो अपने लिक्विड से गैसियस स्टेट में आ जाएगी और पाइप के थ्रू ट्रैवल करते हुए पहुंच जाएगी कहाँ, गैस स्टोव पर। गैस स्टोव का नॉब आप ऑन करोगे तो उसके बर्नर के ऊपर, बेसिकली गैस स्टोव का जो बर्नर होता है उसमें आपने देखा होगा बहुत सारे छोटे छोटे से गड्ढे होते हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप गैस स्टोव का नॉब ऑन करोगे, जो गैस है वो बर्नर के लेवल तक पहुंचेगी और बर्नर के जो होल्स हैं उनसे बाहर निकल आएगी। फिर आप करोगे क्या, जाकर के माचिस की तीली, जलती हुई माचिस की तीली या फिर जो लाइटर होता है उसको बर्नर के ऊपर रख दोगे, लाइटर को जलाओगे, उससे चिंगारी निकलेगी और उस चिंगारी से जो गैस है वो अपना कंबशन शुरू कर देगी, ठीक है। तो देखा जाए तो हमारे घरों में जो गैस सिलेंडर आते हैं उसमें जो पेट्रोलियम गैस है वो अपने लिक्विफाइड फॉर्म में ही होती है, ठीक है। तो जो भी पसंद है आपको लिक्विड फ्यूल वो आप लिख दीजिएगा। अब इसके बाद में थर्ड स्टेटमेंट क्या है, fuel must be heated to its dash before it starts burning. तो यहाँ पे क्या आएगा, इग्निशन टेम्परेचर यानी कि IT. जब तक आप फ्यूल को या कंबस्टेबल सब्सटेंस को उसके IT यानी कि इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर के नहीं पहुंचोगे, उसका कंबशन, उसकी बर्निंग स्टार्ट नहीं होने वाली है। Fire produced by oil can not be controlled by, वो वाली आग जो कि तेल के कारण लगती है उसको आप किससे कंट्रोल नहीं कर सकते हो, उसको आप पानी से कंट्रोल नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कंट्रोल कर सकते हो? सपोज यहाँ पे तेल पड़ा हुआ है और इस तेल के ऊपर हम बोलते हैं कि आग पकड़ चुकी है, ये तेल था और ये उसके ऊपर हम बोलते हैं कि आग लग गई। अब हमें करना क्या है, इस आग को बुझाना है। तो हमने क्या किया, ऊपर से ला करके पानी डाल दिया, ऊपर से ला करके हमने पानी डाल दिया। अब आप सबको पता होगा कोल एंड पेट्रोलियम वाले चैप्टर में हम ऑलरेडी ये बात पढ़ चुके हैं कि अर्थ सरफेस के नीचे हमको पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और पानी किन तीन लेयर्स में दिखाई देता है। तो सबसे ऊपर होती है नेचुरल गैस, उसके नीचे होता है पेट्रोलियम और उसके नीचे होता है क्या, पानी। पेट्रोलियम मतलब कि क्या, क्रूड ऑयल, कच्चा तेल, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि नेचुरल गैस क्योंकि गैस है, सबसे हल्की है, इसलिए सबसे ऊपर वाली लेयर में प्रेजेंट होती है। लेकिन पेट्रोलियम और पानी में ऊपर कौन प्रेजेंट होता है, पेट्रोलियम। क्यों? क्योंकि ऑयल पानी से हल्का होता है, तो पानी के ऊपर वाली लेयर में आकर के पेट्रोलियम सेटल हो जाता है। और सबसे नीचे कौन प्रेजेंट होती है, पानी के लेयर। तो आपने करा क्या, तेल था ये, इसमें आग पकड़ गई, इस आग को कंट्रोल करने के लिए आपने क्या करा, ऊपर से पानी डाल दिया। अब पानी क्योंकि तेल से भारी होता है तो वो क्या होगा, तेल के नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा। आप पानी डाल रहे थे आग को बुझाने के लिए, लेकिन हुआ क्या, पानी तो खुद ही अपनी जगह बना करके सेटल हो गया। क्यों? क्योंकि पानी भारी था तेल से, तो वो उसके नीचे जाकर के सेटल हो गया। अगर पानी हल्का होता ना तेल से, तो होता क्या, पानी तेल के ऊपर इस तरह की एक लेयर बना लेता, या अगर और अच्छे शब्दों में बोलें तो पानी तेल के ऊपर जाकर के एक ब्लैंकेट बना लेता। अभी अभी जो हमने यहाँ पे तीन कंडीशंस डिस्कस करी थी ना कंबशन की प्रोसेस के लिए, इसके लिए मैंने क्या बोला था, ध्यान में रखिएगा इन कंडीशंस को। क्यों? क्योंकि जब आग को कंट्रोल करने की बारी आएगी ना, तो भी इन तीन ही कंडीशंस के ऊपर हमें चर्चा करनी होगी। ये तीन ही कंडीशंस काम आएगी आग को कंट्रोल करने के लिए भी। कैसे? हमने क्या बोला कि ऑक्सीजन क्या करती है, कंबशन की सपोर्ट, कंबशन का सपोर्टर होती है वो, है ना, कंबशन की प्रोसेस को वो सपोर्ट करती है। तो यहाँ पे हो क्या रहा था, यहाँ पे जो ऑयल था वो अपने, ऑयल क्या है, एक कंबस्टेबल सब्सटेंस है, एक फ्यूल है। तो ऑयल अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा और उसने क्या करी, आग पकड़ ली, उसका कंबशन स्टार्ट हो गया, उसके कंबशन से फायर प्रोड्यूस हो गई। अब ये जो कंबशन की प्रोसेस है ये चलती जा रही थी, चलती जा रही थी, चलती जा रही थी। क्यों चलती जा रही थी? क्योंकि यहाँ से ऊपर से, ऊपर से हम सब बोल सकते हैं कि ऑक्सीजन की सप्लाई मिल रही थी। जो कंबशन की प्रोसेस हो रही है ऑयल की, इस कंबशन की प्रोसेस को एटमॉस्फेरिक एयर से ऑक्सीजन की सप्लाई मिल रही थी, सपोर्टर की सप्लाई मिल रही थी, जिसके कारण क्या हुआ, जिसके कारण कंबशन की प्रोसेस चलती रही, चलती रही, चलती रही। अब हमें करना क्या है, आग को रोकना है। आग लगी किसके कारण है, आग प्रोड्यूस क्यों हुई है, क्योंकि ऑयल का कंबशन हो रहा है। तो हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि अगर ऑयल के कंबशन की प्रोसेस रुक जाए तो अपने आप उससे कॉज होने वाली, उससे प्रोड्यूस होने वाली जो फायर है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। सवाल ये है कि आखिर हम कंबशन की प्रोसेस को कंट्रोल करें तो करें कैसे? तो इसका एक बहुत ही बढ़िया तरीका है कि ये जो ऑक्सीजन की सप्लाई है ना, इसको तोड़ दो। यही तो है जो कंबशन को सपोर्ट कर रही है। अगर सपोर्टर ही चला जाएगा तो काय का कंबशन, कंबशन आगे प्रोसीड ही नहीं कर पाएगा। तो हम क्या करेंगे, अपना दिमाग लगा करके इस ऑक्सीजन की सप्लाई को तोड़ देंगे। सप्लाई को हम कैसे तोड़ेंगे, तो ये जो ऑयल के ऊपर जो हमारे पास कंबस्टेबल सब्सटेंस जो फ्यूल है उसके ऊपर हम एक ब्लैंकेट रख देंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो ब्लैंकेट है ना, ये पानी का नहीं बन पाएगा। क्यों नहीं बन पाएगा? क्योंकि जो पानी है वो तेल से हल्का होता है। हमें एक ऐसा सब्सटेंस चाहिए है जो तेल के ऊपर जाकर के उसका ब्लैंकेट बनाए, लेकिन पानी तो तेल से हल्का होता है, वो तो नीचे जाकर के सेटल हो जाएगा। यानी कि ऊपर पानी, नीचे आ, सो, नीचे पानी, ऊपर तेल, और तेल के ऊपर लगी हुई है क्या, आग। तो इसीलिए वो वाली आग जो कि ऑयल के कारण लगती है उसको आप पानी से बुझा नहीं सकते हो, ठीक है। इसके लिए हमें क्या यूज़ करना पड़ता है, कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है ना, एयर के कंपैरिजन में डेंसर होती है, है ना। तो जैसे ही आपने देखा होगा वो रेड कलर के फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं, उसमें से तेज़ प्रेशर के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और ये जो गैस है वो कुछ इस तरीके से आग के ऊपर जो भी कंबस्टिबल सब्सटेंस है उसके ऊपर जाकर के एक ब्लैंकेट बना लेती है। इस ब्लैंकेट से जो ऑक्सीजन की सप्लाई है, सपोर्टर की सप्लाई है, वो टूट जाती है। सपोर्टर नहीं रहेगा तो कंबशन नहीं होगा, कंबशन रुक जाएगा और हम बोलते हैं कि आग भी अपने आप कंट्रोल में आ जाएगी। सॉर्टेड। चलो, तो हमने सारे के सारे ब्लैंक्स फिल कर दिए हैं। अब हम चलते हैं आगे। आगे क्या है हमारे पास, explain how the use of CNG in automobiles has reduced the pollution in our cities. हम सबको पता है कि अपनी गाड़ियों को चलाने के लिए, ऑटोमोबाइल्स या व्हीकल को चलाने के लिए हमको चाहिए होता है फ्यूल। तो हम मोस्ट कॉमनली कौन से फ्यूल यूज़ करते हैं, पेट्रोल एंड डीजल। लेकिन आज के टाइम पे हमारे पास आ, कुछ ऐसे ऑटोमोबाइल्स भी आने लगे हैं, स्पेशली मेट्रो सिटीज़ में ऐसे व्हीकल्स भी आने लगे हैं जो कि सीएनजी ड्रिवन होते हैं, यानी कि उन गाड़ियों में सीएनजी को डाला जाता है एज अ फ्यूल। तो यहाँ पे सवाल में पूछा गया है कि जब हम सीएनजी को यूज़ करते हैं as a fuel in automobiles तो उससे सिटीज़ में एयर पोल्यूशन कम कैसे हो रही है, एक्सप्लेन करिए। तो देखो, The use of CNG in automobiles has reduced pollution in our cities as it is a quality fuel and has some benefits. अगर आपको याद हो तो प्रीवियस चैप्टर में भी हमने CNG के बारे में पढ़ा था। CNG मतलब कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है ना, कोल एंड पेट्रोलियम वाले चैप्टर में, कि ये एक क्लीनर फ्यूल होती है। तो यहाँ पे भी यही बोला जा रहा है कि ये एक क्वालिटी फ्यूल है और इसके कुछ बेनिफिट्स है। क्या बेनिफिट्स हैं देख लेते हैं। तो it gives out less carbon dioxide gas, carbon monoxide gas, sulphur dioxide and nitrogen dioxide. जब सीएनजी का जल को जलाया जाता है ऑटोमोबाइल्स में, उसका कंबशन होता है, उसकी बर्निंग होती है, तो कौन कौन सी गैस प्रोड्यूस होती हैं, carbon dioxide, carbon monoxide, sulphur dioxide and nitrogen dioxide. ठीक है, तो याद रखिएगा कि जब भी सीएनजी को जलाया जाएगा, उसका कंबशन होगा ऑटोमोबाइल्स में, तो ये सारी गैसेस प्रोड्यूस होंगी। माना कि ये सारी गैसेस प्रोड्यूस हो रही हैं, लेकिन जिस क्वांटिटी में प्रोड्यूस हो रही हैं वो काफ़ी कम है। अगर आप सीएनजी को कंपेयर करोगे किसके साथ, पेट्रोल और डीजल के साथ, तो जब गाड़ियों में पेट्रोल और डीजल का कंबशन होता है तो उस कंबशन से यही सारी गैसेस निकलती हैं, लेकिन ये सारी गैसेस बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में निकलती हैं। अब इतनी सारी क्वांटिटी कहाँ जाएगी? एयर में जाएगी। एयर में जाके करेंगी क्या? ये सभी के सभी गैसेस एयर की क्वालिटी को डिटोरिएट करेंगी, यानी कि एयर पोल्यूशन कॉज करेंगी। लेकिन हमारे पास एक बेटर सब्सटीट्यूट क्या आया है, एक better alternative you know option क्या आया है कि हम सीएनजी को यूज़ करें। तो सीएनजी को जब जलेगा ऑटोमोबाइल्स में, व्हीकल्स में, तो डेफिनेटली ये गैसेस प्रोड्यूस होंगी, लेकिन इनकी क्वांटिटीज़ काफ़ी कम होंगी, ठीक है, which is beneficial as they play crucial role in global warming and acid rain. ये सभी के सभी जो गैसेस हैं ये ग्लोबल वार्मिंग और एसिड रेन में काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, जितनी कम हार्मफुल गैसेस निकलेंगी उतना ही अच्छा रहेगा ना। तो इसलिए हम सीएनजी को एक बेटर ऑप्शन मानते हैं और इसीलिए सीएनजी का यूज़ जो है एयर पोल्यूशन कम कॉज कर रहा है। It leaves behind no residue after its combustion. जब ये जलता है, जब सीएनजी जलती है, इसका कंबशन होता है, तो कोई भी रेसिड्यू जो है ना पीछे नहीं छूटता है। लकड़ी को जला करके देखो, इतनी राख छूटेगी कि पूछो नहीं। अ, कोयले को जला करके देखो, जब उसका कंबशन होता है तो पीछे काफ़ी सारी राख छूट जाती है, रेसिड्यू पीछे छूट जाता है। लेकिन फॉर्चुनेटली जब आप सीएनजी को जलाते हो, उसका कंबशन करते हो, तो कोई भी ऐसा राख वगैरह नहीं निकलती है, कोई रेसिड्यू पीछे नहीं छूटता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके कारण सीएनजी जो है आजकल सिटीज़ में, सीएनजी को यूज़ जब हम कर रहे हैं ऑटोमोबाइल्स में, तो एयर पोल्यूशन जो है थोड़ा सा कम हो गया है, ठीक है। चलो अब इसके बाद में हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, compare LPG and wood as fuels. आपको एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस और वुड के बीच में एक कंपैरिजन करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एलपीजी की कि it does not cause pollution on combustion. हमारे घरों में जब हम, मैंने आपको बताया ना कि हमारे घरों में जो गैस सिलेंडर आता है उसमें एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस ही भरी होती है। तो जब हमें खाना बनाना होता है तो बेसिकली हम करते क्या है, इसी एलपीजी का लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस का कंबशन कराते हैं। तो आप खुद ही देखो ना, जब भी आप खाना बनाते हो तो जब आप इस गैस का कंबशन होता है तो क्या कोई पॉल्यूशन होता है? आपको ऐसा लगता है कि धुआं उठ रहा है, है ना, स्मोक आ रहा है, या कोई पॉइजनस गैसेस आ रही हैं जिसके कारण आप खाना नहीं बना पा रहे हो, चोकिंग हो रही है, सांस नहीं ले पा रहे हो, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं होता है। इसलिए हम बोलते हैं कि सीएनजी का जब कंबशन होता है, जब सीएनजी को हम एज अ फ्यूल यूज़ करते हैं तो ऐसा कोई पोल्यूशन नहीं होता। लेकिन अगर हम बात करेंगे लकड़ी की, तो भैया पहले के ज़माने में तो एलपीजी सिलेंडर वगैरह कुछ होते ही नहीं थे, ट्रेडिशनल चूल्हे होते थे, उनमें लकड़ी को जलाया जाता था और जब लकड़ी को जलाते थे तो इतना धुआं निकलता था, इतनी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती थी कि जो है ना एकदम काला काला धुआं निकलता था ऊपर, और खाना बनाना बड़ा मुश्किल होता था।
काफ़ी ज़्यादा you know खांसी वगैरह आने लगती थी। तो डेफिनेटली यहाँ पे आप बोलोगे कि जब भी लकड़ी का कंबशन होता है तो पॉल्यूशन होती है। फिर इसके बाद में सेकंड क्या है कि नो स्मोक is produce. जब आप एलपीजी को जलाते हो तो कोई धुआं नहीं निकलता है, लेकिन हाँ लकड़ी को जलाओगे तो धुआं निकलेगा ही। फिर इसके बाद में जो एलपीजी है वो क्या है, एक लिक्विड फ्यूल है, लिक्विफाइड फॉर्म में होती है पेट्रोलियम गैस, गैस सिलेंडर के अंदर, और लकड़ी क्या है, एक सॉलिड फ्यूल है। अगर हम बात करेंगे कैलोरीफिक वैल्यू की, तो याद करो कैलोरीफिक वैल्यू के ऊपर हमने डिस्कशन किया था, ये क्या होती है कैलोरीफिक वैल्यू। हम बोलते हैं कि किसी भी फ्यूल की ना एफिशिएंसी बताती है कि कोई भी फ्यूल कितना एफिशिएंट है। बेसिकली आप कैलोरीफिक वैल्यू को डिफाइन कैसे कर सकते हो कि जब आपके पास एक केजी एक फ्यूल है, ठीक है, उस एक केजी फ्यूल को जब आप बर्न करोगे, उसका कंबशन कराओगे, तो कितने अमाउंट में हीट एनर्जी निकलेगी, वही क्या हो जाती है, उस फ्यूल की एफिशिएंसी हो जाती है, यानी कि उसकी कैलोरीफिक वैल्यू हो जाती है। तो जिस फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू जितनी ज़्यादा है वो उतना ही अच्छा फ्यूल है, वो उतना ही एफिशिएंट फ्यूल है। तो अगर हम कंपेयर करें एलपीजी की कैलोरीफिक वैल्यू को किसके साथ, वुड की वैल्यू के साथ, तो एलपीजी की देखो कितनी है, 55,000 किलो जूल्स पर केजी, यानी कि जब आप एक केजी एलपीजी को जलाते हो तो 55,000 किलो जूल्स एनर्जी रिलीज होती है। वहीं अगर हम एक किलो लकड़ी को जलाएंगे तो सिर्फ 17,000 किलो जूल्स एनर्जी रिलीज होगी। तो इसीलिए मैंने बोला था कि जिस फ्यूल को जलाने पर जितनी ज़्यादा एनर्जी निकलेगी, जिस फ्यूल की जितनी ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू होगी, वो उतना ही अच्छा फ्यूल होगा। तो एलपीजी को जलाने पर उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो ज़्यादा निकल के आती है, ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, इसीलिए वो क्या है, एक ज़्यादा अच्छा एफिशिएंट फ्यूल है एज कंपेयर टू लकड़ी। केवल 17,000 किलो जूल्स एनर्जी निकल रही है एक केजी लकड़ी को जलाने के लिए, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि it can be easily transported and it is stored in cylinders. तो बेसिकली इसको जो है ना ट्रांसपोर्ट करना काफ़ी आसान होता है। एलपीजी को सिलेंडर में इसको भर के रख देते हैं और सिलेंडर को ही यहाँ से वहाँ गाड़ियों में ट्रांसपोर्ट कर लिया जाता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे लकड़ी की, तो एलपीजी से अगर हम कंपेयर करें तो लकड़ी का जो ट्रांसपोर्ट है या उसको जो स्टोर करना है वो थोड़ा सा you know दिक्कत वाली बात है। सिलेंडर तो जो है किचन में अपने आप रखा रहता है चुपचाप, कोई उससे डिस्टर्बेंस नहीं होता। पहले के समय में जब लकड़ी को जलाया जाता था एज अ फ्यूल, लकड़ी को जो है ना जला करके उस पर खाना बनाया जाता था चूल्हे पे, तो इसको स्टोर करना बहुत ही मुश्किल वाली बात होती थी। एक तो रोज़ के रोज़ जो है लकड़ी लेकर के आओ, फिर इसके बाद में लकड़ी को मॉइस्चर से बचाओ। अगर लकड़ी जल गलती से भी गीली हो गई तो वो वैसे भी लकड़ी जो है ना काफ़ी देर में आग पकड़ती है। और अगर हम बात करेंगे गीली लकड़ी की, कि ऐसी लकड़ी जिस पे कि काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर आ चुका है, वो तो और ही देर में आग पकड़ती है, उसका इग्निशन टेम्परेचर और ऊपर जो है ना पहुंच जाता है, ठीक है। तो एक पॉइंट कंपैरिजन का आप ये भी लिख सकते हो कि एलपीजी का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो कैसा है, कम है, और इसका इग्निशन टेम्परेचर कैसा है, काफ़ी ज़्यादा है। इग्निशन टेम्परेचर अभी अभी समझाया था कि एक ऐसा स्पेसिफिक टेम्परेचर जहाँ पे जाकर के कोई भी सब्सटेंस अपना कंबशन शुरू करता है, वो उस स्पेसिफिक टेम्परेचर को बोला जाता है इग्निशन टेम्परेचर। तो एलपीजी का इग्निशन टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, इसीलिए तो जैसे ही आपने गैस स्टोव का नॉब ऑन किया, बर्नर के होल से गैस जो है वो बाहर निकलने लगती है, और उस बर्नर के पास ले जाओ आप क्या, एक लाइटर, और उस लाइटर को दबाओ तो एक निकलेगी चिंगारी, एक स्पार्क जनरेट होगी, और उस छोटी सी चिंगारी, उस छोटे सी स्पार्क से जो एलपीजी है वो आग पकड़ लेती है। यानी कि उस छोटी सी स्पार्क से उसको इतनी सफिशिएंट हीट मिल जाती है एलपीजी को कि वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाती है, क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर होता ही कम है। तो विद इन या बोल सकते हो कि चार से पाँच सेकंड के अंदर एलपीजी का कंबशन शुरू हो जाता है और आपको बर्नर के ऊपर ब्लू फ्लेम दिखाई देने लगती है। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एलपीजी का इग्निशन टेम्परेचर कम था, जिसके कारण उसने बहुत ही जल्दी आग पकड़ ली। लेकिन अगर आप बात करोगे लकड़ी की, कभी आप अपनी दादी नानी से पूछना जिनने चूल्हे के ऊपर लकड़ी को जलाया है और उस पर खाना बनाया है, वो आपको बताएंगे कि लकड़ी को जलाना बहुत ही मुश्किल हुआ करता था। और मुश्किल ये भी होती थी कि अगर वो गलती से गीली हो गई तो और मुसीबत। क्यों? क्योंकि लकड़ी का इग्निशन टेम्परेचर कम होता है। आपकी एलपीजी तो लाइटर की एक छोटी सी चिंगारी के साथ जल गई, उसका कंबशन शुरू हो गया, वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच गई। लेकिन लकड़ी को आ, आप जला करके देखो एक छोटी सी चिंगारी से कभी नहीं जलने वाली। तो लकड़ी को जलाने के लिए ज़्यादा हीट सप्लाई करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो एक डिफरेंस का पॉइंट ये भी लिख लेना, क्योंकि हम दोनों को कंपेयर कर रहे हैं ना एज अ फ्यूल, तो कंपैरिजन के पॉइंट में ये वाला भी एक स्टेटमेंट आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एलपीजी और लकड़ी को कंपेयर कर लिया है। यहाँ पे पोल्यूशन आप बोल सकते हो कि एलपीजी को जलाने पे, कंबशन करने पे उसका नहीं होता है, इसीलिए आप डेली बेसिस पे सुबह शाम दिन रात हर कभी जो है ना अपने अपने घरों में किचन में गैस स्टोव पर एलपीजी का यूज़ करके खाना बना सकते हो, क्योंकि ऐसा कोई पोल्यूशन प्रोड्यूस नहीं होती है, कोई पॉइजनस गैसेस नहीं निकल रही हैं जिसके कारण आपको you know choking हो रही हो, दम घुट रहा हो, सफोकेशन हो रही हो, ऐसा कुछ नहीं होता। और यहाँ पे बाकायदा जब भी लकड़ी जलती है तो पोल्यूशन होता है, धुआं उठता है, इसमें नहीं उठता। ये एक सॉलिड फ्यूल है, ये एक लिक्विड फ्यूल है, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू कम होती है और इसकी ज़्यादा होती है, इसलिए एलपीजी क्या है, एक ज़्यादा एफिशिएंट फ्यूल है एज़ कंपेयर टू वुड, और इसको ट्रांसपोर्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है, इसको आसान है, इसका इग्निशन टेम्परेचर कम है और इसका इग्निशन टेम्परेचर ज़्यादा है। सॉर्टेड? चलो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि give reasons water is not used to control fires involving electrical equipments. इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने देखा था कि वो वाली आग जो कि तेल के कारण लगती है उसमें आप पानी का यूज़ नहीं कर सकते हो आग को बुझाने के लिए। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि वो वाली आग जो कि इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में लगती है, उनमें, उनको बुझाने के लिए आप पानी का यूज़ नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते हो भाई? देखो सीधी सी बात है, अलग-अलग you know reasons के कारण आग लगती है। तो अगर आप आग को बुझाना चाहते हो अपने लेवल पे, तो सबसे पहले तो आपको रूट कॉज पता होना चाहिए कि आग लगी किसकी वजह से है, कि कोई फ्यूल जल रहा है, ऑयल जल रहा है, पेपर जल रहा है, लकड़ी जल रही है, या फिर कोई शॉर्ट सर्किट हुआ है और उस शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी है। तो इसका रीज़न ये है कि you know अगर शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगती है, आपके पास कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, कोई डिवाइस है जिसमें कि आग लगी, कैसे लगी? क्योंकि उस डिवाइस में शॉर्ट सर्किट हुआ था, है ना। तो आपने क्या किया, उसको आपने पानी से बुझाने की कोशिश करी। अब पानी क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर होता है। तो सपोज इसको अगर मैं एक डायग्राम से समझाने की कोशिश करूं कि ये एक तार था और इस तार में क्या हुआ था, स्पार्क हुआ था, है ना। इस तार में हम बोलते हैं कि स्पार्क हुआ था और इस स्पार्क के कारण इस तार में आग लग गई थी, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के कारण, शॉर्ट सर्किट के कारण इस तार में आग लग गई। अब आपने क्या किया, पानी डाला। अब ये जो पानी है वो एक जगह तो नहीं रुकेगा, ये तो फैलेगा। तो जहां जहां पानी जाएगा, जहां जहां पानी जाएगा वहां वहां उसके साथ इलेक्ट्रिक करंट भी चला जाएगा। क्यों चला जाएगा भाई? ये जो तार था, इलेक्ट्रिकल वायर था, इसमें हुआ था शॉर्ट सर्किट, जिसके कारण आग लगी थी। अब क्या हुआ, आपने इस तार पे डाल दिया पानी, पानी वहां तो ठहर, ठहरेगा नहीं, वो तो हर कहीं जाएगा। तो पानी क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो वो वाला करंट जो कि इस तार के अंदर बह रहा था, अब वो जो करंट होगा वो पानी के साथ बहने लगेगा, क्योंकि पानी क्या करेगा, इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट करवाएगा। तो जहाँ जहाँ पानी जाएगा वहाँ वहाँ इलेक्ट्रिक करंट भी जाएगा, और जहाँ जहाँ इलेक्ट्रिक करंट जाएगा वहाँ वहाँ हम बोलते हैं कि और आग पकड़ जाएगी। और वो इंसान जो कि लगातार पाइप से जो है ना पानी डाल रहा था इस आग को बुझाने के लिए, वो जो इलेक्ट्रिक करंट है ना वो पानी के थ्रू ट्रेवल करते करते उस पर्सन तक पहुंच जाएगा और उस पर्सन को भी शॉक लगने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। ठीक है, यहाँ पे एक आदमी खड़ा था जो कि क्या कर रहा था, जो कि पाइप से इस पानी को डाल रहा था। तो क्योंकि पानी एक अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, तो पानी गया और तार के अंदर जो इलेक्ट्रिक करंट बह रहा था उस इलेक्ट्रिक करंट को पानी ने अपने ऊपर कंडक्ट करवा लिया। जहाँ जहाँ पानी जाएगा वहाँ वहाँ इलेक्ट्रिक करंट जाएगा, आग उल्टा फैल जाएगी। और वो इंसान जो कि लगातार पानी को सप्लाई कर रहा था वो उस इंसान को भी शॉक लगने के चांसेस हैं। कैसे? क्योंकि बेसिकली पानी कहाँ से आ रहा था, उसी इंसान के पास से आ रहा था। तो पानी के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट ट्रेवल करते करते कहाँ पहुँच जाएगा, उस पर्सन तक, और उसको शॉक लग सकता है। तो इसलिए बोला जाता है कि आग को बुझाने के लिए सबसे पहले तो आपको रूट कॉज पता होना चाहिए कि आखिर आग लगी किसकी वजह से है।
तो since water is a good conductor of electricity, it may result in electric shocks to the person trying to extinguish fire. फिर इसके बाद में एलपीजी एक बेटर डोमेस्टिक फ्यूल है देन वुड, लकड़ी से। तो इसका जवाब तो इस वाले क्वेश्चन में है, प्रीवियस क्वेश्चन में, जिसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस सवाल में हमसे पूछा जा रहा है कि आपको रीज़न देना है कि क्यों एलपीजी एक बेटर डोमेस्टिक फ्यूल है लकड़ी के कंपैरिजन में। तो आपको बताना पड़ेगा क्योंकि भाई एलपीजी को जलाने से ना पॉल्यूशन कम होता है, कोई धुआं नहीं निकलता है और ना ही पीछे कोई राख छूटती है। लकड़ी को जलाओगे तो पीछे एक राख छूटती है, रेसिड्यू छूटता है, लेकिन फॉर्चुनेटली एलपीजी को जलाने पे कोई धुआं नहीं निकलेगा, कोई पोल्यूशन नहीं होगा, कोई पॉइजनस गैसेस नहीं होंगी। ऐसा आपको नहीं लगेगा कि भाई एलपीजी जल रही है तो काफ़ी जो ना सफोकेशन हो रही है, सांस नहीं ले पा रहे हैं, दम घुट रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है और ना ही पीछे कोई राख छूटती है। प्लस हम बोलते हैं कि एलपीजी को हैंडल करना, ट्रांसपोर्ट करना, स्टोर करना आसान होता है। बस आपको एक बार गैस एजेंसी से कनेक्शन लेना होता है और महीने के महीने आपके पास आपके घर तक जो सिलेंडर है वो डिलीवर कर दिया जाता है। ठीक है, तो हैंडल करना, ट्रांसपोर्ट करना आप बोल सकते हो कि आसान है गैस सिलेंडर को, एलपीजी सिलेंडर्स को। प्लस हम बोलते हैं कि इस फ्यूल की जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा है, एलपीजी लकड़ी से ज़्यादा एफिशिएंट है एज अ फ्यूल। क्यों? क्योंकि इसकी कैलोरीफिक वैल्यू देखो कितनी है, 55,000 किलो जूल्स पर केजी, यानी कि एक केजी लकड़ी को एक केजी एलपीजी अगर जलाओगे तो 50,000 किलो जूल्स एनर्जी निकलेगी। वहीं अगर आपने एक किलो लकड़ी जलाई है तो केवल 17,000 किलो जूल्स एनर्जी रिलीज होती है। तो एलपीजी ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा एफिशिएंट है लकड़ी से। प्लस हम बोलते हैं कि इसका इग्निशन टेम्परेचर भी कैसा होता है, काफ़ी कम होता है कि एक लाइटर के छोटे से स्पार्क या चिंगारी से आग पकड़ लेती है और लकड़ी को तो जलाते जाओ, हीट देते जाओ देते जाओ, वो है कि आग पकड़ने का नाम ही नहीं लेती है। तो इसका जो जवाब है कि क्यों एलपीजी एक बेटर डोमेस्टिक फ्यूल है लकड़ी से, तो वो हमने ऑलरेडी अपने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया है। चलो अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट स्टेटमेंट की। Paper by itself catches fire easily, whereas a piece of paper wrapped around a aluminium pipe does not. तो देखा जाए तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि पेपर को आसानी से जो है ना आप एक जलती हुई मैचस्टिक लेकर के आ जाओ तो उस मैचस्टिक के सहारे पेपर जल जाएगा। लेकिन अगर आपने उस पेपर को एल्यूमिनियम पाइप के ऊपर लपेट के रखा हुआ है तो वो नहीं जलेगा। क्यों नहीं जलेगा? क्योंकि जब पेपर अकेले प्रेजेंट है ना तो उसका इग्निशन टेम्परेचर कम है, इतना कम है कि आप उसके पास एक जलती हुई माचिस लेकर के आओगे तो उस जलती हुई माचिस से जो हीट निकलेगी वो सफिशेंट होगी कि वो पेपर को उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दे, और एक बार वो अपने IT तक पहुंचा उसका कंबशन शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आपने पेपर को एल्यूमिनियम पाइप के अराउंड लपेट करके रखा है तो कहीं ना कहीं उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो शायद थोड़ा सा बढ़ जाएगा, जिसके कारण हम बोलते हैं कि उसका जो आग पकड़ना है वो इतना you know जल्दी नहीं ऊपर आ पाएगा। So as its ignition temperature is low, the paper by itself catches fire easily, but a piece of paper wrapped around an aluminium pipe does not catch fire easily as the heat being given gets ab-, absorbed by the aluminium pipe and the piece of paper does not get, uh, uh, basically does not get its ignition temperature. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सिंपल पेपर के पास एक जलती हुई मैचस्टिक लेकर के आओ, उससे जो हीट निकलेगी वो सफिशिएंट होगी कि वो उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाएगा और जैसे ही IT तक पहुंचा आग पकड़ लेगी। लेकिन अगर आपने उसको एल्यूमिनियम फॉइल में लपेट के रखा है तो कहीं ना कहीं उसका इग्निशन टेम्परेचर जो है ना वो बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि जो भी आप हीट सप्लाई दे रहे होगे पेपर को, वो पूरी की पूरी हीट कौन अब्जॉर्ब कर लेगा? एल्यूमिनियम का पाइप अब्जॉर्ब कर लेगा जिसके अराउंड आपने पेपर को लपेट के रखा हुआ है। तो बेचारा पेपर अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच ही नहीं पाएगा। हीट आप दे रहे हो लेकिन वो पूरी की पूरी अब्जॉर्ब हो रही है कहाँ? एल्यूमिनियम के पाइप में। तो इग्निशन टेम्परेचर नहीं आ पाएगा, जिसके कारण जो पेपर है वो आप बोल सकते हो कि आग नहीं पकड़ पाएगा। ठीक है, पेपर को अगर जलाना है ना आपको, जो कि आपने एल्यूमिनियम पाइप के अराउंड लपेट करके रखा हुआ है, तो उस पेपर को जलाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा हीट सप्लाई देनी पड़ेगी, तब जा करके उसका इग्निशन टेम्परेचर आएगा और तब जा करके वो जलेगा। ठीक है, so the heat being uh, given gets absorbed by the aluminium pipe and the piece of paper does not get its ignition pe-, temperature. वो अपने IT तक पहुंच ही नहीं पा रहा है, तो जलेगा कैसे? बिना IT के कोई भी सब्सटेंस अपने, अपना कंबशन शुरू नहीं करता है, उसका कंबशन नहीं होता है। चलिए अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि make a labelled diagram of a candle flame. हमको कैंडल फ्लेम का एक लेबल्ड डायग्राम बनाना है, तो हम क्या करेंगे भाई, आ, सबसे पहले तो बनाएंगे एक कैंडल, फिर इसके बाद में उसकी बनाएंगे एक विक यानी कि बत्ती। बत्ती के ऊपर सबसे पहले हम एक डार्क कलर का, एक डार्क कलर का रीजन बनाएंगे और उस डार्क रीजन को हम क्या बोलेंगे, इनर मोस्ट जोन बोलेंगे। फिर उसके ऊपर हम बनाएंगे एक ब्राइट कलर का रीजन। ब्राइट कलर का रीजन हम बोलते हैं जो कि येलो होगा और थोड़ा-थोड़ा हम बोलते हैं कि रेड भी होगा, और इस रीजन को हम बोलेंगे क्या, मिडिल जोन। और फिर सबसे बाहर ऊपर की तरफ आखिरी में बनाएंगे क्या, एक ब्लू कलर का जोन। क्या बनाएंगे, एक ब्लू कलर का जोन बनाएंगे और इसको हम बोलेंगे आउटर जोन। ठीक है, तो हमको यहाँ पे बोला गया है कि एक लेबल्ड डायग्राम बनाना है कैंडल फ्लेम का। कैंडल बना दी, उसकी छोटी सी एक बत्ती बना दी, विक बना दी, उसके ऊपर आप बनाओगे एक डार्क कलर का जोन जो कि होगा इनर मोस्ट जोन फ्लेम का। मैंने आपको बताया था प्रीवियस सेशन में कि फ्लेम के जो है ना तीन जोन्स होते हैं, सबसे बाहर वाला, मिडल वाला और सबसे इनर मोस्ट वाला, यानी कि सबसे अंदर वाला। जो सबसे अंदर वाला जोन होता है उसको, उसका कलर बेसिकली हम डार्क लेते हैं, या डार्क लेते क्या है, डार्क होता ही है इनर मोस्ट जोन। क्यों डार्क होता है? क्योंकि बेसिकली हुआ क्या, फ्लेम क्या होता है? फ्लेम के लिए हम बोलते हैं कि ये एक पार्ट है आग का, ठीक है। फ्लेम क्या है? फायर का एक पार्ट होता है। फ्लेम कब निकलती है? ज़रूरी नहीं कि जिस भी चीज़ों का कंबशन हो रहा है उस कंबशन से फ्लेम प्रोड्यूस हो ही हो, है ना। जैसे कि हमारे पास कैंडल है, तो कैंडल को जब आप जलाओगे तो आपको उसकी फ्लेम दिखाई देती है, लेकिन अगर आप कोयले को जलाओगे तो कोयले की फ्लेम आपको दिखाई नहीं देती है। कंबशन तो कोयले का भी होता है लेकिन उसकी फ्लेम दिखाई नहीं देती है, सिंपल आपको ग्लो दिखाई देता होगा कि कोयला जो है ना चमक रहा है, ऐसा लगेगा कि हाँ जो कोल है वो गर्म हो रहा है, लेकिन उसकी फ्लेम आपको दिखाई नहीं देगी। तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक सब्सटेंस के कंबशन से जो है ना फ्लेम प्रोड्यूस हो ही जाए। अब सवाल ये है कि फिर कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिनके कंबशन से फ्लेम प्रोड्यूस होती हैं? तो जो भी हमारी गैसेज होती हैं जो कि कंबशन के अंदर जाती हैं, वो गैसेज जब कंबशन के अंदर जाती हैं तो फ्लेम प्रोड्यूस करती हैं। साथ ही साथ वो सॉलिड चीज़ें या वो लिक्विड चीज़ें जिनको कि हीट करने पर वो अपने वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो सॉलिड और लिक्विड चीज़ें फ्लेम प्रोड्यूस करते हैं। क्या बोला मैंने कि हर एक चीज़ को जलाने पर ज़रूरी नहीं है कि फ्लेम प्रोड्यूस हो। फ्लेम क्या है? आग का, फायर का एक पार्ट होती है। हर एक चीज़ के कंबशन से ज़रूरी नहीं है कि फ्लेम प्रोड्यूस हो। हमारे पास एक कैंडल है, कैंडल को जब आप जलाते हो तो फ्लेम दिखती है, लेकिन कोयले को जलाओगे, उसका कंबशन कराओगे तो फ्लेम नहीं दिखेगी। तो फ्लेम कब कब प्रोड्यूस होती है? तो जो हमारी गैसेज होती हैं जो कि कंबशन के अंदर जाती हैं वो फ्लेम प्रोड्यूस करती हैं। दूसरी बात, वो वाले सॉलिड और लिक्विड सब्सटेंसेस जो कि हीट करने पर अपने वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो सॉलिड और liquid substances on their combustion flame produce करते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है? वैक्स, और अगर हम बात करें किसका, केरोसिन ऑयल का, ठीक है। सॉलिड सब्सटेंस से हमने एग्जाम्पल ले लिया किसका, कैंडल की वैक्स का, और लिक्विड सब्सटेंस का हमने एग्जाम्पल ले लिया केरोसिन ऑयल का। अभी हम कैंडल की वैक्स को समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली होता क्या है कि आपके पास कैंडल होती है, कैंडल किसकी बनी होती है भाई? दो चीज़ों की बनी होती है, एक तो उसके ऊपर वैक्स होती है और वैक्स के बिल्कुल बीचों बीच एक बत्ती होती है, विक होती है, है ना। तो कैंडल में दो चीज़ें हैं, वैक्स हो गई और बत्ती हो गई, यानी कि विक हो गई। अब जैसे ही आपने बत्ती को जलाया, जलाने पर क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होगी। इस हीट के कारण जो वैक्स है वो मेल्ट होने लगेगी। अब ये जो पिघली हुई वैक्स होगी ना, ये कैपिलरी एक्शन के थ्रू जो बत्ती है उसके ऊपर जाकर के चढ़ जाएगी। क्या बोला मैंने, बत्ती को जलाया, हीट प्रोड्यूस हुई, इस हीट के कारण जो कैंडल की वैक्स है वो मेल्ट हो जाएगी। अब ये पिघली हुई जो वैक्स है ये बत्ती के ऊपर कैपिलरी एक्शन के थ्रू चढ़ जाएगी। अब जैसे ही वैक्स बत्ती के ऊपर चढ़ी, जो वैक्स है, पिघली हुई जो वैक्स है, उसको आप ये बोलो कि उसकी हीटिंग शुरू हो जाएगी, क्योंकि बत्ती तो ऑलरेडी जल रही थी। तो इस जलती हुई बत्ती के ऊपर जैसे ही पिघली हुई वैक्स पहुंची तो पिघली हुई वैक्स भी क्या होने लगेगी, गर्म होने लगेगी, हीट होने लगेगी, जिसके कारण वैक्स अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगी और जिसके कारण वेपर्स में कन्वर्ट होने के कारण आपको जलती हुई मोमबत्ती की कुछ इस तरह की फ्लेम दिखाई देती है। तो आपको ये समझ में आया कि फ्लेम कैसे बनी, क्योंकि जो पिघली हुई वैक्स है वो बत्ती के ऊपर चढ़ गई थी, बत्ती ऑलरेडी जल रही थी और इस जलती हुई बत्ती के ऊपर पिघली हुई वैक्स आ गई, तो पिघली हुई वैक्स भी जलने लगी, उसकी भी हीटिंग होने लगी और जैसे ही उसकी हीटिंग हुई तो वैक्स जो है अपनी वेपर्स में चेंज हो गई, है ना, और वेपर्स के बनने के कारण आपको कैंडल की फ्लेम नज़र आती है। सिमिलरली जब आप कपूर को जलाते हो, कैम्फर जलाते हो पूजा पाठ वगैरह करते टाइम, तो आपने देखा होगा कि कपूर जब जलता है तो भी एक फ्लेम प्रोड्यूस होती है और काफ़ी लंबी लंबी फ्लेम प्रोड्यूस होती है। क्यों? क्योंकि वो एक ऐसा सॉलिड सब्सटेंस है जिसको कि आप जैसे ही हीट करते हो वो तुरंत अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब जो कि वो अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हुआ है इसीलिए आपको उसकी फ्लेम नज़र आती है। ठीक है, चलो अब इस फ्लेम के स्ट्रक्चर के बारे में जो कि हम बात कर रहे थे, तो जो इनर मोस्ट जोन होता है, जो इनर मोस्ट जोन होता है हमारे इस फ्लेम का, वो होता है डार्क कलर का। क्यों होता है डार्क कलर का? क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई इस वाले जोन में सबसे कम होती है। तो या आप ये बोलो कि ऑक्सीजन की सप्लाई होती नहीं है, तो बिना ऑक्सीजन के सप्लाई के कंबशन नहीं होगा। याद करो हमने फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो तीन कंडीशंस उसमें हमने उसको चर्चा करी थी, तीन कंडीशंस की, कि कंबशन की प्रोसेस के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई ज़रूरी होती है, कंबशन का सपोर्टर ज़रूरी होता है। अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो कंबशन नहीं होगा। तो फ्लेम का जो सबसे इनर वाला जोन होता है ना, यहाँ पे हम बोलते हैं कि ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होती है। अब अब अगर हम बोलते हैं कि ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होगी तो कंबशन भी नहीं होगा। तो कंबशन नहीं होने के कारण जो फ्यूल की जो वेपर्स हैं, अभी इस समय कैंडल का हम स्ट्रक्चर समझ रहे हैं, कैंडल की फ्लेम का स्ट्रक्चर, तो कैंडल में फ्यूल कौन होगा? कैंडल में फ्यूल होगा यही वैक्स, ठीक है ना, यही पिघला हुआ वैक्स जो कि बत्ती में ऊपर चढ़ गया और हीट होने के कारण ये अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो गया। अब ये जो वेपर्स बनी है, वैक्स की वेपर्स बनी है या जो फ्यूल की वेपर्स बनी है, इनका कंबशन नहीं हो पा रहा। क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि ऑक्सीजन ही नहीं है इस सबसे अंदर वाले जोन में। तो क्योंकि ऑक्सीजन नहीं है, एयर की सप्लाई नहीं है, इसके कारण फ्यूल की वेपर्स यानी कि जो वैक्स की वेपर्स हैं उनका कंबशन नहीं हो पा रहा है और इसीलिए उनको हम कहते हैं अनबर्न्ड वैक्स वेपर्स, यानी कि ऐसी वैक्स की वेपर्स यानी कि ऐसी फ्यूल की वेपर्स जो कि जिनका कंबशन अभी नहीं हुआ है, जो अभी जली नहीं है। तो अनबर्न्ड वैक्स वेपर्स हैं, अनबर्न्ड फ्यूल वेपर्स हैं इस इनर मोस्ट जोन में। इसीलिए इस इनर मोस्ट जोन का कलर कैसा होता है? ब्लैक कलर का होता है, काफ़ी डार्क जोन होता है ये। फिर इसके ऊपर हम बोलते हैं कि एक मिडिल जोन आता है जो कि येलो कलर का होता है, ठीक है। और काफ़ी, अ, you know, अगर हम फ्लेम का स्ट्रक्चर हम अभी बात कर ही रहे हैं तो फ्लेम की स्ट्रक्चर में सबसे प्रोमिनेंट जोन कौन सा होता है, यानी कि मैंने आपको बताया कि फ्लेम के स्ट्रक्चर में आपको तीन जोन दिखाई देते हैं, लेकिन फ्लेम के स्ट्रक्चर में सबसे ज़्यादा जोन कौन सा दिखाई देता है, यही मिडिल जोन जो कि येलो कलर का होता है। अब यहाँ पे हम बोलते हैं कि ऑक्सीजन की सप्लाई आने लगती है, बहुत ज़्यादा तो नहीं आती है लेकिन हाँ आने लगती है, तो जिसके कारण ये जो वैक्स वेपर्स हैं यानी कि जो फ्यूल की वेपर्स हैं उनका कंबशन शुरू हो जाता है। अब क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई आ तो रही है इसलिए कंबशन तो शुरू हो गया, लेकिन ऑक्सीजन की सप्लाई इतनी सफिशिएंट भी नहीं है कि कंबशन जो है ना पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए, इसीलिए यहाँ पे हम बोलते हैं कि पार्शियल कंबशन होता है वैक्स वेपर्स का या फ्यूल वेपर्स का। समझ रहे हो कि कंबशन पूरा नहीं हो पाया, हो तो रहा है क्योंकि थोड़ी बहुत ऑक्सीजन मिल रही है लेकिन इतनी नहीं मिल रही है कि कंप्लीट हो कंबशन, इसलिए यहाँ पे वैक्स वेपर यानी कि, अ, फ्यूल की वेपर्स का इनकम्प्लीट कंबशन होता है, आधा अधूरा कंबशन, पार्शियल कंबशन, जिसके कारण हम बोलते हैं कि कुछ कार्बन पार्टिकल्स बन जाते हैं और ये कार्बन पार्टिकल्स अनबर्न्ड होते हैं और काफ़ी गर्म होते हैं तो ग्लो करते हैं और इन्हीं की ग्लो के कारण जो ये पोर्शन है आपको येलो कलर का दिखाई देता है। यहाँ पे वैक्स वेपर्स या फ्यूल वेपर्स अनबर्न्ड थे, उनका कंबशन नहीं हो रहा था, इसीलिए इस जोन का कलर कैसा था, ब्लैक था। मिडिल जोन का कलर येलो क्यों है, क्योंकि इस जोन में ऑक्सीजन की सप्लाई थोड़ी बहुत आ रही है, इस थोड़ी बहुत सप्लाई से जो फ्यूल की वेपर्स है उनका कंबशन हो रहा है लेकिन कंप्लीट नहीं हो पाया, पार्शियल हुआ, इनकम्प्लीट हुआ, जिसके कारण कार्बन पार्टिकल्स बने और ये कार्बन पार्टिकल्स अनबर्न्ड होते हैं, काफ़ी गर्म होते हैं, इतने गर्म होते हैं कि ये ग्लो करते हैं और इनके ग्लो के कारण ये जो जोन है ना ये आपको येलो कलर का दिखाई देता है, ठीक है। और ये जो कार्बन पार्टिकल्स होते हैं फिर एयर में, अ, सूट के फॉर्म में जो है ना उड़ जाते हैं। फिर इसके बाद में सबसे आउटर मोस्ट जोन में तो हम बोलते हैं कि कंप्लीट कंबशन होगा। क्यों? आसपास क्या है, आसपास एयर ही एयर तो है, तो प्लेंटी ऑक्सीजन सप्लाई होती है आउटर मोस्ट जोन में, जिसके कारण जो फ्यूल की वेपर्स हैं उनका कंप्लीट कंबशन होता है और इस कंप्लीट कंबशन के कारण ही यहाँ पे आपको ब्लू फ्लेम दिखाई देती है, ब्लू पोर्शन दिखाई देता है, ब्लू कलर दिखाई देता है फ्लेम में। हमारी जो एलपीजी गैस होती है ना, बर्नर के ऊपर जो जलती है, आपको उसकी फ्लेम ब्लू कलर की दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एलपीजी का कंप्लीट कंबशन होता है। जब भी कंप्लीट कंबशन होगा तो ब्लू कलर की आपको लाइट दिखाई देगी, ठीक है। अब टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो ये ब्लैक जोन होता है, इनर मोस्ट जोन, ये सबसे ठंडा पार्ट होता है फ्लेम का। ये जो मिडिल जोन होता है ये मॉडरेटली हॉट होता है और ये जो बाहर वाला जो जोन है, आउटर मोस्ट जो जोन है, वो सबसे हॉटेस्ट पार्ट होता है, आ, हमारे इस फ्लेम का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंबशन कैसा हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा हीट निकल रही है। यहाँ पे तो हो ही नहीं रहा था, तो इसलिए सबसे ठंडा जोन। यहाँ पे हो रहा है, इनकम्प्लीट हो रहा है, पार्शियल हो रहा है, इसलिए हम बोलते हैं कि मॉडरेटली हॉट है। और यहाँ पे हम बोल रहे हैं क्योंकि कंबशन कंप्लीट है, क्योंकि सफिशिएंट इनफ ऑक्सीजन सप्लाई है, इसीलिए ये क्या होता है, हॉटेस्ट पार्ट होता है हमारे इस पूरे फ्लेम का। I hope इतना आप सभी को समझ में आया होगा। तो यहाँ पे हमने इस सवाल में पूरे के पूरे फ्लेम का जो स्ट्रक्चर है वो एक्सप्लेन कर लिया है, डिस्कस कर लिया है, ठीक है। तो ऐसे ही हम बोलते हैं कि आ, आ, जो हमारा केरोसिन का जो लैम्प होता है ना, जिसमें कि एक बत्ती होती है और उसमें हम केरोसिन को डालते हैं एज अ फ्यूल, उसमें भी सेम चीज़ होती है। फ्लेम हम बोलते हैं कि कुछ इसी तरीके से निकलती है, बस वहाँ पे हम फ्यूल क्या चेंज कर रहे हैं, केरोसिन डाल रहे हैं। तो केरोसिन हम बोलते हैं कि बत्ती के ऊपर चढ़ता है, बत्ती जलती है तो केरोसिन जलता है, केरोसिन गर्म होता है, जिसके कारण केरोसिन की वेपर्स बन जाती हैं। और क्योंकि केरोसिन की वेपर्स बन गई हैं, केरोसिन क्या है, एक फ्यूल है, फ्यूल की वेपर्स आ गई हैं, इसीलिए आपको लैंप में बत्ती दिखाई, फ्लेम दिखाई देती है, ठीक है ना। केरोसिन लैंप में आपको एक फ्लेम दिखाई देती है। तो हमेशा याद रखना, वो वाली गैसेस जो कि कंबशन में जाती हैं वो फ्लेम प्रोड्यूस करती हैं ऑन कंबशन, या वो सॉलिड और लिक्विड सब्सटेंसेस जो कि हीट होने के बाद अपनी वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं क्या, फ्लेम ऑन कंबशन, ठीक है। चलो अच्छा हाँ, एक और चीज़ और है कि यहाँ पे हम बोलते हैं कि ये जो मिडिल पोर्शन होता है, मिडिल जोन होता है हमारे इस पूरे फ्लेम का, आ, उसको हम बोलते हैं कि वहाँ पे हमको एक येलो कलर की लाइट मिलती है, ठीक है। ये जो येलो कलर की जो फ्लेम है इसको हम कहते हैं ल्यूमिनस फ्लेम। क्यों ल्यूमिनस पोर्शन क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो येलो कलर की जो लाइट होती है ना, जो फ्लेम होती है, वो हमको लाइट प्रोवाइड करती है। भाई एक आप खुद ही सोचो, आ, हमारे घर में अगर लाइट चली गई है तो हम एक मोमबत्ती जलाएंगे या गैस स्टोव का बर्नर जलाएंगे? ऑब्वियसली बात है मोमबत्ती जलाएंगे। क्यों? क्योंकि मोमबत्ती की जो फ्लेम होती है उसमें जो ये जो मिडिल पोर्शन है ये प्रोमिनेंट होता है, डोमिनेंट होता है, और इस मिडिल पोर्शन से हम बोलते हैं कि हमको एक येलो फ्लेम मिलती है, और ये येलो फ्लेम ही क्या करती है, हमको लाइट प्रोवाइड करती है, इसलिए इसको हम ल्यूमिनस लाइट कहते हैं, ल्यूमिनस फ्लेम कहते हैं। लेकिन अगर हम बात करेंगे किसकी, एलपीजी की, जब उसको हम जलाते हैं तो हमको ब्लू फ्लेम दिखाई देती है, ब्लू कलर से हमें कोई रोशनी नहीं मिलने वाली है, इसलिए वो हो जाता है नॉन ल्यूमिनस पार्ट या नॉन ल्यूमिनस फ्लेम, क्योंकि उसका कलर कैसा है फ्लेम का, ब्लू है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे फ्लेम का स्ट्रक्चर हो गया है डिस्कस, और उसके साथ में हमने आ, अपना क्वेश्चन भी कर लिया है कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि name the unit in which the calorific value of a fuel is expressed. आपको एक ऐसी यूनिट बतानी है जिससे कि आप फ्यूल की जो कैलोरिफिक वैल्यू है उसको आप एक्सप्रेस करते हो। देखो यूनिट हम बोलते हैं कि हर चीज़ की बहुत इंपॉर्टेंट होती है, है कि नहीं? आ, अगर मैं बोलूँ कि हमारे पास वज़न को नापने की कोई यूनिट ना हो, तो मैंने बोला कि इस पेन का जो वज़न है वो है पचास, तो आप बोलोगे कि मैम पचास क्या होता है? हम इस वैल्यू से क्या समझे कि ये पेन कितना भारी है। मैंने बोला कि ये जो स्क्रीन है ना इसका वज़न है सौ, तो आप बोलोगे कि मैम ये सौ क्या है? जब तक आप यूनिट नहीं लगाओगे कि 50 ग्राम या 100 किलो, तब तक आपको एग्जैक्ट इसके भार का you know आप इसका जो वज़न है उसका आपको आइडिया नहीं मिल पाएगा। तो यूनिट हमेशा ज़रूरी होती है किसी भी चीज़ को मेजर करने के लिए, चाहे वो डिस्टेंस हो, चाहे वो हाइट हो, चाहे वो लेंथ हो, चाहे वो वज़न हो, चाहे वो कुछ भी हो। हर एक चीज़ को मेजर करने के लिए आपके पास एक प्रॉपर यूनिट होनी चाहिए, नंबरों से काम नहीं चलता। तो अगर हम बात करते हैं कैलोरीफिक वैल्यू को नापने की, तो उसको हम एक्सप्रेस कैसे करते हैं, कौन सी यूनिट में करते हैं, तो किलो जूल्स पर किलोग्राम, है ना, कि एक केजी फ्यूल को जलाने पर जितनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है वही तो होती है उस फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू। तो उसको हम कौन सी यूनिट के साथ एक्सप्रेस करते हैं, तो किलो जूल्स पर केजी। ठीक है, आसान सा सवाल है, ज़्यादा कुछ Explanation है नहीं, आपको बस इतना ही लिखना है, the unit in which calorific value of a fuel is expressed is kilo joules per kilogram, कि एक केजी में कितने किलो जूल्स एनर्जी रिलीज हुई है, कितने किलो जूल्स एनर्जी प्रोड्यूस हुई है एक केजी ऑफ फ्यूल में को जलाने पर। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि explain how carbon dioxide is able to control fire. तो इसको भी मैंने आपको बता दिया है कि सपोज यहाँ पे हमारे पास क्या है, फ्यूल है, और फ्यूल हम बोलते हैं कि फ्यूल अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाता है, जिसके कारण इस फ्यूल की बर्निंग शुरू हो जाती है, इस फ्यूल का कंबशन शुरू हो जाता है, प्लस इस फ्यूल के कंबशन को यहाँ से ऑक्सीजन की सप्लाई भी मिल रही है। ठीक है, यहाँ से हम बोलते हैं कि ऑक्सीजन की सप्लाई भी मिल रही है। तो आपके पास यहाँ पे फ्यूल था, यानी कि एक कंबस्टिबल सब्सटेंस था। इस कंबस्टिबल सब्सटेंस को हमने क्या किया, हीट, बेसिकली इसको कहीं से हीट मिल गई और इस हीट के कारण ये फ्यूल अपने IT तक पहुंच गया, इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच गया, जिसके कारण इसका कंबशन शुरू हो गया। अब कंबशन को सपोर्ट करने वाला जो ऑक्सीजन है वो भी इसको एयर से मिल रहा है, यानी कि कंबशन बढ़िया तरीके से चल रहा है और इस कंबशन के कारण फायर प्रोड्यूस हो गई है। अब हमें करना क्या है, इस फायर को कंट्रोल करना है। तो हम करेंगे क्या, हम कुछ ऐसा करेंगे कि ये जो कंबशन का सपोर्टर है ना, इसकी सप्लाई टूट जाए। तो हमारे पास रेड कलर का फायर एक्सटिंग्विशर होता है जिसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड भरी होती है। इस कार्बन डाइऑक्साइड को हम बेसिकली उस जो सिलेंडर होता है उसका हम नोज़ल हटा देते हैं, उसकी हम ऑपरेट करना उसको थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि वो काफ़ी you know pressure के साथ कार्बन डाइऑक्साइड पाइप से निकलता है। तो जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी उस सिलेंडर से, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि भारी होती है एयर से, तो ये हवा में जाकर के उड़ेगी नहीं, बल्कि ये इस आग के ऊपर, इस आग के ऊपर इस तरीके का एक ब्लैंकेट बना लेगी। ठीक है, इस आग के ऊपर हम बोलते हैं कि इस तरीके का एक ब्लैंकेट बना लेगी और इस ब्लैंकेट के कारण जो ऑक्सीजन की सप्लाई आ रही थी फ्यूल की तरफ, या, या कंबशन को सपोर्ट करने के लिए ये ऑक्सीजन की जो सप्लाई है ये टूट जाएगी। अब अगर ऑक्सीजन की सप्लाई ही टूट गई है, सपोर्टर की सप्लाई ही टूट गई है, तो बेचारा कंबशन बिना सपोर्टर के कहाँ तक आगे बढ़ेगा? कंबशन रुक जाएगा। और अगर कंबशन रुक जाएगा तो ये जो आग प्रोड्यूस हुई है कंबशन से वो भी अपने आप कंट्रोल में आ जाएगी। एक और चीज़ है कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है ना, ये हमारे फ्यूल को ठंडा करने का भी काम करता है। ब्लैंकेट तो इस कार्बन डाइऑक्साइड गैस ने बना ही लिया है फ्यूल के चारों तरफ, साथ ही साथ हम बोलते हैं कि उसको ठंडा करने का भी काम करता है। ठंडा करने का काम मतलब क्या कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, ये हमारे फ्यूल को उसके इग्निशन टेम्परेचर के नीचे लेकर के आता है। भाई फ्यूल ने जब ही जलना शुरू किया था उसका कंबशन तभी स्टार्ट हुआ था जब वो अपने IT तक पहुंचा था। कार्बन डाइऑक्साइड गैस ने क्या किया, ब्लैंकेट तो बना ही लिया, ऑक्सीजन की सप्लाई तो तोड़ी दी, साथ ही साथ फ्यूल को ठंडा भी किया, यानी कि उसको उसके इग्निशन टेम्परेचर के नीचे उतार के लेकर के आ गया। और जैसे ही फ्यूल अपने IT के नीचे आएगा अपने आप उसका कंबशन रुक जाएगा। तो दो दो फायदे होते हैं। So, as carbon dioxide is heavier than oxygen, it forms a blanket around fire, because of which the supply of air is stopped. Uh, moreover, it brings down the temperature of the burning substance. In these ways, it plays a significant role in controlling fire. तो दो फायदे हैं, ब्लैंकेट बना लेगा, O2 की सप्लाई तोड़ेगा, प्लस फ्यूल को ठंडा करने की कोशिश करेगा, उसको उसके इग्निशन टेम्परेचर के नीचे उतार करके लेके आएगा, जिसके हेल्प से कंबशन की प्रोसेस रुक जाएगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि it is difficult to burn a heap of green leaves but dry leaves catch fire easily, explain. वो इसलिए, मतलब ये बोला जा रहा है इस सवाल में कि आ, सूखी हुई जो पत्तियां हैं वो आसानी से आग पकड़ लेती हैं, लेकिन जो हरी ग्रीन लीव्स होती हैं वो आग देरी से पकड़ती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो जो ग्रीन लीव्स हैं ना उनमें अभी भी मॉइस्चर होता है और इस मॉइस्चर के कारण ग्रीन लीव्स का जो इग्निशन टेम्परेचर है वो बढ़ा हुआ रहता है और उस बढ़े हुए इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचाने के लिए हरी पत्तियों को ज़्यादा हीट सप्लाई करनी पड़ती है, तो इसीलिए वो आसानी से आग नहीं पकड़ती हैं। वही वाला एग्जाम्पल है ना कि जो सूखी हुई लकड़ी है वो आसानी से आग पकड़ लेती है, और वहीं अगर हमने गीली कर दी लकड़ी को या लकड़ी में कहीं से भी मॉइस्चर आ गया तो उस गीली लकड़ी को आग पकड़वाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि मॉइस्चर आ गया है, जिसके कारण लकड़ी का इग्निशन टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ गया है। तो अब अगर आप इस गीली लकड़ी को जलाना चाहते हो, इसका कंबशन शुरू करवाना चाहते हो, तो आपको ज़्यादा हीट सप्लाई करनी पड़ेगी, इतनी हीट सप्लाई करनी पड़ेगी कि गीली लकड़ी अपने IT तक पहुंच जाए। सेम किस्सा यहाँ पे भी है, the green leaves hold some amount of water या मॉइस्चर, सो इसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है and it does not burn easily. On the other hand जो ड्राई लीव्स हैं वो वाटरलेस हैं, उनमें मॉइस्चर नहीं है, तो वो आसानी से आग पकड़ लेती हैं क्योंकि हैविंग लो इग्निशन टेम्परेचर।
इजी था ये वाला क्वेश्चन भी। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which zone of a flame does a goldsmith use for melting gold and silver and why. Flame के हमने अभी अभी तीन जोन डिस्कस करे हैं, inner most, middle and outer zone. तो जो सोनार है वो गोल्ड और सिल्वर को मेल्ट करने के लिए कौन सा वाला जोन यूज़ करेगा? तो मेरे हिसाब से जो सबसे आउटर मोस्ट जोन है वो ही गोल्ड स्मिथ यूज़ करेगा। क्यों यूज़ करेगा? क्योंकि अभी अभी हमने क्या पढ़ा था कि जो आउटर मोस्ट जोन होता है वो क्या है, हॉटेस्ट पार्ट होता है, सबसे गर्म जोन होता है। यहाँ पे टेम्परेचर हम बोलते हैं कि ज़्यादा होता है, प्लस हम बोलते हैं कि टेम्परेचर ज़्यादा क्यों है इस आउटर मोस्ट जोन का, क्योंकि यहाँ पे कंप्लीट कंबशन हो रहा है। जो भी फ्यूल की वेपर्स हैं उनका कंप्लीट कंबशन होता है, क्योंकि यहाँ पे इनफ ऑक्सीजन सप्लाई आती है। इनफ O2 की सप्लाई के कारण जो भी कंबशन होता है फ्यूल की वेपर्स का वो कंप्लीट होता है, जिसके कारण ज़्यादा हीट निकलती है और जिसके कारण ये वाला जो जोन है वो काफ़ी, उसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है। तो अगर गोल्डस्मिथ को गोल्ड और सिल्वर को मेल्ट करवाना है तो वो डेफिनेटली कैंडल का जो आउटर मोस्ट जोन है उसी को यूज़ करेगा, क्योंकि उसका टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो ज्वेलरी या गोल्ड और सिल्वर ज़्यादा जल्दी मेल्ट होगा। So a goldsmith uses the outermost zone of a flame which is non luminous, जो कि ल्यूमिनस नहीं होती है, है ना, कोई हमें रोशनी नहीं देती है। जो मिडिल uh, जोन है जिसकी हम बोलते हैं जो कि येलो कलर का होता है वो ल्यूमिनस जोन होता है, क्योंकि येलो कलर की जो फ्लेम है वही हमें लाइट प्रोवाइड करती है, वही रोशनी मिलती है, वही हमें रोशनी देती है। To melt gold and silver as it is the hottest zone of the flame having more temperature. तो रीज़न वही है कि आउटर मोस्ट जोन का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है तीनों जोन से अगर कंपेयर किया जाए, इसीलिए सोनार गोल्ड और सिल्वर को मेल्ट करवाने के लिए आउटर मोस्ट जोन ही यूज़ करेगा फ्लेम का। फिर क्या है इन एन एक्सपेरिमेंट, अच्छा ये वाला क्वेश्चन तो हम ऑलरेडी अपने एक सेशन में कम, कवर कर चुके हैं, एक बार फिर से देख लेते हैं कि एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें कि हमने साढ़े चार किलो फ्यूल को कम्प्लीटली बर्न किया है, जिसके कारण एक लाख अस्सी हज़ार किलो जूल्स एनर्जी प्रोड्यूस हुई है। Calculate the calorific value of fuel. तो इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, हमें गिवन क्या क्या चीज़ें हैं, हमें सिर्फ इतना बताया गया है कि फोर पॉइंट फाइव के जी फ्यूल को जब हमने जलाया तो उससे हीट कितनी प्रोड्यूस हुई, एक लाख अस्सी हज़ार, ठीक है ना, एक लाख अस्सी हज़ार किलो जूल्स एनर्जी जो है प्रोड्यूस हुई है। अब इसके बाद में नेक्स्ट चीज़ हमसे क्या बोली गई है कि इस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू हमें कैलकुलेट करना है। अब ये कैलोरिफिक वैल्यू होती क्या है किसी भी फ्यूल की, कि एक केजी फ्यूल को जब आप बर्न करते हो तो कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वही उस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू होती है। तो यहाँ पे जो हमारे पास चीज़ें गिवन है उसी से इस सवाल को हम सॉल्व करेंगे। हमें इतना पता है ना कि साढ़े चार किलो जब हमने इस फ्यूल को जलाया तो कितनी एनर्जी रिलीज हुई। तो अब हम क्या करेंगे कि वन के जी इस फ्यूल को जब हम जलाएंगे तो कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होगी, उसको हम मान लेते हैं क्या, एक्स। इतना जलाया तो इतनी एनर्जी निकली, ये ऑलरेडी हमको सवाल में गिवन है। हमसे पूछा ये गया है कि जब आप एक किलो फ्यूल को जलाओगे तो कितनी एनर्जी निकलेगी, तो हमने मान लिया उसको कितनी एक्स किलो जूल्स निकलेगी। अब हम करेंगे क्या, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, एक्स गया यहाँ पे, वन के जी यहाँ पे गया, हुआ कितना 4.5 point five into X is equals to एक लाख अस्सी हज़ार, यहाँ पे हमने लिख दिया इंटू वन। अब x की वैल्यू को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक लाख अस्सी हज़ार को डिवाइड कर देंगे किसके साथ, 4.5 के साथ, तो आपके पास यहाँ पे आ जाएगा आंसर कितना, 40,000 किलो जूल्स। तो आपके पास सेम फ्यूल की जब हमने एक केजी क्वांटिटी ली है तो उस एक केजी क्वांटिटी को जलाने पर कितनी एनर्जी निकलेगी, 40,000 किलो जूल्स। इसका मतलब क्या कि इस फ्यूल की, गिवन फ्यूल की जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो कितनी है, 40,000 किलो जूल्स पर केजी। कैसे निकाला हमने, जो भी वैल्यू दी गई है उसी से निकाल लिया कि इतना जलाने पर इतनी एनर्जी रिलीज होगी, तो इसको जलाने पर कितनी एनर्जी रिलीज होगी, तो 40,000 किलो जूल्स। तो कैलोरीफिक वैल्यू क्या हो जाएगी, 40,000 किलो जूल्स पर केजी। इजी था। चलो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर कि can the process of rusting be called combustion, discuss. यानी कि रस्टिंग की जो प्रोसेस होती है क्या आप उसको कंबशन की प्रोसेस बोल सकते हो? हाँ बोल सकते हैं, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि the process of rusting emits heat during the formation of of its oxide. हम सबको पता है कि रस्टिंग की प्रोसेस में होता क्या है। रस्टिंग की प्रोसेस में हम बोलते हैं कि जो आयरन है वो जो मॉइस्ट एयर होती है, मॉइस्ट एयर मतलब क्या, एक ऐसी एयर जिसमें ऑक्सीजन तो है ही, साथ ही साथ थोड़ा बहुत क्या है, मॉइस्चर भी है। तो जब आयरन मॉइस्ट एयर के साथ में रिएक्शन करती है तो वो क्या बना लेती है, आयरन ऑक्साइड बना लेती है, जिसका कलर कैसा होता है, रेडिश ब्राउन होता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, रस्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने हमेशा क्या पढ़ा है कि कंबशन की प्रोसेस में होता क्या है कि सब्सटेंस से ऑक्सीजन आकर के चिपक जाती है। तो यहाँ पे भी तो यही हुआ है, हमारे पास सब्सटेंस आयरन था और इससे ऑक्सीजन आकर के चिपक गई है, तो यहाँ पे भी हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो डेफिनेटली ये क्या है, कंबशन की एक प्रोसेस है। लेकिन हाँ, इस कंबशन की प्रोसेस में हम बोलते हैं कि कोई लाइट प्रोड्यूस नहीं होती है। हमने ये क्या सीखा है कि जब भी किसी सब्सटेंस से आकर के ऑक्सीजन कंबाइन होती है कंबशन की प्रोसेस में, एनर्जी रिलीज होती है in the form of heat and light. तो यहाँ पे भी कंबशन हो रहा है लेकिन कोई लाइट प्रोड्यूस नहीं हो रही है, हीट प्रोड्यूस होगी, वो भी बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में, इसीलिए इसको हम एक स्लो कंबशन की प्रोसेस कहते हैं। The process of rusting emits heat during the formation of its oxide, so we can call the process of rusting as a slow combustion. ये एक स्लो कंबशन है, कोई लाइट प्रोड्यूस नहीं होगी, इसको आप याद रखिएगा। मतलब ऐसा नहीं है कि किसी सोने, आ, किसी, आ, लोहे की चीज़ पे जंग लग रही है तो जो वहाँ से जो है ना लाइट निकल रही है, ऐसा नहीं होगा। कंबशन की प्रोसेस तो है लेकिन कोई लाइट नहीं निकलेगी, हीट थोड़ी बहुत निकलेगी, क्योंकि वहाँ पे ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीजन का रिएक्शन हो रहा है किसके साथ, आयरन के साथ, लोहे के साथ। चलिए फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Abida and Ramesh were doing an experiment in which water was to be heated in a beaker. Abida kept the beaker near the wick of the yellow part of the candle flame. Ramesh kept the beaker in the outermost part of the flame whose water will get heated in a shorter time. तो अबीदा ने क्या किया, कैंडल का जो येलो वाला पोर्शन है या जो येलो वाला जोन है वहाँ पे उसने बीकर रखा है पानी को गर्म करने के लिए, और रमेश ने जो आउटर मोस्ट पार्ट है फ्लेम का वहाँ रखा है। तो मेरे हिसाब से तो रमेश के बीकर का जो पानी है वो पहले गर्म होगा। क्यों? क्योंकि हमने अभी अभी देखा है कि फ्लेम का जो आउटर मोस्ट पोर्शन होता है, जो आउटर मोस्ट जोन होता है, उसका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू मिडिल और इनर मोस्ट जोन। तो रमेश ने क्योंकि सबसे हॉटेस्ट जोन में रखा है अपने बीकर को पानी को गर्म करने के लिए, उसलिए इसलिए उसके बीकर का जो पानी है वो सबसे पहले गर्म होगा, यानी कि अबीदा के बीकर के पानी से पहले गर्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ में हमारे इस चैप्टर के जो एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं जल्दी से इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ की। तो ये वाली एक्टिविटी आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 65 पे दी गई है कि collect some materials like straw, matchstick, kerosene oil, paper, iron nails, stone pieces, glass etcetera under the supervision of your teacher. Try to burn each of these materials one by one. If combustion takes place, mark the material combustible, otherwise mark it non combustible. तो बेसिकली यहाँ पे आपसे कई सारी चीज़ों को इकट्ठा करने की बात करी जा रही है। ग्लास ले लो, स्टोन पीसेस ले लो, केरोसिन ऑयल ले लो, मैचस्टिक ले लो, स्ट्रॉ यानी कि सूखी घास ले लो, इन सब चीज़ों को आपको कलेक्ट करना है अपने टीचर के सुपरविजन में और इन सब चीज़ों को एक एक करके वन बाय वन जलाने की कोशिश करनी है। जो चीज़ें जलेंगी वो हो जाएंगी कंबस्टेबल चीज़ें, जो नहीं जलेंगी वो हो जाएंगी नॉन कंबस्टेबल मटेरियल्स। ठीक है, और याद रखिएगा कि ये अगर एक्टिविटी आप परफॉर्म करोगे तो अपने टीचर के सुपरविजन में ही करोगे, बिना टीचर की प्रेजेंस की ये एक्टिविटी आप नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फायर वगैरह इन्वॉल्व है, आपको चीज़ों को जला करके देखना है कि कंबस्टेबल है या नहीं, तो बिना टीचर के सुपरविजन की एक्टिविटी नहीं करोगे। आंसर मैं आपको बता देती हूँ, लकड़ी कंबस्टेबल होगी, पेपर कंबस्टेबल होगा, आयरन नेल्स नॉन कंबस्टेबल होगी, केरोसिन ऑयल कंबस्टेबल होगा, स्टोन पीस यानी कि पत्थर का टुकड़ा नॉन कंबस्टेबल होगा, स्ट्रॉ यानी कि सूखी घास कंबस्टेबल होगी, चारकोल कंबस्टेबल होगा, मैचस्टिक कंबस्टेबल होगी, ग्लास क्या होगा, नॉन कंबस्टेबल होगा। बहुत ही बेसिक सी एक्टिविटी है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है, जो कि आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 65 पे दी गई है कि fix a lighted candle on a table, put a glass chimney over the candle and rest it on a few wooden blocks in such a way that air can enter the chimney. Observe what happens to the flame. Now remove the blocks and let the chimney rest on the table. Again observe the flame. Finally put a glass plate over the chimney. Watch the flame again. What happens in the three cases? Basically आपने करा क्या, आपने एक जलती हुई कैंडल ली है और उसको टेबल पे रख दिया, ठीक है, और उसके ऊपर आपने एक ग्लास की चिमनी, यानी कि आपने एक ग्लास का बेसिकली सिलेंडर लिया हुआ है, ठीक है, और आपने उस ग्लास के सिलेंडर को अपने कैंडल के ऊपर रख दिया है ताकि वो जो ग्लास का जो you know cylinder है वो आपके कैंडल को सराउंड कर ले, घेर ले, ठीक है। पहले वाले फिगर में आपने क्या किया कि आ, सबसे पहले तो आपने उसको कैंडल को टेबल पे रखने के पहले टेबल पे आपने कुछ इस तरीके के दो ब्लॉक बनाए, ठीक है। ये टेबल थी और टेबल पे रखने, टेबल पे के ऊपर, टेबल के ऊपर आपने इस तरीके के दो ब्लॉक बनाए, ठीक है, और इन दो ब्लॉक्स के ऊपर, इन दो ब्लॉक्स के ऊपर आपने रखा है क्या, ये अपना सिलेंडर, ठीक है। और टेबल भी हम बनाई देते हैं, चलो ये क्या है, हमारी एक टेबल है, ठीक है। इस टेबल के ऊपर, टेबल के ऊपर हमने यहाँ पे क्या रखी हुई है, अपनी कैंडल रखी हुई है। कैंडल के दोनों तरफ अगल बगल आपने दो ब्लॉक रखे हुए हैं और इन ब्लॉक के ऊपर आपने ये जो सिलेंडर है ये रखा हुआ है। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो कि आपके पास टेबल है, टेबल के ऊपर आपने एक जलती हुई कैंडल रख दी और उसके आसपास आपने दो ब्लॉक रख दिए। अब इन दोनों ब्लॉक्स के ऊपर आपने रख दिया है क्या, एक सिलेंडर, ग्लास के सिलेंडर, बेसिकली ग्लास का एक जार, ठीक है, कुछ ऐसे रखा है कि वो जार या वो सिलेंडर आपकी कैंडल को सराउंड कर रहा हो, उसको कवर कर रहा हो। और याद रखिएगा ये जो सिलेंडर है ग्लास का, ये ऊपर नीचे से कवर्ड नहीं है, अनकवर्ड है, ठीक है, इसलिए मैं सिलेंडर बोल रही हूँ इसको। तो पहली एक्टिविटी, मतलब पहला स्टेप तो आपने ये किया। फिर दूसरे उसमें आपने क्या किया कि ये जो ब्लॉक थे ना, जो आपने एडिशनल रखे थे टेबल के ऊपर, इन ब्लॉक्स को आपने हटा दिया है। यानी कि अब आपके पास टेबल है, उसके ऊपर आपने रखी है कैंडल और डायरेक्टली आपने उस कैंडल के ऊपर रख दिया है अपना सिलेंडर का, ग्लास का सिलेंडर। कोई ब्लॉक के ऊपर आपने नहीं रखा है, सिंपल आपने सिलेंडर को टेबल के ऊपर ही रखा है, कुछ इस तरीके से कि जो सिलेंडर है वो आपकी कैंडल को सराउंड कर रहा है। और लास्ट फिगर में आपने क्या किया है कि इस बेसिकली सिलेंडर के ऊपर आपने एक और कार्डबोर्ड रख दिया है। अब ये तीन स्टेप्स आपने किया करे हैं। अब इन तीनों स्टेप्स में आपको क्या चीज़ें ऑब्जर्व हुई हैं आपको ये बताना है कि finally observe the flame, finally put a glass plate over the chimney, watch the flame again. What happens in the three cases? Does the flame flicker off? Does it flicker and give smoke? Does it burn unaffected? Can you interfer, can you infer anything at all about the role played by air in the process of burning? तो बेसिकली यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जब आप बेसिकली आपने यहाँ पे किया क्या, जब आप दो ब्लॉक्स लगा करके सिलेंडर को रख रहे थे अपने कैंडल के अराउंड, तो इन ब्लॉक को रखने के कारण जो सिलेंडर का जो एक एंड है ना वो अनकवर्ड रहा। जब आपने ये ब्लॉक्स हटा दिए तो सिलेंडर सीधे के सीधे टेबल के कांटेक्ट में आ गया, जिसके कारण उसका जो एक एंड है वो ब्लॉक हो गया, दूसरा वाला एंड खुला था। तीसरे में आपने क्या किया कि दूसरे एंड को भी आपने कवर कर दिया। तो इन तीनों केसेस में आपको बताना है कि फ्लेम के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ा। The candle burns freely in case A when air can enter the chimney from below. और इस वाले केस में, फर्स्ट वाले केस में जब आपने ब्लॉक के ऊपर, अ, सिल-, अ, अपने ग्लास सिलेंडर को रखा हुआ था, तो इस केस में जो कैंडल है वो बढ़िया तरीके से जली, फ्लेम जो है आपको बढ़िया दिखी। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर थी, ऊपर से भी आ रही थी और नीचे से भी आ रही थी। लेकिन बी में क्या हुआ कि when air does not enter the chimney from the below the flame flickers and produce smoke. अब इस वाले केस में जब आपने ब्लॉक हटा दिए और डायरेक्टली आपने सिलेंडर को कहाँ रखा है, टेबल के ऊपर रखा है, जिसके कारण सिलेंडर का जो एक, अ, एंड है वो क्या हो गया है, ब्लॉक हो गया है। सिलेंडर का एक एंड जो है अब उसमें से एयर नहीं आ पा रही है, सिर्फ जो ऊपर वाला जो खुला हुआ एंड है सिर्फ वहां से एयर आ रही है कैंडल तक। तो इस केस बी में आप बोल सकते हो कि जो फ्लेम है कैंडल की वो फ्लिकर हुई, वो हिली, और हिलने के साथ ही साथ इस फ्लेम से थोड़ा सा धुआं भी निकला, स्मोक निकला। क्यों स्मोक निकला? क्योंकि यहाँ पे इनकम्प्लीट कंबशन होने लगा वैक्स वेपर्स का, क्योंकि सफिशिएंट ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं पहुंच रही थी। क्यों नहीं पहुंच रही थी? क्योंकि सिलेंडर का एक एंड ब्लॉक हो गया है, यहाँ नहीं हुआ था, यहाँ हो गया, तो सफिशिएंट O2 नहीं पहुंची, जिसके कारण इनकम्प्लीट कंबशन हुआ, जिसके कारण आपको स्मोक दिखी। और थर्ड में क्या हुआ? थर्ड में तो हम बोल रहे हैं कि फ्लेम फाइनली बुझ ही गई। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो कट ऑफ ही हो गई, ना नीचे से मिल रही थी ऑक्सीजन, ऊपर से भी आपने एक प्लेट ला करके रख दी। तो ये एक बेसिक एक्टिविटी है जो कि हमको ये समझाने की कोशिश कर रही है कि एयर या ऑक्सीजन का कितना बड़ा रोल होता है कंबशन की प्रोसेस में, कि यहाँ आ रही थी तो फ्लेम भी बढ़िया जल रही थी, कोई फ्लिकरिंग नहीं हो रही थी, कोई धुआं नहीं उठ रहा था, कोई, अ, स्मोक प्रोड्यूस नहीं हो रहा था। यहाँ पे क्योंकि अब एक ही एंड से एयर आ रही थी तो इनसफिशिएंट सप्लाई थी एयर की, जिसके कारण जो फ्लेम है वो फ्लिकर हुई, हिली और थोड़ा सा धुआं निकला। और यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि क्योंकि कंप्लीटली एयर का आपने रास्ता ही रोक दिया है तो कंबशन रुक गया और फ्लेम हम बोलते हैं कि बुझ गई। सॉर्टेड। चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या है, एक्टिविटी नंबर 3 जो कि आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 66 पे दी गई है कि place a piece of burning wood और charcoal on an iron plate और tawa, cover it with a glass jar और अ टम्बलर और a transparent plastic jar. Observe what happens. Does charcoal stop burning after some time? Can you think of a reason why it stops burning?
ये वही वाली मतलब एक्टिविटी में उसी बात को जो है ना एक्सप्लेन किया गया है जिसको कि हम अभी अपने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस करके आए हैं कि आपके पास एक तवा है और उसके ऊपर आपने जो है ना एक लकड़ी या चारकोल को आप जलाने की कोशिश कर रहे हो और उसके ऊपर आपने एक ग्लास जार या टम्बलर ला करके ढक दिया है। तो आपको बताना है कि क्या थोड़ी टाइम बाद चारकोल अपने आप आ, उसकी जो बर्निंग है वो रुक जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? तो after burning under the jar for some time the wood या चारकोल अपने आप जलने की जो प्रोसेस है उसकी रुक जाएगी। क्यों? क्योंकि सफिशिएंट एयर सप्लाई नहीं होगी। ऑब्वियसली बात है, किसी भी जलती हुई चीज़ के ऊपर, चाहे वो चारकोल हो, लकड़ी हो या कैंडल हो, किसी भी जलती हुई चीज़ के ऊपर अगर आप उसको किसी चीज़ से कवर कर दोगे तो उस जलती हुई चीज़ का जो कांटेक्ट है एयर के साथ या कंबशन के सपोर्टर के साथ वो टूट जाएगा। और अगर सपोर्टर का कांटेक्ट ही टूट गया तो कंबशन आगे प्रोसीड करेगा नहीं। अब वो चाहे लकड़ी हो, चारकोल हो, कोयला हो, कैंडल हो, चाहे वो कुछ भी हो, अगर आपने उसको ऊपर से ला करके कवर कर दिया है किसी चीज़ के साथ में तो सपोर्टर की सप्लाई टूट जाएगी और हम बोलते हैं कि कंबशन आगे नहीं बढ़ पाएगा। फिर नेक्स्ट क्या है, एक्टिविटी फोर जो कि एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक पेज नंबर 67 पे दी गई है। Make two paper cups by folding a sheet of paper. Pour about 50 ml of water in one of the cups. Heat both the cups separately with a candle. What do you observe? यानी कि आपने पेपर को फोल्ड करके आपने दो पेपर कप्स जो है ना बना लिए हैं। फिर इसके बाद में एक पेपर कप में आपको 50 ml पानी डालना है। अब इसके बाद में दोनों कप्स को आपको हीट करना है वन बाय वन। फिर इसके बाद में आप क्या ऑब्जर्व करोगे, इस तरीके के आपको कप्स बनाने हैं, पेपर कप्स, और एक कप में आपको थोड़ा सा पानी डाल देना है और दोनों को बारी बारी करके आपको इसको कैंडल के साथ जलाना है। तो हम ये ऑब्जर्व करेंगे कि वो वाला कप, पेपर कप जिसमें कि पानी नहीं था, वो बहुत जल्दी उसने आग पकड़ ली और उसका कंबशन शुरू हो गया। और वो वाला पेपर कप जिसमें कि पानी भरा हुआ था वो इतने आसानी से जला नहीं, उसका आप बोल सकते हो कि जो कंबशन है वो काफ़ी देर बाद शुरू हुआ। ऐसा क्यों? क्योंकि it is observed that the empty cup catches fire immediately and begins to burn, whereas the cup containing water does not burn, instead the water present in it becomes hot, है ना। अब अल्टीमेटली कैसी स्टेज आएगी जहाँ पे पानी जो है ना पूरा गायब हो जाएगा और तब जाकर के शायद आपका ये जो सेकंड वाला पेपर कप है वो जलने लगे। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि भाई उसके अंदर पानी था और पानी के होने के कारण उसका जो इग्निशन टेम्परेचर है वो बढ़ गया। इतना बढ़ा कि जो बेसिकली जिस कैंडल से आप उसको हीट सप्लाई कर रहे थे ना, वो हीट सफिशिएंट इतनी हुई ही नहीं कि वो बेचारा पेपर अपने IT तक पहुंचे और जो है ना अपना कंबशन शुरू करे। तो वो वाला कप जिसमें कि पानी नहीं था वो आप बोल सकते हो कि जलने लगा। एक और सिमिलर एक्टिविटी होती है जिसमें कि आप बोलते हो कि दो आपको पेपर कप्स लेने हैं, एक को आपको सूखा ही रखना है और दूसरे को आपको गीला करना है। इसमें तो आपको एनसीईआरटी में बोला गया है कि पानी ही भर दो पेपर कप में, लेकिन एक और एक्टिविटी होती है जिसमें कि आपको बोला जाता है कि सिर्फ आपको पेपर कप को गीला करना है, है ना, पानी भर के उसमें नहीं रखना है। तो जो गीला पेपर कप होगा वो डेफिनेटली थोड़े टाइम बाद, एकदम शुरुआत में तो नहीं, लेकिन हाँ थोड़े टाइम बाद हम बोलते हैं कि जलने लगेगा और अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाएगा। लेकिन हाँ, जो सूखा हुआ पेपर कप है वो तो फटाक से आग पकड़ लेगा। यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि क्योंकि पेपर कप में पानी ही भरा हुआ है तो पेपर का पेपर तो जलेगा नहीं, उसका कम्बशन तो शुरू होगा नहीं, लेकिन उसके अंदर जो पानी प्रेजेंट है वो गर्म हो जाएगा और धीरे धीरे जो पानी है वो इवेपोरेट होगा और जब ये पानी इवेपोरेट हो जाएगा तब जाकर के पेपर आपका जलना शुरू होगा। ठीक है, चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट एक्टिविटी क्या है कि जो कि आपकी NCERT text book page number 77 पे दी गई है कि लाइट अ कैंडल, एक कैंडल को जलाना है, hold a glass tube with a pair of tongs and introduce its one end in the dark zone of a non flickering candle flame. Bring a lighted matchstick near the other end of the glass tube. Do you see a flame? If so, what is it that produces a flame? Basically हुआ क्या कि आपने कैंडल जलाई और एक ग्लास ट्यूब आप लेकर के आए, टोंग के हेल्प से आपने उसको पकड़ा हुआ है, ठीक है, और इस ग्लास ट्यूब को आपने जो आपने अपनी कैंडल जलाई थी ना, तो कैंडल का अभी अभी हमने देखा था कि कैंडल के तीन सेक्शन होते हैं, तीन जोन होते हैं। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जो आप ग्लास ट्यूब लेकर के आए हो उसको आपने फ्लेम में तो डाला है, लेकिन कहाँ रखा है, फ्लेम के कौन से वाले जोन में रखा है, तो जो डार्क जोन है यानी कि जो इनर मोस्ट जोन है फ्लेम का, वहाँ पे आपने ग्लास ट्यूब को रखा हुआ है। ठीक है, सपोज ये आपकी फ्लेम है और ये क्या है, आपकी फ्लेम का डार्क जोन है। इस डार्क जोन के अंदर आपने क्या रखा हुआ है, ये ग्लास की ट्यूब रखी हुई है। अब इसके बाद में क्या बोला जा रहा है हमसे कि इसी ग्लास ट्यूब के दूसरे एंड पर हम एक लाइटेड यानी कि जलती हुई मैच स्टिक लेकर के आएंगे। तो आपको पिक्चर में भी दिखाई दे रहा होगा कि ये रही ग्लास ट्यूब और ग्लास ट्यूब के दूसरे एंड पर हम एक जलती हुई माचिस लेकर के आए हैं। तो पूछा क्या जा रहा है हमसे कि do you see a flame, क्या आपको कोई फ्लेम दिखाई दे रही है? If so what is it that produces a flame. तो बहुत ही आसान सा जवाब है इसका कि हाँ भाई हमको फ्लेम दिखाई देगी। और प्रोड्यूस किसने किया है उस फ्लेम को, तो जो वेपोराइज्ड वैक्स है ना उस कैंडल की, मैंने आपको पहले भी बताया था कि कैंडल में दो चीज़ें होती हैं, एक तो वैक्स और एक उसकी विक यानी कि उसकी बत्ती। कैंडल की जो वैक्स है वही वैक्स फ्यूल का काम करती है और इसी फ्यूल की हम बोलते हैं कि यानी कि वैक्स की वेपर्स बनती है जिसके कारण आपको फ्लेम दिखाई देती है। तो फ्लेम आपको दिखाई क्यों दी है, क्योंकि कैंडल की जो वेपराइज्ड वैक्स है उसने फ्लेम को प्रोड्यूस किया है। इतना आसान सा है ये क्या एक्टिविटी। चलिए तो इसी के साथ में हमारे एक्सरसाइज क्वेश्चंस होते हैं ख़त्म और जो इन टेक्स्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको भी हमने कर लिया है डिस्कस। अब हम एक और छोटी सी बात कर लेते हैं। कई बार आप लोगों की छोटी सी कंप्लेन होती है कि मैम यूट्यूब पे ना प्लेलिस्ट ठीक से अरेंज नहीं है, लेक्चर्स के जो सीक्वेंस है वो थोड़े से गड़बड़ हो गए हैं, बहुत ही कंफ्यूजन हो रही है, आखिर हम करें तो करें क्या। और इसका बहुत ही सिंपल सा सोल्यूशन है, जैसे कि मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains की, magnet brains डॉट कॉम, उसको आप जाकर के विजिट करिए। आपको करना क्या है, आपको जाना है गूगल पर, गूगल पे आपको डालना है Magnet Brains डॉट कॉम और जैसे ही आप उसको सर्च करोगे तो हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएगी। ठीक है, इस ऑफिशियल वेबसाइट में सबसे पहले आपको दिखाई देगा ये फ्रंट पेज जहाँ पे लिखा होगा the Magnet Brains education platform. अब इस पेज को जैसे आप और एक्सप्लोर करोगे आपको नीचे की तरफ यहाँ पे दिखाई देंगे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, जहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के सभी कोर्सेज होंगे अवेलेबल। और, और अगर आपको क्या करना है class 8 science का, यानी कि मेरा आपको कोई लेक्चर देखना है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे क्लास 8 लिखा हुआ है ना, class 8 पे जाकर के आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो जो भी class eight science class eight science के चैप्टर्स अभी तक हमने पढ़ लिए हैं वो सभी के सभी चैप्टर्स आपके सामने हो जाएंगे अवेलेबल। ठीक है, स्टार्ट होगा किसके साथ, chapter number one crop production और मैनेजमेंट के साथ। ठीक है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि भाई यहाँ पे टोटल कितने चैप्टर, कितने लेक्चर्स हैं इस चैप्टर के, 14 लेक्चर्स हैं। तो जैसे ही आप फर्स्ट लेक्चर के ऊपर क्लिक करोगे तो जो लेक्चर है वो स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट का जो इंट्रोडक्शन वाला वीडियो है वो यहाँ पे शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो फ़ायदा ये है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को यूज़ करने का कि यहाँ पे आपको आ, सभी चैप्टर्स के जितने भी लेक्चर्स हैं ना वो एकदम प्रॉपरली आपको सीक्वेंस में अरेंज्ड मिलेंगे। जो आपको यूट्यूब की प्लेलिस्ट में आ, पता करने में you know confusion होता है कि कौन सा चैप्टर कहाँ आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में भी जो है ना लेक्चर्स की सीक्वेंस ऊपर नीचे है, बहुत कन्फ्यूजन है। ऐसी कोई भी कन्फ्यूजन आपको आ, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें नहीं होगी बिल्कुल भी, क्योंकि ऑलरेडी सारे के सारे चैप्टर्स, सारे के सारे लेक्चर्स आपको प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड मिलेंगे, तो आपके लिए उन्हें देखना होगा काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट। तो अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट सेशन में प्रोबेबली हम डिस्कस करेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी यही ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम इसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे प्रॉपरली प्लेलिस्ट में अरेंज्ड, साथ ही साथ सभी टॉपिक्स के वहाँ पे आपको होंगे नोट्स भी available. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.